नमस्कार, Pinnacle Online Coaching Classes में आपका स्वागत है और अब हम डिस्कस करने वाले हैं Chemistry के कुछ MCQs, हर्वी सुब बिना समय गवाई चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रेश्टन है, the main constituents of biogases biogas आप सबको अंदाज़ा होगा, biogas का एक और नाम होता है gober gas जो कि हम biogas के जितने भी plants हैं, वहां से हमें biogas मिलती है उसके अलावा वहां पे जो भी हम waste materials डालते हैं, वो as a manure वहां पे इकटी हो जाते हैं जो हम हमारे खेतों में use कर सकते हैं बाद में तो question जो है, वो यह है कि जो biogas में जो जो gases है, जिन जिन gases का मिश्रन होता है, उनमें कौन कौन सी gases है तो इसके लिए सबसे आपको पता होना चाहिए कि biogas के constituents क्या क्या है तो यहां पे हैं carbon dioxide, methane और H2S और इसके अलावा थोड़ा बहुत amount में moisture यानि की नमी जिसे हम H2O से एक बार के लिए लिए लिख सकते हैं, तो यह जो gases यहां लिखी हुई है, यह सारी biogas के constituents है Now question is, कि इसका main constituent क्या है, मुख्य घटक क्या है, तो अग इसके मुख्य घटक में जो आएगा वो आता है, methane That is option B, अब अगर आप question को ध्यान से देखेंगे, तो आपको पहला option oxygen भी देखेगा, तो एक चीज जो आपको इस question में याद रखनी है, वो यह है कि इसके constituents जो है, इसके जो घटक है, उनमें carbon dioxide है, लेकिन oxygen नहीं है, यह सबसे common error होती है, इसलिए आप देखेंगे कि यहां प बहुत common tablet है, जो सब लोग बहुत commonly use की जाती है, लेकिन question यहाँ पर यह है कि उसे chemically क्या बोला जाता है, तो अगर आपको aspirin के formula का थोड़ा बहुत अंदाजा होगा, तो आप इस question को असानी से कर सकते है, और aspirin एक common topic है, इस पर बहुत बार question आता है, हो सकता है आपको इसक chemical formula भी पूछा जाए, तो यहाँ है aspirin का chemical formula जिसमें एक carboxylic group होता है, जो की है COOH और बाकि इसका जो formula है, वो है OCOCH3, तो यह जो हमारा aspirin है, उसका chemical formula है, और एक जो important चीज है, वो सब को पता होती है, कि aspirin जो है, वो एक salicylate या salicylic acid है, और इसका जो short form है, इसे short form में हम कहत है, A-S-A, acetyl salicylic acid, जो की है option C, तो aspirin क्या है, A-S-A, acetyl salicylic acid, question number 3 के तरफ पढ़ते है, the most abundant element in the human body is, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, कि जो मानव शरीर है, जो human body है, उसमें अलग-अलग elements जो है, वो कितने-कितने percentage पाये जाते है, अब इस जैसा ही एक मिलता- question है, जोसे भी हम यहीं solve कर लेते हैं, जिसमें यह पूछा जाता है, कि सबसे जादा बहुत सारे elements दिये होते हैं, तो एक important point जो आपको यहाँ याद रखना है, कि जो मानव शरीर का 99% part है, वो कौन-कौन से element से बना हुआ होते हैं, उसमें oxygen होगा, carbon होगा, hydrogen होगा, nitrogen होगा, calcium होगा और phosphorus होगा, अब अगर आप question में देखेंगे, अभी जो question है हमारा उसमें, तो maximum जो option है, वो इन ही elements में से हैं, तो अब हमें पता होना चाहिए, कि यह जो हमारे पास सारे elements हैं, इन में से maximum या most abundant कौन है, तो आपको याद रखना है, कि oxygen जो है, वो almost 65% हमारी body का बनात है, तो most abundant element या फिर सबसे जादा मात्रा में पाया जाने वाला element कौन सा हुआ, oxygen, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option D, question number 4 की तरफ बढ़ते हैं, question number 4 है, a mixture of water and alcohol can be separated by, यानि कि हमारे पास एक मिश्रन है, जिसमें हमारे पास water है, जल है, और उसके साथ-साथ हमारे पास alcohol है, यानि क कोई OH group वाला compound है, इन दोनों को अगर हमें separate करना है, तो हम filtration, evaporation, decantation और distillation, इन में से कौन सा जो process है, इन से हमें separate कर सकते हैं, तो हम one by one सब के बारे हम बात करते हैं, जो filtration process है, filtration process हम usually कभी use करते हैं, जब हमें कोई भी solid और अगर liquid, इन दोनों का अगर कोई मिश्रन हो, उस यहां पर तो दोनों ही substances हमारे पास क्या है, liquid है, तो filtration क्या होगा, यहां सही answer नहीं होगा, second है evaporation, जब भी हम water cycle study करते हैं, तो उसमें हम हमेशा evaporation की बात करते है, evaporation होता है, evaporation में जो process होती है, जो liquids होते है, वो gas phase में converge जाते हैं, उसे हम कहते है evaporation, पर ऐसा करने से ज तो कि वो दोनों एक दूसरे में mix हो जाते हैं, next हमारे पास जो process है, वो है decantation, decantation एक नया term हो सकता है, तो हमें पता होना शाहिए कि अगर हमारे पास दो ऐसे liquids है, जो एक दूसरे में घुलते नहीं है, जो अघुलनशील है, जो हम immisible liquids कहते हैं, तो उनको separate करने के लिए जो process है, उसे हम कहेंगे decantation, और finally हमारा process है distillation, जिससे हम water और जो alcohol है उसको separate करेंगे, और ये जो process है, इसके अदर सबसे important point जो होता है, वो है boiling point का difference, ये दोनों अलग-अलग boiling point पे जो है, boil हो जाएंगे और उसके बाद में हम उनको separate कर सकते हैं, और अगर जादा अगर हमे accurate answer इसका बताना हो, तो वो होगा कौन सा distillation, fractional distillation, अब बात करते हैं question number fifth की, acid rain जो है, is caused due to pollution of atmosphere, तो acid rain एक बहुत common term है, सबने सुना होगा, कि जो ताज महल का संग मरमर पत्थर है, उसमें जो black discoloration, जो उसका रंग थोड़ा-थोड़ा काला पढ़ने लगा है, उसका एक important reason बताया जाता है, acid rain क्यों, क्योंकि उसके पीछे जो यमुना नदी situated है, वहाँ पे कुछ industries established है, जिनके वज़े से pollution atmosphere में बहुत बढ़ गया है, तो हमें बताना है, कि किस तरह के pollution से, या फिर उस pollution में, ऐसे कौन से chemical जादा होगे, तो acid rain होगा, तो अगर हम बात करें इसकी, तो acid rain पर सबसे important cause क्या होता है, जो हमारे industries हैं आसपास, महां से एक तो sulfur dioxide और एक nitrogen oxide, ये दो gases जो है, वो बहुत जादा amount में वहाँ पे release होती है, फिर क्या होता है, इन दोनों के बीच में आपस में chemical reactions होती है, जो atmosphere में और gases present है, जैसे water present है, oxygen present है, इनके साथ react करके और जाद acidic substances का formation होता है, तो main जो अगर हम reason आप यहाँ देख पाएंगे तो वो है, एक तो sulfur के oxides और एक है nitrogen के oxides, तो अब हम options चेक करते हैं, oxides of carbon, carbon के oxides का यहाँ कोई जिक्र नहीं है, carbon oxide acid rain के लिए responsible नहीं है, nitrogen के oxides हैं और sulfur के oxides भी, तो इसका सही आंसर कौन सा होगा, option B, अगरे question के तरफ बढ़ते हैं, which of the following is bio-degradable, अब दो terms आती है, हमारे पास एक आता है bio-degradable और दूसरा आता है non-bio-degradable, bio-degradable substances वो हैं, जो हमारे bacteria और जो बाकी microorganisms हमारे soil में present होते हैं, वो उसको naturally, उसको degrade कर देते हैं, यानि उसको छोटे-छोटे टुकडों में break down कर देते हैं उसका time duration कितना भी हो सकता है, वो अलग substance पे depend करता है, और non-bio-degradable हो होते हैं, जो just form उनका manufacture हुआ है, हमेशे उसी form में रहने वाले हैं, यानि कि वो छोटे-छोटे टुकडों में कभी भी उनका break down नहीं होगा, जैसे एक important example, plastic, इसलिए उसको reduce करने पे इतना जोर दिया ज जो भी हमारे kitchen से जो भी waste release होता है, जो हम kitchen से vegetables वगरा के waste है, उसके लावा paper वगरा है, यह सब हमारे bio-degradable में आकर, लेकिन यहाँ पे बाकी जो है, DDT, aluminum, जो एक heavy metal का example है, plastic, यह सब जो है, वो bio-degradable नहीं है, तो यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, option A, क्योंकि हमसे bio-degradable का example The greenhouse effect is produced due to the presence of excess amounts of, जो greenhouse gas effect है, वो नीचे कुछ gases का नाम दिया है, उन gases में से कौन सी gas का जब जादा concentration होगा, या फिर कौन सी gas के उपस्तत होने से greenhouse effect जो है, वो होता है, उसके लिए हमें जानना जरूरी है, greenhouse gases कौन कौन सी है, यानि कि जो greenhouse gas, greenhouse effect कौस करेंगी, तो उसके लिए हमारे पास greenhouse gases जो है सबसे important या फर जो main main है, उन्हें हम discuss कर लेते हैं, carbon dioxide जो है, methane है, nitrous oxides है, chlorofluorocarbon से और उनके अलाओ कुछ और gases भी है, सबसे यह है हमारे पास सारी greenhouse gases, अब हम options मैच कर लेते हैं, कौन सा यहाँ पर दिया हुआ है, sulfur dioxide ये greenhouse gas नहीं है, nitrogen dioxide ज नहीं है, nitrous oxide है, greenhouse gas, तो आपको options बहुत ध्यान से पढ़ने हैं, फिर आता है हमारा carbon monoxide, carbon monoxide है वो भी एक greenhouse gas नहीं है, carbon dioxide है greenhouse gas है, और last option है methane, जो की एक greenhouse gas है, तो correct answer कौन सा होगा, option D, ठीक है, अब बढ़ते हैं, हम अगले question के तरफ, जो है question number 8, an element that does not occur in nature, but can be produced artificially, यानि हमें किसी ऐसे element का नाम बताना है, ऐसे तक्त्व को इनमें से select करना है, जो प्रकृती में तो नहीं पाया जाता है, लेकिन हम उसका formation कर सकते हैं, artificially, यानि कि कुछ chemical reaction से, तो अगर आप options देखेंगे, तो आपको एक अंदाजा लगेगा, कि यहाँ पर कुछ nuclear reactions की बात हो रही है, nuclear reactions के अगर हम बात करें, तो इनमें सबसे important होती है, uranium की reactions, uranium की उपर, जब हम neutrons की bombarding करते हैं, neutrons को जब उसके उपर डाला जाता है, nuclear power plants के अंदर, तो यह usually हमारा convert होता है, plutonium के अंदर, तो अगर आप यहाँ देखोगे, तो plutonium क्या है, हमारा एक radioactive element भी है, जो कि हम artificially form करते हैं, nuclear reaction से, इसके अलावा अगर आप और examples जानना चाहोगे, तो neptunium उसका एक example है, curium एक example ह इनहीं जो artificially बनाए जाने वाले elements हैं, उनका, americum एक और हमारा पास element है, तो अगर हम options देखें, तो uranium तो naturally exist करता है, और uranium को हम plutonium में convert करते हैं, nuclear reactions में, तो correct answer असका कौन सा होगा, option C, वरते हैं question number 9 की तरफ, chloroform can be used in chloroform, अगर हम बात करें, तो analgesic वो होते हैं, जिससे pain relief ह होता है, यानि कि analgesic को जब भी कोई pain होगा, तब हम जो medicine देते हैं, उसको relief करने के लिए, ठीक होने के लिए, उन्हें कहते हैं, analgesic, anesthetics होते हैं, जैसे operations के पहले, या फिर जैसे sun path करने के लिए, हम जिन दवाईयों को use करते हैं, वो होता है, anesthetics, शुरुवात में chloroform, ज शुरुदी के form में, लेकिन उसके कुछ side effects होते हैं, वो बहुत harmful है, इसलिए उसे at present cable anesthetic के form में use किया जाता है, तो उसका correct answer कौन सा होगा, option B, चलते हैं अगले question की तरफ, the manufacture of iron, from iron ore involves the process of, यहां पर बात हो रही है, metallurgy of iron की, तो सबसे पहले iron की ore की बात कर लेते हैं, F2O3 एक common ore है, जो हम iron का use करते हैं, और iron की manufacturing के लिए, अगर आपको जहां पर iron की manufacturing होती है, उसका अगर कभी भी आपसे नाम पूछा जाए, तो यह भी एक single answer question है, तो उसका answer होगा, blast furnace, यह इसका नाम होता है, important है, तो आप इसको याद रखें, blast furnace, अब पूछा है कि वहां किस तरह की reactions होती है, यानि कि इस blast furnace में किस तरह की reactions है, तो अगर आप कभी इसकी metallurgy पढ़ें, या फिर अगर आप directly याद रखना चाहें, तो blast furnace में जो reactions होती है, वो होती है, reduction reactions, यानि और यहां पे जो सबसे main reducing agent है, वो कौन होता है, carbon monoxide, चीक है, तो जैसे options हमें दिए है, oxidation, reduction, fractional distillation, तो correct answer कौन सा होगा, option B, that is reduction, यानि कि यहां पे noonan प्रक्रिया होती है, question number 11 की तरफ बढ़ते हैं, which of the following is caused by the higher concentration of nitrogen and phosphorus, यानि कि यह प्रशन है, कि अगर हमारे environment में nitrogen और phosphorus जो है, इनकी concentration अगर बढ़ जाती है, तो नीचे दी हुई कौन सी process जो है, वो जादा जल्द होगी, तो eutrophication अगर आपको नहीं पता, तो eutrophication होता है, जो lakes है हमारे, या जो aquatic ecosystems हैं, उनकी aging की process को कहते हैं, और अगर आपने कभी से पढ़ा होगा, तो इसका एक important reason होता है, कि वहां पे जो water present है, उसके अंदर अगर nitrogen की और phosphorus की amounts बढ़ जाती है, तो उसकी वज़ा से, इसकी जो process है, इसकी अगर आप rate देखोगे, जितनी जल्दी ये process होता है, वो बहुत बढ़ जाता है, तो इनमें से correct answer कौन सा होगा, option की, जोगी है, eutrophication, question number 12 की बात करते हैं, earth's atmosphere is an envelope of gases extending to a height of, अगर आप earth की बात करोगे, तो earth और earth की बाहर हम बहुत सारी layers की study करते हैं, strat stratosphere हो गया, trophosphere हो गया, इस तरह की 5 layers present होती हैं हमारे पास, तो पूछा गया है की जो layers है, जो envelope form करती है, हमारे earth की बाहर, इसकी height जो है, वो कहां तक extend करती है, तो ये extend करता है, 200 km तर, तो correct answer कौन सा होगा, 200 km, जो की earth की surface से measure किया गया है, बात करते हैं, question number 13 की, in its reaction with silver nitrate, it shows, silver nitrate की जो reactions हैं, उनमें silver nitrate जो है, वो किस तरह की property को show करता है, तो silver nitrate जो है, अगर आप बात करेंगे, silver nitrate is agno3, जिसमें अगर आप oxidation जो है, oxidation states जो है, उनसे आप आसानी से बता कर पाएंगे, यहाँ पे oxidation होगा या reduction होगा, तो यहाँ पे जो silver iron है, उसकी tendency होती है, zero oxidation state में जाने की और no3 की presence जो है, उसकी वजह से इसका जल्दी reduction हो जाता है, तो इसका correct answer, खुद का reduction अगर हुआ है, silver iron का, तो इसके against में अगर दूसरा जो भी हमने use किया है, उसका क्या होगा, खुद का reduction, उसका oxidation, तो इसकी property होगी, वो कौनसी होगी, oxidizing property, तो correct answer कौन सा होगा, इ Now, question number 14, question number 14 है, the main source of carbon monoxide is, carbon monoxide, जो है CO, उसका सबसे important source क्या होता है, तो जितने भी हमारे automobiles है, जितने भी हमारे पास vehicles है, उनके अंदर हमारे पास बहुत सारी combustion reaction होती है, जहां पर जो fuel है, उसका oxidation होता है, और वहां से जो सबसे important pollutant release होता है, वो होता है, carbon monoxide, तो अगर हम options की बात करें, तो automobiles को industrial process में नहीं, मतलब, categorize करेंगे, fuel combustion में भी नहीं, transportation, transportation यहां पर correct option होगा, जिसके वज़े से, जो carbon dioxide की concentration है, वो हमारे atmosphere में add होती है, next जो हमारे पास question है, वो है कि aerosols के बारे में, aerosols अपने term सुनी होगी, अब पूशा है कि aerosol क्या है, तो aerosols जो होते हैं, इनके सबसे पहले हम इनको example से समझेंगे, इसके सबसे common example जो होता है, fog, dust, fog यानि की जो हमारी धुन्द होती है, धुन्द में हमारा जो atmosphere है, उसके अंदर water की जो droplets है, वो present होती है, तो in short अगर हम इसको समझना चाहें, कि solid particles जो है, वो air में जब suspended होते ह है, उससे हम कहते है, aerosols, अब water के लिए कही बार question आता है, कि water जैसे liquid form है, तो completely जो fog जो है, उसके अंदर, वो almost solid parts में present होता है, उसके अलावा जैसे कि dust की अगर हम बात करें, तो dust की particles हैं, जो कि solid है, और वो हमारे atmosphere में पूरी तरह present होते हैं, इसी तरह अगर आप करो, smoke है, smoke भी aerosol का example है, तो यहाँ पर अगर हम बात करें, तो microbes की बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हमारा जो aerosol का definition है, वो है कि हमारे कोई भी अगर solid particles हैं, वो अगर air के अंदर present है, तो pollutant gas नहीं है, तो यह तो gas in gas हो जाएगा, तो यह भी correct answer नहीं है, तो correct answer होगा, इसका option 1, question number 16 पे जाते हैं, अब हम philosophers bull किसे कहते है, philosophers bull, अगर हम बात करें, तो correct answer philosophers bull के लिए हमारे पास होगा zinc oxide, अब usually ऐसे questions में जो है, आपको exact याद रखना पड़ता है, तो जैसा आप देख सकते हैं, सारे options के अंदर zinc available है, और zinc oxide को भी philosophers bull क्यों कहा गया है, यह जो इसका reason है, वो पह है, कि philosophers bull किसे कहते है, zinc oxide को, so option C जो है, वो इसका correct answer है, question number 17 के अगर हम बात करें, तो synthetic detergents जो है, वो किन से बने हुए होते हैं, तो दो चीज़े हैं, जनको हम comparison से study करते हैं, हमेशा जो की हैं, soaps और detergents, और soaps के अंदर जो सबसे important, या सबसे common example जो हम study करते हैं, वो एक तो sodium stearate ही है, तो sodium stearate का जो detergents में होना, यानि कि यह तो option गलत होगा, उसके अनावा एक और अगर हम option यहाँ eliminate कर दें, हो है sodium palmitate, sodium palmitate भी है, जो के एक soap का example है, अब हमारे पस दो options बचते हैं, तो sodium salt, जो sulfonic acids की होती है, और जो carboxylic acids की होती है, हमें इन में से separate करना है, कि synthetic deter detergents में हम इन में से किसे यूज करें, तो जो sulfonic acid के जो salts होते हैं, बेंजीन, बेंजीन आ गया, तो हमें aliphatic और aromatic का differentiation हो जाएगा, यानि कि उनमें rings present होगी या नहीं होगी, तो correct answer क्या होगा, इसका sodium salts of benzene, शिल्फोनिक acid, तो option B यहाँ पे correct है, next है question number 18, the sewage obtained from water closets and urinals is known as, यानि कि, जो sewage है, यानि कि, जो sewage को हम easy भाष्ण में कह सकते हैं, जो कच्छा है, जो शौच घर और पिशाप घर से निकलता है, उससे आप किसमें include करेंगे, sanitary waste में, industrial waste में, garbage में, या सलेज में, तो यहाँ पे आपको confusion हो सकता है, एक sanitary waste में औ और एक सलेज के अंदर, तो हम यहाँ study कर लें, कि sanitary waste में हम include करते हैं, जो भी human activities है, या फिर जो भी ऐसी processes से, जो भी waste आ रहा है, जो human द्वारा करी गई है, मनुश्रा द्वारा करी गई है, वहाँ से जो भी waste आएगा, उससे हम include करेंगे, sanitary waste के अंदर, और जो sewage है, सलेज के अंदर जो भी हमारा bathroom से जो भी हमारे पास कच्रा निकलता है, यानि कि जैसे कि जो भी हमारे sinks हैं, उसके अलावा showers है, जैसे जो कपड़े वगरत होने से, जो साबुन का पानी निकलता है, नहाने से जो पानी हमारे घर के बाहर निकलता है, वो सारा आता है सलेज मे लेकिन जो toilets का waste है वो कभी भी हम सलेज में include नहीं करते हैं तो ये एक important चीज जो है वो आपको याद रखनी है इसे एक difference की वज़े से यहाँ जो correct answer होगा वो कौन सा होगा? Sanitary waste तो sanitary waste में चाहिए वो washroom से associated कोई waste हो या फिर bathroom से associated हो किसी भी तरह का हो अगर वहाँ पर human का involvement है तो वो कैसा होगा? Sanitary waste Question number 19 है maximum permissible concentration of total hardness in drinking water अब हम water में हमेशा बात करते हैं hardening की, softening की तो इसी तरह अगर हम बात करें कि पीने योग्य जो जल है उसके अंदर जो hardness है, जो सांधरता है, जो कठोरता है, sorry उसका maximum कितना concentration हो सकता है तो 200 जो है, वो इसका एक दर correct answer है, जो से आपको directly याद रखना है तो अगर हमारे पास ऐसा water है, जिसके अंदर जो hardness है, अगर वो 200 से जादा है यानि कि उसे नहीं लीना चाहिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ, electrical fuse is an alloy of fuse की काफी बार सुना होगा आपने कि जब भी जो हमारा electricity supply है, वो एक limit से जादा बढ़ जाता है और अगर किसी भी एक अगर जो भी electric device है हमारे घर में, उसके उपर अगर जो load है वो अगर increase हो जाता है, तो हमारा fuse जो होता है, वो simple एक wire होता है, जो की जल जाता है जितना उस वक्त कहा जाता है, घरों में usually की fuse उड़ गया है तो fuse का purpose क्या है, कि कोई भी हमारा जो electric device है वो जले न, क्योंकि उससे फिर उसका damage हो सकता है उस device का तो हमारे पास हमारा जो main aim होगा वो ये है, कि जैसे भी थोड़ी भी light बढ़ जाए, तो जल्दी से ये melt पिघल जाए, ये wire और वो जो circuit है वो टूट जाए तो हम चाहेंगे कि हम जो भी device यूज़ करें, जो भी mission यूज़ करें, उसका जो melting point हो, वो हमेशा कम हो तो इसमें सबसे common जो example है, जो हमें use किया जाता है, वो हम use करते हैं, tin और lead का, तो correct answer इसका कौन सा होगा, A question number 21 है, the chemical used for cloud seeding, for artificial ranges, cloud seeding जो है, वो है कृत्रम वर्षा, यानि कि हम artificially कुछ ऐसे changes कर रहे हैं, जनकी वज़े से हम बारिश करवा सकें, तो उनमें हम ऐसा कौन सा chemical है, जिसका use करेंगे, तो इसके लिए आपको याद रखने हैं कुछ chemicals, जो कि हैं AGI, silver nitrate जिसे हम कहेंगे, potassium iodide है, उसके अलावा dry ice जो आपको कभी-कभी अलग से question में मिल सकता है कि dry ice क्या होती है, तो solid carbon dioxide को dry ice कहते हैं, तो ये तीन सबसे important चीज़ें जो आपको याद रखनी है, artificial range के लिए जो use किये जाते हैं, तो यहाँ पर अगर आप option देखोगे, तो iodide का option है, हमारे पास silver iodide जो की correct answer है, बढ़ते हैं अब अगली question की तरफ, जो है question number 22, tetraethyl lead जो है, वो क्या है, उसके बारे भी हमें कोई एक important चीज़ होगी, जो यहाँ पर options में देखोगे, वो हमें पता करनी है, तो tetraethyl lead के बारे में सबसे important चीज़ जो आती है, वो हमारे automobiles में आती है, जो की ही यह काम करता है, as an anti-knock compound, तो हमें पता होना चाहिए कि anti-knock compounds क्या होते हैं, anti-knock compound, इनके बारे में जो सबसे important चीज़ बताई जाती है, anti-knock compounds के बारे में वो यह है, कि यह जो engine है, हमारा जो भी automobile है, उसके engine की knocking को कम गड़ देते हैं, जिसके वजह से उसकी efficiency बढ़ जाती ह है, तो यहाँ पे TEL, tetroethyl lead के बारे में जो correct answer है, वो क्या होगा, कि यह एक anti-knock compound है, question number 23 के बात करते हैं, silvery जो paints होते हैं, यानि कि जो silver color होते हैं, यानि कि यहाँ silvery से मतलब है, जो उनके अंदर थोड़ी चमक होती है, जो shine होती है, उनके अंदर जो main constituent क्या है, अब जै अब आपने पढ़ा होगा कि metals की property होती है, कि वो lustrous होते हैं, यानि उनमें एक तरह की चमक होती है, लेकिन अगर हम बात करें powder form की, जब metals को powder form में convert किया जाता है, तो aluminium में ही एक ऐसा element है, जो अभी भी यानि की चमक हमें provide करेगा, जो अभी भी lustrous होगा, इसलिए, जो भी हम बढ़ी pains होते हैं, उनके हंदर सबसे important जो constituent है, जो सबसे मुख्या घटक है, वो कौन होगा, aluminium powder और silver powder नहीं होगा, या आपको याद रखना है, अगली question की तरफ बढ़ते हैं, which one of the following is a greenhouse gas, यहाँ पे जो examples दिए हुए है, इनमें से कौनसी ऐसी gas है, जो एक greenhouse gas है, तो greenhouse gases है, हमें थूरी दिर पहले ही डिसकस करी थी, हमारे पास कौन कौनसी gases है, carbon dioxide है, methane है, chlorofluorocarbon है, nitrous oxide है और कुछ और gases है, तो हम बात करते हैं, nitrogen, nitrogen अकेली जो है वो इ ग्रीन हाउस gas नहीं है, nitrous oxide जरूर है, helium यह एक inert gas है, यह ग्रीन हाउस gas नहीं है, carbon dioxide यह भी एक greenhouse gas नहीं है, Greenhouse Gas जो है वो कौन सी है? Sorry, Carbon Dioxide एक Greenhouse Gas है Carbon Monoxide नहीं है तो correct answer कौन सा होगा? Option C और Sulphur Dioxide जैसा आप देख सकते हैं एक Greenhouse Gas नहीं है Question number 25 की तरफ बढ़ते हैं Which of the following is a method or process of disposing of solid waste which cannot be reused or recycled यहां बात हो रही है ऐसे हमारे पास जो ठोस अप्षिष्ट पदार्थ हैं जिनको ना तो हम वापस यूज कर सकते हैं और ना ही उनको recycle करके हम कुछ और ऐसी चीज़े बना सकते हैं तो उन्हें अगर हमें dispose करना हो तो उनके लिए हम कौन सी process का use करेंगे? लैंडफिल्स की बात करें तो सबसे पहले आपको clear होना चाहिए कि यह process कौन सा है तो लैंडफिल्स जो है जैसे कि बहुत सारे हमारे पास लैंड में ऐसे एरियास हैं जो मतलब कुछ जिनका surface थोड़ा नेचे होता है वहाँ पे यह जो waste है जिनको ना हम reuse, recycle कर सकते है इनको वहाँ fill कर दिया जाता है और बहुत सारे सालों तक छोड़ दिया जाता है धीरे उस पे कुछ pressure maintain किया जाता है जिससे धीरे-धीरे वो settle हो जाते है अभी भी degrade तो नहीं होते हैं पर यह एक तरीका है उनके लिए incineration या फिर भसमी करण कि अगर हम बात करें तो उनको जला करके राख में convert कर दिया जाता है उस process को हम कहते है incineration और pyrolysis और gasification कि अगर हम बात करें तो इनमें भी क्या होता है high temperature के उपर उनको heat किया जाता है और उनसे फिर यह भी एक process है मतलब उनके लिए तो वो solid base जिनको ना हम वापस use कर सकते हैं ना उनका recycling हो पाती है उनके लिए यह सारे process हम use करते हैं तो यहां correct answer कौन सा होगा option D question number 26 की अगर हम बात करें 26 question laughing gas के बारे में है जो सब ने सुनी ही होगी laughing gas के बारे में हमें बताना है nitrogen trioxide या pentoxide है तो जो laughing gas है वो होती है nitrous oxide ना कि nitric oxide तो इस तरह की options में आपको बहुत ज़्यान देना होगा क्योंकि जल बाजी में थोड़ी सी अगर आप 2 second बचाने के चक्कर में एक negative marking ना कर दे बढ़ते हम अगले question की तरफ question number 27 ozone layer जो सबको पता है upper parts of atmosphere में present होती है serves as a protective shield against harmful मतलब क्या ऐसी harmful चीज है जिसके against जिसके विरुद जो ozone layer है वो एक कवच की तरह act करता है और हमें protect करता है तो यह बात सबको पता है कि जो ultraviolet rays है sun की light की अगर हम spectrum की study करते हैं तो हमें अलग-अलग तरह की light होती है ultraviolet lights होती है infrared भी होती है visible भी होती है बहुत तरह की होती है लेकिन ozone का जो main function है वो है हमें ultraviolet radiation से बचाना तो correct answer इनमें से कौन सा होगा solar ultraviolet radiation solar मयानी की जो sun से हमारे पास ultraviolet light आ रही हैं बढ़ते हैं अगली question की तरफ silver halides are used in photographic plates अब आप पूछेंगे की photographic plates क्या होती है तो at present तो हमारे पास photographic के लिए बहुत सारी चीज़े हैं लेकिन जस टाइम पे इतनी discovery नहीं हुई थी उस टाइम पे photographic plates का use किया जाता था और जो photographic plates होती है उनमें क्या होती है हम कुछ light sensitive chemicals को use करते हैं जिनमें से एक important example हमारे पास जैसे important example अभी नहीं इनमें हम कुछ sensitive chemicals का use करते हैं और ये जो chemicals होते हैं इनसे हम emulsions का formation करते हैं और फिर उन पे sunlight का not sunlight किसी भी तरह की light का exposure दिया जाता है उसके बाद में जो हमारे photographic plate होती है उस पर अलग-अलग जितनी भी amount में light absorb करी है उस हिसाब से वो opaque हो जाती यानि कि वो light को absorb करके हमें एक जो picture है picturization करवाती है तो यहाँ question यह है कि जो silver के halides हैं उनको हम क्यों use करते हैं इसलिए use करते हैं क्योंकि जब भी उसके उपर light डाली जाएगी उसके बाद में उसका reduction हो जाएगा और वो property हमें यहाँ पर use आएगी तो correct answer इसका कौन सा होगा? Option C question number 29 है wax used for making candle is chemically a mixture of mombatti बनाने के लिए जो mom का use किया जाता है उसका chemical nature क्या है? तो hydrocarbons होते हैं यह तो हम में से maximum लोगों को पता होगा लेकिन अगर हम बात करें कि जो हमारे alkanes होते हैं जो जिनमें single bond present होते हैं उनका हम एक और नाम बोलते हैं कि होता है paraffin या फर कहीं कहीं आपको paraffin wax जो है वो भी उसके अधर नाम मिल जाएगा तो वोगी wax जो है वो हम यहां यह उस करते हैं अब alkane भी किल तरह की हो सकते है aliphatic aromatic तो इसका correct answer जो है वो कौन सा होगा? aliphatic hydrocarbons यानि कि जो straight chain वाले hydrocarbons हैं इनमें कोई भी rings वगएर नहीं present होती है उसे हम use करते हैं candle के formation के लिए question number 30 the gas involved in bhopal incident was जो bhopal incident था bhopal gas tragedy थी जिसमें एक gas का leakage हो गया था alcohol prepared by the distillation of wood जो wood का distillation है उससे नीचे दी हुई कौन सी alcohol का preparation होता है तो अगर हम बात करें एक एक alcohol की बात करते हैं तो जो propile alcohol है वो एक side product की form में develop होता है जब हम methyl alcohol का formation करते हैं किस-किस को use करके carbon monoxide और hydrogen को use करके तो यहां कहीं भी wood की कोई बात भी नहीं हुई है तो propile alcohol इसका सही answer नहीं है फिर हम बात करते हैं methyl alcohol की तो methyl alcohol जो है इसके दो और नाम जो है अगर आपको वो भी पता है तो भी आप एक question जो है सीधा attempt कर सकते हैं जो कि हमारे पास है एक तो wood alcohol है और दूसरा है इसका methyl alcohol तो wood alcohol से हमें पता चल रहा है कि इसका कुछ link है wood से तो यहां पे जब हम wood का distillation करते हैं oxygen की absence में यानि कि pyrolysis उस समय जो alcohol बनती है वो कौन सी है methyl alcohol तो और एक चांसर कौन सा हो गया option B question number 32 की अगर हम बात करें photo oxidation process is initiated by photo का मतलब जो हमेशा होता है वो होता है light से और उसके बाद है मतलब light की presence में कोई oxidation reaction हो रही है तो उसको initiate कौन करेगा obviously उसको light की ज़रूरत होगी तो यहां correct answer कौन सा होगा option यानि उस process को शुरू करने के लिए हमें light की ज़रूरत पढ़ेगी अगला question है ultraviolet radiation striking the earth is due to the depletion off यानि कि यह ऐसा कह रहे हैं कि जो हमारी earth है उस पे जो ultraviolet radiation आ रही है वो किस वज़े से आ रही है हम सब जानते हैं कि हमारे पास एक ozone layer है उस ozone layer का अगर depletion हो रहा है अगर वो कहीं से भी वो अगर पतली पढ़ रही है कम पढ़ रही है तो वहां से ultraviolet radiation जो हमारे पास अंदर पहुंच सकती है और अगर हम माने कि यह एक ozone hole है तो ultraviolet radiation बहां से एंटर करेंगी earth पे पहुंच जाएंगी तो कौन जो है वो हमें ultraviolet radiation से प्रटेक्ट कर रहा है वो है ozone तो correct answer यहां पे कौन सा होगा option C अगर ozone चली जाती है तो ultraviolet radiation अर्थ पे आएंगी question number 34 है major gaseous pollutant of the thermal power station जो thermal power station है तापी यह उर्जा सैयंत्र है उन में ऐसा कौन सा pollutant है ऐसी कौन सी pollutant gas है जो सबसे जादा amounts में वहां से release होती है options है हमारे पास H2S, ammonia, nitrogen oxide and sulfur dioxide तो यहां जो correct answer है वो है हमारा sulfur dioxide जो सबसे जादा amounts में release होता है thermal power station से next question है the process of removing calcium and magnesium from the hard water is अब यह चीज हम पढ़ते हैं कि जो hardening होती है water की वो कुछ calcium salts और कुछ magnesium salts के वज़े से होती है तो अगर हम hard water से इन दोनों को remove कर दें तो इस process को हम क्या कहेंगे उस process में होगा क्या जो hard water है वो soft water में convert हो जाएगा तो उसे हम क्या कह सकते हैं softening water softening तो correct answer इसका होगा option key question number 36 है the tip of the math stick contains तो math stick के बारे में काफी बार कभी tip के बारें पूछा जाता है कभी कुछ के बारें पूछा जाता है तो जो math stick है और यह उसका tip है question है हमारा कि यह जो tip है उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें present होती है तो यहाँ पर answer आप जो tick करेंगे तो होगा potassium chloride पर potassium chloride ही क्यों तो math stick का जो head होता है उसके अंदर हमारे पास कौन कौन से substance present होता है sulfur present होता है sulfur के अलावा एक oxidizing agent present होता है और उसके अलावा जो glass है वो powdered form में present होता है एक इस form में powdered form में तो यह इसके constituents है इन मेंसे जो oxidizing agent है उसका सबसे common example जो है वो हमारा है potassium chloride तो correct answer तो आप एक कर देंगे chloride sorry it's not potassium chloride उसके अलावा अगर आपको पूशा जाता है जो match box है match box के side में अगर आप देखते हैं तो यहां पे हमारे पास एक striking surface होता है जिस पे हम match stick के tip को friction की वज़े से वहां पे lightening होती है अगर उसका कभी भी आपको पूछा जाता है तो उसका correct answer कौन सा होगा red phosphorus तो यह दो चीज़े हैं वो आप हमेशा याद रखें तो यहां पे correct answer कौन सा होगा potassium chloride जो कि एक oxidizing agent है बात करते हैं question number 37 की match the source in column B with the product of column A यह matching का question है question A में हमारे पास कुछ है question B में हमारे पास कुछ sources है हमेने match करना है formic acid formic acid जो है जो ants होती है जो चींटियां होती है उनके अंदर present होता है इसलिए कभी भी अगर आपको चींटी खा जाती है तो आपको swelling आ जाती है फिर वहां पे आपको खुछली भी होती है तो इन सब का reason कौन है formic acid अगर यह question आप से पूछा जाता है इस तरह से कि जो ants है जो चींटियां है उनके खाने की वज़ज़ से redness या swelling क्यों होती है तो उसका आंतर भी क्या होगा formic acid second है citric acid citric acid है सब को पता है जो इतने भी खटे fruits है citrus fruits है उन सब में citric acid present होता है उसका एक सबसे common example कौन है lemon नीमू लास्ट हमारे पाश परस्ता है tartaric acid जो की इंबली में present होता है तो A को हम match करेंगे C के साथ यानि की 3 के साथ B को हम match करेंगे citric acid को A के साथ यानि 1 तो first सही नहीं है सही आंसर इसका कौन सा होगा option B matching equation आपको बहुत carefully match करने होते हैं next is commercially sodium bicarbonate is known as अब आपको यह options दिख रहे होंगे washing soda, baking soda तो यह usually जो है कभी-कभी confusing हो जाता है कि washing soda कौन था और baking soda कौन था क्योंकि दोनों ही sodium के salts हैं तो washing soda जो है उसका हमारा जो example है वो होता है Na2CO3 और जो baking soda है उसका example है हमारा sorry उसका जो chemical formula है वो है NaHCO3 हम बात कर रहे हैं sodium bicarbonate की यानि की उसका हमें पूछना है formula क्या है तो वो हमारा होगा baking soda जो की है option B बात करते है question number 39 की an emulsifier is an agent to which emulsifier क्या होता है सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि emulsion क्या होता है emulsion होता है दो liquids का mixture अब usually ऐसा होता है कि वो एक दूसरे के अंदर वो घुदरशील नहीं होते हैं इसका example आप ले सकते हैं जैसे kerosene oil है kerosene oil को अगर आप water में mix करेंगे तो यह emulsion का example हो सकता है इसी तरह जैसे आप किसी भी और तरह की oil को water में mix करेंगे तो oil जो है वो हमेशा उपर एक layer का formation कर लेता है और नीचे जो है वो water present होगा तो यह कुछ common examples है emulsions के अभी जो emulsions जो है वो stable नहीं होते हैं उनकी stability के लिए हम जिन substances को use करेंगे उन्हें हम कहते हैं emulsifier जैसे question में भी समझा रहा है कुछ खुद इस term में भी समझा रहा है कि यह जो है वो emulsion को बनने में help करेगा उसको stabilize करेगा तो correct answer कौन सा होगा इसका option A बढ़ते हैं next question की तरफ motor motor जो है is a mushroom of what गारा, पानी, बालू इनके साथ हम किसको और मिश्रण करेंगे कि जो गारा जो है हमारा जो मोटार है वो complete हो जाए तो answer अगर हम इसका देखें तो slaked lime जो है उसको जब हम पानी और जो बालू है उसके साथ में mix करेंगे तो जो बनेगा वो complete हो जाएगा गारा तो हमारा जो मोटार है उसके अंदर हमारे पास कौन कौन सी चीज़े आती है water आती है sand आती है और उसके अलावा जो थर्ड चीज़े जो lime है वो आता है हमारा slaked lime quick lime आपको नहीं लिखना है यही question आपके पास motor या फिर lime motor के नाम से आता है question तो यहाँ पे सही option कौन सा है option A जो है वो कौन सा पदार्थ है इनमें से तो अगर हम बात करें quards की mika की अब्रक की granite और clay की तो इन सब में से आप clay हम day to day life में भी देखते हैं तो इनमें से सबसे जो elasticity या फर जो plasticness है वो सबसे जादा किसमें दिखती है clay के अंदर तो correct answer कौन सा हो जाएगा option D question number 42 है the national chemical laboratory जो इंडिया की national chemical laboratory वो कहां situated है एक दम direct question है आपको याद रखना है वो पूने में situated है correct answer is option D question number 43 है an atomic clock is based on the transitions of atomic clock जो है उनके अंदर हम कुछ ऐसे elements का use करते हैं जिसकी वज़से जो सबसे accurate timing होती है वो हमें atomic clock से बदा चलती है और इसका correct answer जो है जो सबसे commonly used element इसमें है वो जो आपको याद रहना है question number 44 है carbon monoxide एक inflammable gas है which of the following is also inflammable अब आप English में जो आप इसको पढ़ेंगे तो कभी-कभी आपको inflammable मिलता है कभी-कभी आपको flammable मिलता है तो इन दोनों जो जो यह names है इनमें confused नहीं हो ना दोनों एक ही है यानि कि इन में से हमें jewelan shield gas बतानी है इन् example खुद में दिया है जो कि है carbon monoxide और एक example हमें बताना है यहाँ जो भी options है उनमें से जो jewelan shield gas उनका example है वो कौन सा है hydrogen तो correct answer कौन सा होगा option D question no.45 है which one of the following metals does not react with water to produce hydrogen? metals दिये वह हैं आपको यहाँ पे कुछ और इनमें से हमें बताने है कि कौन सा ऐसा metal है जो water के साथ react नहीं करेगा और hydrogen का formation नहीं होगा क्योंकि common reaction है कि metal और water जब react करते हैं तो water का formation होता है लेकिन यह जो question है वो based है हमारी जो reactivity series है जो अभीकरिया की हमारे पास एक क्रम है उसके उपर उस अभीकरिया के क्रम की अगर हम बात करें तो वहाँ पे कुछ common चीज़े हैं जो हम usually याद रखते हैं जो potassium, sodium और lithium है वो hydrogen से उपर situated है उसके अंदर तो यह सारे जो हैं वो आर reaction हुली नहीं कर पाएगा तो यहाँ answer कौन सा होगा option B question number 46 है कि ozone किसका बना होता है तो ozone को आप अगर कभी भी उसका chemical formula पढ़ते हैं तो हम उसको O3 की form में represent करते हैं यानि इसमें केवल तीन oxygen atoms present हैं जिनकी bonding different है उसका question नहीं है यहाँ पर simply हमें बताना है कि उसमें कौन होता ह correct answer कौन सा है option A सिर्फ oxygen है उसमें और कोई element नहीं है question number 47 है one of the constituents of tear gases tear gas यानि आसु गैस इसके हमें constituents बताने यह जितनी भी named gases है laughing gas tear gas यह सारी बहुत important है इनकी constituents बहुत important है तो जो tear gas है उससे क्या होता है जो भी हमारी mucous membranes है उनमें irritation होती है जो भी हमारे जिससे आखों से हमारे पानी आएगा नाख से पानी बहना शुरू हो जाता है मूह और जो हमारे फेफडे हैं lungs उसको gas irritate करती है तो इसका एक सबसे important constituent होता है जो कि है chloropicrin यह आपको सीधा याद रखना है तो correct answer कौन सा होगा अगला question जो है the function of sedimentation tank in sea waste treatment is sea waste treatment plant में किया जाता है वहाँ हमारे पास अलग-अलग तरह के tanks होते है उन atacs के नाम दो तरह से दे जाते हैं एक उनकी अन्दर जो भी processes हो όरही हैं जो भी उनके अंदर kriya हो रही है उसके नाम पर और दूसरे नाम दिए nella कि इन जाते है उनकी उनकी इस तरह से एक चलनी की तरह से हम चलनी लगाते हैं वहाँ पे अलग साइज की जिससे की जो प्लास्टिक वेस्ट हैं बॉटल्स वगरा है पेपर जो साइज में बड़ा जो कच्रा होता है वो सारा फिल्टर होके वहीं रह जाता है और जो वाटर उसके अंदर थोड़े बहुत जो कंकर पथ़ नहीं पत्थर होते हैं और जो भी डिजॉल्ट जो भी है एक्स क्रेट या फिर जो भी वेस्ट वो उसके साथ में सेकें हमारे पास कंटेनर में जाता है जिसे हम कहते हैं सेडिमेंटेशन तो जैसा मैंने कहा कि उसके अंदर होने वाली process के नाम के वेस्स पे भी जो का नाम रखा गया है, तो sedimentation tank के अंदर कौन सी process होगी, sedimentation, और sedimentation हम नहीं सब को पता है, कि उसके अंदर जब water या फिर जो भी sewage है, उसको long हम अगर duration के लिए रखते हैं, तो जितना भी कूडा करकट होता है, बहुत सारा जैसे धूल, मिट्टी है, कंकर, पत्थर, जो उसमें, हम फिल्टर नहीं कर पाए थे, वो सारा नीचे deposit हो जाता है, तो इस tank में कौन सी process होगी, sedimentation, अब हम options देखते हैं, disinfect the sewage, disinfection या फिर उसके अंदर जो भी कीट प्रेजन है, कीट वहाँ उपस्तर उनको हटाने के लिए तो हमने अभी तक कुछ किया ही नहीं है, water content को भी हमने नहीं हटाया है, air rate यानि कि उसके अंदर हमने वायू या फिर जो भी oxygen, जो भी air है, उसको भी हमने add नहीं किया है, हमने सिर्फ क्या किया है, जो suspended solids हैं, उनको remove कर दिया, और वो कैसे remove हुआ है, अगर process पूछा जाए तो process होगी, sedimentation, तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, option D, चलते हैं अगले question की तरफ, the two metal ions that cause hardness to water, water की hardness एक important point है, जोसे हम बार बार discuss करते हैं, और hardness के लिए हमारे पास दो metals हैं, जो सबसे important होते हैं, वो है, calcium और magnesium, इनके दोनों की अलग-अलग salts हैं, जो की responsible होते हैं, water की hardening के लिए, उसकी कठोरता के लिए, तो correct answer अगर हम देखें, यहाँ पे तो कौन सा होगा, option A, चलते हैं, अब last question की तरफ, substances used as an antifreeze in radiators of automobiles, जो हमारे वाहन हैं, उनके जो radi radiators हैं, उनके अंदर हम जो antifreeze की तरह जो substances use करते हैं, वो कौन से पदार्थ होते हैं, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमें antifreeze की क्या जरूरत है, बहुत सारी ऐसी countries होती हैं, जिनके अंदर जो हमारा है, जो temperature regularly जो है, वो minus में रहता है, और जैसा कि हम सबको पत जो हैं काफी सारे fluids का constituent होता है, काफी सारे fluids ले present होता है, तो radiators में हम जो fluid use कर रहे हैं, अगर हम शाहते हैं कि उसमें ice का formation ना हो और अगर वो बरफ में convert ना हो, तो हम वहाँ पे कुछ ऐसे substances add करेंगे, जो उसका melting point है, उसे और reduce कर देगा, और negative में ले जाएगा, जिस हमने यहाँ पे पूछा है antifreeze का example, तो methyl alcohol याने की CH3OH और जो water है, इन दोनों का combination जो है, यह सबसे commonly use किया जाने वाला एक antifreeze है, अब हम options की तरफ देखते है, ethyl alcohol नहीं है, हमें याद रखना है methyl alcohol, तो correct answer कौन सा हो जाएगा, the liquid waste from kitchens and baths of the residents are known as, तो हमने सीवेज के बारे में पढ़ा है, और सीवेज के बारे में अलग-अलग तरह से questions पूछे जाते हैं, जैसे उनके टैंक्स के बारे में, टैंक्स में कैसी-कैसी processes हो रही है उनके बारे में, और सीवेज के अंदर जो अलग-अलग waste के लिए जो हमने terminology करी हुई है उनके बारे में, तो यहां बात करी गई है कि जो हमारी रसुई है और जो सनान घर है, वहां से निकलने वाला जो अप्शिष्ट है, उसे हम क्या कहेंगे, तो अगर मैं आपको बताओं, तो दो जो हमारी terms है, वो बहुत important है, जिनमें एक है, जूटर नहीं है, एक है सलेज, जो की है मैला पानी और यह किसी तरह की होती है, सीवेज, तो अगर हम कहें इन दोनों में difference क्या है, तो सीवेज तो किसी भी तरह का अप्शिष्ट, जो की मानव या फिर मानवों से related जो कोई भी activity है, उनके द्वारा किया जाने वाला जो कोई भी कार्य है, उन कि जो bathrooms है, उनसे निकलने वाला जो liquid waste है वो, और उसके allows में हम kitchen waste को भी include कर सकते हैं, पर यहां पर जो important चीज है, वो यह है कि इसके अंदर जो toilets से निकलने वाला waste है, जो solid waste है, वो कभी भी इसमें include नहीं किया जाएगा, तो question को देखते हैं, यहां पर जो correct answer होगा, वो कौन सा होगा, option C, तो यहां correct answer है C, जो है solid, बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, which of the following metals form an amalgam with other metals, अब यह amalgam जो term है, यह बहुत ही important है, यह आप काफी जगर देखेंगे, amalgam के लिए पूछा है, कि यह जब हम ऐसा कौन सा metal है, मान लीजे कोई एक metal है, उसको हम कौन से दूसरे metals के साथ मिलाने पे, जो हमारा एक मिश्रधातू बनती है, उसे हम amalgam कहते हैं, वैसे तो question काफी सरल है, जो mercury है हमारा, mercury को जो हम बाकी metals के साथ मिलाते हैं, और वो जो एक मिश्रधातू बनती है, उसे हम कहते है, amalgam, तो सही answer इसमें कौन सा होगा, option B, अब इस amalgam से ही related एक औ जो हमारे dant है, dentistry, जो dentist लोग है, वो सबसे जादा इसको use करते हैं, जैसे fillings बगेरा के लिए, तो आप इसके लिए याद रखेंगे, जो एक सवाल है, बढ़ते हैं, अगले प्रशन की तरफ, the isotopes used for the production of atomic energy is, isotopes आप सबको पता होगे, जैसे की, और यहाँ प्रशन हमारा है कि ऐसे कौन से isotope है, जिनको atomic energy के बनाने के लिए काम में लिया जाता है, तो इसी question में आप कभी-कभी confused भी हो सकते हैं, first option में और second option में, तो अगर आप ऐसे question में, प्रशन को ज़रूर ध्यान से पढ़ें, अगर आपको पूछा जाता है कि uranium का कौन सा isotope है, जो सबसे जादा या प्रचूर मात्रा में जो हमारे पर्यावरण में पाया जाता है, तब तो आपका सही answer कौन सा होगा, 238 यानि कि जो pre-dominant है हमारे atmosphere में, और अगर आपको पूछा जाता है कि atomic energy जो भी हमारे nuclear power plants हैं, जिन में fusion reaction, fusion reaction, अलग-अलग तरह की reactions हम पढ़ते हैं, उसके लिए को use किया जाएगा, तो उसका answer हमेशा कौन सा होगा, uranium-235, तो यहां correct answer कौन सा है, option A, अब हम एक हलका सा discussion कर लेते हैं, isotopes के बारे में, isotopes होते हैं, जैसे हम hydrogen के 3 isotopes पढ़ते हैं, protein, deuterium and tritium, तो यहां आपको क्या difference मिलता है, कि इनका जो atomic number है, इन सब isotopes का जो atomic number है, वो सब क्या होगा, same होगा, लेकिन जो आप उपर difference देख रहे हैं, 1, 2 और 3 के अंदर, वो इनका क्या है, mass number, और mass number जैसे आप देख पार है, hydrogen के isotopes के अंदर mass number होता है, इनका different, तो यह आप एक additional चीज जो आपको question की form में पूछी जा सकती है, या फिर आपको इसी तरह example दे सकते है कि आप इन में से चार्ट लिए कि कौन isotope है, तो यह हो गई isotope की definition, चलते हैं अब अगले question की तरफ, which of the following is not a nucleon, नी, इन में से जो दिया हुआ है, उन में से ऐसा कौन है, जो कि एक nucleon नहीं है, नूक्लियॉन अगर हम देखें, तो नूक्लियॉन होता है, proton और neutrons जो है, इनको हम नूक्लियॉन के नाम से जानते हैं, लेकिन जैसे आप electron और positron को देखें, तो electron होता है, उसे हम represent करते हैं, E और एक negative charge से, और positron है, उसे हम represent करेंगे, E और एक positive charge से, जो positron है, वो electron का anti-particle ह होता है, यानि उसके एकदम opposite होता है, दोनों के अंदर जो difference है, केवर इनके charges का होता है, तो जो nucleon है, अगर आपको ये पूछा जाता है, कि इसके अंदर कौन-कौन पाए जाएंगे, तो वो होगा proton or neutron, लेकिन जैसे हम इस question को देख पा रहे हैं, तो इस question का जादा सही answer है, वो कौन सा होगा, positron, यानि की option D, चलते है question number 55 की तरफ, beryllium sulfate जो है, वो less soluble होता है, water में की, इसी तरह का एक question है, जो आप से पूछा जा सकता है, कि beryllium oxide और beryllium sulfate की, उससे comparable से पूछा जाता है, पहले हम समझ लेते हैं, beryllium sulfate का, तो beryllium sulfate अगर हम इसका chemical formula मैं यहाँ पे water भी बीच में present होता है, तो यह जो formula आपको दिख रहा है, यह beryllium sulfate का जो एक formula है, अब यहाँ पे जो beryllium है और जो sulfate है, इन दोनों की बीच में, जो bond present है, सबसे पहले तो वो कौन सा है, ionic bond, ionic bond एक strong bond है, और इसको dissociate करने के लिए, इस bond को तोडने के लिए हमें बहुत जादा energy supply करनी पड़ेगी, पहली बात तो यह, उसके अलावा जैसे मैंने बता दिया कि इसमें ionic bond है, तो इसकी वज़े से क्या होगा, energy बहुत जादा required है, तो वो energy, जो हम इसके dissociation के लिए use करेंगी, वो हमें बहुत जादा amount में चाहिए होगी, तो यहाँ प जो सबसे सही answer हो, तो जो inflammable energy का option है, अगर हम energy के यहाँ पे parameters देखते हैं, कितनी energy release हुई, या फिर कितनी responsible है उसके solubility के लिए या कितनी नहीं है, तो उसमें सबसे जादा जो proportion होता है, वो होता है, inflammable energy का, ज्वलनशील उर्जा का, इसलिए यहाँ सही answer कौन सा होगा, option A, बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, what is the name of that system which uses radio activity to decide the period of materials of prehistoric period, यानि कि पुराने जमाने में, जो metals पाये जाते थे, या फिर जो भी elements हमें मिलते थे, उनको पहचानने के लिए, जब हम radio activity का use किया करते थे, radio activity को जब use किया जाता था, तो उस system का नाम क्या है, जैसे आपको radio activity पता चल रही है, तो यहाँ पे सही answer होगा, इसका carbon dating, और carbon dating का ही एक और नाम, जैसे यहाँ radio activity यूज की जा रही है, तो हम दोनों words को use करकि radio carbon dating भी use कर सकते हैं, तो carbon dating और radio carbon dating एक ही चीज है, जहाँ पे ज radio activity को as a base या as a reference मान कर, हम बाकी जो भी हमारे पास elements है, जो भी हमारे पास अगर कोई नया हमें element मिला है, तो उसके बारे में हम decide करते हैं, जो भी यह हमारा system है, इसका क्या नाम है, carbon dating या फिर radio carbon dating, जिससे हम age calculate करेंगी, तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो गया, option C, next question है, cement is made hard with, यह यहाँ पे जो maximum questions है, वो आपके previous years exam में पूछे गए हैं, और उनके आस-पास के questions को भी हम discuss करेंगे, तो आप बहुत ध्यान से पढ़ते रहें, इनको cement जो है, उसे hard कैसे बनाया जाता है, अब अगर हम बात करें, जो cement है, उसके अदर हम काफी सारी process पढ़ते हैं, जैसे setting of cement तो cement जो है, उसके अंदर जैसे ही हम पानी को मिलाते हैं, वैसे ही cement की setting है, वो होना शुरू हो जाती है, setting एक chemistry के term है, जिसकी definitions आप पढ़ लें, sorry, cement को water मिलाने पे, cement की setting हो जाती है, और यहाँ पे जतनी भी reactions हो रही है, water के add होने पे, जो reactions हो रही है, हम उनको क्या कहते है, hydration reaction, यानि की water का add होना, इस hydration की वज़े से क्या होता है, जो cement के अलग-अलग, जो हमारे compounds हैं, जो भी उसके अंदर constituents हैं, उनके अंदर interlocking हो जाती है, और interlocking होने की वज़े से यहाँ पे hardening बढ़ जाती है, तो अगर reason आप से पूछा जाए, तो हो है interlocking, और उसके लिए reactions कौन सी होई, पहली है hydration reaction, तो hydration में cement का hydration हो रहा है, और यो water खुद है, उसका dissociation हो रहा है, तो correct answer कौन सा होगा, hydration अब, अगर आप ध्यान से नहीं पड़ेंगे, तो शाए dehydration option भी टिक कर देंगे, जलबाजी में, लेकिन आपको याद रखना है, कौन कान सी reactions है, एक है hydration और ए उनके poly hydroxy derivatives होते हैं, ये तो होगी हमारे carbohydrate की definition, अब carbohydrate सब को पता है, glucose है, fructose है, sucrose है, lactose, ये सब जो है common examples है, carbohydrate के day to day life में हम ये सुनते ही रहते हैं, अब अगर हम options में देखें कि कौन सा carbohydrate है, तो जो simple sugars जिनके माने अबी नाम बताएं, उनमें से तो कोई भी यहां mention नहीं है अब अगर हम बात करते हैं, नाइलोन की, तो नाइलोन एक polymer है, और उसके अंदर जो polymer में भी कौन से unit repeat हो रही है, तो ये एक amide का polymer है, तो polymers की हम बात नहीं कर रहे हैं, अभी carbohydrate पूशा है हम नहीं, जिसमें भी amide का, amide जो functional group है, वो carbohydrate में नहीं होता है, second अगर हम बात करते हैं, केन शुगर की, तो केन शुगर की अगर बात की जाए, या फिर जो शुगर केन से भी हमें जो शुगर मिलती है, उसी को हम केन शुगर कहते हैं, केन शुगर को अगर देखा जाए, तो यहां पे ये एक carbohydrate का example है, और इनमें कौन-कौन से carbohydrate present होगी, तो उसके correct answer कौन-कौ है, और hydrogen peroxide is H2O, तो यह किसी भी तरगा, ना कोई polymer है, ना कोई carbohydrate है, बढ़ते हैं, अगले question की तरफ, in which of the following states maximum iron ores are found, तो iron के metallurgy पे again एक question है, कि जो iron ores है, या फिर जो हमारे लोह के ऐसक है, इनमें से maximum concentration में, कौन सी अवस्था में ये पाए जाते हैं, तो अगर हम कहीं, Fe2 O3, Fe3O4, इन सबके अलग-अलग नाम है, लेकिन दो जो बहुत important नाम है, जो आपको याद रखने है, वो है hematite और magnetite, Fe2O3 जो है, उसे हम जानते हैं, hematite के नाम से, क्योंकि जैसे इस question में आपको formula दिया है, हो सकता है, कि आपको formula की जगर, जो इनके common names है, वो दे दिये ज चाहिए, और अब हम बढ़ते है question की तरफ की, इन में से hematite और magnetite या फर बागी भी जो दो options है, उन में से सबसे जादा concentration में कौन मिलता है, तो वो है हमारा Fe2O3, तो यहां correct answer कौन सा होगा, या तो आप formula याद रखें, Fe2O3 और उसके साथ में उसका नाम भी याद रखें, hem metite, पढ़ते हैं अगले question की तरफ, all the four quantum numbers of two electrons in an atom are not the same, कि आपने पढ़ा होगा कि एक प्रमाणू जो है, उसके अंदर जो दो electron present होते हैं, उनकी जो चारो quantum number है, वो कभी भी एक जैसी नहीं होती, अब नीचे कुछ rules के नाम दिए, अब आपको बताने हैं कि इन में से कौन स जिसका यह statement है या फिर जो इस statement को प्रूव करता है, तो हम one by one सारे देख लेते हैं, तो सबसे पहले आता है हमारा होन्स rule, होन्स rule की अगर हम बात करें, तो जब हम पढ़ते हैं different atoms के बारे में, elements के बारे में, तो जब हम उनका electronic configuration पढ़ते हैं, जब उनमें हम electrons के filling करते हैं, तो हम इस rule के according, यह कहा गया है, कि जैसे यह हमारा जो P orbital है, for example, या फिर कोई भी अगर आप orbital ले, उसके अंदर सबसे पहले जो electrons के filling होगी, वो सब में single-single filling होगी, और उसके बाद में pairing होगी, जैसे चार electron आपको दिये गए हैं, और आपको P orbital में fill करने, तो उसे आप कैसे fill करेंगे, पहले आप उनको single fill करेंगे, और second बार में, जब सारे orbitals में एक एक electron आजाएगा, उसके बाद में हम pairing शुरू करेंगे, इसी को आप इस तरह से भी कर सकते थे, कि पहले इन दोनों में pairing, फिर इन दोनों में pairing, लेकिन यह जो है representation गलत होगा, उसी चीज़ को प्रू ली, तो यह जो principle था, इन्होंने ही इस चीज़ को प्रूव किया था, कि कोई भी दो electrons जो है, जैसे इस orbital के, यह जो दो electron है, इनके चारो quantum number कभी भी same नहीं होगे, quantum number आपने पढ़ा होगा, principle quantum number है, orbital quantum number है, spin quantum number है, तो इसमें एक important statement और जो आप याद रखेंगे, कि अगर बाक quantum number तो उन दोनों का अलग होगा ही, क्योंकि एक का प्लस हाफ होगा, और दूसरे का माइनस हाफ, तो correct answer यहाँ पे कौन सा है, बी है, और बाकी जो दो principles है, उनमें जैसे ऐोगेड्रोस law है, वो gases के लिए है, वहाँ पे electrons की कोई बात ही नहीं की जा रही है, और uncertainty principle of जो हिंजन बर्ग है, वो भी इसे related नहीं है, तो यहाँ correct answer हमारा कौन सा हुआ, option B, चलते हैं अगले question की तरफ, commercial nitric acid is colored because it contains dissolved, पूछा गया है कि जो commercially nitric acid होता है हमारे पास, या फिर जो व्यापारिक nitric oxide है, nitric amal है, उसमें रंग क्यों होता है, वो colored क्यों होता है, इसा कौन सा substance है उसक दे रहा है, तो अगर हम बात करें, nitrogen की gases के अंदर, nitrogen की oxides के अंदर, यह बहुत important है, और हमेशे discuss किया जाता है, कि nitrogen dioxide जो है, वो एक reddish brown orange इस तरह का कुछ आपको terms मिलेंगी, reddish brown color की gas होती है, और इसी gas की वज़े से, जो हमारा nitric acid है, जो commercially use किया जा रहा है, व्यापार के अ होगा, option C, चलते है, next question की तरफ, fertilizers having high nitrogen content is, ऐसे कौन से fertilizer है, जिनके अंदर nitrogen का content जो है, वो जादा होता है, तो nitrogen content जिनमें जादा होता है, वो कौन से होता है, हमारे ammonium nitrate, तो correct answer कौन सा हो गया, option C, ammonium जैसे कि हम बात करें, NH4 प्लस iron है, तो यहाँ पे nitrogen present है, उसके अलावा ज question को तो आप common sense से भी solve करेंगे, तो भी सही होगा, okay, urea जो है, उसको fertilizers में use किया जाता है, बट अगर हम proportionately देखें, तो जादा हमें content मिलता है, ammonium nitrate के अंदर, ठीक है, चली, अगले question की तरफ बढ़ते है, where does the oxygen that keeps us alive come from, अब हम सब जानते हैं, कि oxygen की कितने concentration atmosphere में है, oxygen बहु के लिए, हमें जीवित रखने के लिए, तो वह oxygen कहां से आता है, तो एक चीज है, जो हम usually पढ़ते हैं, कि plants जो है, वो photosynthesis की process जो है, उसको पूरी करते हैं, और photosynthesis करने की वज़े से, जो भी हमारा खाना है, यानि जो glucose है, वो हमें मिलता है, और oxygen हमें मिलता है, पर अगर reaction में क्या होता है, plants जो है, वो carbon dioxide और जो water है, उसको convert करते हैं, glucose और oxygen में, और किसकी presence में, एक यहां पर presence होती है, sunlight की, और दूसरा जो pigment है, plants के अंदर, जो green pigment है, उसकी presence में, अब आपके पास, अब आप options अगर चेक करेंगे, तो आपको carbon dioxide भी देखेगा, carbonates, oxides, water differently carbon dioxide और water जो है, वो एक साथ नहीं मिला है, तो ऐसी situations में, जो है, chemical reactions हमें थोरोली study करनी होती है, और ऐसा पाया जाता है, कि जो oxygen है, उसका formation जो है, वो water से होता है, water जो है, वो कुछ electrons का gain, उसमें कुछ और chemical reactions होती है, और finally oxygen का formation होता है, चलते हैं, अगले question की तरफ, the gas used for artificial fruit ripening of green fruits, यानि कि जो कच्छे फल हमारे पास है, उन्हें अगर हमें पकाना है, मतलब मान लीजे कि ये कोई फल है, जिसे खुद अगर naturally वो पकता है, तो उसे 20 दिन लगेंगे, पर आजकल जैसे advancement इतना हो गया technology में, मान लीजे, आपको वही चीज़ चाहिए, दो दिन के अंदर या फिर दो दिन में आपको market में लानी है, तो हम artificially कुछ chemicals देते हैं, इसके लिए हमने plants के study करी, तो वहाँ पर भी fruit ripening hormone होता है, जिसे हम कहते हैं ethylene, और ethylene को है, हमने chemical form में बना लिया है, और जो हमारे कच्छे फल है, उनके उपर हम उसे डालते हैं, जिसकी वज़े से जो पकने का समय है, वो कम हो जाता है, तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा, हमें नाम बताना था, उस chemical का जो कि है ethylene, यानि कि यहाँ correct answer कौन सा हो गया, option A, बढ़ते हैं अगले question की तरफ, the three elements most needed in common fertilizers is, यानि कि आप सबने देखा होगा, कि fertilizers जो हम बाहर से खरीद के लेके आते एक तो होती है, जो हमारी खाद होती है, जो हम गोवर या फिर घर पे, जिस तरह के वी waste होते हैं, उन सब को मिलाकर के, जो earthworms वगएरा की help से बनाई जाती है, और जो artificial जो है, यानि कि बाहर से जो हम fertilizers लेकर के आते हैं, उनमें कुछ elements हैं, जनका होना बहुत जरूरी होता है, तो इसके लिए आप एक short form याद रखे, NPK, ये तीनों जो है, वो हमारी elements जो है, उनके short forms है, N है हमारा nitrogen, एक है phosphorus, फिर है हमारा potassium, तो ये तीन elements जो हैं, वो fertilizers के लिए सबसे जादा महत्वपून होते हैं, तो correct answer कौन सा हो गया, nitrogen हो गया, potassium हो गया, और phosphorus, तो correct answer कौन सा है यहाँ पर, option B, आपको याद रखना है, सिर्फ NPK, अगला question है, which of the following metals pollutes the air of a city, having large number of automobiles, यानि कि आपको एक बार के लिए मान लेना है, कि एक city है, जिसके अंदर जो वाहन है, जो गाडियों की संख्या है, वो बहुत जादा है, तो वो जो जो भी हमारे vehicles है, वो ऐसी कौन स ग्यास को release करेंगे, जो कौनसी ग्यास सबसे जादा amount में release करेंगे, जो वहाँ pollution करवाएगा, ग्यास या फिर किसी भी अदर अरका element, तो अगर हम बात करते हैं, जब vehicles की, automobiles की, तो जो LED होता है, जो सीसा है, वो सबसे बहुत तरह की, अलग-अलग जगह पर यूस किया जा वातावरन को प्रदूशित करती है, वो कौनसी है, option C, यानि की LED, अगला question है, what is the chemical name of washing soda, पिशली बार भी हमने बात करी थी, कि जितने भी named, जैसे जिनके chemical formula है, named gases है, named reactions है, ये सब के mystery में हमेशे बहुत important होती है, और हमेशे इन में यूजवरी थोड़ा सा ही फरक होता है, तो washing soda और baking soda को हम साथ साथ पढ़ेंगे, washing soda के formula में और baking soda के formula में क्या difference है, तो baking soda का जो chemical formula है, वो है हमारा Na2CO3, और जो washing soda है, उसका जो chemical formula हमारे पास है, वो क्या है, Na2CO3, अब इन दोनों के नाम आपको पता होना चाहिए कि इन में से कौनसा sodium carbonate है, कौनसा जो है, वो है sodium bicar carbonate, तो sodium carbonate है, Na2CO3 याने की washing soda, जो हमें question में पूछा गया है, इसके यहाँ पर सही आंसर कौन सा होगा, option A, sodium carbonate, अगला है, an atomic pile is used for, atomic pile जो है, बहुत सारी ऐसे चीज़ें होती है, जो उनके कुछ पुराने टाइम पर कुछ और नाम हुआ करते थे, और at present उन नेम्स को हमने modify कर दिया गया है, या उन्हें हम use नहीं करते हैं, तो इसी तरह से हमारे पास है atomic pile, जिसे हम आज कर आपने नाम सुना होगा, nuclear reactor, अब अगर आपसे पूछा जाए nuclear reactor, तब तो आप आसानी से बता देंगी, लेकिन ऐसा question हम पूछेंगी नहीं, जो आप आसानी से बता दें, तो इसी लिए जो atomic pile है, वो nuclear reactor का ही पुराना नाम है, और nuclear reactor में क्या होता है साब जानते हैं, यहां पे जो भी nuclear reactions होती है, वो यहां initiate होती है, वो आगे बढ़ती है, जो भी उनकी results है, वहां तक पहुँछती है, तो क्या मैंने बताया कि एक्स-freeze की production में काम आती है, नहीं, यह काम आती है, nuclear fission reaction, जो है nuclear reaction में ही आगे types है, fission reaction, fusion reaction, तो atomic pile है, उसे हम use करते हैं, fission reactions के लिए, तो correct answer कौन सा हो गया हमारा, option B, अगला question देखी, अगला question है, which of the following gases is present under pressure in soft rings, अब soft rings यानि कि जह हमारी cold rings हैं, वो आपने देखी होगी, हमेशा अगर आप उसको थोड़ी से अगर उसमें movement दे देते हैं, जो भी हमारी cold ring की bottle है, तो उसमें बहुत ज़ादा ज़ाग बन जाते हैं, या फिर वो कई बार तो ooze out होके बाहर भी निकर जाते हैं, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यह जो हमारी soft rings हैं, इनके अंदर बहुत ज़ादा pressure के अंदर, जब इनकी packaging हो जाती है, सवाल वही है कि कौन सी gas है वो, तो carbon dioxide gas जो है उसे, उसके अंदर हम under pressure डालते हैं, और carbon dioxide जो उसमें present होती है, वो किस तरह से होती है, वो dissolved form में present होती है, यानि कि जो हमारा cold ring है, जो soft ring है, उसके अंदर वो dissolved है, और इसको एक चीज और, जो cold storage हम करते हैं, soft rings का, और या फिर इस carbon dioxide का क्या वहाँ पे रोल है, तो जो एक different सा taste होता है, हमारा slightly acidic, acidic भी वो नहीं, जो मतलब खराब तरह से हो, वो इसके taste को जो है, वो enhance करता है, इसका main मक्सद यह है, तो correct answer कौन सा है, carbon dioxide को add किया जाता है हमारे soft rings में, next है question number 70, the substance which does not expand on going from liquid state to solid state, हमें एक ऐसे substance का नाम बताना है, जिसको जब हम liquid state से solid state में convert करते हैं, तो उसका expansion नहीं होता हो, तो water के लिए जो example है, वो सबसे simple होते हैं, जब भी कभी states की बात आए, तो liquid जो है, वो water हम usually देखते है, solid form में जब water convert हो जाता है, उसे हम ice कहते हैं, तो बात करी गई है कि किसके अंदर expansion नहीं ह होता है, तो यहां जो options यह गए हैं, उनमें से हम बात करते हैं, type metal की, type metal क्या होते हैं, कुछ metals है, या फिर कुछ alloys हैं, जिनको हम use करते हैं, printing के लिए, printing या फिर typing के लिए, जैसे आप कभी भी prints करवाते हैं, या फिर जो भी आप books में print देखते हैं, उसके लिए कुछ alloys का यूज किया जाता है अब होता क्या है जब वो printing प्रोसेस चल रही होती है उस वक्त जो इंक है या जो डाई है वो liquid state में होती है और कुछ time बाद जब हमारे पास books आती है तब वो state में नहीं होती है तब तब वो solid form में convert हो जाती है तो अगर हम किसी ऐसे metal को use करेंगे जिसका expansion ह हो जाए तो क्या होगा जैसे आपने यह alphabets लिखे हैं अगर इसमें expansion हो जाता है तो आपको यह words इस तरह के नहीं मिलेंगे और यह expansion की वजह से ऐसे कुछ आपको या फिर यह आपस में fuse भी हो जाएंगे तो कुछ समझ रही आएगा इसलिए characteristic property important property होती है tight metals की कि उनके antimony के होते हैं tin के होते हैं एक additional question और हो गया और इनमें expansion जो है वो नहीं होता है तो correct answer कौन सा है option D चलते हैं अब अब next question की तरफ the advantages of detergents over soap यह question काफी बार repeat किया जाता है detergents और soups का जो advantages है वो सबसे ज़्यादा यह है कि जो hard water है उसके अंदर जो हमारे soaps है जो साबुन है ह हमारे hard water के अंदर जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पाती है और जो detergents है उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता है कि water जो है वो soft है या उसमें hardness है वो बराबर अपना काम करते हैं तो अगर हम options देखें तो detergents are soluble in water तो soluble होना सिर्फ उसका advantage नहीं होता क्योंकि water अकर आप simply water क नहीं consider करेंगे जिसमें तो soaps भी काम करेंगे detergent could give much leather मतलब यह जादा जाग उत्पन करेंगे तो जाग से हमारा यहां पर कोई जो है मतलब नहीं है आगे जो बात है कब जाग जादा produce करेंगे वो hard water में जादा जाग produce करेंगे जो कि हमारे soaps जो है जो साबुन है वो नहीं कर पाते हैं तो यह क्या हुआ हमारा detergent का advantage तो correct answer क्या हो गए यहाँ पर option c अगले question की तरफ चलते हैं the fundamental particles present in the nucleus of an atom अब यहीं question अगर आपको पूछा जाए तो जैसे मैं important बता रहे हूं आपको बार बार कि आपको question ध्यान से क्यों पढ़ना है और उसमेंसे जो एक key जो word होत है उसे आप हमेशे इस तरह से encircle कर लें तो आपका question जो है कभी भी उसमे negative marking नहीं होगी तो जैसे अब आपको पूछा गया है nucleus जो है उसके अंदर कौन-कौन से fundamental particles present है तो atom के बार में जब भी हम study करते हैं यहीं कहते हैं कि उसका nucleus है उसमें हमारे protons present होते हैं और neutrons present है और atom कि nucleus के बाहर जो shells present होती है उसमें हमारे electrons situated होते हैं जतना भी जिस shell में जतना number है उसके according यही question अगर आपको सिर्फ पूछा जाए कि fundamental particles आपको बताने है atom की और यह जो nucleus term है अगर यह नहीं दी जाए तो इसी का answer क्या हो जाएगा हमारा electron भी होगा proton भी होगा और neutron भी होगा ल answer हमारा क्या हो जाएगा proton और neutron यानि की option B तो यह question हमारा पूरा हुआ यहाँ पर जिसका answer क्या है option B next question की तरफ बढ़ते हैं bleaching action जो होता है bleaching जो भी beauticians के पास अगर आप जाते होंगे तो वहाँ पर भी आपको present पता होगा bleaching के बारे में आपको सुना होगा कि कुछ जो colored substances होते हैं कुछ colored surface है अगर आपको वो color पसंद नहीं आ रहा है और अगर आप उसको colorless करवाना चाहें तो हम उस process को bleaching कहते हैं अब bleaching के पास अगर आप chemistry में बात करें तो आपके पास दो examples हैं जो बहुत बार आपको देखने को मिलेगे एक है sulfur dioxide और एक है ozone दोनों के बारे में जैसे यहां हम question पर focus करते हैं यहां हमें पूछा गया है किसके बारे में sulfur dioxide के बारे में कि sulfur dioxide का जो ble bleaching action है वो होता है उसकी reducing property की वज़े से और ozone का जो हमारा bleaching action है वो होता है oxidation process की वज़े से दोनों मैंने साथ में इसलिए बताएं ताकि आप comparison से याद रख सके क्योंकि जो SO2 है वहां पे nascent hydrogen जो है उसकी help से reduction process होती है और ozone सब को पता है कि यह जब भी react करेगा एक nascent oxygen और एक oxygen का molecule जो है उससे form करेगा और यह जो nascent oxygen जो है यह oxidation करती है तो ozone या तो आप सीधा याद रखें O से ozone और O से oxidation और sulfur dioxide की है reducing property की वज़े से तो यहां जो correct answer हुआ वो कौन सा हुआ? Option D. Next question है the long range potential of nuclear energy in India depends on the reserves of यानि की ऐसी कौन सा जो हमारी nuclear energy जो प्रमानू उर्चा है वो जो depend करती है वो ऐसा कौन से element जो है कि जिसके भंडार हमारे पास जिस से amount में present होंगे उस पर depend करेगा तो जादा तर अगर आपको ऐसे questions में अगर आप कुछ randomly अगर answer करना भी चाहें तो nuclear energy के जो maximum questions होते है वहाँ पर reactions usually uranium से शुरू होती है और uranium का भी कौन सा isotope जो हम बात कर चुके uranium 235 बाकि जो भी है थोरियम है uranium है यह सारे जो elements है वो not uranium sorry plutonium radium और थोरियम यह सब जो है uranium की reactions में जब उनमें alpha emissions होते हैं beta emissions gamma emissions तो उनमें ही बीच में बनते हैं लेकिन यह सारी nuclear energy जो है वो किस पर dependent है वो हमारे dependent है सिर्फ और सिर्फ uranium की उपर तो correct answer कौन सा हो गया option b next question is which of the following gases will effuse out of the football bladder most quickly तो मान लीजे कि football bladder है उसके अंदर हमने air जो है वो pump करी है अब हमने normal air pump करे तो उसमें जो भी air की constituents हैं वो सारे बहाँ पे भी होंगे जोसे hydrogen की कुछ concentration oxygen nitrogen तो इन में से कौन सी air होगी जो सबसे जल्दी bladder से बाहर निकल रहेगी तो वो होगी हमारी कौन सी gas वो होगी हमारी hydrogen gas ऐसा क्यों होता है क्योंकि hydrogen ही इन में से सबसे हलकी है तो सबसे जल्दी कौन निकलेगी hydrogen तो correct answer हमारा कौन सा हो गया option b next question है which of the following alkali metals has the highest specific heat तो alkali metals जो होते हैं जो हमारे periodic table में जो first first situated है जिसके अगर हम बताना चाहें कौन कौन से hydrogen है lithium है sodium है potassium है rubidium है और cesium है periodic table अगर आप देखेंगे तो आपको ये sequence मिलेगा अब इन में से आपको बताना है कि किसकी जो specific heat है वो सबसे जादा है तो जो periodic tables है उनके trends आपको य होता है top to bottom आने पर हमें क्या देखने को मिलता है तो अगर हम specifically बात कर रहे है present specific heat की तो जैसे जैसे atomic weight है वो बढ़ता है यानि जैसे जैसे हम top to bottom आएंगे वैसे वैसे क्या होगा जो specific heat है वो decrease होगी यानि जब हम hydrogen से season की तरफ आ रहे हैं तो क्या हो रहा है specific heat जो है वो decrease हो है और हमसे पूछा क्या है कि highest specific heat किसकी है तो highest वाला यहां पे कौन होगा लीथियम तो options अगर आप देखते हैं तो पहले हम ध्यान दे कि हमें options में कौन कौन दिया हुआ है season है हमारे पास rubidium है potassium है और lithium है इनमें से periodic table में सबसे उपर कौन है lithium तो correct answer यहां पे कौन सा हो देखने को मिलता है secondary carbon या फिर tertiary carbon quaternary carbon तो quaternary carbon हम कब कहेंगे जब एक carbon है उसकी चारों valencies जो है वो occupied होती है अब वो कोई भी atom हो सकता है हमके पास में hydrogen हो सकता है carbon nitrogen कुछ भी पर उसकी कोई भी valency free नहीं होनी चाहिए graphite की अगर हम बात करे graphite में sp2 hybridization होता है और यहां प sp3 hybridization होता है carbon का चारों जो carbon atoms है वो occupied होते हैं यानि की quaternary होंगे 4 degree होंगे तो सही आंसर यहां पर कौन सा हो गया diamond that is option B next question है which of the following is a natural dye question simple सा है अगर आपको natural dye पता है तो आप बता देंगे natural dye में आप एक example है वो याद रखे ऐलीजेरन जो है वो एक natural dye है natural dye उनको कहेंगे हम उन डाइस को जो plants है plants के अलग-अलग substances है उनसे हम एक्सप्राइट करते हैं और artificial dye जो हम अलग chemical activities से बनाएंगे तो crystal violet, aniline blue और phenophthalein जो है यह natural dyes नहीं है लेकिन एलीजेरन एक natural dye का example है next question है the ratio of pure gold in 18 karat gold जब आपने सुना होगा 24 karat gold, 22 karat gold, 18 karat gold तो हमारा question है कि 18 karat gold के अंदर जो pure gold है उसका कितना concentration होता है तो यह बात हम discuss करेंगे कि जो 18 karat gold होता है उसमें हम कैसे explain करेंगे कि इसमें 18 जो है वो तो हमारे gold का अगर हम ratio बताएं तो 18 parts तो हैं वो gold के होंगे और 6 parts तो हैं वो किसी और element के होंगे तो अगर हम इसमें percentage calculate करते हैं तो gold हमारा कितना हुआ 3 is to 1 यानि 3 parts gold के हैं और 1 part कोई और element के हैं यानि pure gold कितना है 75% तो correct answer यहाँ पे कितना होगा option B और अगर हम 24 karat gold की बात करें तो इससे 100% इसमें gold माना जाता है यह purest form है जो gold है उसकी तो यह हमारा question होगे है जिसका answer सही कौन सा है option B next question number 80 diamond is harder than graphite because if diamond और graphite में सबसे एक important चीज़ अगर आपको उसके hybridization पता है उनकी sheeps पता है उनकी अगर आपको chemistry पता है तो आप उसके किसी भी question cancer आराम से दे सकते हैं graphite के अंदर जो hybridization है वो sp2 है diamond में sp3 है और एक चीज़ जो हम usually पढ़ते है कि graphite जो है उसके अंदर जो carbon जो है hexagonal arrangement है वो layers की फॉर्म में present होता है और layers की फॉर्म में present होने की वज़ा से क्या होगा अगर आप एक तरफ से pressure apply करेंगे तो यह layers एक के उपर एक move कर जाती है इसलिए graphite वो soft होता है जैसे आपने pencil का graphite देखा होगा वो एक shiny और soft सा material होता है और भही diamond जो है बहुत hard है तो यहाँ पर जो main difference है वो किस में है diamond के अंदर जो है वो tetrahedral arrangement है और graphite में layered arrangement होने की वज़़ से तो यहाँ पर पहला option जो है difference in layers of atom tetrahedral structure of atom तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा difference in layers of atom ओकी what is the element required for solar energy conversion solar energy conversion जैसे it present solar energy जो एक renewable energy का form है यानि की sun से जो हमें energy मिल रहे है उसका amount बहुत जाद है तो हम उसे कितनी भी amount में बना के अलग-अलग तरह से use कर सकते है solar energy बहुत जादा इसके importance बढ़ रहे है तो हमें किसी ऐसे element का नाम बताना है जो solar energy में usually use किया जाते है तो silicon एक ऐसा material है silicon के अगर हम बात परे silicon ही क्यों हो हम semi-conductors जो है उनका use करते है usually और जिन में से सारी properties cost effectiveness और बाकी जितनी भी properties हमें required होते है उसके according जो silicon है वो सबसे ज्यादा suitable है यहां use करने के लिए तो correct answer कौन सा हो जाएगा option C अगर आप बाकी options देखते हैं तो बाकी options में आ answer कौन सा है option C now question number 82 which of the following type of coal has the lowest proportion of volatile matter volatile matter यानि कि जो वाश्पसील सामगरी है यानि कि जो gas में easily convert हो जाए उसका जो proportion है उसका जो concentration उसकी मात्रा जो है वो सबसे कम कौन से फॉर्म में होती है तो आपको यह पता होना चाहिए कि बहुत सारे बहुत वर्षयों तक जब हमारा जो जो यह substances है वो layers में एक दूसरे के नीचे बनते रहते हैं तब इन में conversion होता है जिसमें सबसे पहले जो coal का formation होता है वो होता है पीट और पीट के अंदर जो है अगर हम बात करें जो hydrocarbons है यानिकी जो algae, lichens वगेरा उनका concentration जो है वो जादा होता है फिर पीट जो है वो convert होत के अंदर उसके बाद में lignite convert होता है हमारा bituminous के अंदर और finally bituminous से formation होता है anthracite का तो जैसे जैसे पीट से anthracite का formation होता है वैसे वैसे जो water का concentration है वो decrease होगा और जो coal का concentration है वो increase होगा अब हम से पूछा है कि इन में से volatile matter या फिर water भी वास्प शील है उसका concentration सबसे कम किसमें होगा anthracite में और anthracite को हम hard coal के नाम से भी जानते हैं तो आप याद रखें anthracite या hard coal एक ही चीज़ है यह correct answer कौन सा हो जाएगा option D चलते हैं अब हम next question की तरफ जो है question number 83 saccharine is made up of saccharine अगर आपको पता हो saccharine एक artificial sugar का example है artificial sugar हमें बनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी क्योंकि यह जो है यह sugars जो है वो हमारी जो sugar या फिर जो sweetness की जो हमारी इच्छा है उसे जो complete करेंगे लेकिन इनसे जो calories है वो हमें नहीं मिलती है तो जैसे diabetic जो patients है उनके लिए यह जो sugars है artificial sugars है वो ठीक रहती है अगर हम बात करें saccharine की तो यह artificial sugar है और इसके अदर आप अगर देखे कि toluene, phenol, propane और butane में से कौन मिलेगा तो एक compound है जिसको आपका नाम है वो याद रखना है और इस compound में आपको toluene मिलेगा तो toluene जो है वो सीधा आपको saccharine में नहीं मिलेगा पर वो जो substance है जो क्या है ortho toluene sulfonemide जो है उसके oxidation से जो है हमारे saccharine का formation होता है तो जैसे कि इस substance में toluene है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि saccharine जो है वो किससे बना हुआ है toluene से या फिर थोड़े substituted toluene से बात करते हैं अब हम next question की PVC PVC सबने सुना होगा polyvinyl chloride जो उसका full form है जो polymers है उनके अंदर अगर आप उसके नाम को भी एक बार ध्यान से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि उसके अंदर जो monomers है वो कौन से है जैसे हमने PVC देखा polyvinyl chloride poly यानि कि इसके आगे जो नाम दिया गया यह वो बहुत जादा बार repeat होने वाला है और उसके बहुत जादा बार repeat होने से क्या होगा PVC का formation होगा तो आपको आगे क्या लिखा हुआ दिख रहा है आगे है vinyl chloride यानि इसका जो individual unit है जो बहुत बार repeat होने पे बनाएगी जिस LPG LPG liquefied petroleum gas जिसका full name है एक hydrocarbon है जिसके अंदर कौन कौन सी जो दो hydrocarbons का mixture होता है एक hydrocarbon खुद एक hydrocarbon है लेकिन इसमें अलग-अलग तरह की alkane का mixture होता है तो इसका correct answer है propane और butane जिसके अंदर हमारे तीन carbon present होते हैं और butane वो hydrocarbon जिसमें हमारे चार जो है carbon present होते हैं और इसक जो या इसके formula हो जाएंगे propane में तीन carbon present और butane में चार carbon और इन दोनों के addition से जो hydrocarbon मना हुआ है वो ही हमारा कौन है LPG liquefied petroleum gas जिसका आशकर बहुत जादा use किया जाता है vehicles में भी हम LPG को use करने लगे हैं चलते है next question की तरफ next question है which of the following vegetable oil does not contain essential fatty acids तो आपको बहले बता होना चाहिए कि essential fatty acids होते क्या है essential fatty acids वो fatty acids होते हैं जो मनुष्य मानव का जो शरीर है जो body है उसमें वो required होते हैं उनको मतलब उनका जो भी nutrition है उनके खाले पीने में वो जरूरी होते हैं लेकिन वो जो है हम हमारी body के अंदर उनको नहीं बना सकते हैं इसलिए जैसे कोई माले जी एक fatty acid है eggs नाम का वो हमें चाहिए है तो वो हमें हमारी diet में हमारी फल में fruit में उसे add करना पड़ेगा तो जो नीचे हमारी examples देव में उनमें जो sunflower oil है वो ऐसे oil का example है जिसके अंदर essential fatty acids present नहीं होते हैं अगला question है equation number 87 the metallic constituents of hard water are hard water के metallic constituents है वो कौन-कौन है अब दो चीज़े जो सबको याद रहती है वो यह है कि magnesium और calcium के ions जो हो hard water में present होते अब जो तीसरी चीज है question यहां पर उसी पर frame किया गया है क्योंकि magnesium और calcium आपको option A में भी मिलेगा और option C में भी मिलेगा question is कि यहां पर tin होता है या फिर यहां पर iron होता है तो correct answer क्या है इसका option C है क्योंकि वो जो water में hardness है वो mainly तो calcium और magnesium की वज़े से होती है पर उसमें से एक छोटा सा हिस्सा जो है वो iron की वज़े से भी होता है ठीक है चलते है next question की तरफ तब pH of human bodies pH सबको पता होगा जो हमारा acidic strength है basic strength उसमें जो हम यूजवली बताते हैं कि अगर pH range हमने जो दीव वी है वो 0 to 14 तक है हमारी इसमें जो 7 अगर होता है उससे हम categorize करते हैं उसे हम neutral कहते हैं और 7 से पहले के जतनी भी numbers है वो हमारे acidic pH की तरफ आते हैं और 7 के बाद वाले जो 14 तक वाले हैं वो हमारे basic में आते हैं तो blood जो है तो 7 के आगे वाले जो digits हैं यानी 7 से 8 के बीच में जो होता है blood का pH होता है और अगर आपको इसका reason पूछा जाए तो blood के अंदर sodium bicarbonate buffer होता है जिसकी वज़र से वो उसको जो है वो एक basic strength प्रवाइड करता है तो correct answer यहाँ पे कौन सा हुआ है strength में option B question number 89 की तरफ चलते है which of the following imparts deep blue color to the glass अपने देखे होंगे glass के अंदर बहुत अलग-अलग color glasses भी होते हैं तो उसके अंदर glass में ऐसे कुछ हम substances को add करते हैं जो उसको color impart करते हैं अब कई बार क्या होता है एक ही substance की अलग-अलग concentration पे वो अलग-अलग color भी देता है तो अगर आ तो सही answer कौन सा होगा इसका option D अगला जो question है question number 90 which of the following fibers catches fire least अब यहां पे कुछ fibers दीए हुए जैसे nylon है cotton है rayon है terricot है जो हमारे clothes होते हैं जो कपड़े होते हैं उनमें usually इनहीं मेंसे कोई fibers होते हैं कोई ratio होता है जैसे कि कपास हुआ, rayon हुआ, terricot हुआ, nylon हुआ तो अगर हम देखें तो cotton जो है वो सबसे कम आग पकड़ता है और देखा जाए तो cotton जो है वो prevent करता है वो आग नहीं लगने देता है इसलिए उसको रसोयों में usually आप जो भी बरतन नहीं से और जो कपड़े देखेंगे छोटे मोटे वो आपको usually cotton के मिलते हैं ताकि हम chances कम क कर सकें आग लग जाने के तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा यहां option B जो cotton के रेशे हैं कपास के रेशे हैं वो आग कम पकड़ते हैं next question है which of the following is used as a filler in the tire of rubber जो हमारे rubber के tires होते हैं वेहिकल्स में जो हम यूज करते हैं उसके अंदर as a filler जो है उसके कौन-कौन यूज किया जाता है तो यहां जो option दीए कार्बन का ही कोई form होगा आपको दिख रहा होगा सब कार्बन की forms है carbon black coal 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 graphite इन में से जो carbon black है उसको एक यूज किया जाता है और उसके साथ म एमोर्फर सिलिका को भी कभी कभी हम यूज करते हैं किसके लिए यूज करते हैं as a filler in tires ठीक है तो यहां हमारे पास जो option दिया हुए वो black carbon का है carbon black तो correct answer कौन सा होगा यहां option A question number 92 है which of the following alloys used to make magnet magnet को बनाने के लिए कौन सा जो substance है उसका use किया जाता है तो वो substance जो है वो हमारा है l nico a l n i c o यहां थोड़ा spelling error है a l n i c और यह नाम जो है वो अपने आप में आपको बता रहा है कि यहां पे कौन-कौन present होगा l nico a l से कौन सा element है आपके periodic table में aluminium n i से कौन है आपके पास nickel और c o से हम किसे represent करते हैं cobalt को तो यह जो तीन elements है इन तीनों का जो मिश्रध हातूब है जो इनका alloy है उसे हम किसके formation में use करते हैं उसे हम use करते हैं magnet के formation में तो correct answer यहां पे कौन सा हो जाएगा option c next जो हमारा question है milk tastes sore when it is left open for some time जो दूद है दूद को अगर आपको समय के लिए खुला छोड़ दोगे तो उसके बाद उसका स्वाद जो है खटा हो जाता है स्वाद खटा होने की यहां पे वजर पूछी गई है कि ऐसा क्यों होता है तो यहां पे क्या होता है कि कई बार ऐसा है वहां पे जो है milk जो है दूद जो है वो लाक्टिक असर बें अगर आपको ऐसे question ना पूछ कैसा पूछा जाए कि जो हम दही जमाने के लिए जो एक छोटा amount जो है वो दही का ही उसमें डालते वो क्यों डालते हैं तो वहां पे भी हम क्या चाहते हैं कि लाक्टिक असर ब कौन सा होगा लाक्टिक असर है हमारा option A question no.94 है the polymerization of which of the following is used for the manufacturing of polythene industry in industry polythene जो है यह नेम जो है वो थोड़ा short form है इसी का जो सही नाम था वो था polyethylene तो polyethylene यानि की यहां पे जो इथाइलीन है वो बहुत बार repeat होगा और उसके वज़ा से हमारे पास किसका formation हो जाएगा पॉलिथीन का यानि जो हमारे प्लास्टिक है यूजवल जो आप डे टो डे जो सामान ले के आते हैं पॉलिथीन बाग्स में उन्हीं की बात की जा रही है तो यहां पे जो हमारे repeating unit है जो उसका मोनोमर है या फिर किसके polymerization से बनेगा वो कौन है हमारा पॉलिथीन यानि की इथाइलीन option डी next average of the following chemical materials is responsible for the depletion of ozone layer जो ozone layer है उसके depletion के लिए सबसे जादा कौन responsible है तो वैसे तो हम जानते हैं कि जो greenhouse gases हैं हरित gases हैं उनकी वज़े से जो ozone layer है जो हमारा ozone परत है वो धीरे धीरे पतली होती जारी है लेकिन greenhouse gases में भी सबसे जादा important कौन है हमारे chlorofluorocarbons chlorofluorocarbons usually अगर आपको पूछा जाए कहां कहां यूज के जाते हैं तो जो हमारे air conditioners है ACS है और जो हमारे fridge है refrigerators है इनके अंदर CFCS का बहुत यूज किया जाता था जो कि हमारे ozone परत जो है उसकी मुटाई को कम कर रहे हैं तो correct answer यहां कौन सा है option C हम सब जानते हैं कि हमारा जो waste है उनके अंदर nitrogen form में ही हमारा waste होता है और nitrogen में भी main कौन सा होता है uric acid finally जो हम excreta होता है हमारा जो भी हम body से बाहर अप्शिष्टों को निकालते हैं उनमें हम nitrogen को uric acid के form में निकालते हैं तो correct answer कौन सा हो जाएगा यहां पे option C question number 97 है cloud is a colloidal dispersion of cloud यानि कि यहां पे कुछ दो चीज़ें involved होगे dispersion है dispersion सबको पता है कि यहां पे एक dispersion medium है उसके अंदर water की droplets present है और उससे हम क्या कहते हैं cloud कहते हैं कौन कौन से सही है air in a dispersion medium of water dispersion medium usually वह होता है जिसकी concentration जादा है तो अगर आप देखो यह अगर मान लो आप एक cloud है तो इसके अंदर obviously air की concentration जादा है तो यह क्या होता है यहां water drops जो है वो कम amount में है और dispersion medium जो है वहां पे कौन है air है जिसके अंदर हमारी water की droplets जो है वो इस तरह से dispersed है तो correct answer यहां कौन सा हो जाएगा हमारा option D question number 98 है which of the following is the petroleum wax petroleum wax का example बताना है हमें जो paraffene wax है यहां पे वो petroleum wax का एक example है तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option C question number 99 है which variety of coal contains recognizable traces of original plant material तो जब थोड़ी देर पहले हम discuss कर रहे थे कोल के बारे में तो हमने discuss किया था कि पहले peat होता है peat से lignite का formation होता है जहां से bitumen और वहां से anthracite और जो organic plant material है यानि की कोल का formation कैसे होता है जैसे एक धरती है जहां पहले कुछ तरह के plants present थे कुछ animals यहां प्रेजन थे अब धीरे धीरे कुछ तरह मादन की death हो जाती है और यही जो है यह हमारे जमीन पर यहां पर जमने शुरू हो जाते है फिर यहां पर और धूल लिकटी हो जाती है फिर कुछ और जो लोग इस तरह से हमारे धीरे धीरे करके यह कोल में convert होता है तो peat जो है वो सबसे पहले बना हुआ कोल है और उसी के अंदर जो plant material है उसकी सब purest form कौन है iron की metallur जी आप देख रहे होंगे बहुत important है इसे काफी सवाल पूछे जाते हैं तो iron के पास हमारे बहुत सारे form है जैसे cast iron है pig iron, wrought iron और steel iron और iron के अंदर जो impurity होती है वो किसकी होती है हमारे पास carbon की तो ऐसा भी हो सकता है कि आपको impurity की concentration पूछ लें तो पहले आप याद रखेंगे कि purest iron का form जे वो raw iron है ऐसा क्यों है क्योंकि जो impurity है यहाँ जो carbon है यहाँ उसकी concentration 0.25% से जादा नहीं होती है और जो सबसे जादा concentration मिलती है हमारे carbon की या फिर जो सबसे impure form है वो कौन सा होता है cast iron जिसमें 2-5% जो carbon present होता है तो यह carbon की concentration को देखते प बता सकते हैं कि सबसे pure form या फिर सबसे शुद्ध रूप कौन सा है लोहे का raw iron या फिर पिटवा iron तो correct answer यहाँ पर कौन सा हो जाएगा option B बारे में कि charcoal जो है उसको हम पानी में मिला करके किस चीज के treatment में use करते है या फिर जब उसे treatment में use किया जाता है तो वो किस तरह से function क् अधिशोषक होता है तो आपको इन दोनों के बीच में difference बता होना चाहिए तो सबसे simple difference में आपको बताना चाहूंगे जैसे एक चौक है आपके पास एक चौक को अगर आप water में dip करेंगी तो चौक को water में dip करने पर आपको क्या दिखेगा कि जब आप उस चौक को बीच से तो आपको दिखेगा कि जो पूरी चौक है वो अंदर तक जाकर के उसकी जो surface पूरी आपको नम दिखेगी तो अगर जो है किसी भी substance के पार्टिकल किसी चीज के अंदर तक पहुंच जाते हैं यानि कि उसकी पूरी surface को अपने जैसा बना देते हैं उससे हम कहते हैं absorption शोश जो भी चीज है उसके अंदर तक नहीं पहुंच पाई है तो उसे हम कहते हैं adsorption adsorption यानि केवल surface पे वो चिपकी हुए तो charcoal जो है उसका काम कुछ ऐसा ही है उसका काम होता है हमारा adsorption अधिशूशन और अगर हम बात करें अगर तो यह जैसे की poisoning वगेरा जो है कई बार जह charcoal जो है उसे इस्तेमाल किया जाता है देखते हैं अब अगला question कौन सा है next question है एक chemical reaction भी हुई है जिसमें reaction है zinc plus 2 जिसके अंदर 2 electron add होने के बाद में zinc convert हो गया है zinc solid में और इसकी oxidation state जो है या फिर अगर आप इसका plus 2 charge से यहां पे balance उपर किये क्या हो गया है जीरो तो question आपका पूछा है कि यह जो reaction है क्या आपको इसमें oxidation दिख रहा है reduction redox reaction तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि जो redox प्रतीक्रिया होती है उसके अंदर oxy current और जो reduction है अब चयन है यह दोनों reactions एक साथ होती है यानि अगर हम देखें कि A और B अगर आप कोई दो elements किनी की भी या अगर आप reaction करवाते हैं और अगर यह convert होते हैं किनी और substances में small A या small B इनकी oxidation state अगर change होती है तो अगर कोई एक substance का oxy current हुआ है तो दूसरा वाला जो है उसका उसी reaction के अंदर अप्चयन होगा यानि reduction होगा तो यह एक ही इसमें substance है जो plus two oxidation state से zero state में चला गया है तो यहा correct answer कौन सा होगा option B बात आती है वहाँ पर electrons का oxidation या फिर जो भी हम metal यूज कर रहे हैं वो अपनी excited state में चला जाता है कुछ energy को absorb करके तो मान लेते हैं कि sodium में कुछ energy absorb करी और sodium जो है वो excited state में चला गया और जिस energy जितनी energy जिस wavelength की energy sodium ने absorb करी होगी उसी के equivalent वो light emit करेगा और उस zone में जो भी color होगा जिस भी wavelength की light होगी वो color visible होगा और यही reason है कि sodium जो light emit करता है वो हमारी जो visible radiations होती है विप ग्योर जो है हमारा उसमें जो yellow वाली जो हमारी wavelength है उस wavelength की light जो है sodium emit करता है तो यहाँ पे अगर आप options देखोग होगी कि B option जो है वो सही है एक बार देखते हैं emission जो है excess energy का जो sodium atom ने absorb करी थी जिसकी वजह से excited state में चला गया था वो हमारे कौन से spectrum में आती है yellow spectrum में ठीक है बढ़ते हैं अगले question की तरफ galvanized iron जो है is made by coating iron with question हमारा है कि हमारे पास iron है iron को हमें किस चीज से coat करना है कि उसका galvanization हो जाए यानि कि यह iron के बाहर हमें किसी एक element की परत बनानी है और यह परत हम क्यों बना रहे हैं क्योंकि हम iron को protect कर रहे हैं rusting से जंग लगने से तो यह जो surface है अगर यह zinc की बनाई जाती है तो यह जो पूरा process होता है उसकी surface बनाने का इसे हम क्या कहते हैं galvanization तो correct answer यह जो rubber के tire होते हैं हमारे पास उनमें filler की तरह किसे use करते हैं carbon black को या तो use किया जाता है वहाँ पर या फिर एक और हमारे पास लेकिन in question में जो हमारे पास option दिये हुए हैं अगर आप देखोगे coal, coke और graphite तो यह सारी शीजन जो हैं वो कभी भी जो हमारे rubber tires हैं उनके अंदर filler के form में use नहीं करी जाती हैं तो options को देखते हुए यहाँ पे जो correct answer है वो हमारा कौन सा होगा option A यानि की carbon black अगले question की तरफ चलते हैं अगला question है ओजोन depleting pesticides के बारे में कीट नाशकों के बारे में कूछा है कि नीचे कुछ आपको कीट नाशक दी हुए हैं उनमेंसे आपको बताना है कि इनमें से कौनची ऐसी कीट नाशक है जो ozone डिप्रेटिंग है जो हमारी ozone की परत है उसकी मु दो हजार पांश जो वर्ष था उसके अंदर मिथाइल ब्रॉमाइड को जो है यूएस में बैन कर दिया गया था क्योंकि ये एक ओजोन डिप्लीटिंग कीट नाशक है ओजोन की परत की मोटाई को ये कम कर रहा है तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा option c option c अब है अगला question quads के बारे में quads किसका बना हुआ होता है तो वैसे तो silicon और oxygen के atoms होते हैं उनकी repeating units होती हैं उससे quads का formation होता है लेकिन अगर हम बात करेंगे calcium sulfate silicate sodium sulfate और silicate तो si o जो है वो तो silica बन गए हमारा silicate है उसके साथ में यूजबली जो हम आयन यूज़ करते हैं वो हमारा होता है कौन sodium इसलिए इसका correct answer कौन सा होगा option d sodium silicate next time है हमारे पास question number 107 milk of magnesia एक suspension है एक निलंबन है लेकिन आपको बताना है इसका chemical formula तो हम पहले भी बात कर चुके हैं कि जितने भी named reactions है named वाले molecules हैं उनके formula और उनका general नाम जो है को आपको याद होना चाहिए इस तरह का एक या दो सवाल आपको परिक्षा में अवश्य मिलेगा तो milk of magnesia से इतना तो पता चल जाता है हमें कि magnesium का कुछ compound होगा पर हम options देखते हैं तो सब में ही magnesium है इसलिए आपको याद होना चाहिए कि जो magnesium hydroxide है MgOH whole twice उसी को हम कहते हैं milk of magnesia कौनसा option से ही होगा option C correct answer is option C next question है oxidation process के time पे electrons पे क्या फरक पड़ता है तो हम एक बार में जान लेते हैं कि oxidation में क्या हो रहा है और reduction में क्या हो रहा है तो यहां मैंने chemical reaction लिखी है जिसमें हमने convert किया है x plus 2 उसमें 2 electrons को add करके हमने x में convert किया है और दूसरी जो हम chemical reaction ले रहे हैं यहां पे वो हम इसके opposite लेंगे कि x जो है वो हमारे convert हो रहा है x plus 2 के अंदर और 2 electrons जो है वो release हो रहे है अब हमें यहां पे समझना चाहिए जो है हमारा oxidation state से क्योंकि सबसे simple जो है वो ही रहता है समझने के लिए अगर oxidation state जो है वो left से right side जाने पे अगर कम हो रही है यानि कि वहाँ पे क्या हो रहा है reduction वहाँ पे कमी आ रही है oxidation state के अंदर charge जो charge है उसी को हम oxidation state कह रहे हैं तो plus 2 से 0 में जाना यानि यहां कमी हो रही है तो यह reaction किसका example है सबसे पहला तो reduction का अब यहां क्योंकि बात करी गई है electrons की तो electrons की अगर हम बात करें तो electrons यहां पे क्या हुए है x plus 2 कुछ था उसमें हमने 2 electron उसको दे दिये हैं यानि कि यहां पे electrons का lab हुआ है electron gain किये गए है तो reduction reaction के अंदर electrons जो है उनका gain किया जाता equation तो हमारे ही solve हो गया एक दो चीज़े और देख लेते हैं reduction reaction जो है उसके अंदर hydrogen का addition होता है जो यहां पे नहीं मिलेगा आपको पर ऐसे सवाल भी आते हैं oxidation reaction अगर आप देखेंगे तो वही है opposite है इसका zero oxidation state यहां पे zero से plus two में चला गया बढ़ोतरी हुई है तो यह किसका example है oxidation reaction का oxidation reaction में अगर हम और बताना चाहें तो यहां पे oxygen का addition होता है और यहां पे electrons की अगर हम बात करें तो electrons यहां पे क्या हो गए लेक्ट्रॉंस निकल गए हैं यानि यहां पे हमें नुक्सान हुआ है लेक्ट्रॉंस का तो यह हमारा question हो गया जहां पे correct answer कौन सा है option बी next है box side box side आपने काफी सुना होगा पूछा गया है कि यह कौन सी धातू या फिर किसका ओर है यह कौन से metals है उसका तो box side aluminum का सबसे important ore होता है तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option A अगला question है कि नीचे आपको कुछ carbon है उनके अलग-अलग forms दिये हुए है coal की coal बनने की प्रक्रिया हमने पिछले सवालों में भी कुछ में पड़ी थी उनमें आपको बताना है कि carbon carbon का जो प्रतीषत है वह सबसे जादा किसमे होगा तो देखेजे दो चीजे या तो आपको पूछेंगे कि carbon का प्रतीषत सबसे जादा किसमे है या फिरहा को पूछा जाएगा कि पानी जो है वह सबसे कम किसमे है न दोनों ही सवालों का और उसके याँ का सर्कारश क्या होगा कॉल बनते वक्त कोला बनते वक्त जो सबसे आखरी में इसके इसके आफ़ रिम से जाधा होता है और हमें मालूम है कि सबसे लास्ट में कौन बनता है एंथ्राशाइट और सीक्विशनस का अगर हम कहें तो सीक्विशन सेम ऐसे दिया तो सबसे पहले तो सवाल है कि भाईया ये caustic soda क्या है कि अगर आपको पता होगा तब तो आप question को solve कर दोगे और नहीं पता होगा तो आप question solve शायद नहीं कर पाएंगे तो caustic soda के उपर हम चलते हैं तो caustic soda जो naoh है हमारा उसे हम कहते हैं caustic soda अब आपको याद रेना चाहिए अगे से caustic soda क्या है अब यहाँ साबुन के बनने की प्रक्रिया की बात हो रही है कि तो साबुन के बनने की जो reaction होती है उसे हम कहते हैं saponification saponification क्या है वो अभी क्रिया जिसके द्वारा साबुन को बनाया जाता कैसे बनाया जाता है एक सिंपल सी reaction है हमने कुछ fats लिए है fats की हम reaction करवाएंगे या तो NaOH caustic soda के साथ या फिर आपकी OH के साथ भी करा सकते हैं इस से एक तो आपके से पास क्या होगा एक साबुन का बनना होगा साबुन आपको मिलेगा और उसके साथ में आपको glycerol मिलता है तो यह जो chemical reaction है यह आपकी saponification है क्योंकि सवाल में आपको NaOH हो बता दिया गया है कि caustic soda हमने यूज किया है तो बच्चा हूँ answer क्या होगा fat तो यहाँ पर correct answer जैसे आप देख सकते हैं option D fat चलते हैं अगले question की तरफ नीचे आपको कुछ आपको example दिये हैं इनमें से आपको बताना है कि इनमें से शुद्ध पदार्थ कौन से हमें एक से एक option देख लेते हैं iron iron के बारे पे हमने कई तरह के iron पड़े थे जो 100% शुद्ध हो तो लोहा तो इसका example नहीं होगा air के अगर हम बात करें air तो वैसे ही बहुत सारी gases का मिश्रण है mixture है कई तरह की gases का आप सब जानते हैं oxygen है carbon dioxide है nitrogen की oxides है sulfur की बहुत तरह के हैं तो यह भी क्या है शुद्ध नहीं है ब्रास अगर हम बात करें तो ब्रास एक alloy है इसे के साथ discuss कर लेते हैं कि ब्रास किस का alloy होता है तो आपको याद रखना है copper और zinc के alloy को इनकी मिश्रध हातों को हम क्या कहते हैं ब्रास या पीतल लास में हमारा बज़ता है carbon dioxide carbon dioxide gas अगर है तो उसमें CO2, CO2, CO2 ही मिलेगी तो ये एक शुद्ध पदार्थ का example है तो correct answer कौन सर हो गया? option A अगले प्रिशने की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पे आपको कुछ सवाल ये है कि जो nuclear reactors हैं हमारे प्रमानु भठिया हैं उनके अंदर moderator मंदक के रूप में किसे यूज किया जाता है तो आपको questions पढ़की सहर्श में आ गया होगा कि moderator या मंदक का काम क्या होगा तो nuclear reactors में जो हमारे neutrons होते हैं उनका बहुत important rule होता है जो fusion reaction है सब में हमें neutrons दिखते हैं तो neutrons जो है इनकी कभी-कभी speed जो है बहुत जादा होती है तो उस जो speed है उसको कम करना बहुत जरूरी होता है वरना तो वहाँ पे कुछ visport हो सकता है कुछ भी हो सकता है अन्हूनी हो सकती है उसके दिए हम मंदकों का इस्तेमाल करते हैं और मंदकों में आप देखेंगे कि काफे सारे options आपको यहाँ पे दे हुए graphite जो है उसको हम use करते हैं मंदक की तरह तो आपको याद क्या रखना है option B जो कि क्या है graphite चलते हैं अब हम अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है आपका question number 114 wait second अगला question है अगला question है हमारा कि जो हमारे fossil organism है या फिर जो हमारे जीवाश में वाले जीव है अगर हमें ये जानना है कि वो कौनसी कितनी age है उनकी या फिर कितने सालों पहले वो धर्ती पे थे तो ये सब जानने के लिए हम कौनसे method का कौनसी तक्नीक का इस्तेमाल करते हैं तो अगर हम बात करें radio carbon dating की हम पहले भी बात कर चुके हैं कि यहाँ पे जो radioactive carbon है हमारे पास radioactive carbon की सहायता से अगर कोई भी fossil है हमारे पास कोई भी और हमारे पास किसी भी चीज़ के अगर हमें age जाननी है तो radioactive carbon की मदद से radioactive carbon को हम बेश मान कर उसकी age का पता लगा सकते हैं radioactive dating radioactive carbon dating हम इसे कहते हैं तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो जाएगा option A, इसी को ही हम carbon dating में कहते हैं अगला प्रशनी जो है वो है the process by which milk is converted into curd, जो हमारा दूद है दूद से जब दही का बनना होता है curd का बनना होता है तो उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं इस प्रक्रिया को कहते हैं fermentation और जो एक और सवाल हमने पीछे discuss किया था वो आपको शायद याद आ गया होगा curd में कौन सा acid होता है lactic acid और milk को curd में convert करने वाले bacteria हमारे कौन से होते हैं lactic acid bacilli तो यहाँ पे हमारे जो correct answer है वो कौन सा हो जाएगा option से इसी तरह अगर हम बताना चाहें पास्टराइजेशन क्या होता है तो जितने भी हमारे खाने के पदार्त हैं चाहे वो डब्बे में बंध हो चाहे वो डब्बे के बाहर हो उनके लिए जरूरी होता है कि हम उनके अंदर किसी भी तरह को कोई bacteria या फिर कोई भी ऐसा जो दिजीज कर सके उसे ना छोड़ें तो यहां पर उसको ठीक उसको हम संभालने के लिए उसे 100 डिगरी सेल्सियस से कम टेंपरेचर पर जो है हम उसे क्या करते हैं उसको काफी देर तक रखते हैं ताकि उसमें किसी भी तरह कि कोई disease-causing organism ना बचे इसी तरह जो vernalization है बसंती करण है इसमें क्या होता है जो हमारी seeds है जो beege है उनको हम ठंडे temperature पर रखते हैं यानि कि कम temperature पर उनको काफी दिनों तक रखा जाता है तो यह हमारे सवाल के बाकि options भी हमने देख ली है जल्दी से चलते हैं अगले question की तरफ बात हो रही है bronze की यह कांसे जो है वो किन-किन elements का मिश्रत हातु है तो थोड़ी देर पहले ही हम brass को discuss कर रहे थे अब हमारे पास आया है bronze दोनों के words में थोड़ा सा ही difference है तो आप भूले नहीं और दोनों के अंदर जो copper है वो common है तो अब बात आती है कि difference क्या है अगर आपको न याद रहें परिक्षा में अगर कभी भूल भी जाएं तो याद रखें कि bronze में Z है लेकिन zinc जो है वो इसके साथ नहीं है वो होता है brass के साथ तो copper के साथ कौन आएगा जो बचा हुआ option है वो आएगा copper के साथ में यानि की हमारे पास यहां पर आता है copper के साथ 10 तो correct answer जैसा आप देख सकते हैं कौन सा होगा यहां option C अगले प्रशन की तरफ चलते है natural source जो है वो hydrocarbon का कौन कौन है तो natural source जो hydrocarbon के 3 important natural sources होते है और जो petroleum है petroleum भी एक hydrocarbon के सबसे important natural sources होते हैं यह 3 अब अगर आप options में देखेंगे तो आपको देखेंगा कि इन तीनों में से तो कोई option है ही नहीं तो जैसा मैं आपको पहले बता रही थी कि आपको other names याद होने चाहिए तो petroleum का ही दूसरा नाम होता है crude oil कच्चा तेल तो सही आंसर यहां कौन सा होगा अब तो सबको याद आ गया होगा कौन सा होगा option A अगले question के तरफ जल्दी से बढ़ते हैं हम radioactive disintegration जो है यानि कि uranium का radioactive जो प्रतक करण है यानि उसका जो तूटना है तो उसमें uranium तूट रहा है तूट रहा है तूट रहा है लेकिन पूछा है कि last में कहां जाकर कि यह जो उसकी reactions है वो बंद हो जाएंगी या फिर last में कौन सा ऐसा stable product बनता है तो lead जो है जो सीसा है हमारा lead और उसका atomic number 206 यह last हमारा product होता है जहां जाकर के जो reaction है वो रुख जाती है और यहाँ पर disintegration जो बात हो रही है प्रतक करण इसमें बीच में कौन कौन से substance release होंगे अगर आपको पूछा जाए तो कभी alpha particle कभी beta particle और कभी gamma radiation जो ह आपको option D अगला प्रेशन है हमारा which of the following is used in making smoke bombs smoke bombs को बनाने में क्या काम में लिया जाता है तो अभी तो बहुत तरह के colored smoke bombs भी आ रहे हैं जैसे आपने देखी होंगे वो कुछ छोटी से device होती है उससे colorful जो है वो धूँआ smoke type निकलता रहता है उसी को हम कह रहे है smoke bombs लेकिन smoke bombs में कौनसी चीज़ें यूज़ करेंगे यूश्वली वो यूज़ करेंगे जो जलती कम हो और जिनसे धुआ जादा निकलता हो तो इनके लिए जो पहले के हमारे smoke bombs से उसमें हम कार्बन का इस्तेमाल किया करते हैं तो correct answer कौनसा होगा यहाँ पे option D अभी जो colored वाले उनमें किसका alloy है तो एगेन एक named आपके पास एक alloy आ गया है अब आपको बताना है तो German silver जो है वो होता है हमारे पास zinc, copper और nickel इन तीनों से बनी हुई मिश्रथा तो तो options आप मैच कर सकते हैं वो option सही को answer होगा क्या option C सही है हाँ एक दम सही answer है इसका option C आगे है वह 121 question पर यह metal is exposed to the atmosphere for some time एक metal है उसको हमने कुछ देर के लिए बातावरण में खुला छोड़ दिया है अब यह कह रहे हैं हम कि जो metal है इसका एक carbonate जो है वो इस metal के ऊपर आकर चिपक गया है और वो जो carbonate है वो green color का है यानि इस पर coating होगी है तो इसी metal का carbonate बना ह होगा तो metal का पूछा है तो यहां आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ऐसा metal है जिसका जो carbonate है वो green color का होता है तो जो copper metal है copper metal का जो carbonate है वो green color का होता है तो यहां पर correct answer कौन सा होगा copper जिसका carbonate कैसा है green color का बढ़ते हैं अगले question की तरफ which of the following pairs of materials serves as electrodes and rechargeable batteries अब rechargeable और non rechargeable batteries आपने पढ़ी होंगी rechargeable batteries वो जो mobile phone की battery की तरह है उनको हम बार बार चार्ज कर सकते हैं फिर यूज में ले सकते हैं और फिर से charge कर सकते हैं इन rechargeable batteries को हम torches में भी यूज करते हैं electric shavers नमियाने जतनी भी चीज़ों को आप charge करके फिर इस्तमाल करते हैं उन कर रहे हैं अब सवाल ये है कि इनके अंदर जो electrodes हैं वो किस किस चीज़ की बने हुए होती है तो अगर आप एक ideal rechargeable battery की अगर हम बात करेंगे तो यहां पे सबसे commonly पाया जाने वाले जो electrodes हैं वो होते हमारे nickel के और cadm की तो correct answer कौन सा हुआ? अगला सवाल है कि नीचे आपको कुछ options दिये हुए है इन में से कौन है जो कि एक super cool liquid अती शीतित द्रव का example है तो super cool liquid जब भी आप glass को पढ़ते हैं हमेशा सबसे पहली लाइन यह आती वैसे आप glass को जब देखोगी तो आपको ऐसा लगेगा कि वो एक solid है क्योंकि solid की दे कि जो हमारा glass है वो एक solid नहीं है वो एक liquid है और liquid भी कैसा super cool यानि कि उसकी बहुत ज़ादा cooling करी गई है जिसके बाद वो liquid बना है अती शीतित द्रव्य है वो एक तो correct answer कौन होगा इसमें option C बागी option अगर आप देखो तो mercury तो room temperature भी liquid रहता है teflon जो है यह एक polymer है इसके बा option उसमें नहीं है अगला प्रशन है कि जो metals होते हैं हमारे जो धातुएं हैं वो good conductors होती है अच्छी चालक होती है क्यों होती है तो जब भी कभी conduction की बात आती है या फिर electricity flow की बात आती है electricity की प्रवाह की बात आती है तो सबसे important वहाँ पे जो होता है वो होते electrons और electrons अब जरूरी है वहाँ पे free electrons का होना सबसे बाहर वाली जो shell है उसमें अगर free electrons present है तो वो एक अच्छा conductor होगा और अगर नहीं है तो वो एक अच्छा conductor नहीं होगा तो आप options देख सकते हैं तो correct answer कौन सा हो जाएगा इसका option C क्योंकि इन में free electrons present है अगला question है आपको पहला metal बनान question number 126 है कि which of the following is used to remove rust stains जो अगर जंग के धबे अगर आपके कपड़ों पे लग जाते हैं तो आप उसे किसकी मदद से हटाएंगे तो आपको अगली बार कभी ऐसा होगी घर पे डांट पढ़ रही हो कपड़ों पे जंग लग गया हो तो आप अपनी घर पे अपनी माताओं को भी बता सकते हैं कि rust को हटाने के लिए माताजी आप oxalic acid का इस्तिमाल करिए उसके अलावा अगर आपको थोड़ी बहुत जानकारी और हो तो oxalic acid एक ऐसा acid है जो laundry के अंदर बहुत जादा इस्तिमाल किया जाता है अब सवाल ये है कि oxalic acid आखिर ऐसा क्या करेगा कि जं insoluble है जो गुलनशील हमारा rust था उसको ये soluble बना देगा गुलनशील बना देगा और ऐसा होने से क्या होगा जो rust है वो हमारा पानी में मिल जाएगा और जो कपड़े की सितर है उससे हट जाएगा तो माता का काम आसान तो correct answer कौन से हुआ यहाँ पर option C अगला जो सवाल है वो है which of the following is chiefly present in LPG जो हमारा LPG है liquefied petroleum gas वो हम सब जानते हैं कि hydrocarbons का एक mixture होता है अब अगर आपको usually हमने पिछली बार यह पढ़ा था कि इसमें propane और butane दोनों present होता है अभी भी हम यहीं कहेंगे कि इसमें propane और butane दोनों present है लेकिन अगर आपको य नेखी option सही बताना हो तो आप वो बताएंगे जिसका percentage जो है वो LPG में ज्यादा हो और उसका percentage किसका percentage LPG में ज्यादा है वो है butane का तो correct answer कौन सा होगा हमारा option D butane जो 4 carbon का एक alkane है अगला है हमारे पास कि नीचे आपको कुछ options दिए हुए हैं उनमें से कौन सा ऐसा non metal है पह वो liquid होना चाहिए room temperature के उपर यानि कि अगर आपको उसको आपके सामने रख दिया जाए तो वो आपको solid state में ना मिलकर कैसा मिलेगा liquid तो ये question कभी-कभी confusing हो जाता है क्योंकि सबको लगता है कि domain जो है वो भी एक liquid है और mercury भी तो liquid है पर शुक्र है अपने options में mercury नहीं है तो अगर आपको mercury दे भी दिया जाए तो mercury जो है mercury क्या है इन में से metal कौन है और non-metal कौन है या आपको पहचानना होगा तो bromine जो है वो हमारा non-metal है और mercury जो है वो हमारा metal है और दोनों ही कैसे है liquid तो correct answer कौन सा हुआ यहाँ option c अगला है which of the falling compounds is commonly used as an antiseptic यहां कुछ examples दिये हैं आ उनके अंदर रोगानु रूधक रोगानु रूधक रूप में किसे यूज किया जाता है तो सबसे common example होता है NACL आपने बहुत सारे ads देखे होंगे toothpaste के Colgate के जिनमें एक सवाल हमेशा किया जाता है कि क्या आपके toothpaste में नमक है तो ऐसा क्यों पूछ रहे हैं वो पागल दोड option D है H2O2 है हम उसका इस्तिमाल करेंगे अब आप मुझे पता है यही सवाल करेंगे कि hydrogen peroxide को हम क्यों इस्तिमाल करेंगे तो यहां पर एक चीज है जो आपको याद रखनी है कि अगर कोई painting है वो lead oxide की बनी हुई है तो hydrogen peroxide है वो सबसे ज़्यादा useful होगा क्यों होगा मैं आपका जवाब देने ही वाली हूँ हमारे atmosphere में hydrogen sulfide नाम के gas present है जो हमारे painting के अंदर जो lead oxide present है उसको यह convert कर देगा किस में? sulfide में, lead के sulfide में और sulfide जहां कहीं भी आपको दिखे उसका color maximum times होता है काला यानि कि हमारी painting में जो lead oxide था जो खुबसूरत रंग था वो काला पढ़ रहा है वो tarnish हो रहा है तो हमने क्या किया हमने H2O2 का इस्तेमाल किया जो इसे वापस convert कर देगा lead के oxide में और हमारी जो painting है वो वापस रंग बिरंगी और खुबसूरत दिखेगी तो correct answer कौन सा हो गया यहां option B अब आप शायद भूलेंगे नहीं कि हमने H2O2 को क्यों use किया अगला प्रशन है milk जो है वो एक natural किसका example है आपको दिया हुआ है कि क्या वो एक solution है, emulsion है, mixture है या suspension है तो मैं आपको बता milk जो है वो एक emulsion का example है अब आप पूछेंगे emulsion क्या होता है दो अगुलन शील, liquids है अगर उनका मिश्रन है तो उसे हम milk कहेंगे तो milk में कौन से दो ना घुलने वाले substances हैं तो उसके अंदर milk में fat भी present होता है और बाकि liquid अगर आपको उसको milk कहना चाहे तो milk ठीक है, water कहना तो water ठीक है, यह दो liquids का immersion है, तो correct answer कौन सा होगा, option B, question number 132 है table salt NaCl के बारे में कि NaCl जो है वो बारिश के मौसम में गीला क्यों हो जाता या वो नमी क्यों पकड़ लेता है, तो NaCl में कौन-कौन होते हैं, पहले हम देख लेते, Na plus होता है और Cl minus होता है, जिसे हम कैसे लिखते NaCl की form में, तो इन दोनों नहीं कुछ किया होगा, जिसके वज़ा से यह पानी या फिर नोंने पानी सौक लिया, तो होता क्या है कि हमारा जो sodium chloride है, इसके साथ में कुछ अप्शिष्ट होते हैं, अशुधियां होती हैं, और वो अशुधियां किसकी होती है, magnesium chloride की, क्योंकि ऐसा होता है कि इन दोनों की properties जो है, वो एक जैसी होती है, तो कई बार इनको अलग-अलग करना मुश्किल होता है, तो इसी तरह यह थोड़ी बहुत अशुधियों के form में हमारे नमक में भी present होती है, तो यह जो mgcl है, यह hygroscopic होता है, यानि कि यह जो भी जल या जो भी न हमक है, वो नम पढ़ जाता है, नम ही आ जाती है, उसमें सर्दियों के मौसम में, अगर आप option देखेंगे, तो आपको हर जगर अलग-अलग जो है, impurity देवी है, अशुधिया देवी है, सबसे सही option कौन सा है, इसका option B, अगला है, which of the following is used as a lubricant in heavy machines, जो हमारी भारी भरकम machines ह उनकी अंदर lubricant, सनेहक के रूप में किसे इस्तमाल किया जाता है, इस्तमाल यहां पर किया जाता है, ग्रेफाइट को, क्यों यूज किया जाता है ग्रेफाइट को, क्योंकि ग्रेफाइट बहुत ही soft है, उसके अलावा जो इसकी layer structure जिसकी बात हम काफी बार कर चुके हैं, लेयर स्ट्रक्चर है, इनके बीच में हमारे पास जो वीक वांडर वाल फोर्स होते हैं, वीक वांडर वाल फोर्स की वजह से ये एक दूसरे के उपर स्लिप होती रहती है, तो यानि कि ये वहाँ पे फ्रिक्शन जादा नहीं होने देंगी, उसको help करेंगी लिब्रिकेट करने के लिए, सेलिए करेक्ट आंसर हमारा कौन सा हो, ग्रिफाइट हमने रीजन वेस का एक्स्प्लेइन कर दिया है, अगला प्रिशन है तो एनॉड इने ड्राई सेल, अगर आप एक ड्राई सेल की बात करो, शूशक सेल की, तो जो एनॉड होता है, उसमें एन कार्बन का और जो एलेक्ट्रोलाइट यूजड होता है, वहाँ पे वो यूश्वली होता है, अल्यूमीनियम क्लोराइड का, ठीक है, अब यहाँ पे आप पूछोगे कि इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, तो यूश्वली एक बॉक्स शेब्ड का होता है, जिसमें सेंटर म हमारे पास एक कार्बन की रॉड होती है, जो किस तरह से आट करें, कैथोड की, तो सीधा आप याद रुखें, C for carbon and C for कैथोड, वेस्टन के लिए हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन C, जो कि क्या है, जिंक, अगला प्रेशन है, विच अप दे फॉलोइग is used to iodized common salt, जो हमारा common salt है, साधारल नमक जो है, उसका अगर आपको iodination करना है, उसमें iodine अगर आपको add करना है, तो आप किसे use करेंगे, तो उसमें iodine add करने के लिए, हम use करेंगे potassium iodate को, potassium iodate का chemical formula क्या है, KIO3, potassium iodide को नहीं, potassium iodate, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, milk जो है, एक colloidal system है, किस किस का, colloidal system में भी कौन सा colloidal system है, milk, एक immersion का example है, और milk के अंदर, जो fat है, वो dispersed होता है, water के अंदर, क्योंकि fat की मातरा कम होती है, और water, जो वो प्रचूर मातरा में होता है, fat concentration कम है, तो correct answer कौन सा होगा, option B, fat जो है, वो water में dispersed है, question number, अगला question जो है, enzyme हमें बताना है, जो glucose को ethyl alcohol में convert कर देता है, तो ये enzyme जो है, ये जो हमारी yeast थी, उससे लिया गया था, सबसे पहले discovered enzyme भी यही था, और ये enzyme कौन सा है, हमारा zymase, और zymase के अंदर ये glucose को ethyl alcohol में convert कर देता है, fermentation reaction का भी example है, alcohol formation क लिए reaction काफी use की जाती है, तो correct answer है, यहाँ पे zymase, अगर आप पूछे मुझ से invertase किसका example है, तो invertase वो example है, जो स्कुरोज पर आट करता है, और उसको glucose और फ्रक्टोज में तोड़ देता है, maltase जो है, वो हमारा maltose जो हमारे पास carbohydrate है, उसको तोडने का काम करता है, इसी तर Silk Fiber, एक रेशम का जो धागा है, रेशम का धागा क्या है, एक carbohydrate होता है, fat, protein या cellulose, तो हमेशा याद रखे, ये एक protein का example होता है, Silk Fiber, which of the following is not a precious or semi-precious stone, कीमती या अर्धी कीमती पत्थर नीचे जो दिये वे, उनमें से कौन नहीं है, तो इनके examples तो आपको याद करने कीमती या अर्ध कीमती जो हमारे पत्थर हैं, उनमें हम उसको इंप्यूर नहीं करते हैं, और शेफायर, नीलम, रूबी और पन्ना जो है, वो तीन हो हमारे examples हैं, जो question में दिया हुआ है, उसके, अगला सवाल है, when there are two electrons in the same orbital, they have, पहले भी हमने बात करी थी, एक बार की जो पहले हम सब में एक-एक electron को रखेंगे और उसके बार में हम उसकी pairing शुरू करेंगे, अब सवाल यह आता है कि जैसे यह P orbital है, P के बार में आपको बता होगा कि P के तीन टाइप होते हैं, PX, PY, PZ, कोई भी हो सकता है PX और कोई भी PZ हो सकता है, मान लीजे कि PX में दो electron present ह तो इन दोनों electron के अंदर एक ही orbital वालों के spin की अगर हम बात करें तो क्या उनका spin same होगा, opposite होगा या कुछ भी हो सकता है, तो मैंने आपको बताया था कि यह जो दोनों electron हैं, इन दोनों का spin जो है वो हमेशा opposite होगा, इसलिए मैं आपको अगर आप डाइग्राम पर भी ध्या क्या होगा, minus half, तो correct answer क्या हुआ, option B जो की है, opposite spin, question number 141 है, galvanization के बारे में, galvanization जो है, हम पहले भी, आपको मैं समझा चुकी हूँ, iron जो है, iron के ऊपर हमें coating करनी, iron को protect करना है, तो मैंने paint कर दिया, इसको zinc से, अब zinc जो है, वो iron को जंग लगने से बचाएगा, और इस process को ह हम iron लगा रहे हैं, या iron की ऊपर zinc लगा रहे हैं, तो हमें iron बचाना है, तो iron की surface को cover करेंगे न, तो correct answer क्या होगा, deposition of zinc on iron, iron के लोहे की सितह पर zinc को लगाना, अगला सवाल है, which among the following metals provide amphoteric oxide, amphoteric oxide जो है, उससे आप क्या समझते हैं, यानि कि ये acidic या basic जो है, अब एक होते है हैं, जो acidic oxide हैं, एक होते हैं, जो basic है, अब कुछ oxide जैसे होते हैं, जो में दोनों की properties होती हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, amphoteric, अभय धर्मी, अभय जहां भी आता है, M3 जहां कहीं भी आता है, वह जो बात हो रही है, वो दोनों properties होती हैं, तो जो aluminium है, aluminium के oxides amphoteric होते हैं, copper, zinc, दो आप और याद रख सकते हैं, इनके oxide जो हैं, वो भी कैसे होते हैं, amphoteric, by which organic compound all oils are known, यानि कि जितने भी हमारे पास oil present है, वो कौन सा ऐसा organic compound है, जो से उनकी discovery हुई है, तो वो सब कौन है, hydrocarbon, जानि कि directly या indirectly, वो hydrocarbon से ही बने हुए होते हैं, अगला सवाल है, हमारा कि atomic number जो carbon का है, वो कहा गया है कि 6 है, और उसका mass number जो है, वो 12 है, हमें बताना है कि उसके अंदर कितने proton है, उसके nucleus के अंदर, तो जितना atomic number होता है, कोई भी हम element अगर है, उसे हम represent करते हैं, उसके atomic number से और उपर आता है, उसका mass number, तो atomic number उसका जितना होता है, उतने ही उसके अ तो correct answer यहाँ पर क्या हुआ? option A अगला सवाल है कि atom bomb की discovery किस ने करी थी? सीधा याद रखने का सवाल है J. Robert Offenheimer जो थे उन्होंने सबसे पहले atom bomb के खोज करे थी और correct answer कौन सा है? option B अगला सवाल है The major harmful gases emitted by automobile vehicle which cause air pollution यानि हमारे जितने भी वाहन है वो ऐसी कौन सी harmful कौन सी खानी कारत gas जो है उसको हमारे जो environment है उसमें निकालते हैं जो हमारे लिए बहुत ही नुकसान दायक हो सकती है तो एक बार पहले हमने बात करी थी एक metal की जो उसमें present होता है तो metal अगर आपको पूछा जाए तो वो कौन था lead और अगर पूछा जाए कि कौन सी gas है जिसका emission हो रहा है तो वो कौन सा होगा carbon dioxide यानि की option C जो कि एक important greenhouse gas भी है अगला सवाल है कि जो lead storage batteries होते हैं sorry acid है lead storage batteries के अंदर जो acid का इस्तिमाल किया जाता है वो कौन सा है तो lead storage batteries जो हमारे reversible batteries का एक example है और यहाँ पे जो acid use किया जाता है वो है हमारा sulfuric acid तो correct answer कौन सा होगा option D बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है कि कौन सी gas है वो bread की swelling के लिए responsible है अब आपने bread को देखा होगा तो आपने देखा होगा उसमें छोटे छोटे आपको pores दिखाई देते हैं अब आपको यह सवाल भी उठता हुगा कि ऐसे pores क्यों होते हैं कि तो bread का जो formation है bread को जब हम बनाते हैं वहाँ पर भी actually fermentation reaction हो रही होती है और fermentation reaction में जो निकलने वाली gas है वो है CO2 जब इसके आटे को गूंथा जाता है और फिर जब bread बनाई जाती है fermentation reaction हो रही है उस टाइम पर CO2 gas जो है वो यहां से निकलना चाहेगी और CO2 gas जब बाहर निकलती है तो पीछे जो हमारे pores रह जाते हैं वो ही हमें bread की अंदर गढ़्धियों की तरह दिखते हैं तो ऐसा क्यों हुआ क्योंकि यहां पर carbon dioxide gas को निकलना था अगला सवाल what is the most commonly used substance in fluorescent tubes fluorescent tubes जो है प्रती दिखती शील tubes जो है उनकी अंदर कौन सा ऐसा पदार्थ है जो यूज़ करना एकदम सही रहेगा तो अगर मैं आपको बताओ कि mercury के जो vapors हैं वो तो यहां पे होते ही होते हैं mercury के vapors के साथ में additional जो है हमारी noble gases आप कहिए या फिर inert gases जो है उनमें से कोई एक gas होगी तो आप सबसे पहले तो आपको match करना है mercury vapor किसमें है आपके किसमत बढ़िया है यहां सिर्फ एक ही option में mercury vapor है तो आगे तो correct answer जो है question number 149 का वो कौन सा है option C जिसमें argon हमारे पास एक noble gas है argon के लावा यहां पे xenon भी हो सकती थी कोई और gas भी हो सकती थी बट important क्या है mercury vapor चलते हैं आज की last question की तरफ जो hamburger effect है उसका दूसरा नाम यहां पूछा गया है तो अगर आपने कभी circulatory system पढ़ा होगा RBCs के बार में पढ़ा होगा तो वहां पे electrolyte balance करने के लिए bicarbonate ion का और chloride का जो movement होता है उसका नाम है chloride shift या फिर hamburger effect तो correct answer यहां पे कौन सा होगा option C तो यह होगए हमारा constituent of chlorophyll is यानि कि chlorophyll में कौन सी धातू है तो इसका सही जवाब होगा magnesium यहां पे जैसे आप options देख सकते हैं तो आप manganese और magnesium में confused ना हो chlorophyll के अंदर जो धातू है वो है magnesium इसी तरह अगर आपको hemoglobin के अंदर धातू पूछी जाए तो hemoglobin में होता है iron और iron भी Fe plus 2 form में होता है उसको देखते वे जो correct answer होगा वो कौन सा होगा option D magnesium अगला question देखते हैं कार्बो रंडम के बारे में पूछा है कि कार्बो रंडम जो compound है उसका chemical formula अगर आपको पता है तो आप equation सही कर देंगे लेकिन अगर guess करेंगे कि कार्बो रंडम शायद carbon या calcium का कोई compound होगा तो यह गलत होगा कार्बो रंडम जो है वो silicon और carbon का एक compound होता है जिसका chemical formula है SIC यानि की silicon carbide carbide form है carbon form में नहीं यहाँ पर oxidation state जो है वो अलग होगी और यह हम क्यों discuss कर रहे हैं इसलिए है क्योंकि यह एक semi conductor device के form में यूज किया जाता है लेकिन हमारा जो सवाल था को सिर्फ इसके chemical formula तक ही था तो सही answer इसका कौन सा हो जाएगा option C SIC अगला सवाल है अब आप पूछेंगे कि यह etching glass क्या होता है यानि की नकाशीदार glass जो glass है हमारा अगर glass के उपर आपको अलग-अलग तरह की नकाशी करनी है कोई design बनानी है कोई color का रूप उसे देना है art अगर है तो उसके लिए हम etching करते हैं और उसके लिए हमें जरूरत होती है acids की तो हम आप पूछेंगे कि कौन सा acid यूज किया जाता है संक्षारण के example भूशे हुए है तो rusting of iron जो हम सभी पढ़ते हैं जंग लगना लोहे के उपर rusting सब जानते हैं जो कि corrosion का ही एक example है उसी तरह से आपको दो important examples और भी दिये हुए है पहला है चांदी के उपर जो चांदी का कालापन है काफी दिनों तक चांदी अगर atmosphere में छोड़ दी जाती है अगर आप उस पर कुछ भी नहीं करते हैं तो भी वो काली पढ़ जाती है ऐसा क्यों होता है क्योंकि atmosphere के अंदर hydrogen sulfide gas present होती है उसकी वज़े से जो silver है वो किसमें convert हो जाता है silver sulfide में formation होता है जिस वज़े से copper के उपर जो coating है वो green color की हो जाती है तो तीनों ही example क्योंकि corrosion के हैं तो यहां पर correct answer कौन सा होगा आपका option D जो की है all of the above अगला question है कि जो सूरज है जो सूरज है उसका जो nuclear fuel है उसका परमाणू इंधन कौन है helium है या hydrogen है uranium तो देखो नहीं है क्योंकि जब हम sun की reactions पढ़ते हैं या फिर nuclear reactions जब हम पढ़ते हैं तो उसमें जिक्र हमारा hydrogen और helium का आता है तो sun की जो energy है nuclear fuel वो hydrogen है जो की regularly helium में convert होती रहती है और कौन सी nuclear reaction होती है यहाँ पर nuclear reactions होती है fusion reaction तो correct answer इसका कौन सा होगा option B hydrogen अगला सवाल जो है अगला सवाल है C-11 L-methyl methionine जो है वो किसमें यूज किया जाता है तो अगर हम पूशें आप से कि यह जो है हमारे कुछ medical equipment है जिसके अंदर यूज किया जाता है तो यह जो compound है इसको यूज किया जाता है brain tumors के लिए और जो parathyroid gland है हमारी जो thyroid gland के पास में present होती है उसकी imaging के लिए तो आपको याद रखना है इस compound का use है tumors tumors भे कौन से जो brain के अंदर present है वो और parathyroid gland ग्रंथी है उसकी imaging के लिए अगला है कि genetic material जो है genetic material याने की DNA या फिर RNA जो भी जिस भी organism में present है उसकी जो discover थी वो किस ने करी थी तो Griffith जो थे Frederick Griffith उन्होंने genetic material की discovery करी थी और उन्होंने चूहे के उपर कुछ experiments करी थी तो correct answer है वो कौन सा होगा option D अगला सवाल है radioactive rating के बारे में हम किस चीज के लिए यूज करते है technique हम यूज करते है जो हमारी चटाने है जो rocks है उनकी आयू निकालने के लिए तो correct answer कौन सा होगा option D एक composition के लिए इसे नहीं यूज किया जाता है तो radio carbon dating में हम carbon जो है उसका radioactive जो compound है radioactive जो है carbon उसको use करते है उसको reference बांते हुए जो हमारा rock है उसकी age का estimation करते है अगला सवाल जो है which among the following elements is found in the maximum percentage in human body human body के अंदर maximum percentage में इनमें से कौन सा element पाया जाता है तो oxygen जो है वो 65% मनाता है human body का तो correct answer यहाँ पे कौन सा हो जाएगा option D अगला सवाल है which among the following stage is suitable indicator when solution of sodium carbonate is mixed with sulfuric acid यहाँ पे indicator की बात हो रही है सूचक की बात हो रही है और यहाँ पे जो आपको reaction दी है वो है sodium carbonate के बीच में और sulfuric acid के बीच में हम जानते हैं कि sodium carbonate जो है वो एक weak base है और H2H4 sulfuric acid जो है वो एक strong acid है पूछा भी जाता है कि इस reaction के अंदर कौन सी gas जो है वो evolve होती है तो यह जो chemical reaction है उसके byproducts होंगे एक तो sodium sulfate का formation होगा Na2SO4 उसके साथ में जो gas यहाँ पे जो निकलती है वो है carbon dioxide जो के bubbles एपियर होंगे और उसके अलावा जो बनता है वो है water अब लेकिन सवाल हमारा chemical reaction का नहीं है सवाल है indicator का, suture का तो आपको reaction पता होगी और आपको पता होगा कि उसमें किस-किस का use किया हुआ है तो हम बता सकते हैं तो जब भी कोई reaction weak base और strong acid के बीच में होती है और आपको पता लगाना या फिर वहाँ पे अगर आपको indicator यूज करना है तो हम उसमें यूज करते हैं methyl orange को और अगर इसी sequence को आप उल्टा कर दें यानि कि अगर आप एक weak acid को यूज करेंगे और strong base को यूज करेंगे तो हम उसमें यूज करेंगे phenophyllin क्योंकि हमारे question में weak base और strong acid है तो हमारा correct option कौन सा होगा option D जो की है methyl orange अगला question है isobars के बारे में कि isobars कौन सी रेखाई होती है और वो कौन कौन सी ऐसे स्थानों को जोड़ती है जिनके अंदर कुछ समानता हो तो समान pressure वाले अगर दो points है तो graph में उनको जोडने वाली जो line है हम उने कहते हैं isobars तो समानता वहाँ पे किस चीज की होती है pressure की यानि की दाब की तो correct answer कौन सा होगा option B इसी तरह अगर options आपको बदल दिये जाए isobars में अगर आपको atomic number और mass number अगर देखता है तो वो elements जिनका mass number सबका same होता है वो सारे elements आते हैं isobars के category के अंदर हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल जो है which one of the following elements is a metalloid तो सबसे पहले हम जानते हैं कि metalloid क्या होता है धातू पक्षी क्या होता है metalloids वो होते हैं जिनके जो भी properties हैं वो metals और non metals के बीच की होती है यानि इनकी properties ना तो पूरी तरह metal से मिलती है ना पूरी तरह non metals से मिलती है अब metalloids के कुछ जादा examples नहीं है periodic table में तो वो आपको पता होने जाए कुछ important examples के हम बात कर लेते हैं boron, silicon है, germanium जो है, arsenic जो है ये सारे कुछ common metalloids हैं जो आपको पूछे जाएंगे, इनके अलाव वाले शायद आपको ना पूछे जाएंगे तो options में देखकर हम बता सकते हैं कि arsenic जो है, वो एक metalloids का example है अगला question है कि theory of mutation जो है उत्परिवर्तन का सध्धान्त जो है, वो किस ने दिया था उत्परिवर्तन का जो सध्धान्त है, वो D-varies का दिया हुआ है, तो correct option कौन सा है D-varies, बाकि अगर आप option देखेंगे, तो जैसे Robert Hook है, इन्होंने cell की discovery करी थी पास्चर भी जो है, वो mutations से संबंदित नहीं है, तो correct answer इसलिए इस प्रशन का कौन सा होगा, option A चलते हैं, अब हम अगले प्रशन की तरफ, most suitable vessel for storing concentrated sulfuric acid, concentrated sulfuric acid की अगर आपको कोई मात्रा पूछे कि इसके अंदर sulfuric acid कितना present होगा, तो 98%, 98% जो sulfuric acid अगर होता है, तो हम उसको concentrated sulfuric acid कहते हैं, और जो concentrated sulfuric acid है, इसके बारे में इनको store करने के लिए हमें glass vessels की जरुरत परती है, और glass vessels जो है, उनको भी हम airtight उनकी packaging करते हैं, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो H2SO4 है, ये water जो है, जितना हाइक्रोस्कोपिक होता है, और उसके बाद में जो chemical reaction होती है, उसके अंदर बहुत जादा amount में heat produce होगी, जिसकी वज़े से आसपास के जो substances हैं, उनका नुकसान हो सकता है, तो हम चाहेंगे कि जो moisture है, वो कभी भी H2SO4 sulfuric acid के contact में ना आए, और अगर आपने sulfuric acid को copper या aluminum vessel में store किया है, तो वहाँ पर तो वैसे ही chemical reaction हो जाएगी, और कुछ नए substance का formation हो जाएगा, तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा, option C जोकी है, glass vessel, अगला सवाल है, what is the element that is the highest percentage of composition of earth, बात चाहें earth की करी जाएं या आप human body की percentage में कौन सा element मिलता है, तो दोनों ही case में correct answer जो होगा, वो कौन सा होगा, oxygen, तो correct answer यहाँ पे कौन सा है, option B, और अगर आप earth की बात करो, human body के अंदर जो oxygen का percentage है, वो है almost 65%, और अगर earth की हम बात करें, तो earth के अंदर almost 45% जो है, वो oxygen का होता है, तो correct answer कौन सा हो गया, यहाँ, option B, अगला question है, आपको virus के बारे में पूछा है, कि virus का chemical composition, तो virus को हम एक simple diagram से समझ सकते है, virus जो है, उसको इस तरह से show किया जाता है, और इसके बाद यहाँ पे इसके अंदर attach होने के लिए इस तरह से कुछ structures होती है, ठीक है, यहाँ पे जो virus है, उसका genetic material present होता है, तो यह हो गया genetic material जो DNA भी हो सकता है, या फिर RNA भी हो सकता है, लेकिन दोनों नहीं होंगी, कुछ virus में DNA होता है, कुछ में RNA होता है, और यह बाहर जो हमने structure बनाई है यह पूरी बनी हुई होती है, protein की, चाहिए वो नीचे adhesive इसकी surface हो, या फिर इसकी body हो, यह green color के जो marked structures है, यह है इसका protein, तो जो virus है, वो सिर्फ दो ही चीजों का बना हुआ होता है, और वो दोनों चीज़े क्या है, एक है उसका genetic material और दूसरा है protein, तो अब हम option देख लेते हैं, protein और lipid नहीं, lipid virus में नहीं present होता है, nucleic acid और protein जो है, वो एकदम सही answer है, यानि यहाँ पे answer कौन सा हो जाएगा, option B, अगला जो सवाल है, a polymeric substance used to make parachute, parachute बनाने के लिए कौन से polymer का use किया जाता है, parachute हम सब जानते हैं, कि इसका हम use करेंगे, तो इसके एक important जो property होगी, वो होगी lightweight, यानि इसका वजन जो है, वो कम होना चाहिए, क्योंकि almost इसको एक bird की form में अगर आप मान सकते हैं, या फिर एक ऐसी चीज़ जो कि हवा में almost उडने का काम कर रही हो, तो अगर आप सारे इन में से बात करोगे, polymeric substances की, बहुल की पदार्थों की, तो इन में से जो rayon है, rayon जो है वो एक ऐसा substance है, जिसको हम use rayon नहीं है, sorry, इन में से जो viscose है, viscose का use अगर हम करेंगे parachute बनाने के लिए, तो parachute जो है viscose, cotton और teraline, इन में से हम use करते हैं viscose का, यानि correct answer कौन सा है यहां पर, option B, चलते हैं अगले question की तरफ, अगला question है कि drinking soda जो है, वो किस तरह का होता है, वो amelie है, खारी है, उदासीन है, या फिर oxykarak है, तो सबसे वो add कर दी जाती है, तो इससे formation होता है, हमारे पास H2CO3 का, और H2CO3 जो है, वो acidic in nature होगा, तो इसी लिए जो drinking soda है, वो भी कैसा होगा, acidic, तो correct answer यहां पर कौन सा है, option B, यानि की amelie है, जो पीने वाला soda है, उसका nature होता है, अगला प्रशन है, कि जो cathode है, lead storage batteries के अंदर, जो कि एक reversible, sorry, rechargeable battery का example है, उसके अंदर cathode कौन सा होता है, और anod कौन सा होता है, तो यह तो usually याद यह जाता है, कि एक lead होता है, और एक lead का oxide होता है, निकनिया याद है ना जरूरी क्या है, कि cathode कौन है, और anod कौन है, तो यहाँ पर जो anod होता है, वो बना हुआ होता है, lead का, और जो cathode होता है, वो बना हुआ होता है, lead oxide का, तो आप question के according अपना answer देंगे, अगर cathode पूछा गया है, तो कौन सा answer होगा, lead oxide, यानि की option number C, अगला जो सवाल है, वो है, which one of the following is radioactive, radioactive, नीचे जो options दे हुए, आपको उन में से कौन सा radio धर्मी है, तो cesium, platinum, strontium और thorium, इन सब में से जो thorium है, वो एक radioactive element का example है, इसलिए correct option आपका कौन सा हो जाएगा, option D, next question की तरफ बढ़ते हैं, कि heat resistant जो variety है, glass की, बहुत सारी varieties है, हर variety का जो feature है, वो अलग होता है, लेकिन वो glass जो heat resistant हो, उश्मा रोधी हो, वो हता है हमारा flint glass, तो इसको आप याद रखें कि flint glass जो है, वो heat को cross नहीं करने देगा, उसके लिए वो resistance प्रिद्यूस करेगा, तो correct answer यहां हो गया, हमारा option C, आगे चलते हैं, among the following iron ores, the highest percentage of iron content is found in, अब यहां पर दो तरह के सवाल होते हैं, पहला तो यह सवाल आता है iron ores के बारे में, कि कौन सा जो है, वो सबसे जादा मात्रा में धर्ती पे पाया जाता है, हमेटाइट और मागनेटाइट ही होते हैं, दोनों के अंदर options, और दूसरा यह होता है, कि दोनों में से जो iron content है, वो किस में जादा होता है, अभी बात हो रही iron content की, तो सबसे पहले तो मैंने जासे आपको बताया था, आपको इनके chemical formulas पता होने चाहिए, हमेटाइट का formula है Fe2O3, और magnetite का जो formula है, वो है Fe3O4, तो iron content अगर आप यहाँ से formula से भी calculate अगर करोगे, आपको पता नहीं है, तो भी आप देखोगे कि जो magnetite है, उसके अंदर जो iron का percentage है, वो जादा है, तो correct answer कौन सा होगा यहाँ पे, magnetite, और जो दूसरा question था, कि कि किसका amount जो है वो earth पे ज चुकी है, बढ़ते हैं, अब हम अगले सवाल की तरफ, जो है pasteurization के बारे में, पास्तूती करण के बारे में है कि पास्तूती करण क्या होता है, तो जो milk है, milk के अंदर जो microbes वगरा है, या फिर किसी भी तरह के सूक्षम जीवी हैं, वो अगर होंगे, तो उससे क्या होगा क कोई भी जो disease है, उसके फैलने के chances जाता होते हैं, अब ऐसे cases में हम इस्तमाल करते हैं, heat का, क्योंकि high temperature के उपर, अधिक तापमान के उपर, जब आप किसी भी substance को heat करोगे, तो उसके जितने भी सूक्षम जीवी हैं, उनकी death हो जाती है, death होने का मतलब है कि वो जो भी disease, temperature के लिए जो temperature होता है, 62 या 63 degree Celsius आपको usually मिलेगा, वैसे सही answer होता है, इसका 100 degree Celsius से जादा, लेकिन पास्टराइजेशन के अगर हम बात करें तो वहाँ पे हम temperature लेंगे 62 to 63, तो अगर आप options देखोगे, तो heating milk to about 62 degree Celsius है, cooling की तो हम बात ही नहीं कर रहें, तो heating की बात है, तो हम milk को कितने temperature पे heat करेंगे, 62 degree Celsius से उपर, यानि 62 से कम नहीं होना चाहिए, जादा तो 72 भी हो सकता है, कितना भी हो सकता है, तो correct answer इसका कौन सा है, option B, next question जो है, वो है, aluminum के purification के बारे में, तो aluminum की metallurgy में जो हम study करते हैं, box side से जब हम aluminum को extract करते हैं, तो aluminum को हम purify करते हैं, electrolysis method से तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option C, और इससे हमें ultra pure aluminum जो है, उसका वो मिलता है, और electrolysis जो है, वो एक महंगी process है, जहाँ पे जो economy है, उसका जादा requirement होती है, इसलिए, extraction के बाद में, जो aluminum की cost होती, वो usually आपको बाकी, जो भी extraction है, iron वगेरा, उनसे जादा मिलेगी, लेकिन question हमारा electrolysis तक ही था, तो correct answer यहाँ पे कौन सा है, option C, next question है, जो impure camphor है, जो kapoor है, उसको हम किस तरह से purify करते हैं, तो kapoor जो है, उसके एक property होती है, कि वो directly solid से gas state में convert हो जाता है, और solid से gas state में conversion की जो process है, उसे हम कहते हैं, sublimation, और यही process है, इसको हम use करते हैं, इसके purification के ल option A, sublimation, जिससे हम kapoor का शुद्धी करन करेंगे, बढ़ते हैं, अगले प्रशन की तरफ, greenhouse effect के बारे में सवाल है, greenhouse effect कौन सी gas से होता है, तो nitrogen जो है, वो greenhouse effect नहीं करती है, nitrous oxide करती है, second is carbon dioxide, तो carbon dioxide एक important greenhouse gases है, carbon monoxide एक greenhouse gas नहीं है, और nitrogen dioxide भी नहीं है, तो correct answer इनमें से जो होगा, वो carbon dioxide है और इनके अलावा जो ozone gases है, हमारी वो हैं हमारे पास, methane है हमारे पास, chlorofluorocarbons है हमारे पास, इसी के साथ हम बढ़ते हैं, अगले सवाल की तरफ, जो है type metal जो है, जो printing press के लिए use किया जाता है, उसमें कौन कौन सा alloy होता है, तो type metal के हमने पहले भी बात करी थी, यह यहां पे हम उस धातु मिश्रन का इस्तेमाल करेंगे, जो कि liquid से solid में convert होने के बाद में उसका expansion ना हो, क्योंकि एक बार print करने के बाद में हम चाहते हैं, कि जैसा alphabet हमने उसको liquid state में print किया है, solid state में भी वो वैसा रहना चाहिए, उसमें expansion होने से कोई disturbance जो है, अलफाबेट मे कि option B जो है, वो correct option होगा, that is lead and antimony, अगला question है, वो है sore taste जो होता है, coca cola का, वो क्यों होता है, ऐसा कौन सा substance जो है, वो उसमें present है, जिसके वज़े से उसका स्वाज जो है, वो थोड़ा खटा होता है, तो phosphoric acid जो है, वो specially add किया जाता है, कुछ soft drinks के अंदर, ताकि उसका जो taste है, वो different हो, इसके लिए जो correct answer होगा, उसके खटे taste की जो वज़े है, वो कौन सी होगी, phosphoric acid, यानि की option B, अगला सवाल है, वो है scattering के बारे में, scattering of light है, सबसे पहले तो scattering होता क्या है, scattering है, कि जैसे atmosphere के अंदर, बहुत सारे हमारे छोटे-छोटे particles प्रेजन है, कुछ dust particles हैं, क एक particle पर पढ़ती है, उस रेक, वो light की ray जो है, वो वहाँ से दूसरे particle पर पहुंच जाती है, reflection process है, किसी भी और से, फिर किस third particle पर पहुंच जाती है, और इस तरह से जितने particles हैं, उनके बीच में, जो light rays है, वो travel करती रहती है, तो यानि कि सबसे important चीज ये है, कि अगर scattering होगी, प्रकीरन होगा, तो वहाँ पे बहुत सारे particles जो है, उनकी requirement होगी, तो electroplating जो है, वो एक photographic का method है, electrolysis, एक simple method है, इस में cathode और एनौर्ड होता है, जिसके अंदर हम electric current produce करते हैं, और अलग-अलग substances जो है, उनका अलग-अलग तरह से हम study करते हैं, लेकिन जो colloidal solution है, colloidal solution के अंदर बहुत सारे particles present होते हैं, उन particles की help से जो colloidal solution है, वो scattering भी show करेगा, scattering यानि कि जो light अगर आप उस पे डालेंगे, तो वो सारी अलग-अलग दिशाओं में बिखर जाती है, तो correct option यहाँ पे कौन सा होगा, option D, जो कि है colloidal solution, अगला है कि जो iodized salt होते हैं, वो किस जरूरी है, तो जो हमारी thyroid gland है, वो जो hormone produce करती है, T3 और T4 या फिर आपने सुना होगा thyroxin, जो कि T4 का नाम होता है, तो इनके formation के लिए thyroid को जरूरी होता है iodine, तो अगर आपने iodine का सेवन नहीं किया है, तो iodine का सेवन नहीं करने पे आपको जो disease होगी, वो कौन सी होती है goiter, तो जरूरी है कि आप iodized नमक खाएं, और iodized नमक फाइनली हमें किस के लिए जरूरी है, thyroid की functioning के लिए, तो correct answer कौन सा है, option सी, तो अगर आप शाहते हैं आपको goiter ना हो, तो आप iodized नमक का सेवन करें, अगला सवाल है कि जो acid drain है, जिसकी वजह से जो वनस्पतियां है, उ जो बाकी gases present है, carbon dioxide वगेरा या water वगेरा, उनसे react होने के बाद में acidic अलग-अलग substances का formation कर लेते हैं, यानि अमली या substances जो है, वो बना लेते हैं, अब उनमें sulfuric acid भी होता है, और nitric acid भी होता है, लेकिन जो वनस्पतियां है, उनमें nitric acid के वजह से जादा नुकसान नहीं होता ऐसा, क्यों नहीं होता है, क्योंकि nitric oxide जो है, वो nitrogen की दूसरे forms में convert हो जाता है, जमीन पे पहुँशने के बाद में, जो की plants उनके लिए useful होगा, लेकिन इसी तरह से जो sulfuric acid है, वो उनके लिए useful नहीं होगा, और उनको नुकसान पहुँच आएगा, इसलिए, correct answer, nitric acid और sulfuric acid में से कौन सा होगा, sulfuric acid, ozone acid drain का part नहीं होता है, और इसी तरह carbon monoxide जो है, वो भी acid drain में present नहीं होता है, अगला सवाल जो है, डाइमंड के बारे में, जो हीरे होते, वो इतने जादा चमकदार और आकशक क्यों होते हैं, आपने अगर कभी देखा होगा हीरा, तो उसमें सारी सतर होती है, यहाँ diagram में बन भी नहीं पाएंगी, तो light जो है, एक बार light अगर diamond के अंदर enter कर जाती है, तो वो अलग-अलग surface से collide हो कर, बार-बार उसके अंदर रह जाती है, जहां से भी निकलती है, जिस तरफ से भी आप देखोगे, आपको light वहाँ पे collide करती हुई द दिखेगी और दूसरी direction में जाती हुई दिखेगी, इस process को हम कहते है, internal reflection, आंतरिक परावर्तन, तो आंतरिक परावर्तन की वज़े से diamond जो है, वो इतने चमकतार होते हैं, तो बहुत जादा, यानि की multiple, विभिन सतही परिवर्तनों की वज़े से surface reflection नहीं होते हैं, sorry, internal reflections होत option B, अगला जो सवाल है, वो है कि जो substance most commonly used as a food preservative, food preservative के तरह यूज किया जाने वाला सबसे common substance कौन सा होता है, तो जो हमारा नमक salt, जो सादा नमक है वो और जो benzoic acid है, ये दू एक्जाम्पल्स हैं, जो हमारे normally आपको रसोई घर में भी मिल जाएंगे, जन्हीं हम preservatives के तरह यूज करते हैं, common salt तो आपको मिल ही जाएगा, अगर benzoic acid नहीं मिलेगा तो भी तो आप याद रखें कि इन दोनों को हम use करते हैं, खाद्य परिरक्षक के फॉर्म में, food preservatives के फॉर्म में, तो correct answer कौन सा है, इसका option D, अब आगे अगला जो सवाल है, वो पूछा गया है, catalyst क के बारे में कि catalyst जो substance है, कौन सा substance होता है, catalyst की property पूछी है, और options में आपको दिखेगा rate of reaction, यानि पूछा है कि catalyst को use करने से, उत्प्रेरक को use करने से, जो rate of reaction है, अभी क्रिया की दर है, वो बढ़ती है या कम होती है, तो catalyst जो होते हैं, वो दो तरह की होते हैं, positive catalyst भी होते है और negative catalyst में होते हैं, तो ऐसा कहना कि rate of reaction अभी क्रिया की जो दर है, वो हमेशा बढ़ेगी, ये गलत होगा, क्योंकि कुछ catalyst जो है, वो अभी क्रिया की दर को कम करते हैं, और कुछ ऐसे catalyst होते हैं, उत्प्रेरक होते हैं, जो क्या करेंगे rate of reaction को बढ़ाएंगे, और इसलिए ह हम ये भी नहीं कह पाएंगे कि इनका rate of reaction पे कोई भी असर नहीं होता है, तो इनमेंसे कोई भी statement पूर्ट तर सही नहीं है, अगर इन्होंने कहा होता कि जो उत्प्रेरक है, वो अभी क्रिया की दर को या तो बढ़ाएंगे, या घटाएंगे, तो वो option जो है, वो सबसे ठी होता है, तो इसलिए यहाँ पे जो answer होगा, वो कौन सा होगा, none of these, यानि कि यहाँ जो options दिये हों, इनमेंसे कोई भी statement जो है, वो catalyst के बारे में सही नहीं है, अगला सवाल है कि which of the following gases is most toxic, इनमेंसे सबसे ज़्यादा विशाक्त gas कौन सी है, क्या carbon dioxide है, carbon monoxide, sulfur dioxide या chlorine, तो अग की बात करेंगे हम हीमोगलोबिन के respect में, हीमोगलोबिन जो है वो carbon dioxide और oxygen दोनों को carry करता है, तो carbon dioxide को जो क्या करता है, बाहर भेज देता है और oxygen को हम body के अंदर ले लेता है, मान लीजिए कि carbon monoxide जो है वो atmosphere में प्रेजेंट है, और हीमोगलोबिन ने carbon dioxide को अपने साथ ले ल तो ऐसा होने पर एक compound का formation होता है, जोसे carboxy hemoglobin कहते हैं, और carboxy hemoglobin जो है वो बहुत ही dangerous होता है, क्योंकि ये वापस जो hemoglobin है उसको free नहीं करेगा, ये permanently attach हो जाता है hemoglobin के, यानि मान लीजिए अगर 10 molecule carbon monoxide के attach हो गया है hemoglobin के, तो वो 10 जो hemoglobin है वो अब हमारे किसी भी का के नहीं रहेंगे, लेकिन CO2 जो है, वो तो हट जाती है, क्योंकि उससे बाहर जाना होता है, और oxygen को carry करना होता है, इसलिए हमारे लिए जो सबसे dangerous gas है, वो कौन सी होगी, carbon monoxide, अगला सवाल है कि air जो है, उसका major constituent कौन है, तो air का major constituent जितनी भी gases है, हमारे उनमें से nitrogen की concentration सबसे जाधा होती है, तो सही answer इनमें से कौन सा होगा, option A जो कि क्या है nitrogen, अगला सवाल है, the word gene, gene जो word है, उसको सबसे पहले किसने इस्तिमाल किया था, तो जो जो हंसन थे, जो हं जो हंसन ने सबसे पहले gene word का इस्तेवाल किया था, Watson and Crick जो है, यह भी DNA से related होता है, उन्होंने जो double helix model दिया था, DNA का, लेकिन उन्होंने कभी भी gene word जो है, उसको सबसे पहले use नहीं किया था, वो किसने किया था, जो हंसन ने, तो correct answer कौन सा हो जाएगा, हमारा option D, अगला स इलम की property होती है, कि वो coagulation कर देता है, वो guard happen कर देता है, और coagulation हो गया, मानलो आपको ये cut हुआ है, महाँ पे अगर जो जितने भी आस-पास के substances से उसको use करके guard happen हो गया, वहाँ पे coagulation होके, अगर हमने जितना cut हुआ है, उसको रोक दिया तो वहाँ से फिर रक्त का जो प्रवा है, वो भी कम हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, coagulation, अगला सवाल है, which of the following is not present in German silver, German silver जो है, ये एक मिश्रुधातु है, और ये किस-किस से बनी हुई होती है, ये बनी हुई होती है, copper से, nickel से और zinc से, अब अगर आपको ये नहीं पता होगा, तो आ एक ऐसा मिश्रुधातु है, जिसके अंदर, silver जो है, वो खुद ही नहीं present है, तो कौन सा नहीं है, silver, यानि option C, अगला सवाल है, कि एक radioactive substance है, वो क्या-क्या emit कर सकता है, तो हमने पहले भी बात करी थी, हम uranium 235 जो है, उसको use करते है, और जो uranium 235 है, वो एक alpha particle भी निकाल सकता ह है, beta particle भी निकाल सकता है, और एक gamma radiation जो है, वो भी ये निकाल सकता है, alpha, beta, gamma, तीनो, यानि alpha कंड भी इससे emit होंगे, alpha कंड भी निकलेंगे, beta particle भी, beta कंड और gamma कंड भी, तो correct answer कौन सा होगा, option D होगा, यानि कि उप्रोप्त सभी, अगला सवाल है, which of the following is not biodegradable, कौन सा है, ज परेलू, जितना भी मल है, वो जादा तर जो है, बायोडीग्रेडेबल होता है, क्योंकि उसके अंदर जादा तर जो फलों का कच्रा है, फलों का, सबजेओं का, कागस, पते इस तरह की चीज़ें होते है, जो की बायोडीग्रेडेबल होता है, जो lab detergent से वो है, वो सब उसको जोटे-छोटे पार्टिकल्स में उसको तोड़ नहीं सकते हैं, तो वो कौन है हमारे lab detergents, अगला सवाल है, पास्टूराइजेशन के बारे में कि पास्टूराइजेशन प्रोसस के अंदर जो दूद है, उसको हम कितने टेंपरेशर पर और कितनी देर के लिए गरम करते हैं, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि 62 या 63 डिगरी सेल्सियस है, वो इसके लिए आल्मोस्ट जो टेंपरेशर होता है, लेकिर उसका समय वो भी महत्वपून है, 62 डिगरी सेल्सियस पर उसको हम हीट करते हैं, आल्मोस्ट आधी घंटा, तो करेक्ट आं सर यह होगा कि जो हमारा रेफ्रिजरेटर है, वो बेज़ होता है कन्वेक्शन करेंट के उपर, अब आप पूछें कन्वेक्शन करेंट क्या होता है, तो कन्वेक्शन करेंट के अंदर जाने से ज़्यादा जरूरी यह है, कि होता क्या है कि जैसे माहा लिजए रेफ्रिज वर उपर होता है और उपर की जो ठंडी हवा है जो ठंडी जितनी भी है हवा वो आती है नीचे की तरफ तो ऐसा जो convection current का flow है यह तभी हो पाएगा जब हमारा जो refrigerator का freezer है वो कहां होगा सबसे उपर तो यही वज़ा है तो यह जो उपर होना है इसकी वज़ा से जो हमारी convection current है समवहन धारा है वो आराम से flow कर सकती है जो उसका nature है उसके according तो अगर आप सारे options देखोगे तो इसमें से सबसे correct है वो कौन सा है हमारा option सी जिसका reason मैंने आपको बता दिया है air का flow और उसकी direction अगला सवाल है कि जो chemical name है common salt का chemical name क्या होता है तो NaCl जो है sodium chloride common salt का chemical formula है sodium chloride तो correct answer कौन सा हो गया option A अगला सवाल है denatured spirit के बारे में denatured spirit में का एक substance आपको बता दिया गया यहाँ पे जो की है ethanol C2H5OH है जब आपको बताना है कि ethanol को हम किस के अंदर mix करें कि हमें जो substance मिलेगा वो होगा denatured spirit तो ethanol को जब आप mix करोगे pyridine के अंदर तो जो substance हमें मिलेगा उसे हम कहते हैं क्या denatured spirit तो correct answer यहाँ पे है option D अगला question है कि सबसे जादा प्रचूर सबसे प्रचूर मात्रा में पाई जाने वाली inert gas जो है atmosphere के अंदर कौन सी है तो आरगन एक ऐसी gas है सारी noble gases के अंदर जो हमारा 18th block बनाते हैं तो 18th group बनाते हैं उनमें से आरगन जो है वो atmosphere में सबसे जादा मात्रा में present होती है इसलिए correct answer कौन सा होगा यहाँ पे option C अगला सवाल है कि कौन सा ऐसा metal है जिसे हम समुद्री जल से extract कर सकते हैं तो magnesium जो है उसे हम समुद्री जल से extract कर सकते हैं इसलिए correct answer कौन सा है इसका option B हमारा अगला सवाल है कि lead pencils जो होती है उनमें lead की कितने मात्रा होते है तो lead pencils इसको कहना गलत होता है क्यूंकि जो pencils आप normally यूज करते हैं उनमें भी graphite होता है और lead pencils में भी graphite होता है तो lead का अगर आपको percentage पूछा जाएगा तो lead का percentage कितना होगा 0% तो correct answer कौन सा है option A next question है वो यह है कि water जो है water is not effective in extinguishing a fire controlled by petrol मार लीजिए petrol की वज़े से कोई आग लगी हुई है और अगर आप उसके उपर water add करते हैं तो water जो है वो वहाँ पे काम नहीं करेगा तो सवाल यह है कि water वहाँ पे काम क्यों नहीं करेगा तो अगर आप ध्यान से देखेंगे कि water और पेट्रोल जो है यह दो अगुलनशी liquid है अमिश्रणी यह liquid है जिनकी वज़े से क्या होगा पेट्रोल अगर नीचे है पेट्रोल के उपर अगर आपने पानी आड़ कर भी दिया है तो दोनों के mixture के अंदर जो पेट्रोल है वो हमेशा उपर रहेगा और पेट्रोल उपर रहने से क्या होगा जो भी आग लगी हुए वो बाद में भी चलती ही रहेगी इसलिए आपको पानी जो उसका इस्तिमाल नहीं करना है जब भी पेट्रोल की वज़े से कोई आग लगी हो अब पहला option है flame is too hot for water to cool down तो flame की hot और cold होने का तो कोई सवाल नहीं है यहाँ पे वाटर और पेट्रोल केमिकली रियाक्ट नहीं करेंगे वो एक दूसरे में घुलेंगे ही नहीं अगला है कि वो missible होते है तो वो missible नहीं है वो ermishrania है तो correct answer जो है वो option D की water और पेट्रोल एक दूसरे में घुलेंगे नहीं और ऐसा नहीं होने की वज़े से पेट्रोल जो हलका है और हमेशा उपर की सितह में रहेगा और जो आग लगी हुए वो continuous चलती रहेगी तो correct answer correct option यहाँ पे कौन सा हो गया? D आकरी सवाल है कि जो helium gas होती है उसको हम gas balloons में जो gas के गुबारे होते हैं उनमें helium gas को यूज़ करते हैं और hydrogen को नहीं यूज़ करते हैं तो पहली बात तो ये है कि गैस के गुबारे जो होते हुआ के अंदर उपर से उपर चलते रहते हैं वो बहुत हमारा जो मकसद होता है कि हम उसको हलके से हलका बनाएं तो इसलिए तो आप कहेंगे कि फिर तो हमें हाइडरोजन यूज़ करना चाहिए था क्योंकि हीलियम जो ह वो हाइडरोजन के comparison में भारी है लेकिन फिर सवाल आता है कि जो हाइडरोजन है वो कभी-कभी आग भी पकड़ लेता है लेकिन हीलियम जो है हीलियम क्या है हीलियम एक inert gas का example है ये chemical reactions में participate नहीं करता है तो इसलिए जादा safe कि से यूज़ करना है हीलियम को और हीलियम भी ब इसका reason क्या है कि helium hydrogen से light तो बिलकुल भी नहीं है, helium जादा abundant भी नहीं है, hydrogen से non-combustible याने कि दहनशील नहीं है, तो यह option जो ठीक है, helium के बारे में जो correct चीज बता रहा है, वो है the gas used in artificial ripening of fruits, अब आप कहेंगे कि एक question तो हमने solve कर लिया था, आप फिर से क्यों दिखा रहे हैं ह मैंने आपको बताया था कि जो एक plant hormone है, ethylene, ethylene का जो chemical है, यानि कि ethylene ही जो है, वो plants में release होता है, और यही जो है, उसे हम use करते हैं, artificial ripening के लिए, पर जैसे ही आप options की तरफ कहें, आपने क्या देखा, ethylene तो option में है ही नहीं, तो यहाँ पे जो catch है, इसका question का यह है, कि आपको ethylene का दूसरा नाम पता होना चाहिए, तो ethylene का दूसरा नाम है हमारा acetylene, और acetylene जो है, वो भी हम use करते हैं, यानि दोनों एक ही चीज़ है, तो कोई भी नाम पता दो, artificial ripening के लिए हम कौन use करेंगे, ethylene और acetylene, इसलिए यहाँ पे correct answer कौन सा होगा, option A, अब अग आईए, chemical formula क्या होगा, एक iron bond होगा इसके बीच में, okay, चलते हैं next question की तरफ, अगला question है कि जो ruby और sapphire है, manik और neelum जो है, यह किसके oxides होते हैं, तो यह दोनों जो है, यह aluminium के oxides होते हैं, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option D, अगला सवाल जो है, वो है, the gas which turns into liquid at the lowest temperature among the following, यानि यह gas है, gas को आपको convert करना है liquid के अंदर, तो कौन सी gas जो नीचे दी हुई है, उनमें से सबसे कम temperature पे जो है, conversion आपको show करेगी, तो यह common phase changing reactions होती है, solid से liquid में convert होना, और liquid से gas में convert होना, और यह जो steps है, यह interchangeable होते हैं, यानि दोनों एक दूसरे की तरफ convert होते हैं, यानि solid से हम gas पे भी conversion कर सकते हैं, और gas से solid, तो direct जो solid से gas का conversion होता है, उसको तो हम कहते हैं, sublimation, और इसी तरफ आपकी reactions भी हैं, जैसे freezing है, condensation है, तो हमसे सवाल में पूछा गया है, कि जब आप convert करोगे किसी gas को liquid के अंदर, तो उस टाइम सबसे कम temperature किसे चाहिए होता है, तो यहाँ जो आपको options दिये हुए हैं, यह जो process है, सबसे पहले है क्या है, condensation या फिर liquification, liquid में conversion यानि लिक्विफिकेशन, और hydrogen, oxygen, helium और nitrogen, इन में इसे जो gas है, वो कौन सी होगी, hydrogen, यानि correct answer यहाँ पर कौन सा है, option E, बात करते हैं, अगले question के, अगला question है, gun powder जो है, बारूद के बारे में पूछा है, कि किस किस चीजों का mixture है, कौन सी ऐसे substances हैं, जिनको मिला करके बारूद का निर्मान किया जाता है, तो अगर आप options तो अगर आप कहीं भी इसको पढ़ते हैं, या search करते हैं, तो usually आपको मिलेगा, कि salt pitter, जो कि जरूर किसी और chemical का common name होगा, उसके साथ में आपको मिलेगा, sulfur और उसके साथ में आपको carbon या फिर charcoal मिलेगा, अब sulfur और carbon जो है, यह तो देखा जाए, तो वो third option में ही, लेकिन आ potassium, nitrate जो है, उसका common name है, तो इस question में आपको दो चीज़े पढ़ने को मिली, पहला तो gunpowder किस-किस का mushroom है, और दूसरा salt pitter, जो है, वो किसका common name है, तो options को अगर आप match करोगी, तो nitrate, sulfur और charcoal जो है, उसका बना हुआ होता है, बारूद, जिसे हम पठाकों वगरा में भी use किया तो सबसे पहला तो आपको पता होना चाहिए कि alum आखिर है क्या, तो aluminum sulfate जो है, aluminum sulfate का chemical formula क्या होगा, AL2SO4 और SO4 का whole thrice, तो aluminum sulfate जो है, उसको हम alum नाम से जानते हैं, उसका short name है alum, अब alum को आप किस तरह से use करते हैं, तो एक तो हमने पहले पढ़ादा कि alum को हम coagulation के लिए use कर हो, तो उसके उपर हम alum लगा देते हैं, तो alum क्या करता है, वहाँ पर coagulation कर देता है, इसी तरह एक use और है alum का fit curry का, आपने देखा होगा, कि जो पानी की टंकिया होती है, उनके अंदर fit curry डाल दी जाती है, अब सवाल ये है कि वहाँ पर उसका क्या use है, तो होता क्या है, कि fit curry को जब पानी में डाला जाता है, तो पानी के अंदर मान लीजे, जैसे पानी के bicarbonates हैं, तो उनके साथ में fit curry react करती है, और precipitate बना लेती है, precipitate जो हमेशा क्या करेगा, जो आपकी टंकी है, पानी की टंकी, उसकी bottom में जाके, उसके एकदम गहराई में जाकर, कि वहाँ प fit curry को किसमें use करते हैं, पानी के शुद्धी करण में, यानि की as a purifier for water, अगला जो question है, वो है, sea water can be purified by the process of, यानि मान लीजे कि अगर आपको समुद्री जल है, अगर उसका शुद्धी करना हो, तो आप कौन सी process को use करेंगी, वैसे है, सबसे पहले हम question की बात कर लेते हैं, यहां जो आपको process दी हुई है, distillation, evaporation, filtration और fractional distillation, उन में से हम use करेंगे distillation का, ऐसा क्यों, क्योंकि sea water में क्या होता है, आपका जल है, और जल के साथ जो salts है, यानि की नमक और उसके साथ थोड़े बहुत और जो भी है, इनका mixture होता है, तो हम क्या करेंगे, इनको पहले क्य करेंगे, water को boil कर देंगे, water को boil करने से evaporation हो जाएगा, water का, और water किसमें convert हो जाएगा, wash में convert हो जाएगा, vapors में convert हो जाएगा, और पीछे हमारे पास क्या बचेगा, salt, salt को हम निकाल लेंगे, उसके बाद में जो vapors है, उनको वापस हमें convert करना होगा, किसमें water की अंदर, तो इसी तरह से तो हम दोनों को separate कर पाएंगे, अगर आपने cable vapors बना करके उसको atmosphere में छोड़ दिया, तो water जो है हमारा, उसका तो loss हो जाएगा, और आपके पास cable क्या बचेगा, sorts, लेकिन हमें दोनों चीज को अलग-अलग करना है, तो हमें वापस उसका condensation करना होगा, लिक्विफिकेशन करना होगा, तो वेपर को वापस जो है हमें water में convert करना होगा, इससे अगर आप एक better technique मुझसे पूशेंगे, तो मैं आपको इसमें बताओ नहीं, reverse osmosis, अगर यहाँ पे आपके option में reverse osmosis होता, तो आप हमेशा टिक करेंगे reverse osmosis को, ऐसा कि सबसे पहरे तो osmosis process हम पढ़ चुके हैं, कि जो semi permeable membrane है, semi permeable membrane के थ्रू जो solvent का flow होता है, माल लीजे, एक तरफ आपने समुद्री जल डाला, यानि कि यहाँ पे आपके पास क्या है, salt है और water है, और दूसरी तरफ आपने शुद्ध पानी डाला है, यहाँ पे केवल water है, तो अगर आप दे आपका जो समुद्री पानी है, उसकी तरफ, यानि इस process से तो क्या हो रहा है, जो water है, जो समुद्री पानी है, उसके अंदर हमारा शुद्ध पानी और चला गया, तो हमारे पास जो बचा खुचा पानी था, उसका भी आपने loss करा दिया, लेकिन यह जो process हमने अभी पढ़ वहाँ पे आप उच्छ दाब लगाएंगे, यानि कि यहाँ पे आप high pressure का जब use करेंगे, तो high pressure होने से क्या होगा, यह process जो है, वो reverse हो जाती, यानि कि अब जो पानी का भाव है, वो कैसे होगा, वो जो समुद्री जल है, उसकी तरफ से शुद्ध जल की तरफ होगा, तो finally यहाँ पे समुद्री जल की जगह आपके पास जो बचेगा, वो क्या होगा, यहाँ पे केवल आपके पास नमक बचेगा, और दूसरी तरफ जो है, वो आपके पास शुद्ध जल जो है, उसको आप एकत्रत कर सकते हैं, तो जादा बहतर प्रोसेस होती है, reverse osmosis, लेकिन जै कौन सी ऐसी प्रोपर्टी है, जो काम आती है, तो वाटर की एक प्रोपर्टी होती है, सरफेस टेंशन की, जो जल की सबसे उपर की लेयर होती है, वो स्ट्रेच्ड एक मेंब्रेन की तरह आप करती है, यानि कि अगर आप एक बलून को लेंगे और उसको स्ट्रेच करेंगे उस तरह से जो membrane है इसकी सबसे ऊपर की सतर जो है पानी की वो इस तरह से एप करती है लेकिन जो हमारी detergents है वो क्या करेंगे detergents और soaps यह जो surface tension है इस surface tension को कम कर देते हैं और इसी वज़े से इनका जो cleaning का action है वो होता है तो इसलिए correct answer कौन सा होगा? option B अगला सवाल है ethanol के बारे में कि हमें उस ethanol का नाम बताना है जिसके अंदर water की जो concentration है वो 5% हो तो आपको यहाँ बहुत सारे options दिख रहे होंगी जिसमें से आपको पता होना शहिए सबसे बहले तो कि कौन सा alcohol है वो किसके लिए हम use करते हैं आप मिदसे पूछेंगे कि power alcohol क्या होता है तो power alcohol अगर आपने alcohol जो है उसके साथ में petrol को mix किया है लेकिन अब important क्या है यहाँ पर कि इनकी concentration क्या है इनकी concentration होती है 20 is to 80 और अगर आप ratios में बताना चाहें तो 1 is to 4 ठीक है तो इसे हम कहेंगे power alcohol लेकिन जैसे आप इसमें देख सकते हैं इसमें water के concentration की कोई बात नहीं हुरी यानि हमारे question के हिसाब से यह option हमारे किसी काम का नहीं है फिर आती है हमारे पास methylated alcohol या denatured spirit आक्चुली में क्या होता है कि पहले जैसे alcohol बगरा है इतनौल बगरा वो labs के अंदर भी होती है हमारे जैसे chemistry labs हैं उनके अंदर experiments के लिए लेकिन वहाँ पे बहुत सारे cases देखे गए जहां पे वो इतनौल जो थी उसको उसकी चोरी कर ली सकते हैं जैसे कि acetone हो सकता है उनके साथ में methanol हो सकता है अब आपने पढ़ा होगा कभी कभी कि जहरीली शराब पीने से कुछ लोग अंधे हो गए हैं तो यही जो है methylated alcohol या जो denatured spirit है अगर इसका consumption कर लिया जाता है तो वो आपकी आंख को effect करता है इसलिए at present जो है वो government न लाब्स में pure alcohol supply करने की जगर denatured spirit supply की है लेकिन अभी भी हमारे सवाल का जवाब नहीं आया तो last option जो बचता है आपके पास वह rectified spirit और यह माना जाता है कि almost 96% pure alcohol होता है यानि कि इसमें water का concentration कितना बचा 5 या 4% तो हमारा question का answer आता है अब कि जो rectified spirit है उसके अंदर जो पानी की concentration है वो almost 5% है या फिर अगर आपको यह भूशें कि इसमें alcohol की concentration कितनी है तो वो कितनी होगी 95 या 96% तो correct answer कौन सा है option A अगला सवाल है immunal के बारे में कि immunal क्या है अगर हम बात करें immunal की तो immunal एक मिश्रण है और एक इस चीज का मिश्रण है इसमें हम use करते हैं aluminum powder immunal को आप याद रखने के लिए मैं आपको एक trick बता सकते हूं उसके first और last अगर आप alphabet को एक साथ लेंगे तो आपके पास क्या आएगा aluminum powder और दूसरे phase में आप उसको पढ़ेंगे ammonia के जैसे ammonia का कोई आपके पास complex होगा कुछ आपके पास salt या कुछ भी complex होगा तो ammonium nitrate और जो aluminum powder का mixture है उसको हम क्या कहते हैं ammonal कहते हैं तो correct answer यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ammonium chloride नहीं लेना है हमें ammonium sulfate नहीं लेना है हमारा answer क्या होगा aluminum powder and ammonium nitrate यह गलती से शायद option repeat हो गया आप यू मान लेजे कि यहाँ पे ammonium nitrite था ठीक है तो correct answer आपको याद कर रखना है ammonium nitrate है nitrite नहीं है अगला जो सवा है वो है कि which gas does not form the part of atmosphere यानि कि यहाँ दी हुई जो gases है उनमें से ऐसी कौन सी gases है जो atmosphere का पार्ट नहीं है तो nitrogen हम पढ़ते हैं सबसे जादा percentage nitrogen का है helium जो है वो जो हमारी noble gases है उनमें सबसे जादा percentage में बाई जाती है helium नहीं पाई जाती है sorry argon पाई जाती है helium नोबल gas है लेक तो correct answer इसका कौन सा होगा option c अगला question है कि आपके पास दो isotonic solutions है तो अगर आपके पास दो isotonic solutions है तो उनके अंदर ऐसी कौन सी property है वो same होगी क्या उनका vapor pressure same होगा boiling point, freezing point, osmotic pressure तो isotonic solutions जो है उसमें सबसे पहले definition ही हम उनको define ही इस basis पे करते हैं कि उनका जो osmotic pressure है वो same होगा और osmotic pressure हम कैसे calculate करते हैं उनके अंदर जो solute है उसके basis पे तो अगर आपके पास दो isotonic solutions है तो उनमें same आप क्या बताएंगे उनका osmotic pressure यानि correct answer कौन सा होगा option d अगला सवाल है which one of the following is softest आपको नीचे कुछ option दिए हुए इनमें से आपको बताना है कि इनमें है वो soft होते है अब alkali metals कौन से होते हैं जो first आपके पास group है यह जो मैं आपको elements लिख रही हूँ यह आपके सारी जो example है वो alkali metals के है अब alkali metals को softest तो कहा जाता है मान लेकिन क्यूं कहा जाता है तो अगर आप इनमेंसे किसी भी element का configuration देखेंगे तो आपको यह देखने को मि उसके अंदर आपको हमेशा एक ही electron मिलेगा और वो एक electron होने की वज़ा से क्या होता है जो यह atom है इसके nucleus में और सबसे बाहर वाले electron के अंदर जो attraction है वो काफी कम होता है इसी लिए कैसे होते हैं soft होते हैं और sodium जो है वो तो इतना अगर आपको sodium और potassium साथ में भी दे दिया जाए तो आपको sodium ही answer टेक करना है क्योंकि sodium इतना soft है कि हम उसे चाकू से भी काट सकते हैं नाइफ से भी हम उसे काट सकते हैं तो यहां पर correct answer कौन सा होगा option A क्योंकि इसमें alkali metals में से एक ही example आपको दिया हुआ है अगला सवाल है कि human blood groups जो है रक्त समूर मानव के उनकी ख इसके discovery भी land steiner ने करी थी और RH blood group जो है जिसमें हम RH positive या negative बताते हैं वो discovery भी किस ने करी थी land steiner नी तो correct answer कौन सा है इसका option A अगला जो सवाल है वो है the residue left after extracting juice from sugar beet and sugarcane is called यानि गन्ने में से जब आप रस निकाल लेते हैं उसके बाद में जो पीछे आपके पास जो भी बच्चता है उसको क्या कहा जाता है उससे हम khui कहते हैं या फिर bagacy कहते हैं और यह अलग-अलग आपको जगर इसका और भी आगे यूज होता है bagacy का तो correct answer यहाँ पे हम से सिर्फ इतना ही भूचा गया था कि जो residue here जो बाद में बच जाता अब शेश जो है उसका नाम क्या है उसे हम कहते हैं bagacy अगला सवाल है commercial vulcanization of rubber involved vulcanization होता है जो rubber है उसको हम sulfur के साथ में trade करते हैं अब ऐसा क्यों कर रहे हैं हम sulfur के सा cross-linking होती है cross-linking यानि की एक दूसरे के बीच में जो fibers हैं अलग-अलग उनके अंदर bond formation होता है और ऐसा होने से क्या होगा कि rubber की जो properties होती है अलग-अलग जैसे कि उसकी strength है वो कितना elastic है कि यह सब properties जो है वो change हो जाती है यह जो vulcanization process है यह काफी important होती है आपको पूछा ज सकता है कि इसमें हम किसे use करते हैं तो sulfur का हम इसमें use करते हैं तो correct answer कौन सा होगा option A और ऐसा करने से होता क्या है वहां पे cross-linking होती है अगला सवाल है which one of the following is not a radioactive element नीचे जो आपको option दिया हुआ है में इसे आपको बताना है कि कौन सा एक radioactive element नहीं है तो uranium एक radioactive element है फूरी nuclear energy ह हमारी इस पर based है thorium और radium भी radioactive elements है लेकिन cadmium जो है वो एक radioactive element का example नहीं है यानि हमारे सवाल का सही जवाब है अगला प्रशनी जो हम पढ़िएंगे वो है soaps के बारे में साबून के बारे में साबून से जो हम कपड़े धोते हैं यह क्यों धोते हैं क्योंकि थोड़े दर प गठाते हैं sorry आपको यार रखना है तो यह क्या करेंगे surface tension को घटाते हैं पहला जो आपको option दिया है वो कि chemical of soap change तो क्या आपको लगता है कि पानी में गुल जाने के बाद में उसका chemical nature change हो जाता है नहीं क्या वो surface tension को बढ़ाते हैं नहीं वो surface tension को घटा देते हैं तो correct answer इसक candle में किस किस चीज का mixture होता है तो candle mixture होता है paraffin wax और stearic acid का तो अगर आप देखेंगे तो 20 wax जो है वो आप candle में use नहीं करते हैं यह भी एक तरह के fatty acids का example होता है पर जो candle में specifically हम use करते है वो है paraffin wax और stearic acid उसके बाद में जैसे colored candles बनाने तो उसके लिए अलग compounds याड़ हो पर basic जो दो आपको याल रखने है वो यह दो है अगला आपको जो सवाल पूछा गया है आपको बटाने है total number of sigma bonds found in the following compound इस तरह के सवालों में आपको तीन तरह की चीज़े पूछे जा सकती है पहला आपको sigma bond पूछा जा सकता है दूसरा आपको pi bond पूछे जा सकते है और त यह है पर मैं आपको एक suggestion दूगी कि इस तरह की questions में आप जो भी आपको formula दिया हुआ उसको split कर लें अगर आप split करेंगे जो आपको structure दी है उसको तो आपको दिखेगा कि इस carbon के साथ 3 hydrogen attached है इसके साथ 1 hydrogen attached है फिर आपके पास एक double bond है फिर एक और double bond है फिर एक hydrogen है फिर triple bond है और फिर इस carbon के साथ एक और hydrogen attached है अब कहीं पर भी आपको अगर single bond दिखता है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं sigma bond की calculation की अगर कहीं भी आपको single bond दिखता है तो वो हमेशा कैसा होगा sigma bond होगा एकल bond जहां भी होगा वो कैसा होगा sigma अगर कहीं भी आपको double या फिर triple bond दिखत है तो उसमें से एक bond हमेशा sigma होगा बाकी जैसे double bond है उसमें एक bond और बच गया तो कैसा होगा pi और अगर triple bond है तो बाकी बचे हुए 2 bond कैसे होगी pi bond यानि कि pi bond की बाद हम सिर्फ तभी करेंगे जब आपके पास कोई double bond हो या फिर आपके पास कोई triple bond हो और total bonds अगर आप से प चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस और एक 11 तो मैंने जब calculate किया मुझे यहाँ पे मिले 11 sigma bond और इसी तरह अगर आप pi bond भी calculate करना चाहें तो double bond में sigma एक हम पहले किन चुके हैं तो बचे हुए सारे कौन से होता है pi और इसी तरह triple bond में आपको मिलेगी 2 pi bond तो total अगर यहाँ पे sigma bonds तो correct answer क्या होगा यहाँ option C अगला सवाल है कि 30 degree Celsius जो है उस पे तीन metals जो है वो कौन-कौन से liquid होते हैं अगर हम liquid metal के usual बात करें तो room temperature पे mercury और bromine जो हैं यह दोनों कैसे होते हैं liquid होते हैं metals non metal की बात नहीं हो लिए सिर्फ elements की बात हो लिए लेकिन जो gallium और cesium है यह दो ऐसे examples हैं जो room temperature से थोड़ा सा temperature बढ़ते ही यह change होजाते है liquid के अंदर ठीक है तो 30 degree Celsius क्योंकि room temperature से थोड़ा ज़ादा है इसलिए हम कह सकते हैं कि mercury यहाँ पे room temperature यहाँ पे कैसा होगा liquid होगा gallium भी liquid होगा और cesium जो है यह भी liquid होगा तो correct answer जो इस question का है वो कौन सा हो जाएगा option D चलते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है एक्वारेजिया के बारे में आपको पूछा है कि इसके अंदर कौन कौन से दो ऐसी चीज़े हैं जो one is to three के mixture में होती है एक ती एक और तीन अनुपात के अंदर मिलने वाले ऐसे कौन सी दो चीज़ों का मेश्र का एक पार्ट मिलेगा और जो हाइड्रोग्लॉरिक एसड़ है उसकी सांदर्दा कितनी होगी तीन गुना होगी एचनो 3 से इसको एक्वारेजिया या फिर आप पूछेंगे कि इसका क्या काम है तो कुछ elements होते हैं जैसे कि gold है हमारा AU है उसके अलावा platinum जो है हमारा ये कु एक दम सही आंसर है आपको इसमें ratio का भी ध्यान रखना है अगर आपको सवाल में 1 is to 3 बूला है तो पहले नाम उसी का आएगा जिसकी concentration 1 होगी और बाद में किसका आएगा जिसकी concentration 3 गुना होगी अगर ये नाम उल्टे कर दिये जाते पहले option में तो वो इसका सही आंसर नह नहीं हो सकती है ऐसे तो हम सब जानते हैं कि जल वाश्प की मात्रा है वो जगर से जगर अलग-अलग होती है वहाँ पे कितनी humidity है कितना इस पे भी depend करता है लेकिन फिर भी अगर आप इसका जवाब देना चाहों तो maximum जो water vapor content है वो होता है 3 से 4 परतिश्रत यानि सही करने के बाद में क्लोरीन की अगर जो मात्रा जल में बच जाती है उससे हम क्या कहते हैं तो किटान शोधन क्या है यह ऐसी प्रोसेसर जिसको करके हम अगर कोई भी जीवान हो वहाँ पर प्रेजेंट है तो हम उनकी death हो जाती है इस वज़े से यानि कि कोई भी अगर कोई disease क क्लोरीन के स्प्रेड होने की अगर chances हैं तो वो रुप जाते हैं तो क्लोरीन जो हम उसे use करते हैं disinfection के लिए लेकिन जो क्लोरीन की अगर बच जाता है क्लोरीन उसके अंदर जो की एक उसकी additional property होती है उसे हम कहते है residual chlorine यानि की अवशिष्ट क्लोरीन जो पीछे बच जाता ह उसे कहते हैं तो correct answer कौन सा होगा यहां पर option B अगला सवाल है कि what are the major pollutants of cigarette smoke cigarette smoke जो आपने usually देखा होगा cigarette smoking के लिए मना किया जाता है smoking और drinking को अच्छा नहीं माना जाता है तो उन सब के पीछे कुछ ना कुछ reason है तो cigarette smoke की वज़ए से काफे सारी diseases होती है वो अलग और जो pollution हो तो पूचा गया है कि कौनसे major pollutants हैं जो cigarette smoke में present होते हैं तो सबसे पहला तो cigarette के अंदर जो तंबाकू यूज़ किया जाता है उसमें जो chemical होता है वो होता है nicotine और nicotine के साथ में जब cigarette को जलाया जाता है उस वक जो smoke निकलता है उसके अंदर present होता है carbon monoxide तो इस दो चीज़े ह जो इसके major प्रदूशक है प्रमुक प्रदूशक और correct answer कौन सा होगा यहाँ पर option B अगला सवाल है nuclear energy जो है nuclear energy mineral based energy source है ठीक है तो यह जो mineral based energy source है यह किस किस से derive किया जाता है uranium, thorium, plutonium या फिर सबसे तो यह जो mineral based energy source है इसका main source है वो कौन है uranium तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा option A अगला जो सवाल है वो है कि the number of moles of solute present in one kg of solvent is called यानि कि एक kg अगर मान लीजे आपके पास विलायक है उसके अंदर विले के moles की संक्या आपको अगर बतानी है तो आप उससे क्या कहेंगे तो दो चीजे होती है एक होती है molality और दूसरी होती है molarity मोललता और मोललता मोललता को अगर हम इसी definition के अंदर अगर आप मुझसे पूछें कि एक लीटर अगर आपके पास विलायक है उसमें अगर मुझे विले के moles की संक्या बतानी है तो मैं उसे कहूंगी molarity और इसी तरह अगर आप मुझसे एक केजी की अगर बात करेंगे तो उससे हम क्या कहेंगी molलता हूं योकि सवाल में बात करी गई है वन केजी सॉल्वेंट की तो सही आंसर कौन सा होगा molality इसी तरह अगर आपको इसके formula पूछा जाए तो molality का formula होता है number of moles उसके बाद में आपको बतानी होती है आपको बतानी होती है 1 kg solvent के अंदर ठीक है वो है molality तो यह हुआ हमारा सवाल अगला सवाल जो है वो है zinc sulfide के बारे में कि zinc sulfide को हम commonly किस तरह से use करते हैं तो इसे हम rodenticide की तरह use करते हैं rodenticide कौन से होते है rodents अगर आपने सुना होगा वो सारे जानवर जो कुतर के खा rodents को मानने के लिए use करते हैं अगला सवाल है कि purest form जो है water का वो कौन सा है तो water का purest form है rain water अब आप कहेंगे कि rain water में तो acid rain और कितनी चीज़े आ जाती है फिर भी आप rain water को pure water क्यों कह रहे हो तो acid rain जो है वो तो अभी का concept है लेकिन अगर आप rain water की बात करें तो ground water जो है उ उसके अंदर तरह की impurities जो है वो mix होती है लेकिन जब आप water cycle पढ़ते हैं तो जो भी water है उसका जब evaporation हो जाता है तो जितने भी salts हैं जो भी impurities हैं वो सारी जो है वो earth पर ही रह जाती है और जो fresh water है वो हमारा पहुंचता है atmosphere में और जो clouds का formation कर लेता है तो rain water भी अगर water होता है तो correct answer कौन सा होगा option B अगला सवाल है the material material used in the manufacture of lead pencils lead pencils के manufacture के लिए हम किसे use करते हैं graphite को use किया जाता है इसलिए कहा जाता है कि जो graphite की pencils हैं उसे कभी भी आप electricity के socket में enter करके उसे पकड़ के ना रखें यूँकि उसके बाहर जो wood present है वो तो एक जो electricity है उसका bad conductor है ले वो electricity का good conductor होता है तो इस वज़े से आपको shock लगने की chances हो सकते हैं यह additional चीज जो मुझे याद आई तो मैंने आपको बता दी लेकिन lead pencils के अंदर आप ये ना कहें कि उसे lead से बनाया जाते हैं उसे हम किसे बनाते हैं graphite से अगला सवाल है कि if all the bullets could not be removed from gunshot injury of a man it may cause poisoning by माल लीजे अगर कोई इनसान है कोई एक जैसे आर्मी में हमारे soldiers हैं उनमें से किसी को bullet से injury हुई है वो gunshot हुआ है और अगर मालेजे उसमें तीन bullets जो है वो short की गई लेकिन हम उनको दो ही bullets को निकाल पाए या फिर अगर कितने भी amount एक या दो कितने भी bullets अगर body में रह गई हैं तो ऐसे कौन सा element है जिसकी poisoning उसको हो सकती है तो जो bullets होती है bullets के अंदर जो lead है सीसा जो है उसका major amount होता है तो bullets अगर रह जाती है तो उसमें lead poisoning होने की बहुत chances होते हैं जिसमें वो हमारे brain को काफी तरह से effect कर सकता है तो correct answer इसका कौन सा होगा option B अगला question है कि जो हमारा gastric juice है gastric rust जो है उसमें कौन सा अमल पाया जाता है तो gastric juice में मिलने वाला acid हमारा कौन सा होता है HCl होता है उसके अलावा इसमें कुछ enzymes present होते हैं लेकिन यहां क्योंकि बात सर्फ अमल की हो रही है तो correct answer कौन सा होगा hydrochloric acid अगला सवाल है कि which of the following could be used as a fuel in propellant or rockets यानि जो rocket है हमारे उनमें इंधन की रूप में हम नीचे ज़गी हैं उनमें से किसे use कर सकते हैं तो इंधन में जब भी हमें कोई चीज use करनी होती है तो हमारे पास एक चीज हमें याद रखनी होती है कि हमें एक oxidant use करना होता है या फिर हमें एक oxidizer use करना होता है और oxidizer के साथ में हम usually use करते हैं liquid hydrogen को अब oxidizer oxygen से तो अच्छा कौन होगा और oxygen में भी कौन सा हम यूज करते हैं liquid oxygen मतलब liquid oxygen और liquid hydrogen जो है उसको हम इंधन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं तो options match कर लेते हैं option कौन सा होगा option D इसी तरह अगला सवाल plaster of Paris के बारे में plaster of Paris आपने देखा होगा काफी तरह से use किया जाता है जितने भी plasters अगर आपको कोई fracture हो जाता है तो उस वक जो plaster आपको लगाया जाता है वहाँ पे भी plaster of Paris का इस्तिमाल किया जाता है और यहाँ सवाल है कि यह किसके आंशिक मिरजली करण से इसका formation होता है तो gypsum जो है पहले आप पढ़ लें कि P.O.P का formula आखर क्या है जो भी important है plaster of Paris का formula होता है calcium sulfate hemihydrate आपको यह formula में लेगा पूछेंगे hemihydrate क्या है क्योंकि यहाँ पे water molecules कितने हैं आधा water molecule बचा है इसलिए हम इसको hemihydrate कहते हैं अब यह बना आया हमने किससे है तो हमारे पास gypsum है जिसका chemical formula क्या है C.A.S.O.4.2H2 इसके पास दो water molecule थे इसका हमने निरजली करण किया निरजली करण में हमने इसका पूर्ण निरजली करण नहीं किया आंशिक निरजली करण किया है जिसकी वजह से हमें क्या मिला plaster of Paris P.O P. तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा? Option B. Blue vitriol जो है वो copper sulfate का नाम होता है. Blue क्यों कहते है उसको क्योंकि वो appearance में उसका color जो है वो blue होता है. यह भी आपको पूछा जा सकता है. अगला सवाल है water can be separated from alcohol. अगर माल लीजे आपके पास एक mixture है, एक मिश्रण है जिसमें शराब और जल का मिश्रण है. अगर आपको उसको separate करना है तो आप कौन सी process को use करेंगे? हम use करेंगे distillation को. क्योंकि पहले हम क्या करेंगे? उनकी boiling point में जो difference है, उनकी according उनको boil कर लेंगे और उसके बाद में उसका वापस condensation करेंगे. तब ही तो हमारे पस दो अलग अलग जगह हमें alcohol और water मिलेगा. हम सीधा उसको vapors बनागर करके उसको atmosphere में उडा नहीं सकते हैं. तो correct answer कहों सा होगा? इसका option C. milk sugar पूछा है, आपसे milk sugar क्या होते हैं? तो जो हमारा milk है, उसके अंदर जो sugar present है, यानि जो carbohydrate present है, उसे हम क्या कहते है? milk sugar और उसका नाम क्या होता है? lactose, जो की एक monosaccharide है. तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा? option A. अगला सवाल है कि जो petroleum जो है, वो किन-किन चीजों का mission होता है? तो petroleum जो है, वो hydrocarbons का mixture होता है. तो correct answer क्या है? इसमें option B. कुछ सवाल है जिनके आपको answer याद रहते हैं, होने भी जाए हैं उनकी answer आपको याद. अगला सवाल है, the gas which is used in filling weather balloons. इस weather balloons को fill करने के तो weather balloon actually क्या है उसका आपको याद रखना है कि यह हम क्यों बना रहे हैं और इसका purpose क्या है? तो weather balloon जो है, उसको atmosphere में हम उपर के तरफ छोड़ते हैं, तो उसमें आपके पास options है कि हम उसमें air fill करें, hydrogen या helium. अब आपको उसको atmosphere में ही छोड़ना है, वायू मंदल में ही छोड़ना है, तो व बाहर वाली layers में नहीं जाएगा, क्योंकि दोनों का mass सेम हो गया, कोई density का difference ही नहीं है, कोई light या heavy का कुछ matter ही नहीं है, next आपके पास जो option है, आपके पास helium का और hydrogen का, अब आप कहोगे कि air को तो चलो आपने reject कर दिया, लेकिन hydrogen और helium जो हैं, ये दोनों तो light है, ये दोनों मैंसे अब आप किसी एक को कैसे choose करोगे, तो helium जो है, वो हमारी एक inert gas है, यानि ये reactions नहीं करती है, और elements के साथ में, लेकिन hydrogen जो है, वो react भी करती है, और ये आग भी पकड़ लेती है, तो हम नहीं चाहेंगे कि हमारा balloon, जो हम जितनी महनत करके हमने भेजा है, उसको हम hydrogen, य का option A, अगला सवाल है कि hydrogen जो है, वो atmosphere में हमें नहीं मिलता है, क्यों नहीं मिलता है, क्योंकि hydrogen जो है, वो सबसे हलकी gas है, वो air से भी हलकी होती है, air में अगर आप बाकी gases को एक बार के लिए भूल भी जाओ, तो air में हमारे पास सबसे जादा है nitrogen, जिसका atomic weight है 14, और hydrogen का अग almost 14 times जादा तो nitrogen ही हो गया, अगर आप average निकालोगे भी तो भी कम से कम आले जिए 10 हो गया, air का atmospheric weight, तो भी hydrogen कितनी जादा हलकी हो गई, तो इतनी हलकी होने की वज़ा से, जो earth है, earth के atmosphere को ये exit कर जाती है, इसलिए hydrogen जो है, उसका concentration बहुत कम मिलता है atmosphere के अंदर, तो अगर हम ब अगला जो सवाल है, वो है कि what is iodized table salt, तो iodized table salt जो है, यानि NACL, जो iodized है, उसको आप एक element कहेंगे, एक compound कहेंगे, एक heterogeneous mixture कहेंगे, या फिर एक homogenous mixture कहेंगे, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये सब होते क्या है, तो element अगर हम बात कहें, तो pure state में अगर कुछ है, उसे हम कहेंगे element, जैसे कि मान लीजे कि sodium हुआ, chloride हुआ, potassium हुआ, hydrogen हुआ, ये सब क्या है, element है, compound अगर आप बात करेंगे, तो ये भी एक pure element ही होता है, पर ये दो या दो से जादा elements का बना हुआ, जैसे आप केवल अगर NACL की बात करेंगे, तो NACL किससे बना हुआ है बु ये है तो pure, लेकिन वो किससे बना हुआ होगा, या तो 2, या 2 से जादा elements ही, अब आपके पास आते हैं, mixtures, mixtures क्या होते हैं, mixtures होते हैं, 2 या 2 से जादा substances हैं आपके पास, उनको आपने mix किया है, लेकिन उनका जो mixture है, उनका mixture है, उसके अगर आप ratios की बात करेंगे, तो वह होते हैं, अब वो heterogeneous भी हो सकता है, और homogenous भी हो सकता है, homogenous सजाती आप उसको कब कहोगे, जब आपने जो mission बनाया है, वो एक समान रूप से घुला हुआ हो, जैसे अगर आप iodized sodium, NaCl को देखेंगे, तो ऐसा नहीं है, कि iodine को आप हर जगा बराबर मिलेगा, हो सकता है, कि concentration दर दर हो जाएं, तो इसलिए जो iodized result है, किसका example होगा, heterogeneous mixture का, mixture क्यों, क्योंकि दो substance हमने क्या-क्या में डा लिए, iodination को आपने जो भी उसके लिए use किया है, वो है, और उसके साथ में NaCl है, तो mixture तो confirm होगा, यानि यह element और compound तो नहीं है, अगर सादा नमक आपको कहा होता, iodine की बात नहीं की होती, तो हम क्या पतर compound बोलते हैं, तो इसलिए इसका answer कौन सा होगा, कि यह एक heterogeneous mixture है, अगला सवाल है, कि आपको दिये हुएं कुछ organic compounds, carbonic yogic है, इन में से फली ये सुगंद किसकी होती है, तो ester जो होते हैं, उनकी खुश्बो fruity smell होती है, सुगंद उन या फिर electric bulb का wire है, उन सब को बनाने के लिए आप कौन से wire को use करते हैं, तो वहाँ पर हम use करते हैं, नाइक्रोम के wire को, नाइक्रोम के wire को क्यों use किया जाता है, क्योंकि सबसे पहला तो यह है, कि electric जुतनी भी आपके पास device है, विध्यूतिये वाली, उसके अंदर क्या होग जो है, वो जादा होना चाहिए, तो नाइक्रोम एक ऐसा substance है, इसका melting point high होता है, और दूसरा माइक्रोम का use क्या है, कि यहाँ पे जो resistance है, जो resistance क्या होता है, current में जो रुकावट होती है, resistance भी इसका कम है, तो दोनों ही हमारे लिए फायदे मन्द है, इसलिए हम किसे ही use करे साबन के साथ साथ कौन से substance बनता है, तो जब हमने saponification की reaction पढ़ी थी, saponification क्या है, सोप बनाने की जो process है, उसके अंदर हमने देखा था, कि साबन के साथ में glycerol का formation होता है, तो correct answer इसका कौन सा होगा, option B, अगला सवाल है कि जो apple का flavor होता है, वो किस वज़ा से होता है, तो apple के अंदर जो ethanol है, उसके concentration के according उसका flavor अलग-अलग होगा, और इस flavor की वज़ा भी कौन है, ethanol, यानि कि option C, जो है, वो हमारा सही जवाब है, अगला सवाल है, for determination of age, which among the following is carbon dating method used, यानि कि age को पता करने के लिए हम carbon dating method used करते हैं, यह तो ठीक है, किस-किस की age पता करेंगे, क्या पेडों की age भी हम इससे पता कर सकते हैं, क्या चटानों की age हम पता कर सकते हैं, तो जो जीवाश्म है और जो चटाने हैं, इन दोनों की age ज उससे हम पता लगा सकते हैं, तो correct answer कौन सा होगा, इसका option D, यानि कि एक और दो, दोनों, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, कि कोई substance है, मान लेजिए, उसको हमने, कोई substance है, कोई पदार्थ है, जिसको आप जैसे ही जल के संपर्क में लेखे आए, तो उससे बहुत आसानी से जो है colloidal villain बन गया, colloidal solution का formation हो गया, तो उसे आप क्या कहेंगी, तो यहाँ पर दो चीज़े जिन में आप confused हो सकते हैं, एक है hydrophobic collide और hydrophilic collide, तो यह आपको याद रखना है, philic term जहां कहीं भी आती है, उसका मतलब होगा, जैसे hydrophilic है, तो यानि कि यह जल की तरफ आसा जल्दी से colloidal solution का निर्माण नहीं करेगा न, इसलिए यहाँ पर सही जवाप कौन सा होगा, जो जल को जल्दी से अपनी तरफ खीचेगा, यानि option D जो है वो यहाँ पर सही आंसर होगा, अगला सवाल है कि जब आप formaldehyde को और potassium hydroxide को एक साथ heat करोगी, तो क्या बनेगा, त इसके अंदर alpha hydrogen ना हो, जैसे माल लीजिए, HCH हो है, आपके पास, ही formaldehyde का formula है, तो जो carbon है हमारा, कौन सा carbon, aldehyde बाला carbon जो है, उसके अंदर आपके पास alpha hydrogen नहीं होने चाहिए, तो उस वक्त आपके जो reaction होते हैं, उसे कहते हैं, हम kenny-zaro reaction, जो कि एक named reaction है, और आपके पास जो substance बनता है, वो कौन सा होता है, alcohol, यानि यहाँ पे आपके पास एक carbon का alcohol बनेगा, और इस एक carbon का alcohol को हम क्या कहेंगे, methyl alcohol, इसे के साथ अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, कि जब आप concentrated H2SO4 है, उसके अंदर dry KNO3 को add करेंगे, तो brown fumes जो evolve होती है, वो किसकी evolve होती है, तो nitrogen का ही कोई oxide है, जिसकी brown fumes होती है, और वो ही इस gas के अंदर, इस reaction में evolve होगा, और वो कौन सा है, nitrogen dioxide, जो कि एक brown colored gas होती है, तो correct answer कौन सा है, इसका option C, next question है, हमें एक ऐसे polymer का नाम बताना है, एक ऐसे बहूलक का नाम बताना है, जिसे आप plastic crockery, यानि कि plastic की बरतन बनाने के लिए use मेरे थे, तो आपने usually plastic की plates, काटोरियां वगरा देखी होंगी, तो उनको बनाने के लिए, हम जो polymer, जिस बहूलक का use करते हैं, उसे हम कहते हैं, मेलामिन, यह आपको सीधा याद रखना है कि मेलामिन से हम plastic की बरतन मनाते हैं, करेक्ट आंसर यहां कौन सा हो जाएगा, option D, अगला सवाल है, आपसे पूछा है कि जो modern periodic table है, आधोनिक अवर सारणी जो है, उसके अदर कितने periods हैं, तो हम बात कर लेते हैं, दोनों periods और groups की, तो हमारे पास 18 groups हैं, और periods हमारे पास कितने हैं, 7 periods हैं, तो आपने periodic table देखा होगा, इस तरह से, तो यहाँ पे आपको 18 columns मिलते हैं, तो जोने हम groups कहते हैं, और इस तरह जो आपको मिलते हैं, वो हैं हमारे periods, जो कि कितने हैं, 7, तो correct answer इसका कितना होगा, option D, अगला है कि अगर बनाना हो vegetable oil से चिसे वनसपती तेल से तो आप कौन सी process जीज़ करते हैं तो इनके अंदर हम जो process use करते हैं वो हम hydrogen gas को add करते हैं उनके तूपने की वजह से जो valencesy खाली हो जाती है बहां पर hydrogen जाके attach हो जाएबा है कौन सा है hydrogenation यानि की option c आज का आखरी सवाल जो है वो है कि smoke जो है वो कैसे form होता है smoke जो है smoke कैसे बनता है smoke के जब particles है वो air के अंदर dispersed होते हैं तो हम उसको हम क्या कहते है smoke का formation होता है जिस तरह से fog की हमने बात करी थी form जो है उसके अंदर water droplets होती है gas के अंदर या atmosphere में उसी तरह smoke है तो correct answer कौन सा होगा option e यानि की solid के particles gas में dispersed होते हैं following chemicals is used in photography यानि की यहां पे आपको कुछ chemicals दिये हुए हैं उन में से आपको बताना है कि फोटोग्राफी में हम इन में से किसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो usually क्या होता है फोटोग्राफी में हम silver के जो hyalides हैं यानि की fluorine, chlorine, bromine इन सब को use करते हैं और उन में से भी जो silver bromide है उसको सबसे ज़ादा use किया जाता है ऐसा क्यों silver hyalides को हम क्यों use करते हैं क्योंकि यह light sensitive होते हैं और silver bromide के बारे में एक जीज और जान लेते हैं कि silver bromide जो है जैसे इसके उपर light rays इसके उपर जब गिरती हैं उसके बाद में क्या होता है कि यह जो silver बाद में रह जाता है इसमें क्या होगा silver यहां पे plus one oxidation state में है silver zero oxidation state में convert हो जाता है और बाद में photographic जो है उसके अंदर एक opaque form में रह जाता है तो उस बज़े से इसे हम use करते हैं तो यहां कौन-कौन से जो compound CMMA से हमारा answer कौन सा होगा option B जो है silver bromide अगला question है एक reaction दी है आपको PbO plus carbon converts into Pb plus carbon monoxide अब यहां पे आपको काफे सारे options दी हैं सारे reduction oxidation oxidizing agent के हैं तो हम पहले question में देख लेते हैं जैसे हमने पहले oxidation state से पता लगाया था तो यहां पे Pb plus 2 oxidation state में oxygen minus 2 oxidation state में carbon zero oxidation state में lead zero oxidation state में carbon यहां पे है plus 2 oxidation state में और oxygen कितने में है minus 2 में तो अगर आप देखोगे lead और carbon को तो carbon में क्या हो रहा है 0 से plus 2 तो जैसा हमने देखा oxidation states यहां पे carbon से carbon monoxide में जाने पे oxidation state में जो conversion हो रहा है वो क्या हो रहा है 0 oxidation state से plus 2 oxidation state तो oxidation state अगर बढ़ रही है chemical reaction में हमने सभी की oxidation state देखी oxidation state देखने के बाद में जब हमने carbon की दोनो oxidation states को compare किया तो हमने क्या देखा कि carbon की oxidation state 0 से plus 2 की तरफ जा रही है यानि कि यहां पे increment हो रहा है तो इसे हम क्या कहेंगे oxidation कहेंगे यानि carbon का oxidation हो रहा है carbon का अगर oxidation हो रहा है तो lead का क्या हो रहा है reduction अब हम बात करेंगे कि इन में से oxidizing agent कौन है और reducing agent कौन है oxidizing agent और reducing agent हम देखते हैं जैसे कि carbon के लिए अगर आपको देखना है तो आपको देखना होगा lead के साथ क्या हो रहा है अगर lead का reduction हुआ है तो oxygen क्या है oxygen है reducing agent और इसी तरह lead आपका क्या हो जाएगा oxidizing agent तो options जो दिये हैं वो हम देख लेते हैं PBO, PBO के बारे में दिया हुआ है कि PBO oxidize हुआ है तो PBO जो है minus 2 से zero oxidation state में चला गया है तो आप देखेंगे कि यहाँ पे negative, minus 2 नहीं है sorry lead का तो plus 2 था न plus 2 oxidation state से zero oxidation state में चला गया है oxidation state कम हुए है तो यह oxidize नहीं हुआ है reduce हुआ है कहा है कि carbon जो है वो oxidizing agent की तरह काम कर रहा है तो carbon के विले मैंने क्या बता है carbon का तो खुद का oxidation हो रहा है तो वो किस तरह से add करेगा reducing agent तो C option जो है वो यहाँ पे correct option है आगे last में दिया हुआ है this reaction does not represent a redox reaction तो redox reaction तो simply क्या होती है जिसके अंदर oxidation और reduction दोनों reaction present और दोनों हमने यहाँ पे देखी है तो इसलिए यह option भी क्या होगा गलत होगा अगला question है कि sigma bond जो है और pi bond का comparison किया हुआ है sigma bond जो है वो weak होता है strong होता है unstable होता है कैसा होता है तो हमने पता है कि sigma bond जो है वो pi bond से ज़्यादा stronger होता है तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option A अगला question है which one of the following is extensively used for sterilizing water water के sterilization के लिए या फिर इसको किटानू रहे करने के लिए हम कौन से chemical का use करते हैं तो हमने पहले chlorination बढ़ा था water के बारे में तो chlorination के लिए हमें direct chlorine या chlorine तो मिलने वाला नहीं है तो हम उसके लिए use करते हैं bleaching powder को अब आप पूछेंगे bleaching powder का formula bleaching powder का formula होता है CACLO hold wise और इसको हम कहते हैं calcium hypo chloride तो हम bleaching powder को use करेंगे sterilization के लिए किटानू रहे करने के लिए और वहाँ से हमें जो chlorine थी वो extract हो जाएगी तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा option A bleaching powder अगला question है कि higher altitudes के उपर जो boiling point है liquid का उस पर क्या फरक पड़ेगा तो सबसे पहले तो सवाल यह है कि higher altitudes पर जाने पर अधिक उचाईयों पर जानने पर क्या होता है और boiling point जब हम calculate करते हैं तो उसके अंदर atmospheric pressure का भी role होता है तो अगर atmospheric pressure कम हो रहा है तो boiling point क्या हो जाएगा कम हो जाएगा और यसी तरह अगर यह सवाल आपको sea shore पे या समुदरी किनारे पे पूछा जाएगा तो इसका answer अगला सवाल है which of the following does not have 8 valence electrons यानि कि संयों जग इलेक्टरोनों की संख्या 8 जो है वो किसमें नहीं है तो यहाँ पे आपको सारी जो gases दे हुई है वो noble gases दे हुई है helium, neon, argon और xenon इसमें से जो helium है उसमें total number of electrons जो हैं वो ही 2 हैं तो इसमें valence shell में 8 electrons तो होई नहीं सकते उसके अलावा जितनी भी noble gases होती है सबके अंदर valence shell में कितने electrons होते हैं 8 electrons सही हो, जग electron कितने हैं 8 तो सही answer यहाँ पे कौन सा होगा option A अगला सवाल है जो cream है cream gets separated out of milk when it is churned जब दूद को मथा जाता है तो मलाई जो हो अलग क्यों हो जाती है कौन सा force ऐसा लगता है उसके उपर तो जब उसको हम मत से हैं तो उसमें gravitational force का कोई भी role नहीं होता है उसमें हम क्या करते हैं हम कुछ भी ऐसे devices यूज़ करते हैं जिसमें उससे regular circular motion होता रहता है तो उस वक्त क्या होता है जो centrifugal force है यानि कि जो center से दूर की तरफ जाते है उन force की वज़र से जो है मलाई जो है वो दूद से अलग होती है तो यहाँ पे एक सही answer कौन सा होगा centrifugal force अगला सवाल है हैबर्स process के बारे में कि हैबर्स process जो है उसे हम कभ यूज करते है और क्या बनाने के लिए यूज करते है तो हैबर्स process एक named reaction है जहां पे हम ammonia का formation करते है और जो reaction होगी वो क्या होगी N2 plus H2 converts into NH3 अगर आप कोई reaction balance करनी है तो आप कैसे करेंगी यह इसकी complete reaction है एक चीज और जो आप से पूछी जा सकती है कि यहां पे catalyst की तरह किसे use करते है तो iron जो है उसे यहां पे catalyst की तरह use करते है तो किसका formation हुआ ammonia का और correct answer कौन सा हुआ option B अगला सवाल है which of the following is fool's gold मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है तो यानि कि ऐसे कोई चीज होगी जो सोने जैसी दिखती तो होगी पर सोना होगी नहीं उसी को हम मुर्खों का सोना कहेंगे तो यहां पे आपको काफी options दिए हुए है इन में से एक और होता है iron का और वो iron का और कौन सा होता है iron sulfide यानि कि FES2 और इसका एक और नाम है इससे भी आपको पूछा जा सकता है इसे हम pyride भी कहते हैं तो यह जो iron का और है उसे हम कहते हैं क्या कहेंगे fool's gold तो correct answer कौन सा होगा option B अगला जो सवाल है अगला सवाल देख लेते हैं अगला सवाल है कि the purity of gold जो है सोने की शुद्धता जो है उसको हम carrots में express करते हैं purest form of gold पूछा है तो 100% शुद्ध जो सोना है उसे हम कहते हैं 24-carat gold यह बाकी 99.6 यह सब नहीं है पूरा जो एकदम से शुद्ध 100% शुद्ध या फिर purest सबसे शुद्ध अगर कोई है 24-carats अगला है बकी balls के बारे में की बकी balls जो होते हैं आ basically किसके allotrops होते हैं अगर आप बात करें तो carbon के allotrops हम परते हैं और उसके 3 allotrops हम परते हैं वो कौन-कौन से हैं graphite है उसका allotrop उसके अलावा उसका allotrop जो है यह वो diamond है और last में हमने bकी बाल्स या फिर football shaped की जो balls थी वो हमने पड़ी थी तो ये सारे किस के लॉट्रॉप्स हैं कार्बन की तो सही जवाब कौन सा होगा option A अगला जो सवाल है वो है कि the lusher of the metals is because of जो metals के अंदर चमक होती है धातों के अंदर वो किस वज़े से होती है तो metals के अंदर चमक होती है वो क्यों होती है क्योंकि उनके अंदर free electrons होते हैं और free electrons होने के वज़े से क्या होगा जो भी light उनके उपर पड़ती है वो उसको absorb करेंगे थोड़ी amount में और बाद में उसको वापस reflect कर देते हैं और हमें जो भी चीज चमकती हुई दिखती है या फिर even हम जो भी चीजों को देख पाते हैं वो उसी वज़े से होता है जो light को reflect करते हैं options हम देखते हैं पहला है high density due to closed packing of atoms high density का कोई भी reason या फिर किसी भी तरह से वो चमक से related नहीं होती है high polish polish करने से कोई चीज थोड़े दिन चमक सकती है पर कभी न कभी तो उसकी चमक कम हो ही जाएगी reflection of light परावर्तन की वज़े से और परावर्तन भी क्यों क्योंकि उसके अंदर मुक्त electron जो है वो present है तो सही answer कौन सा हो गया option c last option है absorption of light due to presence of cavities absorption of light तो होता है पर चमक जो है वो केवल absorption से कभी नहीं होगी चमक हमेशा किस वज़े से होगी reflection से परावर्तन से अगला सवाल जो है one of the falling is used to dissolve noble metals noble metals जो है उत्कृष्ट धातू उनको dissolve करने के लिए गलाने के लिए आप इनमें से किसे यूज कर सकते हैं सबसे पहले आपको पता होना शाहिए कि noble metals जो है वो कौन कौन है तो आपका जो gold है silver जो है वो platinum जो है इनको हम noble metals कहते हैं क्यों क्योंकि यह ज़्यादा reactions नहीं करते हैं लेकिन अगर मान लो आपको इसको dissolve करना है तो हम किसे यूज करेंगे aqua ragia को aqua ragia में क्या होता है HNO3 होता है HNO3 के कितने parts होते हैं 1 और HCL के कितने parts होते हैं 3 यह 1 is to 3 ratio में होता है तो सही answer इसका कौन सा होगा option D अगला सवाल है immersion के बारे में कि immersion जो है एक colloid है यह दो इन्होंने बता दिया और यह किस किस का colloid है तो immersion कहते ही मुझे याद आता है milk की milk की भी नहीं तो अगर आप कह सकते हैं oil in water की तो इसके अंदर आपको कौन-कौन सी दो चीज़े dissolved दिखती है दोनों liquid है oil भी liquid है और water भी liquid है और यह colloid है तो हम इसे क्या कहेंगे liquid in liquid यानि कि यह दोनों जो घुलने वाले substance है वो liquid ही है वो तरल ही है और एक और चीज़ इनके बारे में जो हम कहते है वो क्या होती है कि यह अगुलनशील होते है एक दूसरे में खुलते नहीं है तो सही जवाब कौन सा होगा option B तरल में तरल अगला सवाल है कि percentage of carbon जो है steel के अंदर वो कितना प्रतिशत होता है तो हमें बता है steel जो है वो भी हम carbon के iron के साथ में extract करते हैं बस इसमें extract नहीं करते हैं iron के अंदर ही कुछ additional properties हम बाहर से include करने के बार में steel का formation होता है तो iron के अंदर हमने जो major impurity पड़ी थी वो पड़ी थी हर जगा carbon और इसी के साथ हम से पूछा है कि steel के अंदर कितना carbon का percent होता है तो 0.1 से लेकर कि 1.5% तक जो impurity carbon की होती है वो किस में होती है steel में होती है तो सही जवाब इन में से कौन सा होगा option A अगले सवाल की तरफ बढ़ते है addition of gypsum to potland cement helps in अगर आप cement में gypsum को add करोगे तो किस में help करेगा तो cement के अंदर हम जो gypsum को add करते है वो specially हम करते हैं कि जो hardening है उसका कठोर या उसकी मजबूत होने की जो time है या फिर जो rate है उसे control करने के लिए अब एक होता है settling time settling time में क्या होता है settling time वो time होता है जिसके अंदर जो cement है वो एक बहुत ज़ादा hard हो जाती है settling time के बाद में खतम होने के बाद में यानि कि वो एकदम से पूरी मजबूती में आ जाती है और अब उसके अंदर कुछ भी plasticity जो है वो नहीं बची है तो gypsum क्या करता है ये जो settling time है इसके duration को बढ़ा देता है यानि कि उसे जल्दी से settle नहीं होने देगा तो इसलिए हम gypsum को add करते हैं तो options आप देखोगी तो हम strength पे कुछ नहीं करने हैं torment जो होगी वह बढ़ाना है उसके duration को तो हम क्या करेंगे सही जवाब है इसका preventing rapid settling of cement यान शीजर जबने से हैं उसे रोखना अगर है तो हमसे क्या करेंगे उसमें जबसम डाल देंगे तो सही जवाब इसका कॉन सवागा option c अगला सवाल है which of the following is a monoatomic gas इनमें से कौन सी gas है जो monoatomic gas है तो हम जानते है oxygen N2 form में exist करता है nitrogen N2 में और fluorine F2 में अब बचा neon, neon कौन सा है? noble gases का example है, inert gases का और neon जो है वो monoatomic form में ही exist करता है सही जब आब इसलिए इसका कौन सा हो जाएगा? option B अगला सवाल है कार्बेमाइड क्या है? तो कार्बेमाइड रहे वो यूरिया का ही दूसरा नाम है NH2, CO, NH2 अब पूछा के आए कि यूरिया को हम किस तरह से यूज़ करते हैं तो ये सवाल तो बहुत ही कौने सब जानते हैं अगर आपको थोड़ी बहुत बेगरी कल्चर के जानकारी होगी तो यूरिया जो है उसे हम as a fertilizer यूज़ करते हैं fertilizer के बारे मैंने आपको बताया था कि तीन चीज़ें important होती हैं उसमें NP के इसमें से nitrogen जो हमें भरपूर मातरा में यूरिया से मिल सकता है तो हम इसे use करेंगे as a fertilizer अगला सवाल है cement के बारे में cement is formed by strongly heating a mixture of cement का मानलीच अगर आपको निर्मान करना है तो हम ऐसी कौन सी दो चीज़ें हैं उनको बहुत ज़ादा temperature पे heat करेंगे तो cement का formation होगा तो cement को बनाने के लिए हमें चाहिए होता है एक तो limestone की जरूरत होती है हमें और limestone के साथ में हमें चाहिए होता है clay अब limestone का formula अगर आप मुझसे पूछेंगे limestone क्या है तो limestone है calcium carbonate तो आपकी जो reaction होगी वो क्या होगी calcium carbonate और clay जो है इनको high temperature पे जब heat किया जाता है तो बाकी byproduct के साथ में cement का भी formation होता है तो correct answer इसका कौन सा हो जाएगा option B अगला सवाल है कि 100% pure ethanol जो उसे क्या कहा जाता है तो 100% pure ethanol सबसे पहले उसको achieve करना बहुत मुश्किल है क्योंकि जो भी ethanol हमारे पास होती है उसके अंदर हम regular distillation से यानि कि उसमें जो भी water content है उसको reduce कर करके जो ethanol का concentration उसको बढ़ाते है लेकिन सबसे जादा pure जो alcohol का form होता है उसे हम कहते है absolute alcohol तो सही answer इसमें कौन सा होगा option C rectified, denatured और power alcohol इन सबकी बात हम पहले कर चुके हैं तो हम यहाँ पे discuss करेंगे सिर्फ option C जो की है पूंट शराब 100% शुद इथैनॉल होता है इसमें अगला प्रशन है कि जो oxy acetylene flame है oxy acetylene का एक flame मनाया गया है उसका temperature पूछा है आप से कि वहाँ पे आपको कितना temperature देखने को मिलेगा तो वहाँ पे जो temperature आपको देखने को मिलता है आपको 3000 से 3400 या 3300 डिगरी celsius तक तक तो अगर आप इसके आसपास के options यहाँ देखेंगे तो आपको भी लेगा 3200 डिगरी celsius तो यह तो temperature इसमें कुछ explanation नहीं है या आपको याद रखना है अगला सवाल है कि एक refrigerant है freon नाम का शीतलक है आपको बताना है कि उसका chemical formula क्या है तो freon जो है उसका chemical formula होता है CCL2F2 यानि कि carbon की जो चार valences है उसमें 2 पे fluorine अटाज है और 2 पे corn अटाज है chlorine अटाज है तो chlorofluorocarbons जो हम कहते हैं chlorofluoro भी है यहाँ पे chloro भी है तो यह एक CFC का example है इससे bam भी कर दिया गया था बाद में क्यों क्यों क्योंकि यह greenhouse effect कॉज करता है अब हम formula देख लेते हैं difluoro, dichloro, methane इसका ठीक answer है क्योंकि इसमें एक carbon है तो हम एक carbon का इसको नाम दे देंगे और साथ में इसके जो भी substituents हैं functional group है उनके नाम तो option B जो है वो correct है आपको याद रखना है CCL2F2 जो है वो freon का chemical formula है अगला सवाल है a balloon filled with helium मान लो आपने एक गुबारा है उसे helium से fill क्या है वो air में rise होता है क्यों rise होता है तो यह जो जितने भी rise होने वाले सवाल होते हैं यह density से related होते हैं density और density के में भी अगर आप बात करो तो भी आप atomic mass जो है उससे भी कभी कभी इन questions को solve कर सकते हो तो सवाल जो है वो है air और helium के बीच में तो air और helium में हलकी gas कौन होगी helium का atomic weight तो 4 है अब air आप कहोगी कि यह तो एक gases का mixture है तो इसमें से हम सबसे जो जादा पाई जाने वाली gas है उसको एक बार देख लेते हैं जो कि है nitrogen और nitrogen को आप देखोगे तो उसका atomic mass कितना होता है 14 तो अगर आप बाकी gases को भी इसमें include करोगे उसके बाद में अगर average भी निकालोगे तो कम से कम 12 या 10 के आसपास तो उसका atomic weight यानि helium जो है वो काफी हलकी है air से और ऐसा होने से क्या होगा कि वो जो है गुबारा जिसके अंदर हमने helium भरी है वो हवा में उड़ेगा सवाल है आपके पास helium less dense होता है air से हाँ एकदम सही बात है और यहीं आंसर वो हमारा सही है बाकी options जो दिये गए हैं कि weightless होता है अब ward force लगाती है air यह सारे जो options है वो गलत है यहाँ हम बात करेंगे सिर्फ density की तो सही option कौन सा है यहाँ पे option C अगला है कि जो water है पानी जो है उसके कितनी crystalline phases जो है वो हम जानते है तो हम जो phases usually जिनकी हम बात करते हैं वो हम बात करते है solid की liquid की और gas की यानि की water की sorry ice की water की और water vapors की लेकिन जो crystalline phases के अगर हम बात करें तो water की water के कितनी crystalline forms अब तक discover हो चुकी है वो है 15 इसलिए यहाँ जो सही आंसर है वो कौन सा होगा option C 15 crystalline phases है वो discover हो चुकी है अगला सवाल है which among the following is an organic mineral यहाँ पर जो दिये हुए examples आपको इनमें से carbonic खनीज कौन है तो आप carbonic खनीज क्या कहेंगे वो कोई भी substance जो किसके से बना हुआ होता है carbon से hydrogen से तो अगर आप options देखोगे amber, hornblend ignite और analsim तो इनमें से जो amber है वो बना हुआ होता है carbon और hydrogen से यानि कि एक hydrocarbon या फिर उसे हम organic mineral कहेंगे अगला सवाल है वो है which of the toxic heavy metals is found in modern tannery industry जो चर्म शोधन उद्योग है उनके अंदर कौनसा ऐसा heavy metal है जो कि toxic है और वो उनमें पाया भी जाता है तो ये जो industries होती है इनके अंदर पाये जाने वाला जो toxic heavy metal है वो कौनसा है chromium तो सही answer कौनसा होगा इसमें option C next question है which of the following कौनसा ऐसा अंदीजी options में से ऐसा है जसके अंदर lead जो है उसका high content होता है तो जो high octane fuels होते है जतनी high content उनमें जितना high उनका octane number होता है उतना ही जादा उनके अंदर lead का concentration होता है तो अगर आप options देखोगी तो आपको पता चलेगा कि coal जो है coal के अंदर तो lead की कोई concentration नहीं है cooking gas जो है LPG हम यूज करते है उसके अंदर भी lead का कोई content नहीं होता है यानि सबसे high तो हम नहीं कहेंगे लेकिन जो high octane fluids वाले octane fuels है जनको हम autobiles में यूज करते हैं उनके अंदर lead की concentration जादा होगी अगला सवाल है cyclotron के बारे में cyclotron क्या है तो cyclotron एक device जो थी discover करी गई थी जिसमें जो charged particle है उसको हम यहाँ पे accelerate करते हैं और charged particle जो है उसको किसकी presence में accelerate करते हैं magnetic field accelerate करना यानि ऐसी मतलब उसके अंदर इस तरह से हम उसको rotate करते हैं कि उसका acceleration जो है speed जो है time के साथ में बढ़ती रहती है तो केवल charged particle नहीं है यह charged particle को accelerate करने की एक device है तो correct answer कौन सा होगा a particle accelerator अगला सवाल है for generation of bio gas यानि bio gas का अगर आप नर्मान करना चाहते हैं तो कौनसे materials हैं कौनसी वो चीज़े हैं जिनको आप commonly use करेंगे तो bio gas को हम gober gas भी कहते हैं अगर आपको याद होगा तो यहां से हम सीधा पता लगा सकते हैं कि जितने भी जो animal के waste हैं पशूओं के अप्शिष्ट हैं जादा तर हम उसको use करते हैं उसके साथ साथ में ऐसा नहीं है कि आप फसलों के अफशेश वगेरा या फिर यह सब use नहीं कर सकते लेकिन main उसके अंदर जो होता है हमेशा वो कौन होता है अगला जो सवाल है वो है raw materials used for the manufacture of glass अगर मान लो आपको glass क बनाना है glass बनाने के लिए आपको raw materials जो है तो आपको जरूरत होगी sand की soda की और limestone की चुना पथर की बालू, soda और चुना पथर इन तीनों से हम किसका नर्मान करते हैं glass का तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा option A अगला सवाल है which of the following is used in welding broken pieces of iron rails and machine parts जो जैसे मशीनों में अगर टूट फूट हो जाती है तो maximum part उनमें लोहे का बना हुआ होता है इसी तरह जो हमारी rail की पट्रिया है लोहे के पट्रिया अगर उनमें कहीं पे कुछ टूट फूट हो जाए तो हम welding करते हैं वहाँ पे तो welding के अंदर हम किसे यूज़ करेंगे तो welding में यूज़ किया जाता है aluminum powder को किसे यूज़ करते हैं हम aluminum powder तो option C जो है वो यहाँ पे सही है next question है BOD के बारे में BOD सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए कि क्या है BOD होती है biochemical oxygen demand तो आदे question ऐसे होते हैं जो अगर आपको full form पता हो तो आप उनसे उनका मतलब पता लगा सकते है तो biochemical oxygen demand क्या होती है कि पानी के अंदर जल के अंदर जितना भी content present है organic material जितना भी present है उसको oxidize करने के लिए जितनी आपको oxygen की concentration चाहिए oxygen की जितनी मात्रा में आपको चाहिए उसका oxygen करने के लिए उस organic material का उसे हम क्या कहेंगे biochemical oxygen demand BOD तो जो अफशेश है carbonic हम उसे ये नहीं कहेंगे हमें उसको क्या करना है उसका oxygen useful तो अगला option जो हम जो ठीक लग रहा है जैवरसायनिक oxygen जो हम इसके लिए हमें कितनी oxygen की जरूरत है तो correct answer कौन सा होगा option B अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल है विच उफ दे फॉलइंग प्रिद्यूस हाइस्ट अमाउंट अफ एनरजी अपॉन ऑक्सिडेशन यानि आपको नेचे कुछ जो प्रोटीन फैट और ग्लूकोज दिया हुआ तो यह शायद मानुशरीर की बात करी गई है तो मानुशरीर में अगर आप देखोगे ग्लूकोज एक कार्बो हाइडरेट है उसके अलावा प्रोटीन है और आपके पास वसा है तो फैट जो है उसके एनरजी जतनी एनरजी प्रोड्यूस करता है वो अल्मोस्ट डबल होती है एट से नाइन कैलरी प्रोड्यूस होती है फैट से और प्रोटीन और कार्बो हाइडरेट से चार कैलरी के आसफास एनरजी प्रोड्यूस होती है वो फिर से जो हमारे थोड़े noble metals है या फिर जो कीमती precious metals है उनको हम usually use करते हैं जैसे कि copper हुआ, nickel हुआ, silver वगरा इन सब का use किया जाता है तो अगर आप यहाँ पे options देखोगी तो sodium का इस्तिमाल हम नहीं करते हैं, sodium potassium का इस्तिमाल फिर से नहीं करते हैं तो सही answer जो आपको मिलेगा वो होगा chromium, copper और nickel तो यह जो है आपका सही answer है अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं अब which of the following in automobile exhaust can cause cancer? automobile exhaust के बारे में हमने बात करी थी कि अगर आपको पूछा जाए सबसे ज़ादा ऐसा element कौन सा निकलता है वो होता है lead, gas अगर आपको पूछी जाए तो वो है carbon monoxide लेकिन अगर आपको पूछा जाए कि ऐसा कौन सा substance निकलता है जिससे cancer भी हो सकता है तो वो होते हैं हमारे polycyclic hydrocarbon यानि ऐसे carbonic पदार्थ जिनके अंदर cycles जो हैं जो हमारे इस तरह की benzene rings और cycles वगरा है उनका number बहुत जादा हो ये cancer produce कर सकती हैं तो सही जवाब कौन सा होगा option D अगला सवाल है bleaching powder के बारे में bleaching powder जो है उसको हम पीने के जल में किस तरह से यूज करते हैं उसको हम disinfectant की तरह यूज करते हैं disinfectant यानि किटानू नाशक तो सही आंसर कौन सा होगा option A इमें बाकी जो सवाल है जैसे antibiotic है antibiotic बाक्टेरिया के एगेंज रोते हैं और जैसे जो द अगला सवाल है आपको पूचा है कि atomic weight जो क्लूरीन का है वो 35 बताया है तो क्लूरीन के बारे में मैं जानती हूं कि क्लूरीन को हम रिप्रेजन करते हैं 17 और 35 से जिसमें 35 अगर उसका atomic weight हमें बताया गया और हम जानते हैं कि उसका atomic number है वो 17 है यानि कि उसके अंदर number of protons और जो neutron पूचे गए तो हम जानते हैं कि यह जो atomic mass होता है यह atomic mass किसके equal होता है number of protons और neutrons के बराबर तो atomic mass अगर आपको 35 बताया है protons अगर 17 है तो बचे हुए क्या होंगे आपके पास neutrons और neutrons के संख्या कितनी हो जाएगी आपके पास neutrons neutrons के संख्या हो जाएगी आपके पास 18 यानि neutrons है आपके पास 18 और protons कितने हैं 17 तो options match कर लेते हैं 17 protons 17 neutrons पहला option ही हमारा जो है वो क्या है सही है तो option A जो है वो correct option है अगला सवाल है cement जो है वो किन-किन चीजों का mixture होता है तो cement अगर आप options देखी लेते हैं options में हम बात करते हैं कि cement किन-किन चीजों का mushroom है तो cement है cement वो mixture होता है calcium silicate का और calcium aluminate का यानि कि इसमें आपको जो elements मिलेंगे वो होगा silica, calcium और aluminium तो correct answer कौन सा है option A calcium silicate और calcium ferrit iron नहीं होता है इसमें aluminium जो का content जो है वो पाया जाता है अगला question है वो यह है कि which among the following इनको quick silver किसे कहते हैं तो mercury जो है उसे quick silver नाम से जाना जाता है यह उसका पुराना नाम है तो correct answer कौन सा होगा इसका option B अगला सवाल है कि electric bulbs जो होते हैं उनमें कौन सी gas फिल की जाती है तो उनमें कोई भी inert gas फिल करी जाएगी यह बात हम पहले कर शुके हैं उनका जो wire होता है वो किसका बना हुआ होता है नाइक्रोम का और तो इसलिए हम यहां से जो inert gas है उनको छांट लेते हैं nitrogenic inert gas नहीं है carbon dioxide नहीं आरगन है oxygen भी नहीं है इसलिए हम आरगन को use करेंगी तो सही answer कौन सा होगा option c अगला सवाल है which among the following are generally find in free state free state में जो है कौन से जो आपको elements है किस group के elements मिलते हैं तो usually जो हमारी elements होते हैं gold वगेरा silver वगेरा वो सब आपको मिलते हैं free state में जो कि included हैं आपके group 11 elements के अंदर तो correct answer कौन सा होगा option a और वो free state में क्यों मिलते हैं क्योंकि वो ज्यादा reactive तो होते नहीं है इसलिए बाकी elements usually आपको compounds में मिलेंगे और यह कैसे मिलेंगे आपको free form में अगला सवाल है the gas that is used in the manufacture of वनस्पती घी वनस्पती घी जो है उसके अंदर हम पहले बात कर चुके हैं यहाँ पे इलकीन इलकीन और इलकाइन saturation और अंसाचुरेशन की बात होती है जैसे single bond है आपके पास double bond और triple bond तो इन में जब आप hydrogenation कर दोगे unsaturated compounds के अंदर hydrogenation करने से आपको क्या मिलेगा single bonds मिलेंगे और उसी के साथ ही बनस्पती घी या इस तरह के unsaturated products जो है वो बनते हैं तो यहाँ पे हम क्या करते हैं hydrogenation hydrogen gas का addition तो correct answer कौन सा है इसका option C अगला सवाल है which among the following is popularly called hypo यानि नीचे आपको जो options दीव हम इसे hypo किसे कहा जाता है तो hypo जो है hypo हम कहते हैं NA2S2O3 को जिसको हम जानते हैं जिसका दूसरा नाम जो आपको यहाँ दिया हुआ है वो है sodium thiosulfate तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option C अगर आपको formula भी बता है तो आप phosphate, nitrate या bromide को क्यों टिक करोगे इसे लिए आपको at least एक चीज़ और जो important है hypo बगेरा उनके बारे में तो formula और उनकी names दोनों पता होने चाहिए अगला question जो है an example of semiconductor is semiconductor devices कौन होती है जिसके अंदर free electrons भी होते हैं इनकी properties जो है वो conductor और insulator के बीच की होती है जैसे क आपके germanium है silicon है यह सब semiconductors के example होते हैं तो यहां जो correct answer आपको देखेगा वो कौन सा है option B जो है germanium अगला सवाल है कि non-stick kitchen wares जो होते हैं यानि कि रसोई के वो बरतन जिनके मतलब usually जो खाना है वो चुपता नहीं है जो थोड़े से आपने अगर कभी देखे हूं थोड़े से blackish color के होते हैं उनका जो base होता है वो थोड़ा सा अलग color होता है उनमें किसके coating करी जाती है तो उनमें coating करी जाती है टेफलोन की टेफलोन एक polymer है एक बहूलक है अब आप पूछेंगे कि यह किसका polymer है तो टेफलोन जो है वो poly tetrafluoroethene का polymer है यानि कि इसके अंदर कौन होता है poly के आगे वाली term जो कि क्या है tetrafluoroethene तो इसका आप formula भी देख सकते हैं यानि कि यहाँ पे जो repeat होने वाली unit है वो क्या होगी आप एक ethene बना लो ethene के अंदर जो दो आपको खाली bond दिख रहे हैं और फिर दो जो valences है उनके अंदर कौन आएगा fluorine तो यह क्या होगा tetrafluoro यानि कि यह जो unit है यह बार-बार repeat होने से क्या repeat होनके क्या मनाएगी teflon अगला सवाल है which one of the following minerals is found in monazite sand monazite sand के अंदर आपको कौन-कौन से minerals मिलेंगे तो monazite sands के अंदर आपको नीचे जो elements दिये हुए हैं जो minerals दिये हुए हैं उनमें से आपको thorium मिलेगा तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option c अगला सवाल है कि magnesium जो है वो किस-किस का alloy होता है magnesium आप इससे नाम से देख सकते हैं magnesium या इसा लग रहा है ना कि इन दो नाम को fuse करके बनाया हुआ हो तो यही एकदम सही आप अगर ऐसा सोच रहे है तो एकदम सही है यह सही जवाब इसका कौन सा होगा aluminium और magnesium दोनों को जोड करके हमने बनाया यह अगला सवाल है detergents के बारे में कि detergents क्या होते हैं detergents होते हैं sodium salt sodium salt वी किसके sulfonic acid के या benzoic acid के तो जो sops होते हैं सॉडियम solts of fatty acids जो होती है हमारी soaps sodium salt जो sulfonic acids के होते हैं वो कौन होते हैं हमारे detergents तो option B जो है वो सही है अगला सवाल है कि वो neon gas आपको बताने है जो radio therapy में use कि जाती हो तो r for radio therapy, r for redon, redon जो gas है उसको हम use करते है radio therapy के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा यहाँ पर? option c आज का आखरी सवाल जो है वो है the substance that is added to make natural rubber strong and bouncy यानि कि natural rubber के अंदर अगर आपको उसे strong बनाना है उसे bouncy बनाना या फिर उचलादार बनाना है उसकी elasticity, plasticity या इस तरह की कोई भी properties जो है उसमें अगर आपको change करना है तो आप क्या करेंगे? आप उसको उसको उसमें कौन एड़ करेंगे? आप उसमें sulfur एड़ करेंगे और ऐसा करने से इस process को हम क्या कहेंगे? वलकिनाइजेशन और सही रवाब जो यहां पर कौन सा है वो कौन सा होगा? option C, option of the following is used as an explosive यानि नीचे आपको जो options दिये हुए हैं उन में से कौन सा ऐसा option है जिसे आप विस्पोटक के रूप में use कर सकते हैं? फॉस्फिर इस ट्राइट लोराइड होता है, PCLT, mercuric oxide है, graphite जो की carbon का एक carbon का एक compound है, उसके साथ ही है nitroglycerine, nitroglycerine इन में से जो option है, उसे हम use करते हैं विस्पोटक की तरह, तो correct answer कौन सा होगा? option D, और nitroglycerine को ही क्यों use किया जाता है? क्योंकि इसकी जो decomposition reactions होती है, वो बहुत fast होती है और उनके अंदर बहुत जादा amount में energy release होती है तो ये था पहला question, अगला question है, the mineral containing both magnesium and calcium, यानि आपको ऐसा mineral चांटना है इन में से, ऐसा खनीज बताना है, जिसके अंदर magnesium भी हो और calcium भी हो मतलब आपको इनके formula पता होने चाहिए, तो पहला जो खनीज है, magnesium, magnesium का formula है, वो है MgCO3 तो अगर आप formula देखेंगे, तो आपको क्या देखेगा, कि magnesium तो यहाँ पे है, लेकिन calcium नहीं है, तो ये हमारे question का answer नहीं है अगला है calcite, calcite का chemical formula है, calcium carbonate CACO3, इसमें magnesium नहीं है, लेकिन calcium है, मतलब ये भी option नहीं है next is carnelite, carnelite का chemical formula होता है, ये एक hydrated compound है, water की molecules जो इसके साथ में attached होते हैं, इसका chemical formula है, potassium जिसमें है, magnesium है, chloride है और 6 water की molecules हैं, इसमें भी अगर आप देखोगी तो आपको magnesium मिलेगा, लेकिन calcium नहीं है last जो आपके पास खनीज है, वो है dolomite, और dolomite का chemical formula जो है, वो है calcium, magnesium और carbonate तो अगर आप देखोगी तो ये carbonate है, calcium और magnesium दोनों का, ये mixed result का compound है, क्योंकि इसमें जो oxidation state है यानि कि anine अगर आप इसमें देखोगी, cation और anine, तो anine इसमें एक मिलेगा आपको, और cation जो है, हमारे पास दो तो ये जो है हमारे question का सही option है, जो कि है dolomite next question है, वो है white phosphorus, जो है, सफेद phosphorus, phosphorus भी 2-3 form में हमें मिलता है, red phosphorus होता है, white phosphorus होता है, उसे हम कहां store करते हैं तो white phosphorus को अगर आपको store करना हो तो हम इसे पानी के नीचे store करते हैं पानी के नीचे क्यों store करते हैं क्योंकि white phosphorus जो है उसकी chemical reactions होती है उसमें क्या होता है कि जैसे ही इसको almost 30 degree Celsius के आस्वास temperature मिलेगा जो की room temperature से थोड़ा ही जादा होता है और जैसे ही उसको air के अंदर moisture मिलेगा moist air अगर इसको मिलती है तो यह explosive reaction शो करता है इस बज़े से हम इसको हमेशा पानी के नीचे store करते हैं तो correct answer यहां कौन सा होगा? option D अगला सवाल है गैलेना के बारे में पूछा है कि गैलेना किसका mineral ore है तो गैलेना जो है वो mineral ore होता है लेड का और इसका chemical formula बहुत ही simple है PBS तो correct answer कौन सा होगा? option C अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल है कौन सी तरह का ऐसा glass है which is used for making glass reinforced plastic यानि कि काच प्रबलित plastic का नर्मान करने के लिए आपको कौन से काच का इस्तेमाल करना है अब इस सवाल से इतना तो समझ आज रहेगा कि किसी तरह के glass को use करना है अब वही सवाल है कि काच कौन सा होना चाहिए तो जो fiber glass होता है fiber glass को हम use करते हैं इस तरह के plastic को बनाने के लिए यह आप याद रखें तो सही आंसर इसका कौन सा है option D जोटी है fiber glass अगला सवाल है कि two elements which are used to absorb neutrons to control the chain reaction during nuclear fission reaction nuclear fission के time पे जो high energy neutrons release हो रहे हैं और जो reaction है आपकी fission reaction से control करना है तो आप कौनसे दो elements हैं उनको use कर सकते हैं तो सबसे पहले तो वो elements जिनको हम जो high energy neutrons को absorb करने के लिए use में लेते हैं उनको हम कहते हैं control rods और यह जो control rods होती हैं यह usually बनी हुई होती है बोरून की और cadmium की वैसे तो आप silver भी use कर सकते हैं पर silver क्योंकि फिर cost जो है वो जादा होईगी इसलिए usually आपको जो options में मिलेंगी वो होगा कौन? बोरून and cadmium तो correct answer यहाँ पर कौन सा होगा option A अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि hydrogen bomb जो है वो कौन से principle बेज़े इसमें किस तरह की fusion reaction होती है control होती है, uncontrolled है या फिर fusion reaction है तो hydrogen bomb जो है वो based है हमारा uncontrolled fusion reactions के उपर और fusion reactions में क्या होता है, दो या दो से जादा nucleus हम example ले ले लेते हैं, दो का दो या दो से जादा nucleus क्या करते हैं, combine करते हैं, इनके combine करने के बाद में यहाँ पर energy release होती है और यह nucleus जो है, अलग अलग तरह के दो या दो से जादा nucleus का formation करते हैं ये reactions जो हैं ये आती हैं fusion reactions के अंदर यानि वो पहले fuse हुए और उसके बाद में नए nucleus का formation हुआ अगला सवाल जो है वो है supersonic jets के बारे में supersonic jets जो होते हैं वो pollution cause करते हैं और ये pollution cause करते हैं thinning से कौनसी ऐसी layer है जिसकी ये thinning कर देते हैं तो सबसे पहरे तो आपको पता होना शरी कि supersonic jets क्या है supersonic jets होते हैं जो sound की speed होती है sound की speed से भी जादा speed पे travel करने वाले जो jets होते हैं उन्हें हम कहते हैं supersonic इसी तरह हम उसको तीन तरह से divide करते हैं एक supersonic होते हैं एक sonic होते हैं और एक ultrasonic होते हैं यानि एक में जो sound की speed है उससे कम velocity होगी एक में जादा होगी और एक में equal होगी तो supersonic jets जो होते हैं वो हमारी ozone layer जो है उसको effect करते हैं उसकी thinning cause कर देते हैं इसलिए हम इसे कहेंगे कि इसकी वज़े से pollution जो होगा उसमें कौन से layer की मोटाई जो होगी वो होगी ozone layer अगला सवाल है which of the falling metals causes itai itai disease itai itai जो विमारी है वो कौन से metal की वज़े से होती है तो itai itai जो disease है वो होती है cadmium की वज़े से तो correct answer कौन सा है option A और इस disease में क्या होता है जो bones है हमारी जो spine है backbone है और जो bones है उनके अंदर बहुत pain रहता है next question है वो है glycol glycol is added to aviation gasoline gasoline के अंदर हम glycol को add क्यों करते हैं क्योंकि हमने पहले भी बात करी थी antifreezing substances की antifreeze की तरह हम इसे use करते है glycol को add करने से क्या होगा जो melting point होता है ice का वो और reduce हो जाएगा इसलिए जो countries है जिनके अंदर temperature जो है minus में रहता है हमेशा वहाँ पे जो है ice formation की वज़े से हमारे engine और बाकी हमारा जो automobile है उसको कोई फरक नहीं बढ़ेगा या फिर वो safe रहेगा तो यह evaporation पे कोई effect नहीं डालता है efficiency petrol prevents freezing of petrol तो यह freezing जो है petrol का उसे prevent करता है नेक्स्ट हम बात करेंगे question है कि nowadays yellow lamps are frequently used यानि yellow color के lamps रहें वो आजकल बहुत जाद़ यूज किये जा रहे हैं और वो भी कहां पे street lights में यानि कि सडक के उपर जो lights होते हैं उनमें जो भी आप light देखोगे वो आपको usually yellow color के दिखेगी तो ऐसा पूछा है कि उसके अंदर कौनसी gas जो है वो होती है तो ये जो lamps होते हैं इनके अंदर हम sodium का use करते हैं sodium से yellow light कैसे produce होती है क्योंकि ये जब light को जो ये light emit करते हैं पहले एक कुछ amount में light को absorb करते हैं उसके बाद में ये जिस wavelength की light को emit करते हैं वो wavelength होती है yellow wavelength वाली विब गयोर में जितनी यलो का जो वेवलेंट होता है वो इसलिए इनमें यूज किया जाता है किसको सोडियम को तो option A जो है वो इस सवाल में सही है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि which of the following is responsible for the extra strength of pyrex glass कि one line question है simple कि जो हमारा pyrex glass है उसके लिए कहा गया है कि उसमें extra strength पाई जाती है अतरिक्त मजबूत होता है वो बाकी glass के comparison में तो सवाल है कि क्यों होता है तो pyrex glass के अंदर borax included होता है और वो borax जो है उसी की वज़र से इसकी strength जो है इसकी मजबूती जो है वो जादा होती है तो सही answer कौन सा है option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि जो vinegar है उसका सिरकर जो है उसकी concentration जो है वो सबसे जादा होती है तो correct answer कौन सा होगा option B acetic acid जो की एक दो कार्वन का carboxylic acid है अगला सवाल है कि जो c weeds होते हैं समुद्री शेवाल जो होते हैं वो important source होते हैं कौन से किस mineral के या फिर किस element के होते हैं तो iodine जो है वो c weeds के अंदर भरपूर मात्रा में पाया जाता है तो सही answer इसका कौन सा होगा option D जो की क्या है iodine next question है कि setting जो है setting of plaster of Paris यानि कि plaster of Paris का जमना उसके अंदर ऐसी कौन सी chemical reaction होती है वो आपको बताना है तो setting of plaster of Paris जो plaster of Paris एक hemi hydrate होता है अगर water के molecules के हम बात रहे तो इसमें half molecule होता है water का जो की हम बनाते हैं gypsum से जिपसम का incomplete dehydration करकी अब आपको अगर setting करनी है plaster of Paris की तो plaster of Paris के setting reaction में क्या होता है यह hemi hydrate से बापस dihydrate के form में convert हो जाता है तो इसी reaction को हम क्या कहते हैं इसी reaction को हम कहते हैं setting of plaster of Paris तो इस reaction में क्या हुआ water का addition हुआ हाफ water molecule से दो water molecule बन चुके हैं dihydrate मतलब दो तो इसे हम क्या कहेंगे hydration water के add होने को हम कहते हैं hydration और अगर इसी word के पहले आप d लगा दो यानि की water का removal तो सही answer क्या है hydration to form other hydrates और hydrates बनाएंगे हम इससे और उसी process को क्या कहेंगे setting अगला question है कि the common name for the compound having formula naoh is naoh formula जिसका होगा उसका common name बताना है आपको क्या होगा तो caustic soda जो है वो common name होता है naoh का इसी तरह आपको caustic potash अगर भूशा जाए तो koh जो है उसका chemical formula होता है caustic potash इन दोनों में आपको confused नहीं होना है soda is naoh next question है which one of the following is found in kidney stones kidney stones जो है उनकी जब study करी जाती है उनके chemical composition की तो ऐसा पाया जाता है कि usually उनके अंदर एक जो compound है वो जादा पाया जाता है जो salt है वो जादा पाया जाता है और वो कौन सा होता है वो होता है calcium oxalate तो इसका correct answer कौन सा होगा option B calcium acetate नहीं है वो है calcium oxalate kidney stones क्या होते है जिनको आप पथरी कहते हैं वो है kidney stones और उसमें सबसे जादा कौन मिलेगा option B calcium oxalate next जो सवाल है वो है कि powerful eye irritant present in smoke is मतलब जो धुन्द होती है उसके अंदर कोई ऐसा powerful irritant है नेत्र उत्तेजक है उसका आपको नाम बताना है तो smog जो है वो usually कैसे बनता है जो fog है fog की reaction जब smoke से या फिर इसी तरह के कोई और ऐसे compound से होती है तो fog जो है वो उसका और जादा concentrated हो जाती है वो दोनों mix होने की वज़े से और उसे हम कहते हैं smog अब सवाल है कि smog के अंदर ऐसा कौन सा substance होता है जो हमारे नेत्रों को irritate करता है उत्तेज़त करता है तो वो compound अगर आप देखो nitric oxide, sulfur dioxide, peroxy acetyl nitrate और carbon dioxide इन सब में से जो peroxy acetyl nitrate है pan जिसे हम कहते हैं वो एक eye irritant होता है तो सही आंसर इसका कौन सा होग का option c अगले सवाल की तरफ पढ़ते हैं when water itself combines chemically with some element or mineral it is called यानि कि आप माल लीजे आपके पास कोई chemical है उसके साथ अगर आपको water का addition करना है तो जो reaction होगी उसको आप क्या कहेंगे थोड़ी तर पहली हम बात कर रहे थे water के addition को हम क्या कहते है hydration और इसी तर अगर आपसे पू hydration hydration या जल यूजन तो correct answer कौन सा होगा इसका option c अगला सवाल है कि आपको electronic configuration बताना है किसी ऐसे atom की जिसकी प्रमाणू संख्या क्या है 20 है तो atomic configuration हम 1s 1p 1s 2p इस तरह से फिल करते हैं तो हम पहले s और 3 forms में बात कर लेते हैं अगर 20 किसी का electronic configuration है उसका मतलब है उसमें number of electrons कितन यहाँ जो है वो filling करनी है तो हम इसे इस तारह से फिल करेंगे पहले हम 1s orbit को फिल करेंगे जिसमें maximum हम 2 electrons फहित सकते हैं फिर हमारे पास दा है 2s orbit 2s जो हे उसके इंदर हम 2 electrons फिल करेंगे फिर आता है हमारे पास 2P जिसकी maximum पी की shape ज़ brickius हम इस तरह से बनाते पी में maximum जो है दो, दो और दो, six electrons आ सकते हैं, तो अभी हमारे पास electrons बचे हुए हैं, तो पी orbital जो है भी पूरी तरह फिल हो जाएगा, इसी तरह आगे अगर हम thirds, अगर हम आएं, third के अंदर, third shell के अंदर, तो third में हमारे पास सबसे पहले S आएगा, तो S की हमने complete filling कर दी, फिर हमारे पास three P आएगा, जिसमे six electrons fill कर देंगे हम, और फिर हमारे पास अशुरू हो जाएगी, fourth shell जिसमें आ जाएगी, four is two, अगर आप ये सारे electrons calculate करोगे, तो आपको देखेगा, कि अभी twenty electrons जो हो complete हो जोगे, पर question में आपको इस तरह से configuration नहीं दिया है, उसमें shells के according दिया है तो पहले हम first shell की बारे में लिखेंगे, first में हमारे पास कितने electrons है, two, second में जो आपको electrons दिये हुए है, वो है second shell की, तो second shell में हमारे पास कितने है, two plus six, यानी eight, third shell में इसी तरह आप अगर निकालोगे, तो आपके पास कितने electrons है, again eight, और fourth shell में कितने electrons है, two, अगर आपको ऐस वो कौन सा होगा option c इसमें first shell में two electrons है second में eight third में eight और fourth में कितने हैं दो electrons next अगर हम question पर आते हैं तो next है कि most reactive आपको बताना है halogen के अंदर सबसे ज़्यादा reactive कौन सा होता है तो 17 group के जो elements हैं आपके पास उनको हम क्या कहते हैं उनको हम halogen कहते हैं और उनमें कौन कौन से आते हैं फ्लोरीन क्लोरीन ब्रॉमीन आयोडीन यह सब आते हैं हमारे 17 group में तो आपको पूछा है कि इनमें से सबसे ज़्यादा reactive कौन है तो top to bottom जैसे जैसे हम जाते हैं वैसे वैसे जो reactivity होती है decrease होती रहती है और सवाल हमसे पूछा गया है maximum का यानि कि जो टेबल के अंदर सबसे उपर होगा उसकी reactivity क्या होगी सबसे ज़्यादा होगी इसी तरह अगर आपको electronegativity पूछी जाए तो electronegativity भी पूरी periodic table में सबसे ज़्यादा किसकी होती है फ्लोरीन की तो इस पर correct answer कौन से बताया है मैंने फ्लोरीन तो correct answer is option A next question है के एमनो 4 के बारे भी potassium permagnate जो है उसको हम किस तरह से यूज कर सकते हैं तो potassium permagnate जो है उससे हम एक disinfectant एक किटानू नाशक की तरह से यूज करते हैं और इसके अलाबाई से हम एक कभी-कभी antibiotic या wounds को wash करने के लिए भी हम इसे यूज करते हैं क्योंकि ये bacteria की जो growth है उसको नहीं होने देता है और same property को हम use करेंगे as a disinfectant किटानू नाशक यहाँ पे भी हमें क्या करना है bacteria की growth को नहीं होने देना है तो correct answer क्या है option D जो की है किटानू नाशक अगला जो सवाल है वो है कि electrolysis जो है of an aqueous solution of copper sulfate using copper electrodes gives यानि यहाँ पे आपको पूरी chemical reaction पूछी है जिसके अंदर हम देखें माल लीजिए हमारे पास एक container है जिसमें हमारे पास एक anode है और दूसरा है हमारे पास cathode इसको हमने DC करन से यानि battery से join कर दिया गया है हमें बताया गया है कि जो electrodes हैं दोनों वो दोनों ही electrodes copper की है electrodes में से एक आपके पास anode होगी और एक आपके पास क्या होगी cathode जो positive electrode है वो कौन सा होता है और आपको बताया है कि जो electrolyte आपने use किया है वो कौन सा है copper sulfate तो अब आपको anode और cathode पे reactions पूछने की कोशिश करे होगा copper जो है zero oxidation state से plus two oxidation state में आएगा और anode जो है वो धीरे-धीरे dissolve होता रहेगा यानि anode की मोटाई कम होगी और यह जो copper है यह वापस जाके deposit हो जाता है हमारे cathode के उपर तो cathode के अंदर जो reaction है उसमें क्या होगा copper का deposition तो copper हमारे पास कहां आई cathode पे और दूसरी जो rod बचे हमारे पास anode उसमें कौन release होगा oxygen तो correct answer यहां पे कौन सा होगा option A अगला जो सवाल है वो यह है कि which of the inert gases can form compounds अब हमने इन gases को inert नाम ही क्यों दिया था क्योंकि यह reactions नहीं करती है क्योंकि हमने कहा था इनके जो balance shell है वो complete है चाहिए उनमें 2 electrons हो या उनमें 8 electrons हो दो है helium के लिए और वाकी सब में 8 electrons होते हैं लेकिन फिर भी xenon जो है उसके बहुत सारे coordination compounds जो है वो हमने discover किये हैं इसलिए जो सबसे inert gases में अगर आपको किसी gas के compounds मिलेंगे तो वो कौन है xenon यानि option B अगला सवाल है वो है burning pyrites pyrite ore gives out pyrite ore हमने last class में discuss किया था pyrite को क्या कहते है फूल्स gold कहते है और यह बताते वग मैंने आपको formula भी बताया था pyrite का जो है fe2s यहाँ पे आपको iron के साथ कौन दिख रहा है आइरन के साथ आपको कौन दिख रहा है sulfur दिख रहा है तो यानि यहाँ पे sulfur से related ही कुछ gas या फूल भी compound रिलीज होगा तो आप आराम से बता सकते हैं कि यहाँ कौन रिलीज होगा sulfur dioxide gas तो correct answer यहाँ पे है option B next question है कि आपको बताना है नीचे जो compounds दिए हुए है उन में से oxygen की oxidation state positive जो है वो किसमे है तो अगर आप OF2 देखोगे तो fluorine जो है वो सबसे ज़ादा electronegative element है तो हमें oxygen की oxidation state बता करनी है fluorine की होगी minus 1 दो fluorine अगर हमारे पास है तो हम उसे क्या कहेंगे minus 2 तो यहाँ पर oxygen की oxidation state है वो कितनी है plus 2 तो हमारे question का answer तो यहीं पर आ जाता है option है लेकिन हम बाकी options भी check कर लेते हैं H2O2 में हमारे पास क्या है दो hydrogen की oxidation state कितनी होगी plus 2 oxygen की जो हमें पता नहीं और oxygen हमारे पास 2 है तो अगर आप यहाँ से निकालोगे तो oxygen की oxidation state कितनी आएगी minus 1 इसी तरह water में oxygen की oxidation state होती है minus 2 और N2O के अंदर भी आप oxidation state जो है वो निकाल सकते हैं जो positive नहीं होगी positive के लिए जो है उसमें answer होगा OF2 या फिर oxygen से ज्यादा electronegative किसी भी compound के साथ में किसी भी element के साथ में अगर oxygen का compound है तो वो next है which one of the following elements is used in the manufacture of fertilizers यानि जो उर्वरक है fertilizers है उनके manufacture में आप किन किन elements को use कर सकते हैं तो nitrogen, potassium और phosphorus इनकी बात हम कर चुके हैं कि ये तीनों हमारे लिए सबसे important होते हैं तो आपको पूचा है आप इन में से किसे यूज़ करोगे तो हम किसे टिक करेंगे potassium को correct answer is option B अगला सवाल है जो natural rubber है natural rubber जो है वो किसका polymer होता है किसका बहूलक होता है तो natural polymer होता है isoprene का polymer अब isoprene का chemical formula अगर आप मुझसे पूछोगे तो यह होता है 1-3-butadiene तो यह यहां पर आपको chemical formula वेने इपका बता दिया है 2 पर methyl है 1 पर double bond है और 3 पर double bond है और यह चार कार्बन का यह chemical compound है तो यह जो repeating units होती है इन से आपका बना हुआ होता है और नाचुरल रबर तो correct answer is option A अगला सवाल है in addition to hydrogen the other abundant element present on sun's surface यानि sun के surface पे hydrogen के अलावा कौन सा abundant यानि कौन सी ऐसी gas है जो प्रचूर मात्रा में पाई जाती है कौन सा ऐसा तत्व है तो हमने पहले भी बात करी थी कि जो sun पे reactions हो रही है उसमें hydrogen जो है वो regularly helium में convert हो रही है तो एक gas अगर हम कह रहे हैं कि hydrogen मिल रही है तो दूसरे हम किसे कहेंगे कि helium जो है वो भी काफी मात्रा में हमें मिलेगी सूरे की उपर तो correct answer यहाँ पे कौन सा है option A अगला सवाल है ozone layer के बारे में पूछा है कि ozone layer जो है वो कहां present होती है तो ozone layer हमारे atmosphere के stratosphere layer में present होती है तो correct answer एकदम सीधा सा सवाल है कौन सा होगा option C अगला सवाल है the process of covering water pipes made of iron with zinc layer to prevent corrosion is called जो underground हमारे pipes होते हैं water के वो बने हुए होते हैं iron के अब iron के साथ में problem क्या है उसके corrosion की यानि की रस्टिंग की उसको जंग लगने की क्योंकि नेचे और रस्टिंग के लिए हमारे पास जो दो चीज़े important है वो एक होता है oxygen और दूसरा जो होता है इस pipe के बाहर और उस process को हम क्या कहते हैं galvanization तो हमने जो यहाँ पे एक इसके उपर covering जो करी है वो कौनसे element की करी है zinc की तो correct answer कौन सा होगा कि हम यहाँ पे zinc की plating करेंगे corrosion को रोकने के लिए या पिर corrosion को ना होने देने के लिए अगला जो सवाल है वो है the particle required to continue the chain process of uranium fission is uranium की जो fission reactions है उनमें मान दीजिए अगर आप चाहते हैं कि reaction जो है वो चलती रहे चलती रहे तो आपको कौन से particle की जरूरत होगी तो neutrons जो है वो एक ही particle है जो हम study करते है nuclear reaction के अंदर उसी की जरूरत आपको होगी अगर आप चाहते है कि fission reactions continue करें तो इसलिए यहां पर correct answer कौन सा होगा option c अगला सवाल है the chief source of production of nitrogenous fertilizers nitrogenous fertilizers यानि वो fertilizer जिन में nitrogen की concentration ज्यादा हो उसके लिए आप किसे यूज करेंगे तो हम यूज करेंगे ammonia हो तो correct answer कौन सा है option a यानि nitric acid nitrogen और nitrogen और nitrogen dioxide तो जैसे gases है और nitric acid को हम directly use नहीं करेंग हम use करेंगे ammonia को पूछा गया है कि which of the following is an iron ore hematite magnetite इन सबकी हम काफी बाते कर शुके हैं boxide हम जानते हैं कि boxide aluminium का एक ore है nitride nitrogen का एक compound है तो हम से पूछा है iron का ore तो वो कौन सा होगा magnetite यानि की option b अगला सवाल है which one of the following is an example of gel आपको gel का example पूछा है अगर आप example बताना चाहें जो आपकी face creams होती है वो gel का एक example है तो यहाँ पर सही जवाब कौन सा होगा option c जो कि क्या है face creams अगले सवाल पर चलते हैं बेकलाइट के बारे में पूछा है बेकलाइट को पॉलिवर है को पॉलिमर हब कब कहेंगे जब वो दो मोनुमर यूनिट्स का बना हुआ हो यानि कि अगर मान लोग कोई compound है वो A और B दोनों के repeating unit से बना हुआ है एक उसका जो मोनुमर है वो A है दूसरा वो B है तो उसे हम क्या कहेंगे को पॉलिमर और बेकलाइट जो है उसको हम बनाते हैं फिनॉल फिनॉल इस हमारा जो बेंजीन रिंग है उसके ऊपर फंक्षन ग्रूप OH और उसके साथ जब वोर्मैलल डियृट की reaction होती है तो जो पॉलिमर हमारा बनता है उसे हम क्या कहते हैं बेकलाइट तो आगे फिर आपको सबाल पूछेंगा हैं तो हम यह process देख लेते हैं electroplating की तो electroplating करने का मतलब है nickel की electroplating यानि जो स्पून है उसके उपर आपको nickel का deposition करवाना है और जब हम electrolysis पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि जो cathode है वो electrolysis reaction के उपर जो भी deposition होता है वो cathode पे होता है और हमारी जो rods है cathode की वो मोटी होती रहती है और anor जो है वो time के साथ में पूरा जो है वो खर्च हो जाता है हमारी reactions के अंदर ही आगे आपको पूचा options चेक कर लेते हैं हम तो हम क्या करेंगे कि spoon को पूचा है कि dip the nickel sulfate solution और जिस चीज के electroplating करनी होती है उसका हम क्या बनाते है anor बनाते है तो आपको कहा है कि आपको nickel के electroplating करनी है तो इस सवाल में हम anor किसका बनाएंगे nickel का बनाएंगे जो धीरे-धीरे solution के अंदर आएगा nickel plus two form में और वहां से जाकर कि deposit हो जाएगा cathode के उपर और जो cathode हम बनाएंगे वो बनाएंगे spoon से तो आगे देखते हैं dip in a nickel sulfate solution nickel sulfate solution हमें नहीं लेना है nickel हमें लेना है anor में made anor तो हम spoon को anor नहीं बनाएंगे spoon को हम cathode बनाएंगे क्योंकि उस पे हमें deposition करवाना है तो हम क्या करेंगे made cathode and with a pure nickel rod जो की होगा anor तो एकदम सही option है और सही जवाब भी है जो की है answer c option c अगला सवाल है कि the gas used to dilute oxygen for breathing by deep sea divers जो गहरे समुद्रों में जो गोता खोड़ जाते हैं वो क्या करते हैं वो शुद्ध oxygen pure oxygen कभी भी नहीं लेके जाते हूं जबकि कुछ और reasons है उसको dilute करने के लिए हम कुछ और gases का use करते हैं जो कि आपको पूछा है कि वो gas जो है वो कौनसी होती है जो oxygen के तनुकरण के लिए इस्तमाल करी जाती है तो helium gas जो हम use करते हैं इस process के लिए और correct answer जो क्या होगा वो होगा option d next सवाल की बात करते है bleaching powder के बारे में है यह कि जो bleaching powder है उसको हम किस तरह से बना सकते हैं तो bleaching powder का सबसे पहले हम अगर chemical formula देखते हैं तो bleaching powder होता है cacl oat wise और इसकी जो chemical reactions होती है उसमें हम क्या करते हैं जो स्लेक्ड लाइम है calcium hydroxide जो है उसकी reaction करवाते हैं क्लोरीन से और जो बनने वाला compound है वो आपका क्या होगा bleaching powder तो यह हमारी reactions होगी हम calcium hydroxide जो हमारा क्या है तो इसको देखते हुए इस reaction वो कौन सा option जो आपको ठीक लग रहा है वो है option A जो की है क्लोरीन और स्लेक्ड लाइम अगला सवाल है विच फॉलइंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट एबाओ क्लोरोफॉर्म के बारे में कौन सा स्टेट्मेंट सही है क्लोरोफॉर्म जो सबसे पहले आप chemical formula दे पढ़ लिया करो इस तरह की लिक्विड डाला जाता है फिर किसी को इसे भी बेहोश करना होता है उसे सुमा दिया जाता है तो वह यूजवली क्या होता है क्लोरोफॉर्म होता है यानि की चेतना नाशिक है यह से वह जो है consciousness जो है जिसको भी आप क्लोरोफॉर्म अगर एक बार स्मेल कर लेते हैं लोग तो यूजवली क्या है वो conscious नहीं रहते हैं उसके बार तो second option जो है वो सही है अगला है कि इससे हम फॉसजीन को बना सकते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि फॉसजीन क्या है फॉसजीन होता है C-O-C-L-2 जो compound है उसको हम कहते हैं फॉ क्लोरोफॉर्म से फॉसजीन बना सकते हैं तो हमारी रियक्शन यह है तो जब हम क्लोरोफॉर्म की रियक्शन ऑक्सीजन से करवाते हैं तो हमें फॉसजीन जो है वो मिलता है तो second option जो है वो भी ठीक है तो यहां अगर आप options को देखते हैं B सही है C भी ठीक है लेकिन A जो ह है वो तीन options में दिया हुआ है इसे लिए आप अगर D options नहीं भी पढ़ते हो तो भी आप कौन सा टिक करोगे option C अगला सवाल है which of the following is not a method of preparing oxygen यानि कि यहां जो methods दिये हुए हैं उमें से कौन सा ऐसा method है जिससे आप oxygen नहीं बना सकते हैं तो manganese dioxide जो है उसके decomposition से आप जो है oxygen नहीं प्रिपेल कर सकते हैं पोटेशियम प्रमागनेट के decomposition से भी oxygen बनता है liquid air के fractional distillation से भी बनता है और electrolysis of water से भी तो यहां पूछा है not a method तो correct answer कौन सा होगा option D अगला सवाल है which one of the following is not a characteristic feature of alloys इस not वाले जितने भी question है इसमें आपको not को highlight कर लेना चाहिए अब पूछा गया है कि कौन सा जो है alloy का एक feature नहीं है तो alloy जो है हम उसमें क्या करते हैं कोई भी दो हम substances लेते हैं उनको आपस में mix करते हैं जो कि कोई भी एक fixed concentration उनकी नहीं होती है अब पूछा है कि क्या वो compounds होते हैं तो compounds में क्या होते हैं दो या दो से ज़्यादा elements है उनका अगर mixture है उसे हम कहते हैं compounds तो obviously इसमें दो elements तो minimum मिले जाएंगे आपको एक alloy में तो यह जो ठीक है compounds होते हैं mixtures भी इसी तरह होते हैं जिनको हम अगर दो या दो से जादा compounds को आप mix कर रहे हो और उनका कोई भी fixed ratio नहीं हो उनका कोई भी अनुपार जो है वो fixed नहीं है तो उसे हम mixture कहेंगे तो यह भी solutions याने की solutions भी हो सकते हैं लेकिन जो alloy है वो कभी वी एक homogeneous system नहीं होगा homogeneous system होता है कि अगर आप solution का या उस alloy का कोई भी एक part लोगे तो उसमें जैसे मान लीजिए आपने दो mixture A और B का mixture लिया है तो आपको जितना A और B के proportions जितने मिले हैं उतने ही आपको मिलने चाहिए आप उस alloy का कोई भी टुकडा लो तो लेकिन ऐसा जो है वो alloy के case में सही नहीं होता है तो हमसे पूछा था कि which is not a characteristic कौन सा जो है वो विशेशता नहीं है alloy की मिश्रुधातों की तो सही जवाब कौन सा होगा इसका option D अगले सवाल की तरफ चलते हैं जो permanent hardness होती है hardness जो calcium और magnesium के carbonates की वज़े से होती है उससे अगर आपको remove करना है तो आप किसे add करेंगे तो hardness है water की उसको remove करने के लिए हम sodium carbonate को उसमें use करते हैं sodium carbonate को use करने से क्या होगा जो magnesium और calcium के carbonates बनेंगे वो insoluble होंगे insoluble होने का क्या मतलब है या तो वो नीचे ही कठे हो जाएंगे या फिर उनको हम separate कर सकते हैं तो इस तरह से जो water है उसकी hardness जो है हम उसको कम कर सकते हैं उससे हटा सकते हैं तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option B अगला सवाल है of the following which one pollutes the ears of a big city या निकि जो बड़े शहर हैं उनके अंदर नीचे दिये हुए जो options हैं उनमें से कौन जो है वो सबसे जादा pollution करता है तो जो बड़ी cities होती हैं उनके अदर जो automobiles जो vehicles हैं उनका number बहुत जादा होता है और जो vehicles हैं उनके अंदर जो element सबसे जादा निकलता है वो होता है लेड क्योंकि लेड जो है वो gasoline में उसके अलावा machinery में काफी जगा यूज किया जाता है इसलिए यहां जो correct answer होगा वो कौन सा होगा option C अगला सवाल अगर हम देखी तो अगला सवाल है bone ash, bone ash के अंदर क्या होता है तो bone ash जो है bone ash जो है उसके अंदर calcium phosphate जो है वो पाया जाता इसलिए यहां पर correct answer जो होगा वो कौन सा होगा option C अगला सवाल है कि जो acid secretion है अमल का secretion है वो किसका characteristic है तो जो हमारा stomach है stomach के अंदर जो हमारी gastric glands होती है वहां से hydrochloric acid HCl जो है वो release होता है जो कि एक strong acid है इसलिए acid secretion किसका character है stomach का यानि सही answer कौन सा होगा option B अगला सवाल है which one of the following is not a fertilizer यानि मुझे जो आपको options दिये हुए उनमें से कौन सा जो है वो एक fertilizer नहीं है पहला है ammonium sulfate तो अगर आप ammonium देखोगे तो यहां से हमें nitrogen मिल जाएगा तो यह एक fertilizer की तरह हम इसको use कर सकते हैं calcium sulfate में calcium है और sulfur है एक बार के लिए हमारे किसी भी कामका नहीं है आगे अगर आप देखते हो calcium ammonium nitrate तो calcium अगर हमारे का कामका नहीं भी है तो भी यहां पे ammonium है जो कि हमारे दिए important है और last में हमारे पास है potassium nitrate जिसमें तो potassium भी है और nitrate से हमें nitrogen भी मिल सकता है तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो केबल कैल्शियम सल्फेट ऐसा है जिसमें हमारे तीन एलिमेंट्स एन पी के उनमें से कोई भी नहीं है इसलिए यहाँ पर जो आंसर होगा नॉट अ फर्टिलाइजर उसका कौन होगा? option B अगला सवाल आप से पूछा गया है slag के बारे में slag usually जो impurities होती है उसको हम slag कहते हैं और slag जो है उसमें usually होता है molten alumina यानि पिगली हुई form में जो alumina है वो होता है अलग-अलग metallurgies में वैसे slag अलग-अलग होता है पर usually impurities होती है अगला सवाल है which one of the following is not correct आप से पूछाए कि कौन सा सही नहीं है vulcanization अगर हमने किया है हमने natural जो rubber था उसमें sulfur एड़ कर दिया तो क्या जो नया rubber बनेगा वो soft और flexible बनेगा नहीं हम चाहते हैं कि जो rubber है उसमें हम strength अड़ करें उसे मजबूत बनाएं उसे कठोर बनाएं तो B option सही है उसे रसाइनों के खिलाफ प्रतिरूधी बनाएं तकि ऐसा ना हो कि किसी भी chemical से react करने के बाद में उसकी जो nature है वो change हो जाए और जो उच्चता अपमान है उसके लिए भी वो सहनशी लो तो ये तीनों चीज़ें जो है इनको ध्यान में रखते हुए ही हम करते हैं vulcanization हम उसे कमजोर बनाने के लिए vulcanization नहीं करते हैं और हमारे सवाल में यहीं पूछा है कि कौन सा जो इन में से statement है वो सही नहीं है यानि कौन सा गलत है तो जो आंसर हमारा होगा वो कौन सा होगा option A अगला सवाल है stainless steel के बारे में stainless steel जो है is usually made by alloying the steel यानि steel को जो आप किस किस के साथ में mix करोगे जो आपको stainless steel मिले तो chromium और nickel जो है उनके साथ में जब आप जो मिक्स करते हो alloy बनाते हो alloy बनाते हो chromium और nickel के साथ में iron का तो उस वक्त आपको मिलता है steel यह सही जवाब यहां पर कौन सा होगा option C water is added to anhydrous white copper sulphate question यह है कि जब copper sulphate है उसके बारे में भी कैसा बता है है anhydrous anhydrous term अब कभी यूज़ करते हैं जब उसके अंदर हम मानते हैं कि उसमें बिलकुल भी पानी जो प्रेजन नहीं है वही यहां पर लिखा गया है निर्जल सफेद तामबे sulphate copper sulphate जो anhydrous होता है उसका color white होता है लेकिन उसको water में add करने के अगला सवाल है the group of amino silicates amino silicates amino silicates के जो group minerals है उनको हम उनमें से कुछ minerals ऐसे हैं जिनको electrical insulators भी जूटर से करी काम में लेते हैं जिनको हम विद्धक वंस वाहक के रूप में इस्तेमाल करते हैं उनके रिमान में इस्तेमाल करते हैं आपको बताना है कि वह बॉप site है इस्प्र महने तो अब्रब जो होता है मिका जो होता है उसको हम यूज करते हैं एलेक्ट्रिकल इंसुलेटर बनाने के लिए तो सही जवाप कौन सा होगा इसका ऑप्शन डी अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं जो जतनी हमारी कोल रिंग्स होती हैं शीतल पेपदाट जो है उनमें सुविंग एजेंट जो है असकंदन कारक की रूप में आप किसको इस्तिमाल करते हो तो यही सवाल हमने थोड़ी अलग तरह से पहले भी सॉल्फ किया था कि जो हमारे सॉफ्ट्रिंग्स होते हैं उनमें थोड़ा सा जो खट्टा टेस्ट होता है वह तो हमने बताया था कि वह होता है फॉसफोरिक आसेड की वज़े से और फॉसफोरिक आसिड करते हैं वही जो है असकंदक असकंदन कारक होता है तो इसलिए सही जवाब यहाँ कौन सा होगा अप्शन ए अगला सवाल है कि आप विशाक्तता से क्या समझते हैं तो जैसे आपने पढ़ा विशाक्तता तो आपको लगा कि विश से संबंदत यहां कोई बात की जा रही है तो यहां जो हमारे options अगर हम देखते हैं तो यहां पर soap और detergents की respect में toxicity की बात की जा रही है तो toxicity एक chemical reaction तो नहीं है, detergents की manufacturing के लिए कोई process भी नहीं है toxicity, toxicity है कि कोई भी substance जो है उसके जब harmful effects आने शुरू हो जाते हैं या तो किस वज़े से या तो उसकी concentration ज़ादा हो जाए या फिर उसके manufacturing में अगर इस तरह की कोई गडबर होती है तो और soaps के manufacturing की process जो है उसको तो हमने अलग से नाम दिया था, क्या नाम दिया था, saponification तो उसको भी toxicity नहीं कहते है, तो toxicity क्या होता, ये एक harmful effect है soaps और detergents का जो की जरूरी है, जो हम कब measure करते हैं ये देखने के लिए कि हमने जिस तरह के साबून बनाए है या soaps, detergents बनाए है, वो effective है भी या नहीं है तो सही answer कौन सा है इनका, option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, which one of the following gases has highest calorific value उश्मिय मान जो है, वो इन में से सबसे जादा किसका होता है, तो आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि उश्मिय मान होता क्या है, कोई भी fuel जो है उसको जब आप उसका complete combustion करोगे, तो उस time पर जितनी heat जो है, वो release होगी उसे हम कहते हैं calorific value, या फिर simple शब्दों में हम कहें, तो किसी भी fuel के अदर कितनी energy जो है, वो stored है उसे हम कहेंगे calorific value, तो अगर हम बात करते हैं natural gas की, water gas की, coal gas की या indane gas, indane gas है जो normal हम kitchen में LPG gas use करते हैं, उसी को कहते हैं, तो हमारी जो LPG gas है, indane gas है, उसकी उसका उश्मिय मान जो है, वो इन में से उच्चितम है इसलिए सही जवाब कौन सा होगा, सही जवाब होगा, option D अगले सवाल देते हैं, which type of radiations are absorbed by the upper layer of the atmosphere, जो हमारा वायू मंडल है, उसके उपरी ये परत जो है, वो किस तरह की विकरणों का absorption करती है तो हम सब जानते हैं, कि उपरी परतों के अंदर हमारी ozone layer होती है, और ozone layer कौन से किरणों को absorb करती है, वो absorb करती है हमारी ultra-boilet radiations को इसलिए सही जवाब कौन सा होगा, option D, ultra-boilet, पैरा बैंगनी किरणी अगला सवाल हम देखते हैं, तो अगला सवाल है कि replenishable energy जो है, पुनत भरनी ये उर्जा का स्त्रोथ आपको बताना है कि क्या coal इस तरह का एक स्त्रोथ है, petroleum, lignite या biomass तो coal और lignite जो है, ये दोनों ही हमारे, coal का transformation होता है, उसमें peat, lignite, anthracite उनमें ही आते हैं, इसी तरह जो petroleum है, वो भी एक natural हमारे पास source है, लेकिन ये replenishable नहीं है, यानि इनको बनने के लिए बहुत ज़्यादा सालों का समय चाहिए होता है, लेकिन जैसे biomass है, जैसे सौर् ये सब इस तरह के उर्जा है, जो मतलब जिनको बनने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं चाहिए, जैसे सूरज है, सन है, उसकी radiation जो है, वो रोज हमारे पास earth तक पहुंचते है, इसी तरह wind जो है, वो ऐसा नहीं होता है कि उसको बनने के लिए, या फिर wind जो है, का example है, अगला सवाल है, which one of the following minerals is found in pure form, यहाँ पर आपको कुछ खनीजों के example दिये हुए, आपको बताने है कि इनमें से शुद्र रूप में कौन सा पाया जाता है, शुद्र रूप में पाया जाने का मतलब यह है कि यह जो दूसरे metals हैं, या तो उनके साथ में जुड़ा ह हुआ नहीं मिलेगा, या फिर यह आपको मिलेगा free form के अंदर, तो अगर आप examples देखते हो, iron का, copper का, bauxide का, manganese का, तो bauxide जो है वो तो खुद ही क्या है, एक aluminium का ओर है, इसमें aluminium के साथ में और elements भी present होते हैं, manganese, copper और iron में से अगर आप देखते हो, तो इन में से जो copper है वो आपको शुद्ध form में मिलता है, शुद्ध रूप में मिलता है, इसलिए सही जब आप कौन सा होगा, copper, iron के अगर हम बात करें, तो iron की ores जो mainly होते हैं, hematite और magnetite, उन दोनों के अंदर ही हमने iron को किसके साथ में जुड़ा हुआ देखा है, oxygen के साथ में, यानि कि यह के अपको वारी ग्रस्त होने के लिए main reason को होता है? तो सबसे main reason जो है roads के damage होने का वह उने का वहां पर पानी का इकठ्ट हो जाना, पानी के इकठ्था होने से क्या होता है, वो पानी absorbed हो जाता है roads के अंदर, उसके बाद में वहां पे expansion process शुरू होता है, expansion process की वज़एस से क जो हमारी रोड्स हैं उनके अंदर दरारे आ जाती है और फटनी शुरू हो जाती है इसलिए जो ठहरा हुआ पानी है गतिहीन जल जो है वो एक में वज़ होती है जो रोड्स हैं उनके डामेज के अगले क्वेशन के दरफ बढ़ते हैं हमें एक ड्रग का नाम दिया है आपको से कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो मरी जुआना की नहीं है तो अगर आप ऑप्शन देखोंगे सिडेटिव तो सिडेटिव और हिपनोटिक यानि जिन ड्रग को खाने की वज़े से अगर आपको नींद आती है उन्हें हम सिडेटिव की फॉर्म में लीते हैं तो गांजा क एक प्रॉपर्टी है कि यह सिडेटिव होता है स्टिमलेंट का मतलब है जितने भी आपके फंक्शन नियूरॉंस या फिर में इंटल जितने भी आपके फंक्शन उनको यह एक्सिलेरेट कर देगा उनको यह बढ़ावा देगा हल्यूसिनेटिंग भी होती है जो मेरी को आपको दूर करने के लिए आप अगर किसी तरह की ड्रग लेते हो और उनसे ठीक होता है तो उनको हम कहते हैं अगला सवाल है अगला सवाल है इस टेरिलन नाम का पदार्थ हमारे पास है आपको बताना है कि वो किस तरह का फाइबर है तो टेरिलन जो है यह सिंत्रिक फाइबर है और सन्तेक भी कैसा है सिंत्रिक पॉलिस्टर का फाइबर यह एक यह अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम् वच इस नौत यूज़े अजार के रूप में इसे फिर थो यह फिय NaOH, इसको हम इस्तिमाल करते हैं, बेस की तरह potassium hydroxide को भी यूज करते हैं, calcium hydroxide को भी यूज करते हैं, ये सब जो हैं, इनकी properties ये basic होते हैं, लेकिन nitrogen hydroxide के आप बात करोगे, तो nitrogen hydroxide जो है भी वो nature में exist ही नहीं करता है, कभी-कभी जो है आपको मिलेगा कि ammonium hydroxide जो है, उसको अगर कोई आपको nitrogen hydroxide बोलता है, तो वो गलत है, सिर्फ nitrogen होने से हम इसको nitrogen hydroxide नहीं बोल सकते हैं, ये ammonia जब एक H ion gain कर लेता है, तब हम इसको ammonium hydroxide ये ammonia के साथ एक OE जुड़ने पर कहते हैं, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, option D, ये basic नहीं है और ये exist भी नहीं करता है, अगला सवाल है, the chemical used in embalming biological materials, यानि कि ऐसे बहुत सारे हमारे पास examples है, जैसे आपको कुछ bodies है, dead bodies preserve करनी हो, human की या, animal की या, इस तरह का आपको कोई भी preservation करना होगी, आपको बहुत सालों तक उसे store करके रखना है, तो आप वहाँ पे कुछ chemicals का use करते हैं, तो आप सबने सुना होगा, formalin जो है, उसका हम इस्तेमाल करते हैं, ऐसी चीजों को store करने के लिए, और उस process को हम क्या कहते हैं, embalming, shwalepan, और formalin के अंदर कौन सी दो चीज़ें होती हैं, formalin के अंदर हमारे पास एक formaldehyde होता है, और water होता है, यह fixed concentration में dissolved होते हैं, और आप अगर options देखोगे, तो आपको ऐसा ही option मिलेगा, पहला जो की है, formaldehyde in water, जो की in short क्या है, formalin, और उसी को हम use करते हैं, शwalepan के लिए, तो सही जवाब यहां कौन सा हो गया, option A, अगला सवाल है, dry ice के बारे में की dry ice से क्या समझते हैं, तो dry carbon dioxide जो है, उसे हम जानते हैं, dry ice के form में, अब आपके पास carbon dioxide के भी दो option है, कि क्या solid carbon dioxide को dry ice कहते हैं, या dry carbon dioxide gas, तो solid जो carbon dioxide है, उसे हम जानते हैं, dry ice के नाम से, इसलिए सही जवाब कौन सा हो गया, यहां पे, option D, अगला सवाल है, which one of the following is not the form of biocides, यानि नीचे जो आपको दिया हुआ है, उनमें से कौन ऐसा है, जिसको आप biocide की तरह use जो है, वो नहीं करते, तो biocides क्या होते हैं, biocides देखिए, या तो कोई chemical होते हैं, और अगर chemical नहीं है, तो कोई microorganisms होंगी, और ये क्या करेंगे, जैसे कोई microorganism मान लीजिए, उनकी वज़े से कोई disease हो रही है, या फिर उनकी concentration बहुत ज़ादा हो रही, वो किसी भी तरह से अगर नुफसान करते हैं, तो salt, iodine और sugar जो हैं, इनको हम biocides की तरह use कर सकते हैं, लेकिन जो bleach है, bleach या bleaching powder, उसे हम biocides की तरह इस्तिमाल नहीं करते हैं, उसमें ऐसी कोई property नहीं है, जिस वज़े से वो जो microorganisms हैं, उनको मार सके, या उनको disease करने से रोख सके, तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा, option D, अगला सवाल है, एक potato tuber, यानि आपके पास एक आलू है, उस आलू को आपने क्या क्या, उसको आपने दो parts में cut किया है, उसके बाद में आलू की surface को उपर करके, आपने उसके उपर दो drop डाले हैं, iodine के, और आगे क्या क्या है, placed on the cut surface of one of the halves, आगे पूशा गया है आपको कि कैसा color change आएगा, और अगर नहीं आएगा, तो क्यों नहीं आएगा, तो आप बात करें potato की, तो potato के अंदर starch present होता है, और starch के उपर जब कभी भी आप iodine की drops डालते हैं, तो वहाँ पे color change जो आता है, वो होता है blue black color, यानि अगर आपने जिस भी substance पे iodine डाला है, और अगर उसमें starch present है, तो उनका color change हो के कैसा हो जाएगा, blue या blue black का mixture हो जाएगा, तो उसी को हम क्या कहते है, iodine test, तो यहाँ पे क्या होता है, brown to blue black, brown क्यों, क्योंकि आपने जो iodine का solution डाला है, उसका actual color कैसा होता है, brown, तो इसलिए सही answer क्या होगा, option A, अगला सवाल है कि commercial waste lean है, जो आप इस्तेमाल करते हैं, उसको derive कहां से किया जा रहे, तो petroleum को जब हम derive करते हैं, तो उसमें जो last के products होते हैं, उनमें से एक product जो है, वो waste lean भी होता है, और सही जवाब इसका कौन सा है, petroleum, petroleum से हम derive करते हैं, waste lean को, अगला सवाल जो है, color imparted to the bunsen flame by strontium salt, ये एक तरह का flame है हमारा, इसके उपर हम अलग-अलग तरह के जो salts हैं, उनको रखते हैं, फिर जो flame के color में change आता है, उसको हम study कर दें, और वो कभी-कभी आप से questions में पूचा जा सकता है, जैसे आप से अभी पूचा गया है strontium के बारे में, तो strontium जो color आपको देगा in flame के उपर, वो ह जब आप कौन सा है, option D, और अगर आप बाकियों का भी जानना चाहें, अगर इसी तरह मान लेजरी है, यह strontium है, आपको हलका से change करके पूच लिया जाए, तो bluish green color जो है, वो आपको मिलेगा, copper के salt से, copper sulfate भी क्योंकि blue color का होता है, aqueous copper sulfate तो उससे आप याद रख सकते है जो apple green color है आपका, वो आपको मिलता है, barium से और जो brick red color है, इंट जैसा लाल या गाढ़ा लाल वो आपको मिलेगा, किस से? lithium से, लेकिन strontium का पूचा है, तो वो कौन सा है, crimson red अगला सवाल है कि जो tear gas है, जो आंसू gas है, उसको कभी-कभी police use करती है, जब बहुत जादा भीड हो जाती है, तो उस भीड को भगाने के लिए अब हमारा सवाल यह है कि वो जो tear gas है आंसू gas जो है उसके अंदर कौन सा element होता है तो उसके अंदर कौन होता है उसमें होता है क्लोरीन सही जब आप कौन सा होगा option B अगरे सवाल की तरफ चलते है इपसम सॉल्ट के बारे में पूछा है कि कहा यूज किया जाता है सबसे पहरे जान लेते हैं इपसम सॉल्ट का formula क्या है तो magnesium जो है magnesium का sulphate अगर आपके पास है तो magnesium के sulphate को हम क्या कहेंगे इपसम सॉल्ट अब इसके बहुत तरह के uses होते हैं हमारे पास जैसे इपसम सॉल्ट को हम use करते हैं हमारी बाड़ी को relax करने के लिए stress को कम करने के लिए भी use कर सकते हैं उसके अलावा अगर pain है cramps वगएरा है इन सब को ठीक करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और इसी तरह constipation की अगर किसी को problem है कबस की किसी को अगर दिक्कत है तो उसमें भी हम ipsum salt को use करते हैं इसलिए हम इसे क्या कहते हैं और जैसी मतलब ऐसा अगर कोई drug है जिससे constipation की problem ठीक हो रही हो या फिर वहाँ पे stools के अगर loosening हो रही हो उसे हम क चाहिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं rodenticide क्या है rodenticide क्या होते हैं जोतने भी जानवर होते हैं जो कुतर के खाते हैं जैसे कि चूहा है और चूहे की समान जो और animals हैं उनको include करते हैं हम किसमें rodents के अंदर उनके teeth की वज़े से उनमें teeth थोड़े से अलग होते हैं तो rodent क् चूहा क्या है एक pest है तो एक कीट है जो अगर हमारे फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है तो हम उनको बारेंगे न तो इसलिए rodenticide क्या है rodenticide है एक pesticide एक कीट नाशक का example है आगे है which one of the following is a micro element तो देखिए हमारी body में जुतने भी आपको अलग-अलग तरह के चीज़े मि हमारी body में जैसे हमारी body में कहा जाता है कि maximum percentage में आपको कौन मिलेगा oxygen उसके अलावा आपको hydrogen भी मिलता है आपको carbon भी मिलता है calcium भी oxygen hydrogen carbon calcium potassium कही तरह के आपको elements जो है वो मिलेंगे अब उनमें दो तरह के elements होते है macro elements और एक होते है micro जो जादा amount में मिलते हैं उन्हें हम क्या कहते है macro elements यानि की और जो कम amount में मिलते हैं उन्हें हम कहते है micro elements या फिर सूक्ष मतत्वर तो carbon hydrogen nitrogen oxygen carbon ये सब जो है ये तो है macro के example लेकिन जैसे chlorine है chlorine के लावा phosphorus वगेरा जो है वो macro में नहीं आते हैं तो सही जवाब इसका कौन सा होग option A जो है chlorine अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं brass के बारे में पूछा गया है कि brass किस किस का alloy है तो brass और bronze ये हमने पहले किसी एक lecture में साथ में discuss किया था कि दोनों के अंदर copper जो है वो तो common है लेकिन अगर आपको अगला पता करना है कि next कौन है तो जिसमें z आता है जिस word में उ brass किस का हमारा alloy हुआ किस किस का mission हुआ copper का और zinc का सही जवाब कौन सा है यहाँ पे option B अगला सवाल है कि जो rock salt है rock salt एक mineral है और इस mineral के अंदर आपको क्या मिलेगा potassium मिलेगा magnesium मिलेगा sodium मिलेगा या iron मिलेगा तो rock salt के अंदर आपको जो element मिलेगा वो है sodium तो सही जवाब कौन सा होगा यहाँ पे option C rock salt मानी same भना मगोगे अगला सवाल की तरफ चलते हैं which one of the following is not correctly made आपको बताना है कि इन में से कौन सा जो है वो गलत है पहला आपको दिया है hematite और copper क्या hematite और copper के बीच में कोई relation है क्या hematite copper का owe है नहीं hematite किस का owe है iron का owe है तो पहला option जो दिया है वो आपको गलत है अगला है बॉक्साइड और उलुमिनियम, तो हम सब जानते हैं, बॉक्साइड जो है, वह अलुमिनियम का ओर होता है, तो ठीक है इसी तरह मॉनाजाइड जो है, मॉनाजाइड के अंदर वैसे तो दो-तीन एलिमेंट के Mixture होते है फिर भी हम थोरियम जो है उसको monazide से extract कर सकते हैं तो यह option जो है वो भी सही है इसी तरह है हमारे पास pitch blend जो uranium का एक और है यू ओटू एक oxide है इससे हम uranium extract करते हैं तो यह option को छोड़ करके बाकि सारे option जो है उसमें सही और आपको दी हुई है और सही जो भी element हम extract करते हैं वो दिया हुआ है हमसे पूछा गया है गलत कौन है तो गलत कौन है यहाँ पे option A next is which one of the following is used for refrigeration यानी प्रशीतन के लिए निचे में से कौन सा उप्यों किया जाता है तो फ्रियोन जो है उसको हम as a refrigeration के लिए यूज करते हैं इसका formula क्या होता है CCL2F2 यानी कि methane के उपर हमने जो चार hydrogen थे उसको हमने डिस्प्लेस कर दिया है दो chlorine से और दो fluorine से और यह एक chlorofluoroparbon का example है तो सही answer कौन सा होगा यहाँ पर option C अगला सवाल है कि कौन सा जो नीचे से आपको नीचे से जो आपको options दिये हैं उनमें से किसका इस्तेमाल जो हम ethanol के denaturation के लिए करते हैं ethanol का denaturation उने पहले भी बात करी थी जैसे laboratories के अब अगेरा के अंदर जो ethanol होता था पह foratory purpose के लिए ही use किया जाए और उसको denature करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं हम करते हैं methyl alcohol का तो सही जवाब क्या होगा इसका option A अगले सवाल है अब आप पूछोगे कि brown sugar और sugar के अंदर क्या difference है तो brown sugar जो है उसका chemical formula जो है वो तो sugar की जैसा ही होता है C12H22O11 जो हमारा सुक्रोज का formula है लेकिन यह color में कैसा होता है brown होता है brown colored हम sugar को use नहीं करेंगे इसलिए हम उसको decolorize करेंगे उसका जो color है उसको निका जालेंगे और उसके लिए हम जिस charcoal का इस्तेमाल करते है वो होता है हमारा animal charcoal कौंसा होता है animal charcoal तो सही जवाब यहाँ पर कौंसा होगा option C अगला सवाल देखते हैं the fungus which is used in alcohol industry यह एक fungus है एक तरह का हमारे पास कवक है जिसे हम alcohol industry में use कर सकते हैं तो वो कौंसा है yeast जो आपका chemical है उसमें आप क्या करते हैं yeast में जाइम होता है जिसे हम कहते हैं zymase zymase की वज़े से वहाँ chemical reaction होती है जिसमें finally ethyl alcohol का formation होता है ethyl alcohol क्या है एक तरह की alcohol तो हम इस enzyme को और इस cover को इस्तिमाल कर सकते हमारे industries के अंदर जिससे हमें alcohol का formation कर लेंगे इसलिए आपे सही जवाब कौंसा होगा option C जो भी है yeast खमीर अगला सवाल है गोल्ड जो है वो किसमें dissolve होगा तो गोल्ड ना hydrochloric acid में dissolve होगा ना nitric acid में dissolve होगा पर दोनों के combination में dissolve हो जाएगा 1 is to 3 का जो concentrated combination है जिसे हम क्या कहते हैं aquaragia तो सही जवाब कौंसा होगा इसका option C अगला सवाल है how will you define the process of vulcanization vulcanization की process को आप कैसे define करोगे तो vulcanization process जो थी उसमें हम उसको हम करते हैं जो natural rubber है उसकी जो properties है उनमें कुछ additional properties, strength वगएरा को add करने के लिए natural rubber के अंदर जब हम sulfur को add करते हैं और sulfur के साथ में हम एक चीज़ और add करते हैं जो है letharge अब letharge का formula भी आपको पता होना चाहिए letharge is lead का oxide तो यह जो पूरी process है इसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं vulcanization तो यह butane के उपर हम नहीं कर रहे हैं हम natural rubber पर कर रहे हैं जो butane का polymer तो नहीं है और propane का भी नहीं है some of plastic formed plastic के भी कोई बात नहीं है vulcanization अगर आपको याद है तो आपको दो चीज़े जरूर याद होंगी पहला rubber और दूसरा sulfur यानि सही जब आप क्या होगा sample of rubber mixed with sulfur and letharge अगर आपको letharge के बारे में नहीं भी पता है तो भी आप यह question जो है आसानी से सही कर सकते हैं अगला सवाल है among the following the hardest metal metal is sorry तो जो hardest metal I'm really sorry जो hardest metal है वो होता है tungsten इसे लिए correct answer कौन सा होगा option D gold iron और platinum जो है यह noble metals के category में आते हैं these are not hard hardest तो नहीं है at least next question is NBR क्या है NBR जो हमारा N rubber या फिर N-buna जो होता है एक rubber का form है N-buna S-buna 2 हमने पढ़े हैं उसी तरह हम उसी को और नाम देते हैं जो कि NBR और NBR क्या है NBR is acrylonitrile butadiene rubber तो इसे हम क्या कहेंगे natural acrylonitrile butadiene rubber ये एक natural rubber का example है तो सही option है यहाँ पर क्या हो गया option B next is the main source of naphthalene naphthalene जो है उसका main source होता है कोलता तो correct जवाब यहाँ पर क्या होगा option C अगला सवाल है most commonly used rodenticides rodenticides के हमने थोड़े देर पहले भी बात करी थी लेकिन पूछा है कि rodenticides जो है उनमें हम कौनसी property का use करते या फिर उनका nature कैस तरह की प्रकृती होती है उनकी तो जो rodenticides हम use करते हैं वो हम use करते हैं anti-coagulant यान यह जो coagulation है उस coagulation process को नहीं होने देंगे जिससे जो है blood flow अगरा नहीं रुकेगा या तो internal breeding होगी या इस तरह से हम property जो use करेंगी वो क्या है anti-coagulant तो सही जवाब क्या है इसका option C अगले सवाल की बात करते हैं अगला सवाल है which one of the following compounds is not ionic in nature आपको बताना है कि कौन सा compound जो है जिस ionic नहीं है यानि कौन से में ionic bond नहीं है ionic bond usually होता है एक cation और एक anion के बीच में lithium chloride अगर आप देखोगे तो lithium पे positive charge है chloride Cl minus जो हमारा anion है और इन दोनों के बीच में एक ionic bond है ammonium chloride इसी तरह अगर आप देखोगे ammonium chloride है NH4 plus और chloride minus के बीच का ion calcium chloride है calcium plus 2 और calcium plus 2 के साथ में 2 chloride का bond जिन पे दोनों पे negative charge है तो ये तीनों examples जो थे वो तो किसके थे ionic bond के लेकिन जो carbon tetra chloride है CCl4 ये एक ionic bond का example ना होकर के covalent compound है तो सही जवाब इसका क्या होगा option D next जो question है वो है when lime juice is dropped on baking soda brisk effervescence takes place because the gas involved is lime juice को और आपने baking soda के अंदर जब डालते हैं तो वहाँ पे एक तरह की gas produce होती है gas या फिर वहाँ बुदबुदाहट होने लगती है तो obviously वहाँ कोई gas के bubbles ही है जो निकल रहे हैं तो वो कौन सी gas होती है तो carbon dioxide gas जो है उसका formation होता है ये पूरी process जो आपको explain करी हुए है उसके अंदर जो gas है वो कौन है carbon dioxide CO2 तो सही जवाब है हमारा option A sorry option C अगला जो सवाल है वो है which of the following is used in clean oxidation यानी switch oxygen के लिए आप कौन सा जो है नीचे जो compounds या फिर जो भी दिये हों उसमें से use करेंगे तो clean oxidation में क्या होता है usually जैसे किसी तरह का अगर आपको कोई paint remove करना हो surface के उपर से या फिर उसी substance के कोई oxides वगरा हो इन सब को remove करना हो तो आप उस process को कहेंगे clean oxidation और इसके लिए हम use करते है hydrogen per oxide और वो भी कैसा aqueous form में H2O2 तो सही जवाब क्या है option C which is aqueous hydrogen per oxide solder metal पूशा गया है अगला आपको की solder metal जो है वो किस-किस का alloy होता है solder metal क्या है जो metal के अलग-अलग टुकडे हैं मालने उनको आपको joint करना है soldering करनी है तो उसके लिए आप जो मिश्रधादू का इस्तेमाल करते हैं उसे हम solder metal कहते हैं आपको उसका बताना है कि हम उनमें कौन-कौन से दो elements है उनका mixture use करते हैं तो हम use करते हैं उसमें lead को और tin को तो सही जवाब इसका कौन सा है option A अगला सवाल है कि आपको electroplating करनी है gold की तो electrolyte आप कौन सा इस्तेमाल करेंगे तो electrolyte आप इस्तेमाल करोगे gold का क्यों क्यों क्योंकि जो आपका anod होगा anod के उपर आप जो impure gold लोगे वो impure gold पहले solution में आएगा और solution के बाद में जाकर होगे वो cathode में deposit होगा जिसको आप electroplating कहोगे तो इसके लिए जो आप electrolyte यूज़ करोगे बेच में उसमें भी जो gold है वो present होना चाहिए तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे gold का sulfate AgSO4 हम यूज़ करेंगे gold के sulfate को it's AU okay so correct answer is option C next question है वो है the acid present in red ants जो लाज़ चींटियां है जो आपको खा जाती है उस वक्त आपको redness होती है swelling आ जाती है तो उनके अंतर पूछा कहा है कि कौन सा acid present होता है तो formic acid present होता है ants के अंदर HCOOH जो कि simplest carboxylic acid है तो सही answer कौन सा है इसका option D अगरा जो सवाल है पूछा है कि कौन सा metal है जो bauxite से extract किया जाता है तो bauxite aluminium का एक main ore है तो हम aluminium को extract करेंगे bauxite से correct answer is option D next is pH value between 6.5 to 7.5 makes the soil तो pH की जो range होती है वो हम शुरू करते हैं 1 से 14 तक और उसमें जो 7 value होती है उसको हम consider करते है neutral 7 से पहले की जदनी भी values है वो acidic है और 7 की बाद की जदनी भी values है वो कैसी है basic तो आपको बताया है 0.5 आपको पहले दिया है और 0.5 बाद में दिया गया यानि यह range जो है वो आपको बताई गई है soil के pH की तो अगर आप इसके mid value अगर आप लेना चाहा हो तो आपको वो कितने मिलेगी 7 मिलेगी तो 7 को हम कौन सी category में डालेंगे हम उसको neutral में add करेंगे तो इसका सही जवाब कौन सा होगा option B अगला सवाल है which of the following indicator is used in determination of hardness of water जो पानी है पानी की कठोरता को अगर आपको देखना हो तो हम उसके लिए EBT यूज करते है acid और basis की reactions होती है और उनमें salt formation होता है लेकिन यहाँ पे हमें hardness का पता करना है तो हम उसमें किसको use करेंगे EBT तो correct answer इसका क्या है option A अगला question है the wire of flash bulb flash bulb जो उसके wire हम बनाया जाते है magnesium से flash bulb is different तो आप इस तरह के जो सवाल है उसको ध्यान से पड़े electric bulb अगर आपको पूछा जाते है तो उसमें हम जवाब देते है nichrome wire तो यहाँ पे correct answer कौन सा है magnesium next question है the colored discharge tubes for the advertisement mainly contained जो colored tubes होती है विग्यापन के अंदर जो आपको रंजित विसर्जन नलिकाओं का इस्तिमाल किया जाते है उसमें पूछा है कौन सी gas जो है वो उनमें present होती है तो neon gas जो है उसका इस्तिमाल किया जाता है जो हमारे advertisement वाले colored discharge tubes होते हैं उनमें सही answer कौन सा होगा इसका option D अगला सवाल है कि जो muscle fatigue है is caused by the accumulation of muscle fatigue में क्या होता है जो थकान होती है आप बहुत जादा exercise करते हो बहुत जादा workout करते हो उसके बाद में आपकी muscles में बहुत pain होता है वो pain क्यों होता है क्योंकि जब आप बहुत exercise करते हो तो body में जितना भी oxygen है उसका पूरे का consumption हो चुका है यानि कि अब body में बिल्कुल oxygen present नहीं है जितना आप respire कर रहे हो आपके सिर्फ normal जो demands है उनको ही complete कर पा रहा है तो इस time पे हमारी body में होता है anaerobic respiration यानि कि जो oxygen की absence में होता है वो respiration और इसमें जो products बनते हैं वो होता है lactic acid और lactic acid की deposition से हमारी जो muscles है वो sore हो जाती है और उनमें pain होता है उनमें fatigue होता है तो correct answer कौन सा होगा इसका option B जो की है lactic acid अगला सवाल है वो है what is the most common salt in sea water सबसे common salt sea water में कौन सा है NaCl जो table salt है वो सबसे commonly मिलता है sea water में तो correct answer कौन सा होगा इसका option C sodium chloride अगला सवाल है कि जब quick lime को water में add करते हैं तो क्या reaction होती है तो quick lime सबसे पहले calcium oxide quick lime है उसके अंदर जब आप water अड़ करोगे तो बहुत vigorous reaction होती है उसके अंदर बहुत जादा amount में heat जो है वो release होती है और किसका formation होता है calcium hydroxide का जो क्या है slake relyme calcium oxide क्या है quick lime और Calcium Hydroxide क्या है? Slake Reliant अब आपका जो question था वो उसमें बात हो रही थी heat कीगी या वो liberate होगी absorbed होगी तो बहुत energetic reaction है यहाँ पर heat जो है वो liberate होती है heat जो है वो मुक्त होती है release होती है last question जो आज का है वो है the number of neutrons present in an element having mass number 226 and atomic number 88 तो मान लीज़े आपके पास कोई element है x जिसका atomic number 88 आपको बताया गया है और उसका mass number है 226 तो हम neutrons का number कैसे calculate करेंगे जिसका atomic mass है उनमें से हम subtract करेंगे उसके atomic number को यानि 226 को subtract करेंगे हम 88 से तो जो answer आपका आएगा यहाँ पे वो होगा 138 और अगर इसी question में आपको number of protons पूछे जाएंगे तो वो किसके equal होंगे atomic number के यानि कि वो कितने होंगे 88 तो इस question का सही answer कौन सा होगा 138 number of neutrons पहला सवाल जो आपकी screen पर display हो गया होगा वो है which among the following is a covalent compound आपको बताना है कि आपको जो options दिये हुए है उनमें से कौन सा जो है वो ही covalent compound है तो चलिए हम one by one सारे options देख लेते हैं सबसे पहला आपके पास क्या है calcium chloride जो क्या होता है CACl2 हम सब जानते हैं ये एक ionic compound ये जिसमें calcium का charge plus 2 है वो cation की तरह add करता है और इसी तरह chlorine जो है वो क्या है minus one और वो anine की तरह add करता है तो calcium chloride जो है वो एक covalent compound का example क्या है नहीं है तो पहला option गलत है second option की तरफ चलते है second है magnesium chloride फिर sodium chloride तो अगर ये सारे आप देखोगे तो वो alkali और alkaline metals जो है उनहीं को लिया हुआ है और उनके जो है hyalides के साथ में आपको salts दिये हुए है तो ये सारे जो है ये ionic compounds है लेकिन जो carbon tetra chloride है CCL4 ये एक covalent compound है ये एक ionic compound जो है वो नहीं है तो सही जवाब कौन सा होगा option D चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ दूसरा सवाल है कि gamaxane, DDT और bleaching powder जो है ये किसके compound है अब मान लीचे आपको नहीं पता आपने कभी नहीं सुना gamaxane के बारे में DDT जो है वो आपने सुना है पर आपको confirm नहीं है कि वो किसका compound है लेकिन bleaching powder के बारे में तो हम जानते है ना कि bleaching powder किसका compound होता है chlorine का तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा option A आप इसको search कर सकते है अगर आपको जादा information चाहिए तो DDT और gamaxane जो है इन दोनों के अंदर भी हमारे chloridines जो है वो present होते है अगला जो question है वो है combustion of a candle combustion यानि कि आप उसको oxygen की complete presence में यानि कि वो तो आगे की चीज़ है किसी भी substance को जलाने की जो reactions होती है अगर हम normal बात करें से हम combustion कहते है तो candle का combustion क्या होगा यह एक exothermic reaction है अब आप पूछेने कि exothermic और endothermic या फिर उश्मा सोशी और उस्मा क्षेप सी इनमें आपको क्या difference है तो जो exothermic reactions होती है उनमें जो energy होती है वो release होती है और इसी तरह जो endothermic है यानि कि इनको energy की जरूरत है तो यह क्या करेंगे यहाँ पे energy जो है वो क्या होगी absorb होगी और जो combustion reactions है उनमें क्या होता है उनमें energy जो है वो release होती है तो यह example है किसका exothermic reactions का तो correct option कौन सा हुआ option D अगले सवाल की तरफ चलते हैं which of the following property is not of the ionic compound अब आपको options दी हुए इनने से आपको बताना है कि ionic yogic जो है उनकी property कौन सी नहीं है आपको यहाँ focus क्या करना है एक ionic compound के उपर करना है और दूसरा not के उपर तो आपको दिया गया है कि यह water में soluble होते है कि यह पाने में घुल जाते है तो आप ionic compound के नाम पर NACL को याद कर लिए एक पार तो आप भी बताएगे मुझे कि NACL water में soluble होता है या नहीं होता है तो NACL जो है वो water में soluble होता है तो पहला जो है वो सही है दूसरा है कि इनके high melting और boiling point होते है तो इनके boiling point और melting point भी हाई होते है यह भी सही option है अगला है कि इनके electric conductivity होती है solid state के अदर है अब दो चीज़े आते हैं जो आइने कलपाउं के बार में आप याद रखें कि electric conductivity जो है इनकी विद्युक चालकता जो है वो इनके कब होती है वो तभी होगी जब या तो यह molten state में होगी molten मतलब कि क्या पिघली हुई अवस्था के अंदर होगी या फिर क्या होगा जैसे आपने नमक को है पानी में भूल दिया है उसका तो वो क्या हुई उसके liquid state हुई तो उस state के अंदर भी उसमें चालकता होगी लेकिन ठोस अवस्था में कोई भी चालकता जो है वो नहीं होगी तो गलत option कौन सा हुआ यहाँ पे option जो C है अगले सवाल की तरफ चलते हैं आपको पूछा है carbon का percentage cast iron के अंदर तो यह सारे हम बात कर चुके हैं cast iron में, raw iron में, steel के अंदर तो अगर आप पूछेंगे मुझसे कि कितना percentage होता है cast iron में, carbon का तो वो कितना होगा? 3-5% तो सही answer कौन सा है? इसका option D इसलिए तरह अगला सवाल है कि cement containing excess amount of lime cement की भी हम काफी सारे question कर चुके हैं लेकिन अब आपको एक situation दी हुई है कि मान लीजिए कि जो cement है उसमें जो चूना है उसका amount जो है वो अधिक है तो अगर अधिक होगा तो क्या होगा? तो हमें settling की बाद करी थी कि जब जो cement है वो फो सवस्ता में आ जाती है जब वो बहुत मजबूत हो जाती है तब हम उसे क्या कहते है? और अगर जो है lime की concentration वो जादा हुई वो जादा होगी तो क्या होगा? setting होने के बाद में उसमें दरारे पढ़ जाएंगे ठीक है? तो सही answer इसका कौन सा होगा? कि cracks आ जाएंगे उसमें या फिर दरारे पढ़ जाएंगे वो जादा strong नहीं होगा cracks होगे मतलब कि जो हमारा aim था जो मजबूत फोस बनाने का था वो तो बीच में दरारे आ गई तो obviously कुछ explain करने की ज़रूरत ही नहीं है अगले सवार के तरफ पढ़ते हैं अगला सवार आप से पूछा है कि proton क्या होता है? तो proton एक positive charge particle है हम यह पढ़ते हैं और अगर हम बात करें तो नुक्लियस के अंदर यह present होता है अब हम जो है options देख लेते हैं कि options में हमें क्या क्या बताया है तो पहला option जो है the ionized hydrogen molecule अब hydrogen की आप अगर बात करोगी तो hydrogen होता है one and one यानि इसमें तो proton का number एक ही है उसको भी अगर आपने ionize कर दिया है यानि इसमें electron भी एक है proton भी एक है तो आप बताईए ionize करने के बाद में क्या एक hydrogen molecule को हम proton कह सकते हैं या फिर जो nucleus है hydrogen atom का उसी को हम proton कहेंगे क्योंकि helium को तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि helium के अंदर जो protons का number है वो कितना है इन दो हैं हम सब जानते हैं तो helium तो नहीं होगा the positive counterpart of electron तो आपको इन में से अब एक option जो है वो choose करना है तो जो nucleus है hydrogen atom का उसे हम क्या कहेंगे proton कहेंगे तो सही answer इसमें से क्या होगा option C positive counterpart जो electron का होता है वो proton नहीं होता है वो कौन होता है positron होता है तो इसमें आपको जो है वो confused नहीं होना है सही answer हम आपको बता चुके हैं अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं यानि आपके पास एक कोई solution है उसके आपको acidity test करनी है तो आप किसे use करेंगे तो acidity के लिए हम कौन सा ऐसा अगला सवाल है कि आपको washing soda जो है यहां पर आपको washing soda बोलते ही washing soda वेकिंग soda दोनों याद आज़ना शाहिए यह मैं फिर से revise नहीं करवाऊंगे आपको washing soda का जो chemical formula है वो है Na2CO3.10H2O जो कि इसका सही answer भी है अगला जो question है वो है hydrochloric acid is also known आपको बताना है कि hydrochloric acid का कोई और नाम भी है क्या तो garlic acid, picric acid, muriatic acid, chloric acid इन सब में से hydrochloric acid का जो दूसरा एक और नाम अगर आप बताओगे वो कौन सा होगा? muriatic acid, picric acid तो एक benzene की उपर अलग-अलग 3 nitrogen की groups होते हैं तब जो बनता हुसे हम कहते है, picric acid, hydrochloric acid जो हो, picric acid नहीं है तो सही जवाब यहाँ पे है, option C अगला सवाल आपको पूछा है कि जो back-on light होती है, stump light होती है उनमें कौन सी accrea gas जो है, उसका इस्तिमाल किया जाता है तो सारी आपको options में जो देवी है, वो accrea gas नहीं, krypton है, argon है, helium है, neon है तो अब आप मुझसे पूछेंगे कि आप बताइए हमें कि कौन सी gas यूज की जाती है तो यहां पे जो है हम ऐसी light या फिर ऐसी inert gas का इस्तिमाल करेंगे, जो क्या करेंगे जैसे धुंद आती है बहुत सारे areas के अंदर, तो जो light की ray है उसको जो धुंद है उसको भी penetrate करके जाना है तो यानि कि वो बहुत लंबी-लंबी दूरिया जो है वो तैय कर सके और जो है जैसे कुछ धुंद हुआ, धुआ हुआ, इन सब में उस पर कोई भी फरक ना पड़े तो ऐसा अगर आप मैंसे एक option पूछते हैं इन में से तो वो कौन सा होगा? वो है हमारा neon इसलिए सही जब आप कौन सा हो जाएगा? Neon यानि की option में अगला सवाल है आपसे पूछा है कि copper की refining कैसे करी जाती है? Refining या purification जो है उसमें क्या होता है? आप उसकी impurities जो है उसको remove करके pure copper जो है वो आपको extract कर रहा है अब सवाल है कि refining कैसे करते हैं तो इसके refining होती है electrolysis से अब electrolysis में होई cathode होगा, anode होगा तो cathode की उपर क्या होगा? copper का deposition होगा तो cathode को हम क्या बनाएंगे? pure copper की बनाएंगे इसी तरह anode को हम impure copper का बनाएंगे क्योंकि impurity सारी जो है वो नेचे जो electrolyte है उसमें चली जाएंगी और जो copper है सारा वो जाके cathode पर deposit हो जाएगा तो सही जवाब यहां पर कौन सा है? option C अगला सवाल है which of the following metals occur in free state? कौन से metal है जो free state में exist करते हैं तो वो metals जो free state में exist करते हैं वैसे तो बहुत सारे होता है पर हमेशे याद रखने और जो nature में जादा amounts में मिलता है वो कौन कौन से है वो है copper है, silver है, gold है और platinum है तो यहां पर आपको कौन सा मिल रहा है options में? option A जो कि क्या है copper है अगला सवाल है which one of the following is used as a preservative for foodstuff? preservative जो है foodstuff के लिए यानि कि हमारा जो भी खाने का सामान है उससे हमें अगर कई दिनों तक store करके रखना है तो उसके अंदर हम ऐसी कौन सी चीज़ आड़ कर दे कि वो हमारे काम जादा आ सकी तो sodium benzoid जो है यानि आपका option A जो है इससे हम use करते हैं एक preservative की तरह चलते हैं अगले question की तरह जो है the element with highest first ionization energy ionization energy है कि आप या तो इसको इस तरह से समर सकते हैं जैसे कि helium है helium के अंदर helium का electronic configuration कितना है दो और चांट यानि कि अगर आप इसको helium का nucleus मानते हो तो इसके जो first shell है जो कौन से होती है one is उसमें maximum कितने electron आ सकते हैं दो electron तो इसमें दो electron है दो maximum है और जो पहली shell होती है उसके nucleus से जो दूरी होती है वो सबसे कम होती है तो जो attraction force लगेगा nucleus के और electron के बीच में वो सबसे जादा होगा तो यहां पर अगर आप यह electron निकालना चाहो या फिर इसमें एक और electron add करना चाहो तो वो बहुत ही मुश्किल होगा इसलिए helium जो है उसके अंदर first ionization energy बहुत ही जादा होती है तो correct answer कौन सा होगा option A जोगे क्या है hydrogen sorry not option A गलती से बता दिया मैंने सही answer क्या है option B जोगी है helium बाकि आप अगर hydrogen देखते हो lithium देखते हो sodium देखते हो तो इनमें बाहर वाली shell में एक electron present है तो वो तो आसमाने से एक और electron का ले लेगा अगला सवाल जो है वो carbon dioxide के बारे में कि carbon dioxide का एक reducing agent की तरह आप करता है oxidizing, dehydrating या bleaching agent तो carbon dioxide की tendency क्या होती है कि यह usually जो है वैसे तो reactions पर depend करता है लेकिन carbon dioxide reducing agent की तरह आप करता है तो सही answer यहाँ पे कौन सा होगा option A अगला सवाल है which of the following is a regenerated fiber यानि की पुनर निर्मित रेशे का उदाहरन कौन सा है पुनर निर्मित रेशे क्या होते है जैसे कि जो हमारा normal या फिर natural रेशा हमारे पास है वो कौन सा है cellulose मान लेजी अब आपने क्या किया cellulose के साथ में आपने कुछ chemicals को mix कर दिया और उन chemicals क करने के बाद में आपने कोई और रेशा बनाया आपने कोई और फाइबर को फॉर्म किया है तो इस फाइबर को हम क्या कहेंगे regenerated fiber और teralyn, rayon, nylon और silk में से rayon जो है example किसका है regenerated fiber का अगला सवाल है the resources which can be used continuously year after year are called यानि कि आपको ऐसे संसाधन का नाम बताना है जो उनका नहीं होंगे तो वह कौन से है हम सब जानते है जो renewable है यानि कि जिनका नवी करनी या जो नवी करनी है यानि कि उनमें हमें कुछ नहीं करना है वो अपने आप जो है renew होते रहते हैं तो सही जवाब कौन सा है यहां पे सही जवाब है option D अगले सवाल है कि जो refrigerator's है आपके जो अब low temperature होने पर क्या होता है एक चीज होती है enzymes नाम के आप सबने सुना होगा enzymes के बारे में जितनी भी हमारी chemical reactions होती है वो enzymes के बज़े से होती है अब enzymes यह है इनको एक particular temperature की range चाहिए होती है काम करने के लिए लेकिन हमने फ्रिज में रखे क्या किया उसका temperature कम कर दिया तो enzymes ने क्या किया इन्होंने अपना काम करना बंद कर दिया तो कोई भी reaction है जैसे कि जो फल के सडने की reaction है या फिर कोई bacteria जो है वो अगर उन पर grow करे वो reaction है तो वो सारी reactions है वो क्या है वो नहीं हो पाती है इसी दिये low temperature पे जो खाना है वो खराब नहीं होगा लो टेंपरेशर पे क्या होगा बैक्टेरिया मोल्स मतलब इस्ट वगएरा कवक वगएरा यह सब inactive हो जाते हैं क्यों क्योंकि उनके enzymes जोंको हमने inactive कर दिया तो सही आंस stainless steel के अंदर हम क्या करते हैं हम iron जो है उसके साथ में chromium और जो nickel है उसको mix कर देते हैं इनको impurities ने इनको हमने जान बूच कर mix किया है क्योंकि steel जो उसमें हमें थोड़ी अलग property जो यह iron से जो है उसको हमें अलग बनाना है तो कौन सा जो element है वो उसमें नहीं है वो कौन होग अगला सवाल है वो है select the one which is not a mixture आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है वो एक mixture नहीं है जो एक mixture नहीं है air जो है सब जानते हैं मिश्रन है उसमें carbon dioxide present है nitrogen present है water vapors present है dust present है बहुत साथी शीज़े present है इसी तरह gasoline gasoline अगरा बात करोगी तो hydrocarbons जो है उनका mixture होता है hydrocarbons मतलब जो carbon और hydrogen की compounds होते हैं इसी तरह LPG जो LPG भी hydrocarbons का mixture है जिसमें हम कहते हैं कि butane और जो propane है वो बहुत जादा concentrations में मिलते हैं लेकिन जो distilled water है वो pure water होता है यानि कि ये एक compound है एक mixture नहीं है तो सही answer कौन सा होगा इसका option अगला सवाल है ionic compounds are soluble in यानि कि ionic compounds किसमें soluble होते है हमने शुरू में भी बात करी थी कि water में soluble होते है water में जाने के बाद में क्या हो जाएगा ये अपने ions में dissociate हो जाएगे जैसे कि na plus और cl minus क्योंकि अब यहाँ पे दोनों charge प्रेसेंट है तो हम क्या कह सकते हैं कि ये dissolve होने के बाद में polar polarity provide करवा देते हैं मतलब दो अलग- तो सही answer इसमें क्या होगा option D जो है water अगला mercury के बारे में बताना है mercury क्या है एक liquid metal है और liquid non-metal कौन है आप पता दे मुझे यहाँ पे comments के अंदर के liquid non-metal कौन है mercury तो मैंने बता दिया है अगले सवाल के तरफ चलते हैं आपसे पूछा है कि spirit जो है वो जैसी हमारे body की contact में आत है तो थोड़ी दिर के बाद में आपको क्या होगा वहाँ पे cool sensation यानी शीतल अनुफ़ होगा अब क्या होता है माननीचे आपने जो spirit है वो लगाई है आपके हाथ की ओपर तो क्या होगा जो spirit है वो क्या करती है जो energy है जो आपके हाथ में बॉड़ी पे जहां कही भी आपन तो खुद तो स्पिरिट क्या हो गई उडगई वेबर बन गई उसके लेकिन क्योंकि इसने आप इस सतर से एनर्जी को एब्सॉर्ब कर लिया था तो यहां पे एनर्जी अब क्या है अब यहां पे एनर्जी जो है वो कम है तो आपको कैसा अनुबव होगा आपको थोड़ा- ठंडा या फिर शीतल अनुबव होगा तो सही आंसर इसका कहा है कि यह highly volatile है बेहत वाश्पसील है अगला सवाल है कि ताज महल जो है आपने सुना होगा कि जो संग मर्मर पत्थर है ताज महल का वो काला पढ़ता जा रहा है ऐसा क्यों है क्योंकि ताज महल के किनारे जो है यमुना नदी है और यमुना नदी के ऊपर यानि की जैसे जो हमारा नदी है उसके साइज में बहुत सारी इंडिस्ट्री सेट अप होते हैं तो उन इंडिस्ट्री की वजह से उस एट्मोस्फेर में सलफर के ऑकसाइड और नाइट्रोजन की ऑकसाइड जो है बहुत जाद पत्थर है उस पे थोड़ी ब्लाकनिंग हो गई है तो सही आंसर इसका कौन सा है option भी अगला सवाल है the unit of ionic product of water is तो अगला सवाल है वो क्या है अगला सवाल है कि molarity की आपको unit बताने तो molarity की बात हमने क्या करे थी molarity हमने कहा था moles per liter जिसकी भी आपको molarity बता करने है उसका आपको moles लिखने है और इसके liter लिखने है तो आप इसको कैसे लिखोगे mole, mole की आपने मैंने कोई square नहीं लगाए कोई cube नहीं लगाए तो mole की power कितनी है 1 और liter क्योंकि नीचे है तो अगर आप इसको ऊपर लिखना चाहेंगे तो हम इससे कैसे लिखेंगे की liter – 1 यानि कि यह denominator में है तो सही जवाब देख लेखेंगे कौन सा है इसका सही जवाब है और अगला सवाल है अगला सवाल है तो प्रचूर मात्रा में पाई जाने वाले Utmospheric Air कौन सी है? Nitrogen अगर सवाल की तरफ चलते हैं कि जतनी भी Noble Gases है क्या वो colorless होती है क्या वो orderless होती है या वो दोनों ही उनमे color भी नहीं होता है order भी नहीं होता है तो Noble Gases जो हे उनके बारे में क्या पढ़ते हैं किसी के साथ भी reaction नहीं दिखाती है मतलब बहुत limited reactions है अगर है तो भी क्योंकि xenon के कुछ compounds वगएर आप discover हो रहे हैं तो ये इन में कोई रंग नहीं होता है ये रंग हीन होती है इन में कोई महक नहीं होती है ये गंद हीन होती है तो सही जब आप क्या होगा इसका option C अगला सवाल है chemical name of bleaching powder bleaching powder जो है उसका chemical formula मैं आपको पूछू तो आप मेंशे क्या बताओगे C-A-O-C-L-2 और इसको हम क्या बोलेंगे calcium hypochlorite तो सही answer क्या है इसका option B अगला सवाल है कि alcoholic group है उसको अगर आपको identify करना है तो alcoholic group जो है उसको आप कैसे identify करोगे अब यहाँ पर आपके पास आपको options दिये हो है tall and reagent test tall and reagent आपको कब कामा था जब आपको aldehyde group test करना हो लेकिन सवाल में क्या पूछा है alcoholic और aldehyde के इलावा जिनमें alpha hydrogen वाले ketones हो ठीक है esterification test में ester का formation होता है जिसमें alcohol involved तो होगा उसमें क्या होगा alcohol होगा alcohol के साथ में क्या होगा carboxylic acid होगा और इनकी वज़े से एक ester बनेगा जो fruit smelling होगी पर उनसे हमें यह नहीं पता चलेगा कि मतलब हम इसको जो है identification के लिए use नहीं कर सकते इस test में alcohol तो use हो रहा है लेकिन जो fecl3 है fecl3 test है उसको हम use करते हैं किसके लिए यहां पे थोड़ी सी typing error है अगली बार से ऐसा आपको नहीं देखने को मिलेगा यह fecl3 जो हम use करते हैं alcohol group को identify करने के लिए तो सही जवाब कौन सा हो गया option number 3 यानि option number C अगला है कि pollutant from motor car exhaust that causes mental diseases आपको ऐसा pollutant बताना है ऐसा प्रदूशक बताना है जिसकी वज़े से क्या होगा आपको mental disorders जो हो सकते हैं तो आपको आपको कौन सा बताया था ऐसा pollutant है lead यानि की C सा तो सही जवाब इसमें क्या होगा option A अगला सवाल है the total energy of revolving electron in an atom यानि हम सब जानते हैं कि एक atom है उसमें एक nucleus है center में और उसके बाहर जो electrons है वो regular जो है वो घोम रहे है तो यहां बात हो रही है इस electron घोमने वाले electron के और इस nucleus के इनकी total energy की तो total energy के अगर आप बात करोगी तो यह total energy जो है और उन में से भी आपको पुछे है electron की sorry तो electron की energy जो है वो positive नहीं हो सकती क्यों? क्योंकि positive energy जो है हम उसे हम nucleus की मानते है nucleus है भी positive charges में protons है और जो electrons है उनकी भी energy अगर positive हो गई तो दो positive positive यानि same charges जो क्या करते है repel करते है और हम क्या चाहते है कि वो एक atom की form में रहे तो उसके लिए electron की energy को negative ही होना पड़ेगा cannot be negative जो है तो गलत होगा अब उचा I can have the value above zero अब negative है तो negative को तो हम zero से कम में ही consider करते है न आगे है can never be positive positive कभी नहीं हो सती ये बार ठीक है will always be positive ये तो गलत है सही चवाब आप कौन से दोगे इसका option C आगे है the credit for the discovery of transuranic elements transuranic elements क्या होते है यानि इसमें आपको लग रहा होगा थोड़ा सा कि uranium का कुछ सिक्र है तो uranium की बाद में जिन का discovery हुई थे अगला है oil of vitriol जो हो किसे कहते हैं तो oil of vitriol जो हो कहते है nitric, sulfuric, hydrochloric या phosphoric, sulfuric acid जो है उसे oil of vitriol भी कहा जाता है आगे है कि जो domestic cooking gas है domestic उसमें mostly क्या होता है तो पहले जो हमने पढ़ा था उसमें हमने पढ़ा था कि उसमें butane और propane होता है अब इस तरह के तो options नहीं हो तो क्या करें तो हमने जो बात करी थी butane और propane की उसमें भी हमने पढ़ा था कि butane की concentration जाता होती है अब आपको ये देखना है कि butane जो है वो किस तरह से आपको मिलेगा तो आप याद करिए LPG L क्या होता है उसमें L होता है liquefied यानि यहाँ पे जो hydrocarbons present है वो कैसे हैं वो liquid state में तो यह कहना गलत तो नहीं होगा कि liquefied, butane और isobutane इसमें present होते हैं तो यह जो है यही option यहाँ पे सही है अगर आपको में ध्यान भी देंगे तो methane और ethane था हमने पढ़ावे नहीं था ethylene, hydrogen, acetylene यह सब चीज़े था हमें नहीं पढ़ी थी ना तो उसे आप से भी आप देखेंगे तो सही जवाब आप कौन सा देंगे चोकि क्या है option B अगले सवाल की तरफ चलते हैं हम अगला सवाल है which is used for preparation of dynamite dynamite के preparation को आप में आप किसको use करोगे तो dynamite जो उसको भी हमें explosive की तरह से use करते है जिसमें nitroglycerin तो use होता है उसके साथ में कुछ चीज़े और use होती है उनमें क्यों होता है उनमें use होता है हमारा glycerol तो सही answer यहाँ पे कौन सा हो गया option A आगे आपको पूछा है कि calcium sulphate कौन सा है तो ipsum salt क्या है magnesium का sulphate था blue vitriol क्या है तो blue vitriol अगर आपको पूछा जाए तो blue vitriol होगा copper sulphate और यह भी hydrated form है क्योंकि हमने बात करी थी hydrated copper sulphate जो वो किस कलर का होता है blue कलर का इसके साथ में जितने water molecules is attached है वो है 5H2O इसके साथ जो gypsum salt है gypsum salt का हमने plaster of paris बगर थे बहाँ बढ़ा था कि CESO4.2H2 होता है तो hydrated जो इसको कभी-कभी mention कर दिया जाता है और कभी-कभी mention नहीं किया जाता है तो gypsum salt जो ही क्या है? Calcium sulphate तो सही आंसर इसका क्या होगा option C sodium bicarbonate buffer तो इस वज़े से sodium bicarbonate buffer इसके साथ में compound or होता है मतला उसमें salt होता है और एक acid या base होता है तो इस base की वज़े से जो है यह basic है या फिर alkaline है सही आंसर इसका क्या होगा? option C alkaline में आप देखोगी तो slightly alkaline to C ही है अगला है कि which of the following gases is mixed with oxygen for breathing by divers and aqua lungs तो oxygen के साथ में कौन सी gas mix करी जाती? oxygen के साथ में nitrogen mix करी जाती? ऐसा क्यों है क्योंकि देखे कि जैसे हम breathe करते हैं तो atmosphere में हमारी जो concentration हम चाहेंगे कि almost वही concentration उनमें रहे जो aqua lungs या फर जो divers है उनके अंदर तो हम mainly mix करते हैं nitrogen और थोड़ी बहुत concentration जो है helium की होती है helium इसलिए आपको confuse करने के लिए दिया हुआ है तो correct answer कौन सा होगा? option B तो आपका ये सवाल पूछना गलत नहीं है कि helium क्यों answer नहीं है पर helium के concentration से वो क्या है? कम है हम किसको टिक करेंगे है है? nitrogen अगला है what particles move around the nucleus on an atom and are negatively charged? तो पूछा है कि मान लीजए एक nucleus है यानि कि एक नाभिक है आगे आपको दिया है कि ऐसे कौन से particles हैं जो उसके बाहर भूमते भी हैं और उनमें negative charge भी है तो ये तो बहुत भारी सवाल नहीं है सब जानते हैं कि बाहर कौन revolve करते हैं? तो कौन उसके चारों तरफ ठूमते रहते हैं? वो है electrons nucleus जो है वो उनको लट्टू की तरफ घुमाता रहता है तो सही answer क्या है? electrons यानि कि option A अगले सवाल की तरफ चलते हैं आपसे पूछा है कि iron salt जो है यानि कि iron के ऐसा कौन सा लवन है जिसको blue prints के अंदर यूज किया जाता है तो feric oxalate feric oxalate को हम यूज करते है blue prints क्योंकि क्या होता है? देखिए कि यहां पर Fe plus 2 जो है तो कुछ reactions होते हैं यानि कि आगे कुछ reactions होते हैं जनके वजह से blue color का एक compound बनता है जो insoluble होता है हमें requirement उसी blue color की है तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे this is Fe plus 3 sorry okay now moving on towards the next question next is hardest allotrop of carbon carbon के allotrops बता दीजिए जल्दी से कौन कौन से है graphite है और कौन है diamond है और last में कौन है bucky balls या फिर carbon 60 तो आप अगर मुझसे प्रूशोगी तो यह सवाल सुमझाने की सरत ही नहीं diamond hardest होता है तो सही answer कौन है A फिर भी अगर आप मुझसे पूछोगे तो यहां पे कौन है HP3 hybridization है tetrahydrous की shape है यह सरह से arranged है कि जो इसको hard बनाती है ठीक है next question जो है heated sawdust catches fire when a drop of concentrated nitric acid is added to it अब यह जो sawdust की बात हो रही है गर्म दुरादी की इसमें carbon present होता है सीधी सी बात यह अब इसके साथ में आपनी nitric acid add किया है जो भी कैसा है concentrated तो इसके बाद में जो reaction होगी उसमें क्या होगा concentrated nitric acid की बचर से carbon dioxide convert हो जाता है CO2 के अंदर तो अब यहां देख लेजिए आप reaction में क्या हो रहा है तो reaction में क्या हो रहा है carbon किया zero oxidation state थी यहां पे होगी यह plus 4 carbon का हुआ oxidation तो अब क्या कहोगी कि oxidation की वज़र से carbon जो है उसमें क्या हो गया है यह जो भी change जो भी fire catch करी है वो तो सही answer इसका कौन सा हो गया option B अगला सवाल है nuclear reactors की बारे में कि इन nuclear reactors graphite को आप किस तरह से use करते हैं तो graphite को हम use करते हैं एक moderator की तरह से यानि कि एक मंदग मंदग किसे मंद करेगा जो neutrons है हमारे उनको मंद करेगा क्योंकि बहुत high energetic neutrons बहुत जल्दी जल्दी है और इनको हमें क्या करना है कम करना है वरना वह uncontrolled nuclear reaction हो जाएगे और वहाँ पे कुछ ने कुछ विस्पोट बगैरा हो सकते हैं आगे बढ़ते हैं हम which one amongst the following is not a greenhouse gas अब आप देखेंगे nitrogen, carbon dioxide अब आप बोलोगी कि carbon dioxide carbon dioxide और chlorofluorocarbons होती हैं लेकिन अगर आप बात करो nitrogen और carbon monoxide से तो nitrogen जेवो तो एक pollutant भी नहीं है तो आप जादा better तो ये टिक करोगे nitrogen को carbon monoxide जेवो एक pollutant थोड़ी बहुत amounts में हो सकता है कि वो greenhouse effect करता हो nitrogen के तो chances zero है तो आप किसे टिक करोगी nitrogen को कभी-कभी ऐसा होता है कि questions होते हैं उनमेंसे ऐसे दो options आपको दीवे होते हैं जिनमेंसे आप confused रहते हो तो इस तरह से आपको दूसरी approach से सूचना होता है आगे की तरफ चलते हैं हम अगला सवाल है कि stranger gas जो है वो किसे कहा जाता है तो xenon जो है उसे stranger gas कहा जाते हैं कि xenon किसी और भार्षा का एक word है जिसका मतलब होता है stranger अगला सवाल है what is an unsaturated hydrocarbon in which the two carbon atoms are connected by a double bond पहला आपको unsaturated hydrocarbon बताना है या तो double bond होगा या triple bond आपको पूछा है कि उसमें 2 carbon atoms आपस में जो चुड़े हुए double bonds है तो triple bond तो हमने cross कर दिया तो double bond वाले को आप क्या कहते हो aim कहते हो क्या कहोगे इल्कीन तो सही जवाप कौन सा होगा option B अगला सवाल है conversion of chemical energy into electrical energy occurs in तो आपको बताना है कि यानि कि ऐसा कुछ है आपके पास जिसके अंदर energy जो है वो energy जो है वो chemical energy अब उसको आप क्या करोगे जैसे आपने बाद में उसको use किया तो उससे electrical energy आती है तो ऐसा कोई device मालूम है आपको तो batteries जो होती है हमारे उनमें क्या होता है उनके अंदर कुछ ऐसे chemicals या जनके अंदर energy stored है chemical energy जब हम उनको connect करते है तो उनसे हम electrical energy जो extract करते हैं तो इसका correct answer कौन सा होगा option C अगला सवाल है the fuel that is used in modern submarines जो पंडूबिया है आजकल वाली उनमें हम nuclear fuel का इस्तेमाल करते हैं तो सही answer कौन सा होगा option E क्योंकि at present हम ऐसे sources की तरफ shift होनें जादा से जादा जो कि मतलब जैसे petrol है diesel है वो time के साथ घटा जा रहा है वो non renewable तो इसलिए हम क्या use करेंगे nuclear fuels आजकर जो आखरी सवाल है वो है mass number के बारे में की mass number जो है nucleus का वो क्या होता है तो मैंने बहुत बार इसको represent किया है मालीजी जैसे आपके पास कोई element है atomic number Z है mass number A mass number अगर आप से पूछा है तो mass number में आप क्या करते हो protons जो है वो और neutrons का sum जो है हमारा mass number तो आप पूछोगे कि the sum of the number of protons and neutrons present in the nucleus दोनों nucleus भी present है तो option एकदम ठीक है मेरी साब से तो एकदम ठीक है यानि कि ऐसा organic compound है जिसका molecular formula तो से मालेजे एक का अगर molecular formula C3 अगर एक alkane में तो आपको शायद structure isomer विलेंगे जो 3-carbon का नहीं होगा अगर मालेजे उनका molecular formula है C, X, H, Y है अगर यह same है लेकिन उनकी structures जो है वो different है यानि कि अगर उनमें कोई functional group है या फिर उनके अंदर कोई branching है तो वो एकदम exact नहीं है वो अलग-अलग है तो उनको आप क्या कहोगी तो उन्हें हम कहते हैं isomers तो सही जवाब क्या होगा? Optional B अब आप पूछेने कि homologous series क्या होती है? Homologous series हम कहते हैं जैसे माली अलकीन की homologous series है तो पहली वन कार्बन की अलकीन फिर दो तेन चार्ड इस तरह से जो regular sequence है उनका होगा उससे हम कहते हैं homologous series अगले सवाल की तरफ पढ़ते हैं अगला है the name of plastic polymer from which combs, toys, balls etc. are made यानि आपको प्लास्टिक के उस polymer का नाम बताना है जो से आपके जो कंगे हैं जो खिलोने हैं और जो प्लास्टिक की कटोरिया हैं वो सब बनाई जाती हैं तो उस polymer का नाम है polystyrene polystyrene को में इस्तिमाल करते हैं वैसे प्लास्टिक के जो हम polymers पढ़ते हैं वो mainly 3 होते हैं एक तो polythene है यानि polyethylene उसके अलावा हमारे पास है PVC और एक लास्ट में हमने जो भी पढ़ा है जो की है polystyrene तो इन में से polystyrene के अगर हम बात करें तो polystyrene के उपर आप paint जो है वो आसानी से कर सकते हैं थोड़ी सी जादा brittle होती है तो यह सारी चीजे जो हम इन सब coms, toys और walls में इस्तिमाल कर सकते हैं से लिए हम किसे यूज़ करेंगे polystyrene को यानि की option B अगला सवाल है कि vinegar जो है वो किसका commercial name है vinegar जो है या तो यह सवाल आपको इस तरह से पूछा जाता है कि vinegar के अंदर कौनसे acid का component जो है वो सबसे जादा होता है या फिर आपको पूछा जाएगा कि commercial name जो है वो क्या है तो acetic acid जो है दोनों का answer acetic acid vinegar का commercial name की अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं does not undergo corrosion due to formation of oxide layer यानि usually हम क्या देखते हैं जैसे हम iron देखते हैं iron का oxidation हो जाता है तो उसमें rust का formation होता है जो कि उसका corrosion है तो आपको बताना है कि copper, iron, aluminum और zinc इन में से किसके ऊपर oxide layer की formation होने से उसका corrosion नहीं होगा aluminum की अगर हम बात करें तो aluminum aluminum जो water और oxygen के साथ में react करती water बतलब moisture उनके साथ react करती है aluminum की oxides बनते हैं aluminum की oxides इनने में कुछ water के components होते हैं इसलिए मैंने उसको as complete formula नहीं लिखाया तो aluminum oxide बनने से क्या होता है मान लेज़र ये aluminum का crystal है aluminum oxide की layer जो है वो इनकी वज़ह से चारो तरफ बन चुकी है अब इससे क्या होगा कि ये जो layer है वो अब aluminum को protect करने का काम करेगी ये जो है इसकी आगी reactions जो उसको नहीं होने देगी तो इस वज़ह से corrosion का मतलब क्या होता है कि वो जो element है या वो जो metal है वो regularly कम होता जाए या उसका नुकसान होता रहे तो वो तो हो नहीं रहा है aluminum में तो इसलिए question का answer क्या होगा option C जो है aluminum अगला सवाल है कि जो submarines होती है पंडूंबिया होती है वो कैसे engines पे दोड़ती है तो अगर आप nuclear fuel को use करने वाले submarines को हटा दो तो बाकि सारी submarines जो है वो डीजल पे रन करती है अब आप कहोगे कि कल आपने जो question करवाया उसमें तो आपने nuclear energy बताया था लेकिन उसमें question अगर आप ध्यान से देखोगे तो वो question था कि आजकल हम कौन सी चीज को जादा या फर किस चीज के हमने शुरुबात करी है use करना लेकिन usually किसका use किया जाता है डीजल का जो कि क्या है option B अगला सवाल है इन अपर layer of atmosphere ozone is found by यानि कि जो ऊपर की layer है stratosphere उसके अंदर ozone का formation कैसे होता है ozone का formation होता है तो क्या होता है ultraviolet radiation की help से oxygen जो है उसका breakdown होता है और 2 nascent oxygen का formation होता है अब यह nascent oxygen क्या करेंगे यह वापस हमारी oxygen molecule के साथ react करेंगे और इनसे किसका formation हो जाएगा O3 molecule यानि की ozone का तो यहाँ पर ज़रूरत किसकी पड़ी हमें ultraviolet radiation की यानि की ultraviolet radiation से ही ozone का formation होता है और ultraviolet radiation को यह क्या करती है Earth की surface पे आने नहीं देती है तो आप options देखोगे action of ultraviolet rays on oxygen तो पहला option एकदम सही है कि ultraviolet rays of oxygen पे करती है तो कौन बनता है ozone अगला सवाल है molasses के बारे में molasses जो है जब हम sugar formation होता है हमारा उस वक्त हमारे पास उसका बाइ product होता है जो good है good चीनी को बनाने के time पे उसको side product होता है तो आपको बताना है कि good को हम किसके लिए इस्तिमाल कर सकते हैं तो alcohol formation जो है उसमें आप good को इस्तिमाल कर सकते हैं यह बहुत अच्छा एक reactant रुजाता है उसके लिए ethyl alcohol का formation होता है तो correct answer इसका कौन सा है option A अगला सवाल है कि silver nitrate जो है agn3 उसको हम brown color की bottles में क्यों रखते है laboratory के अंदर क्योंकि देखे agn3 के अंदर क्या होता है agn3 silver nitrate को अगर light की presence मिल जाती है तो light की presence लिए पर क्या होगा agn3 जो है वो ag silver iron में convert हो जाएगा यान कि हमाना nitrate जो हो तो बचा ही नहीं तो light की presence से उसको बचाने के लिए उसको brown color की bottles जो है उनके अंदर उसकी packaging करते है तो correct answer कौन सा होगा कि brown bottles जो है it stops the passage of light through it वो light को enter नहीं करने देगी तो हमारा silver nitrate जो हो as it is रहेगा तो correct answer यहां पे कौन सा हो गया option B अगला सवाल है which of these acids is not organic in origin यानि आपको इनमें से जो acids देए हुए है उनमें से कौन सा ऐसा है जो organic नहीं है या फिर जो carbonic नहीं है तो आपको पहले पता होना चाहिए के carbonic क्या है वो acids जो केवल carbon hydrogen के बने हुए होते हैं उनको हम organic कहते है तो lactic acid, sulfuric, citric, oxalic तो sulfuric acid का formula तो सबको बता होता है वो क्या है? H2SO4 तो एक इसके अंदर बाकी भी काफी सारे चीज़े आगी तो obviously sulfuric acid जो है वो एक organic acid नहीं है लेकिन lactic acid, citric acid, oxalic acid यह तीनो organic acids के example हैं अगले सबाल के तरफ बढ़ते हैं आपको पूछा गया है equanil की बारे में तो अगर आप बढ़ते हैं NCRT books तो आपको equanil के बारे में मिलेगा कि equanil tranquilizer के अंदर डिस्ट्रेंट है tranquilizers क्या होते हैं वो drugs या फिर chemical जिनको आपका ब्रेत हैं anxiety है stress है उन सब को treat करने के लिए और equanil के बारे में वहां पे specially चीज़ दे हुए कि equanil हम use करते हैं hypertension यानि कि उत्चे रख्त चाप को और depression को treat करने के लिए तो depression भी क्या है anxiety का थोगा increased form anxiety यानि कि आपको थोड़ा बेचेनी से होगे और depression आप सब जानते हैं equanil के बारे में हम क्या बोलेंगे कि यह tranquilizer है यानि कि option B जो है वो correct है अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं the study of heat flow is called heat flow जो है उसकी study को आप क्या कहते हो तो अगर आप options भी देखोगे तो energy की unit जो होती है वो calorie होती है हम calorie से energy को बताते हैं और heat जो है वो भी एक form होता है energy का और वैसे भी आप options देखोगे electrolysis आपको पता है metal जो है वो cathode पर deposit होता है तो उसमें heat flow नहीं है diffusion भी normal particles की spreading है calorie metric जो है वो correct answer है heat flow को हम अगर study करना शाहेंगे तो क्या होगा calorie अगला सवाल है name two elements that find wide application in transistor industry याने कि transistor उठ्ध्योग के अंदर आपको दो तत्वों के नाम बताने इनका बहुत जादा इस्तिमाल किया जाद है तो अगर आपको भी semiconductor devices पढ़़ोगे जो की transistor है silicon and germanium silicon silicon and germanium यह सभी महां आते रहते हैं और अगर यह नहीं हो आपके options में तो भी आपके से टेकर होगी जो semiconductor elements है हमारे होगे लेकिन इन में से भी सबसे जादा यूज किया जाता है silicon and germanium अगला सवाल है what is the radioactive isotope of hydrogen hydrogen के कितने isotopes है protium है deuterium है और tritium है और इन में से radioactive कौन सा है protium जो है वो radioactive है तो यहां पर करेक्टान सा कौन सा होगा option D अगले सवाल के तरफ चलते हैं gelatin के बारे में पूछा है कि gelatin is mostly used in making ice creams in order to gelatin को आप ice cream बनाने में क्यों इस्तमाल लेते हैं तो gelatin के बारे पहले उसकी चोटी मूटी properties की बात कर लेते हैं gelatin जो है पहली बाद तो ice cream जो उसको fresh appearance देगा और उससे जादा main चीज है वो यह है कि gelatin crystalization नहीं होने देगा crystal ही करण नहीं होने देगा अब आप ice cream जो है उसमें थोड़ा बहुत amount water का भी तो होगा अब वह water जो है अब वह अगर crystals का formation ले लेगा तो ice cream के पूवी structure जो बिगड़ जाएगी तो पहला वह crystallization को नहीं होने देगा कौण gelatin और डूसरा क्या है वह जो colloid है हमारा उसको stable बनाता है ठाके तो यह दो reasons है जो आपको याद रखने हैं तो colloid को यह prevent नहीं कर रहा है colloid को यह stabilize कर रहा stability provide कर रहा है तो correct answer इसमें से कौन से होगा option B जिसमें colloid crystallization दोनों की बारे में सही सही बताया है अगला सवाल है how many bonds are present in methane methane क्या होता है एक carbon की होती है यानि CH4 तो अगर आप इसमें देखोगे carbon के साथ में 4 hydrogen attached है covalent bonding है यहां पे क्या आपको यहां पे double bond दिखा नहीं क्या triple bond दिखा नहीं क्या आपको यहां पे 4 covalent bonds दिखे हां carbon और hydrogen के वीच में 4 covalent bonds है correct answer कौन सा होगा option C अगला है two elements which can form a large number of compounds अगर आप पूरी periodic table की बात करें तो carbon और hydrogen ऐसे दो elements है जिनकी वज़े से हम पूरा chemistry के अंदर भी अलग subject पढ़तें जोगी organic chemistry organic chemistry इस वज़े से अगर आपको पूछे कि सबसे जादा अगर आपको बताना है कि दो elements ऐसा क्यों होता है क्योंकि carbon वो उसकी well intent उसके अंदर char free electrons होते हैं जिस वज़े से वो बहुत सारी bonding कर लेता है बहुत सारी molecules बना लेता है सही जवाब क्या होगा इसका option A अगली सवाल की तरफ चलते है An inert gas mixed with oxygen given to patient suffering with restricted breathing is यानि कि एक कोई person है कोई patient है जिसको सांस लेने में दिकत है अगर आपको इसको inert gas को inert gas mix करने है oxygen के साथ में तो आपको लगेगा कि question जो sea divers थे जो गहरे समुद्र में गोता खोर जोते उस सवाल जैसा लगेगा आपको जवाब भी सेम है अगर आपसे पूछा जाता है कि गोता खोर के लिए जो कौन सी inert gas यूज की जाती है mixture के लिए तो वो भी helium है और इसी तरह अगर आपको पूछा जाए कि अगर को patient है उसको breathing problem है तो कौन सी gas लिए वो हम mix करेंगे तो इसका answer भी कौन है helium है तो correct answer क्या है इसका option E अगले सवाल की तरफ बढ़ते है an example of major air pollutant major air pollutant का आपको example बताना है oxygen carbon monoxide helium और carbon dioxide जिसमें तो confused होने कि आपको जरुरती नहीं oxygen helium और carbon dioxide जाए air pollutants नहीं है और carbon monoxide एक air pollutant है automobile से निकलता है बाकी भी अलग-अलग process combustion से भी कभी-कभी निकल सकता है तो इसलिए answer यहाँ पे क्या होगा option B अगला सवाल है कि conduction band की जो electrons है चालकता band की उनकी जो mobility होती है यती shield का वो जो holes है छिद्र जो है यह सक ही होता है तो अब पहले हम बात कर लेते हैं यह holes जो है यह बने कैसे हैं तो हमारे पास दो bands होता है conduction band होता है तो जब क्या होता है electron जो है free electrons का होगे electron जब यहाँ से जंप करके conduction band में जला जाएगा तो पीछे आपके पास क्या बचेगा पीछे जो बचेगा वोगा hole अब पूछा है कि यह electron जब वहाँ जला गया उस electron में और जो नीचे आपके पास छिदर है उन दोनों की चालकता में अंतर क्यों है क्योंकि जो electron है उसका जो भार है वो कम होगा यह इसका reason है अगर जो options अगर आपके जैसे दियों कि पहला कि वो light होते हैं तो सही जवाब एक दब वो light होते हैं इसलिए उनकी चालकता जो अधिक है और mass जो hole का है वो बहुत जादा होता है अगला सवाल है कि the mass number of a nucleus तो mass number को हम किस तरह से बोलते हैं कि mass number होता है number of neutrons plus number of protons और number of protons को हम atomic number से replace कर देते हैं तो यहाँ पर atomic number और mass number इन दोने को यह compare कर भाया है तो एक चीज़ तो sure है कि atomic number जो है वो number of protons से कम नहीं होगा या फिर a और z को अगर आप compare कर लें तो यानि कि वो atomic mass है जो भार है वो प्रमारो संख्या से तो कम कभी नहीं होने बाली है लेकिन अगर आपको याद हो एक example hydrogen hydrogen में क्या होता है hydrogen में atomic mass और इसका जो atomic number है दोनों same है तो हम क्या कह सकते हैं कि या तो ऐसा हो सकता है कि जो atomic mass है वो atomic number के equal हो या उससे जादा हो आपको याद क्या रखना है hydrogen okay next question है iodine can be separated from a mixture of iodine and potassium fluoride मान लीजिए आपके पास एक mixture है iodine का और potassium fluoride का उसमें से आपको iodine को निकालना है तो आप कौन सी process यूज करोंगे हम यहाँ पे use करेंगे sublimation process sublimation क्या होता है sublimation होता है solid से उसको सीधा gas for me convert कर देए ठीक है तो correct answer यहाँ पे क्या होगा option C अगला सवाल है identify the metal which is non-toxic in nature chromium, gold, cadmium, cobalt तो देखिए gold जा है वो non-toxic होता है तो इकमें से सही answer क्या है option B जो कि क्या है gold अगले सवाल है the gas that usually causes explosion in coal mines यानि कि जो हमारी कोईले की खदाने है उनमें से कौन से gas है जिसकी वज़े से explosion होता है तो वहाँ पे जो methane gas है हमारी उसकी वज़े से जितरे भी explosions होते है वो कौन से वाले explosion है जो कि कोईले के खदानों वाले है तो सही जवाब या पे क्या होगा option D अगला सवाल है the chemical behavior of an atom depends upon यानि कि कि किसी भी प्रमानू का रसायनिक विवहार है वो किस पर नर्भर करता है उसके बाहर जितने electrons जो हो जिपकर लगा रहे है उस पर depend करता है क्योंकि जैसे Oxidation Reduction मानी है आयनाइजेशन Energy मानी है इन सब में Electrons ही होते हैं या तो हम उनको उस Atoms से बाहर निकाल रहे होते हैं या फिर उसके अंदर हम additional atoms जो है वो add कर रहे होते हैं तो किस वज़े से होते हैं सारी properties Electrons के वज़े से जो हमारा Nucleus came drug जो है उसके बाहर जो नाभिक जो है उसके बाहर चकर लगाते हैं अगला सबाल है वोट स्पिर्ट के बारे में ते जो Methanol है या Methyl Alcoholl है हम क्या कहते हैं वोट स्पिर्ट के नाम से जानते हैं ऊसको सही जवाब इसमें से कौन सा है Option A अगला सबाल है Which of the following processes is used in the formation of liar अब बायो डीजल यानि कि जिस पे चीज के आगे बायो एड जाता है उसका मतलब यह है कि उसका फॉर्मेशन जो है वह किसी ना किसी तरह की अलीविंग बींग्स या उनहीं में से किसी प्रोड़क्ट से असोशेटेड होगा यानि कि यह जो हमारे पास नॉर्मल डीजल है जो नीचर से हमें मिल रहा है उसका फॉर्म में तो बायो डीजल में क्या होता है जैसे हमारे पास पास अनिमल फैट्स वाइलिस वगेरा उनके अंदर भी क्या है हमारे पास एस्टर होते है फ्राइगलेस्ट्राइड होता है उन यानि ester तो था पहले उसी से हमने एक और ester बनाया है सही जवाब क्या होगा यहाँ पे? Option C अगला सवाल है One property of ammonia ammonia की एक property पूछी है कि क्या वो एक orderless gas है क्या वो एक yellow color की gas है एक विस solution के बारे में पूछा है और solubility in water तो ammonia जो है NH3 इसको आप water में dissolve करोगी तो क्या होगा? क्योंकि ammonia खुजब है वो तो किसी भी तरह के litmus paper को कोई change नहीं देगा अब ammonia को हमने water में mix कर लिया तो यहाँ पे formation होगा ammonium hydroxide का NH4 plus OH minus का अब इसमें क्या है? आपके पास OH minus आयन प्रेजन है जो की alkaline nature provide करेंगे इसको इसलिए क्या करेगा? यह जो red litmus है उसको convert कर देगा blue litmus के अंदर तो सही जवाब क्या होगा? कि इसका जो एक को solution है वो red color के litmus paper को blue convert, blue में convert कर देगा तो सही answer क्या है? Option T अगला है कि आपको आपको जो नीचे options दे हैं इसे odd one select करना है तो मार्बल के अगर आप बात करोगे तो मार्बल का chemical formula देख रहे हैं तभी हमें पता नहीं है कौन से basis पर differentiate करवा रहे हुए calcium carbonate चौक का भी calcium carbonate है limestone का limestone का भी क्या है? calcium carbonate लेकिन जो slaked lime में उसका chemical formula क्या है? calcium hydroxide तो आपको formula से ही पता चल गया है कि इनमें से vision कौन सा है slaked lime है, तो सही जवाब कौन सा हो जाएगा? सही जवाब होगा option D अगला है which of the following is the SI unit of radio activity SI unit जो है, units तो हमारे पास कफी तरगी हो सकते, पर SI unit 80 होती है, तो becquerel जो है, वो SI unit जा radio activity की, लेकिन अगर यही सवाल आपका होता कि केवल आप unit बताएगे radio activity की क्या है तो क्योरी, becquerel और Rutherford, तीनों ही units है radio activity की, तो SI unit is becquerel, so correct answer is option D अगला सवाल है कि जो fire fighting clothes होता है मतलब आपने देखा होगा कि जैसे एक बिलिंग में आग लग जाती है तो वहाँ पर fire extinguisher आती है fire brigade आती है fire extinguisher तो जो अलग materials होते है fire brigade के साथ में कुछ लोग भी आते है जो वहाँ पर आग को बचाने का काम करते है तो वह साधारन कपड़ी पहनके तो आग में जा सकते है क्योंकि उनको भी तो डर है जलनी का तो उनके लिए जो clothes specially designed होते है उनमें किस तरह का जो आपको नीचे option देए है इनमें से कौन सा आपको substance मिलेगा तो asbestos जो है उसको यूज किया जाता था पहले fire fighting people है उनके clothes के लिए लेकिन अभी थोड़ा कम कर दिया है क्योंकि थोड़ा carcinogenic है यानि इसमें cancer causing properties जो है वो देखी रही है तो सही जवाप कौन सा है इसका asbestos आपको इतना याद रटना है कि fire fighting clothes कि से बने हुए होते है asbestos आगे आपको पूछा है water gas किस-किस का mixture होता है तो correct answer इसमें से कौन सा है option c option c is the right answer आगे चलते हैं what is the substance that has an unstable nucleus that can fall apart यानि आपको ऐसे पदार्थ का नाम बताना जिसका जो नाभिक है वो अस्थर होता है तो जो unstable nucleus जिनके भी होते हैं उनको हम radio active radio dharmie कहते हैं क्यों उनमें से alpha, beta और gamma जो है वो regularly निकलते रहते हैं और वो खुद unstable है इसलिए वो किसी stable compound में convert होते हैं ठीक है तो हम उन्हें क्या कहेंगे radioactive यानि option b जो है वो आपका इस question के लिए सही answer है अगले सबाल की तरफ चलते हैं which of the following causes a rusting of iron यानि जो जंग लगने की process है उसके लिए आपको यहां 4 options देए हुए हैं इन में से कौन सा जो है आपको बताना है वो सही है तो rusting में क्या होता है iron जो है iron के oxide यानि यह तरह के rust का formation होता है Fe2O3.xH2 यानि water के जो molecules तो variable हो सकते हैं बट आपको देख रहा होगा कि oxide बना है तो oxide होती है कि यहां chemical reaction oxygen से होती है carbon dioxide से होती है तो हम बोलते हैं कि rusting के लिए जो दो essential चीज़े हमें atmosphere से चाहिए होती है एक होती है oxygen और दूसरा होता है moisture या water की presence तो यहां पर इसलिए reaction किस से होगी oxygen से होगी carbon dioxide से नहीं तो पहला और तीसरा options है तो हम नीचे देख लेते हैं कौन से में दोनों साथ में यानी option D first और third जो है rusting of iron glow है कि जंग लगने की process है उसके लिए एकदम सटी थे अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं which type of fire extinguisher अगनी शामक जो है कुछ types देए हुए उनमें से कौन सा आप यूज़ कर सकते हैं petroleum fire के लिए तो एक चीज़ तो हम पहले पढ़ शुगे थे कि हम water या फिर water वाला जो fire extinguisher उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं क्यों वो आप वज़ा जानते हैं यहां हमारे पास जो options है यह petroleum से लगी हुई आप को बुछाने के लिए ठीक है क्योंकि correct हर मतलब सही तरह के अगने शामक का इस्तिमाल करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि अगर कुछ भी यूज़ कर यह तैसा भी हो सकता है वो आप बढ़ जाए ठीक है तो इसलिए कौन सा है powder time अगला है the function of skimming tank मलजल उप्चार के अंदर skimming tank होता है एक sea waste treatment में उसका क्या function होता है तो skimming tank जो है उसका function है जोतरे भी हमारे oils हैं grease हैं, fatty substances हैं उन सब कुछ है हमें अलग करना है उनके साथ में कुछ होने वाला है क्योंकि हम जानते हैं यह सारी चीज़े हमेशे सर्फेस पर तैरती रहें तो हमारा arrangement इस तरह का होता है कि वह regularly सर्फेस पर ही present होगा नेचे से जो भी water है उसको हम नया water add होता रहेगा और जो water है वह एक तरफ से दूसरी तरफ से निकलता भी रहेगा तो correct answer यहाँ पर कौन सा है suspended solid, gritty substances, inorganic substances यह सब नहीं है correct क्या है oil and fatty substances अगला सवाल है what is the mixing of air into a liquid or solid cause यानि अगर आप किसी liquid के अंदर अगर आप air की mixing करते हो liquid या solid के अंदर अगर आप air की mixing करते हो उसे हम कहते है aeration यानि की air को add करना और की process, CV treatment में भी आपको एक जगह पे मिलती है वो tank आपको याद होना चाहिए कहां मिलती है next है black lung disease black lung disease को pneumoconiosis भी कहते हैं यह जो इसको कहते हैं krishna fufus rog sorry अगर मैंने गलत पढ़ा हो black lung disease जो है वो कौन से जो लोगों में होती तो जो cold mines के अंदर जो लोग कांग करते हैं उन्में होती है और उन्में भी जो वज़ए होती है asbestos के जो fibers होते है अगर वो inhale कर लेते हैं अगर वो स्थानस लेने के साथ fibers उनके lungs में चड़ ले जाते हैं तो उनमें जो disease होती है जो से हम कहते हैं black lung disease इन्हें हम occupational diseases कहते है यानि कोई है जो वहाँ काम कर रहा है उसने ऐसा कुछ smoking नहीं किया यानि इस तरह के कुछ उसके खुद की habits नहीं है वो उसकी occupation के बज़े से disease है अगला है which of the following is known as the brown cool अब हम cool का formation जब पढ़ते हैं तो उसमें हम चार stages पढ़ते हैं lignite है peat है lignite है anthracite है bitumen है इन मेंसे जो lignite है उसे हम brown cool की नाम से भी जानते है तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा है option D आगे आपको पूछा है quads के बारे में quads किसका बना होता है quads is composed of sodium silicate और calcium silicate आपको बताना है silicate तो सबको याद रहता है calcium more common है sodium जादा common है calcium silicate जो है वो सही जवाब होगा इसका quads किसके बना हुआ होता है calcium silicate से अगरा सवाल जो आपको देख रहा होगा screen पे वो है the chemical substance which is easily soluble in water ऐसा कौन सा chemical substance है जो पानी में आसानी से खुल जाएगा तो ammonia की बाद हमने थोड़ी देर पहले ही करी थी अगर आपको बाखी options नहीं भी बता है तो एक बार ammonia discuss कर लेता ammonia में क्या होता है ammonium hydroxide का formation होता है यानि क्या आराम से खुल पार रहा है वो पानी के अंदर सही जवाब इनमें से कौन से है options यासे नाइट्रूजन के अगर आप बात करो तो ग्यासे को अगर आपको लिक्विड में मिक्स करना है तो बहुत हाई प्रेशर में मिक्स करना पड़ेगा तो इससे बेटर option कौन से है ammonium which of the following is paramagnetic substance अर्द चालक पदार्थ कौन है अब paramagnetic से आप क्या समझते है paramagnetic substance वो होते है जिनके अंदर unpaired electrons होते है unpaired electrons नहीं कि जोडों में अगर कोई electron नहीं है वहाँ पर तो उस electron की वज़े से paramagnetism होगा उस particular substance के अंदर तो आप मुझसे पूछोगे कि iron, hydrogen, oxygen and nitrogen इन में से paramagnetic कौन है तो वो कौन होगा आपका oxygen, oxygen example है एक paramagnetic substance का तो option C जो है वो correct option है अगला सवाल है अगला सवाल है the chemical substance present in bones and teeth यानि कि जो हमारी हड़ियां है और जो हमारे दांत है इन के दर calcium present है यह हम सब जानते है पर अब पूछा है कि किस form में present है तो यहाँ पर जो calcium present होता है वो calcium phosphate के form में present होता है तो सही जवाब क्या है option A आगे है कि maximum permissible concentration of copper in drinking water देखिए जो drinking water है उनके अंदर बाती भी कुछ-कुछ elements के constituents होते है natural water उसमें कुछ कर नहीं सकते हैं तो पूछा है कि maximum pay gel जो है उसमें अधिकतम अनुमत मात्रा कितनी हो सकती है तो एक miligram per later concentration जो वो बताई गई है maximum permissible concentration अगला सवाल है कि if lime water is captain lime water को अगर air में रखेंगे तो वो milky क्यों होगा वो milky हो जाता है calcium carbonate की formation से और कौन उसके साथ react करता है जब carbon dioxide lime water के साथ react करेगा तो किसका formation होगा calcium carbonate का तो यहाँ पे सही answer कौन सा होगा सही answer है option A किसकी वज़र से हुआ milk की तो carbon dioxide और milk की substance कौन है यह पूछा चाहे तो वो क्या होगा calcium carbonate अगला सवाल है कि जो heavy metal pollution है water का वो किस वज़र से होता है तो अगर हम बात करें कि paints, wood burning, acid plants or domestic sewage domestic sewage से pollution होता है पर heavy metal pollution इतना नहीं होता है लेकिन जो हमारे जो जैसे कि आप घर पे paints का इसे हमाल करते हो या फिर आप लूहे के उपर ए paints यूज करते हो तो उस paints में heavy metals present होते है तो उस बज़र से जो है वो एक reason हो सकता है water के pollution के लिए वी कौन सा heavy metal pollution तो correct answer नहीं से कौन सा होगा option A अगला सवाल है the inert gas which is substituted for nitrogen in the air used by deep sea divers for breathing अब देखे यहां पर सवाल जो अलग अलग तरह से आते हैं लेकिन हम जानते हैं कि जो deep sea divers है उनमें oxygen होती है nitrogen होती और helium होती है अब अगर आप से पूछी जा रही है यहां पर कि inert gas तो inert gas अगर पूछे तो हम क्या देंगे helium क्योंकि आप देखोगे option B तो nitrogen वो question पूछना ही नहीं चाह रहा है nitrogen के बारे में लेकिन हम जानते हैं कि कौन-कौन सी gases का mixture होता है वो oxygen का nitrogen का और helium का तो question के according आपको answer देना है option D जो है helium आगे आपको asbestos के बारे में पूछा asbestos जिसके हम बात कर चुके हैं पहले उससे कौन से disease होती है black lung disease या फिर pneumoconiosis किससे बना हुआ होता है calcium और magnesium से बना हुआ होता है तो correct answer कौन सा है option A इससे के साथ चलते हैं which of the following is most abundantly occurring element in earth crust अब चाहे earth crust की बात हो चाहे human body की बात हो सब में कौन एक सबसे common या सबसे abundant यानि बहुतायत में पाया जाने वाला कोई एक तत्व या फिर कोई भी एक element वो कौन है हमारा oxygen सही जवाब कौन हो जाएगा यहाँ पर option A अब चलते हैं हम अगले question की तरफ compounds that contain carbon are carbon and carbon hydrogen अब आप पूछोगे हम बात करते हैं ions होने चाहिए यहाँ पर एक कटाइन होगा यहाँ और एक क्यों होगा अब कटाइन क्या है positively charged है और नाइन negatively charged है यानि कि यह जो bond होगा वो इस तरह से कुछ represent कर सकते है hypothetically अगर आप बात करोगे तो इलकाइन में क्या होता है इलकाइन में triple bond होता है molecular compound भी carbon से जरूरी ना कि carbon ही हो उसके किसी का भी हो सकता है वो तो सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा option A which is organic compound last question जो है वो है age of earth अगर आपको earth की age estimate करनी हो तो आप कौन सा method को use करोगी तो जो uranium dating है मतलब uranium जो हमारे radioactive element है उसको use करके अगर हम earth के लिए use करते हैं उसे हम कहते है radioactive dating अब आप कहोगी कि carbon dating क्यों नहीं है तो carbon dating हम किसके लिए use करते हैं जो rocks है चटाने हैं उनकी age determine करने के लिए हम use करते हैं या फिर किसी तरह का अगर आपको कोई fossil मिला है तो उसके लिए use करते हैं लेकिन earth के लिए किसे use करते हैं uranium dating को वो है which of the following compound is tetrahedral tetrahedral जो है वो एक shape है compounds की आपको बतानी है कि जो options आपको दिये हुए है इनमें से कौन सा tetrahedral है तो वो compounds जिनमें hybridization जो है वो sp3 होता है उनमें probability होती है कि वो tetrahedral shape के हूँ अब आज जैसे ammonia देखोगे तो ammonia में आपको क्या मिलेगा NH3 उसे के साथ carbon tetragloride ccl4 carbon dioxide जो है उसके linear structure होती है यानि यह इस तरह से arranged है इसी तरह acetylene है acetylene भी क्या है एक unsaturated अपना hydrocarbon है ammonia और carbon tetragloride में अगर आप देखोगे तो ammonia के जो shape होती है वो इस तरह से होती यह तीनो hydrogen जो है यह 3D में arranged है diagramatically हम दिखाने के लिए हमने इस तरह के bond बनाए है और ammonia में 2 electrons और खाले रह जाते है जो कि lone pair के form में present होनी लेकिन जो ccl4 हमारा बचा है उसमें sp3 hybridization होता है और इसके जो shape होती है वो किस तरह की होती है tetrahydral तो यह है हमारी tetrahydral shape करेंट जवाब क्या है option B tetrahydral के अंदर यह चारो जो जो बाहर वाले atoms मैंने represent करें है यह एक दूसरे से 90 degree पे situated होते है ठीक है अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है the hydrogen burning process is directly associated with यानि hydrogen के जलने के जो process है उससे आप hydrolysis से relate करोगे reduction से, oxidation से या hydrogenation से जो hydrogen के removal की process है removal के process के अब क्या यानि hydrogen remove हो रहा है किसी compound से यानि उसमें ऐसा माना जाता है कि oxygen add हो रहा हो अगर आप oxidation reduction reactions को साथ में लेते हो तो एक reaction में अगर एक element का oxidation हो रहा है तो दूसरे का reduction हो रहा है तो अगर oxygen जो है वो add हो रहा है तो हम उससे क्या कहेंगे? Oxidation तो C option जो है वो correct है अगला जो question है वो है the group displacement law is propounded by एक law है जिसका नाम है samooh विस्थापन नियम यह किस ने दिया था? तो यह जो rule था यह फुजान ने दिया था और इसका क्या मतलब है कि जितने भी हमारे radioactive elements है उनमें क्या होता है? मैंने आपको बताया है उनमें alpha degradation होता है उनमें beta particles निकलते हैं और इससे तरह उनमें gamma radiations जो है वो भी निकलते रहते है सोडी और फुजान में क्या बताया था कि मान लेज़े कोई एक element है उसका कुछ atomic number है उसमें से एक बार alpha जो अगर alpha raise निकले गी तो उसमें क्या होगा? जो नया element बनेगा वो ऐसा होगा कि उसका atomic number है वो तो 2 कम होगा और जो mass number है वो कितना कम होगा? यानि कि एक alpha particle helium के equal है तो एक element से दूसरे element का formation हो जाएगा यह लौक इसने दिया था यह दिया था सोडी और फजान में तो correct answer क्या है? Option 1 अगला सवाल है which of the following is the best fuel in terms of energy released per gram of fuel? यानि कि एक gram अगर आपके पास में इनमें से किसी भी इंधन का आपके पास एक gram है माल लीजिए उसको आपको जलाना है जलाने के बाद में जो energy release होगी या जो heat release होगी वो सबसे जादा किसमे है जो वैसा देखा जाता है methane में, ethanol में, butane और hydrogen में तो hydrogenic ऐसा हमारे पास इंधन है जो क्या करता है जिसमें heat जो हो सबसे जादा amount में release होती है तो correct answer क्या होगा? option A अगला सवाल है कि 1 carat of diamond is equal to हम diamond को carats में measure करते हैं carats में आपने सुना होगा diamond के बारे में तो आपसे पूछा है कि 1 carat के अंदर कितना gram या milligram जो है वो diamond होता है 200 milligram so correct answer is option C now moving on towards the next question dust particles in the air of large industrial cities are removed by यानि कि आपने देखा है कि हमारा जो इत्मोस्फेर उसमें कही तरह के dust particles वो freely dispersed हैं पूरे के अंदर वो जो कही तरह के pollution कॉस करते हैं कही तरह कि आपके respiratory diseases है वो भी कॉस करते हैं अब हम क्या चाहेंगे कि हम उन्हें remove कर दे तो ऐसा सबसे ज़ादा जरूरी होता है हमारी industries के अंदर जो बड़ी बड़ी industries है उनके चिमनिया है वहाँ से बहुत dust particles भी निकलता है smoke के अंदर भी बहुत सारी impurities होती है तो उनको remove करने के लिए यूज किया जाता है electrostatic precipitator ESP अब इसमें क्या होता है कुछ charge plates होती है जिनके अंदर high electricity provide करी जाती high voltage और जो air है उसको यहां से pass करी जाती है और यहां पे कुछ particles होते है जहांसे regular electron निकल रहे होते है अब यह जो electron निकल रहे electron में negative charge है और ऐसा माना जाता है कि हमारे पास जो particles है dust particles है positive charge है तो यह इससे चिपक जाएंगे और इसलिए बाद में यह वहीं रह जाएंगे और आगे जो है आपको यहां पर जो मिलेगी वो pure air मिलती है तो यह mechanism भी आपका होगी electrostatic precipitator का तो इससे यूज करते हैं हम dust particles को remove करने के लिए अगला सवाल है which of the following imparts a blue color to the glass Cobalt Oxide, Copper Oxide, Iron Oxide और Nickel Oxide इनमें से कौन है जो blue color provide करता है glass को तो cobalt का जो oxide है उससे glass को blue color बिलता है तो सुकारे चांसर इस option E अगला सवाल है the most common cause of pollution of air is यानि कि air का pollution उसका सबसे common cause क्या है तो sulfur के जो dioxide है वो सबसे common cause air के pollution की carbon dioxide to naturally represent है carbon monoxide जो है वो pollution तो करती है पर उससे जादा वो dangerous होती है लेकिन अगर आप इनके most common अगर इन दोनों इसे बताएंगे वह तो वो कौन सा होगा वो होगा sulfur dioxide यानि कि option C SO2 अगली सवाल के तरफ बढ़ते हैं nitrogen जो है it forms a variety of compounds nitrogen आपको हर जगर मिलेगा बहुत तरह के compounds में होता है nitrates होते है nitrites होते nitrogen ammonia में भी होता है urea में होता है उसके लाव proteins में भी nitrogen होता है तो आपको पुछा है कि जो oxidation states है वह कहां से लेके कहां तक हो सकती है तो वैसे तो यह आपको याद करना है पर मैं आपको example दे देते हूं जैसे आपके पास ammonia compound है sorry nitrogen gas खुद है फिर आपके पास nitric acid है इस तरह से nitrous acid भी हो सकता है फिर nitrogen की बहुत सारे आपके पास oxides है NO2 मिलेगा N2 मिलेगा तो इन सब में आप जो check कर सकते हैं लेकिन मैं आपको दो extremities बता देते हूं यानि कि दोनों end सबसे कम कितनी हो सकती है और सबसे जादा कितनी हो सकती है तो ammonia में अगर आप देखोगे तो आपको nitrogen की oxidation state है वो कितनी मिलेगी वो भी minus 3 रिसी तरह HR NO3 में जो nitrogen की oxidation state है it is plus 5 बाकी जतने भी मैंने आप compounds लिखे हैं या आपको और कोई भी मिलेगा उनकी आप check कर लेगा minus 3 से plus 5 से जादा इसकी oxidation state नहीं देजे इसकी range में सो correct answer is option A moving on towards the next question the next higher homologue of C6H14 is यानि आपको एक compound दिया है C6H14 C6H protein उसका अगेला उच्छतर बताना है तो मैंने आपको homologous series बताई ते उसमें क्या बताए था कि justice का जो next compound होता है उसे हम क्या कहते है homologous series और homologous series का जो next compound है उसमें अगर alkane की homologous series के आप बात कर रहे हो तो उसमें जो difference होता है एक CH2 molecule का यानि अगर आप इसमें एक CH2 molecule add कर दोगे तो इसका आपको next homologous मिल जाएगा यानि यह क्या है वो C7H16 तो क्या यह सही है इसको देख लेते हैं पहले तो C6H14 मैं आप कोई चीज़ बताना चाहूंगी alkane जो है उसका जो general formula होता है वो होता है CNH2N plus 2 यानि अगर आपने N की जगा कोई number of carbon atom लिखाए माली जी 6 लिखाए तो अगर आप इसमें यह जो 6 है उसको add करके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि C6H14 जो है वो एक alkane है क्योंकि यहां पर number of hydrogen जो ही matter करते हैं क्योंकि आपको बता है C option तो आप में से कोई भी tick नहीं करेगा और 7 जो है वो अलग-अलग जगह है तीन options में आपके पास तो आपको number of hydrogen जानना बहुत जरूरी है क्योंकि यह एक alkane है या आपको पता चल गया तो आपको क्या करना है next homolog बताना यानि कि 6 के बाद कौन आएगा 7 जो क्या होगा C7H 7-2s are 14, 14 and 2 are 16 तो या तो आप इस तरह से कर सकते हैं या फिर ही जो CH2 वाली बात है वो भी मैंने यहां पर general formula जो है उससे प्रूफ कर दी है तो correct answer इसका कौन सा होगा option D अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं the substrate of photorespiration is अब कुछ तरह की अलग-अलग तरह की plants होते है अगर आपको भी पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा C3 plants, C4 plants उनमें एक तरह की waste process होती है जिसका कोई भी advantage नहीं होता है जो होती है photorespiration अब उसका substrate आपको पूछा है तो उसका substrate एक तो होता है phosphoglyceric acid और एक होता है glycolate तो यह दो इसके क्या होते है substrate zoning की यहां से reaction शुरू होगी होता क्या है plants में एक enzyme होता है इसका नाम तो शायद आपने सुना होगा जिसका नाम है rubisco rubisco की property है कि CO2 और O2 दोनों के track कर सकता है अगर इसने reaction O2 के साथ करी तो होगी जो reaction हों से होंगे respiration और आपको क्या आद रखना है सिर्फ कि इसके जो substrate है वो कौन है PGA, Phosphoglyceric Acet and glycolate अगला सवाल है It is reported that there is an ongoing decrease in the pH value of ocean water यानि ऐसा कहा जा रहा है कि जो हमारा ocean का water है उसके जो pH है वो regular कम होती जा रही है और ऐसा क्यों हो रहा है global warming की वजह से pH कम होना यानि acidic की तरफ जा रही है और उसे हम क्या कहेंगे उसे हम कहेंगे ocean acidification अब आपको इसके वजह बताना है अब देखिए होता क्या है कि water की जो surface है उसके उपर gases exchange होती रहती यानि oxygen भी वहां से enter करती है हमारी water में और carbon dioxide भी अब अंदर जाने के बाद होता क्या है अंदर जाने के बाद होता है carbon dioxide जो उसकी water के साथ जब reaction होती है तो carbonic acid बनता है जोगी क्या है एक acid यानि जो pH है उसको कम करेगा अब global warming की वजह से क्या हो रहा है यह जो exchange है उसमें CO2 बहुत जादा आपके oceans में आ रही है तो यानि जो acid part है उसका बनना भी बहुत जादा हो रहा है इसलिए क्या होगा pH कम हो रही है तो इससे आप क्या कहोगी या तो आप इस तरह से क्या सकते हो कि acid जादा बन रहा है पर फिर भी वजह क्या है कि वह जो CO2 है उसका exchange बढ़ गया है exchange भी नहीं uptake जो ocean ले रहा था CO2 को वह बढ़ गया है larger uptake of CO2 by ocean water तो यह option जो है वह correct है अगला सवाल है weight और यह पता है तो आप alpha का भी बता दोगे helium is 2 और 4 अगर आपको इसका mass number पूछा जाए तो 4, atomic number पूछा जाए तो 2 या फिर इसमें इस तरह से लेकिन यहाँ आपको पूछा गया है कि charge कितना है तो charge यहाँ पे क्या होगा? वह होगा 2 unit का positive charge तो correct answer काउन सा है यहाँ पे 2 unit positive charges that is option A क्योंकि helium अगर आपको कभी charge form में मिलेगा तो plus 2 में ही तो मिलेगा okay अगला सवाल क्या है which among the following was first human made plastic सबसे पहले बनाया गया human द्वारा जो plastic है कौन सा है तो सबसे पहले जो plastic बनाया गया था वह है celluloid तो correct answer के आपको याद रखना है देखिए nylon जो है वह तो plastic नहीं है fibers वह तो polythene plastic है तो आप confused हो सकते हो polythene और celluloid में तो answer क्या रहा रखना है आपको celluloid अगला सवाल है which of the following is utilized in the form of electrolyte of a dry cell अब dry cell जो है उसमें C for cathode and C for carbon यह हम पहले बता चुके है enode किसके बनाते हैं zinc की बनाते हैं और जो electrolyte है electrolyte में या तो हम ammonium chloride लेंगे या फिर उसको कभी-कभी replace करके हम zinc chloride भी use कर सकते हैं so the correct answer is option A ammonium chloride and zinc chloride अगला सवाल है which of the following is estimated by the radio carbon dating radio carbon dating से आप किस चीज का अनुमान लगाते है तो या तो उससे हम fossils हमारे उसकी age determine करते हैं और या पर जैसे जो पुरान जैसे हमें जो evolution की time पर ऐसे कुछ remnants मिलते हैं कुछ बच्ची कुछी जैसे हड़ी या कोई टश्यू उसको हम पता लगाते है कि अगला सवाल है the process of corrosion doesn't take place in which of the following metals कौन सा metal है जिसका corrosion नहीं होता है तो यानि कोई ऐसे metal का corrosion नहीं होता जो बहुत कम react करता हो चीजों से तो यानि की noble metals noble metals में वैसे तो हमारा gold, platinum, silver दोनों आते हैं वर हम जानते हैं कि silver में corrosion होता है H2S की presence से sulphide बन जाता है और उसकी वज़े से color कैसे आता है उसका black, इसी तरह जो copper है उसका corrosion होता है तो उस पे green color की एक layer बन जाता है iron का हम सब जानते हैं rusting, तो कौन answer होगा यहां पे gold अगला सवाल है in the galvanic cell the process takes place galvanic cell में क्या होता है आपको किसी भी तरह के cell की process अगर पूची जाये तो इसमें क्या होता है हम cell में क्या लेते हैं anode लेते हैं एक cathode लेते हैं दो हमारे पास rods है उनके बीच में हमने एक electrolyte solution लिया है तो यानि और वहां पे फिर हम क्या करता है लेक कोई बल्ब चोटा बल्ब एक सेक्टरा तो वह जो है वहां पे आपको पता चले हो कि वह बल्ब on होता है यानि जो chemical energy थी वहां पे उस पूरे apparatus में उसको आपने change कर दिया electrical energy so that's what happens in a galvanic cell transformation of chemical energy into electrical energy सही जवाब कॉन सा है इसका option B आगे पूचा गया है आपको exothermic reaction के बारे में आपको दो चीज़े याद रखनी है उश्माक शेप सी जो है शेपी और दूसरा है endothermic endo का मतलब होता है intake यानि आप energy को use कर रहे हो और exo का मतलब होता है देना so exo means that heat is evolved there जो heat है जो उर्जा है वहाँ भी वो विक्सत होगी so correct answer is what? Option B अगले सवाल की तरफ चलते हैं choose the incorrect statement pertaining to organic compounds organic compounds जानी कौन से? जो carbon और hydrogen से मिलके बने हुए है उनके बारे में आपको incorrect statement जो है वो choose करना है तो पहला है that they have low melting and boiling point ये जो बात एकदम ठीक है low melting point होता है इनका और low boiling point होता है they do not dissolve in water ये बात भी correct है ये water में dissolve नहीं होता है बाकी sorbents में होशलते हैं पर यह water की बात होता है they are easily combustible यानि ये आसानी से जल जाते हैं नहीं ये आसानी से नहीं जलते हैं जो C option है वो गलत है और D or देख लेते हैं they contain mainly carbon and hydrogen ये तो organic बोलते ही आपको बोलगा चाहिए कि हाँ ये तो सही है इसलिए यान पर गलत कौन सा हुआ incorrect पूछा था that is option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं weight पूछा है आपको 6.231 sorry ये इस तरह से नहीं था लिखने के टाइम थोड़ी गलती हो गई 6.023 into 10 raise to the power 23 atoms जो है उनका weight पूछा है आपसे तो इतने atoms जो है आपने कहीं पढ़ा होगा कि एक mole जो है उसके अंदर इतने atoms present होते हैं इन्हें हम कहते हैं Avogadron number तो इतने atoms अगर present है तो हमें पता चलता है कि आपको यू कहा जा रहा है कि आपके पास एक mole carbon है उसका आपको weight बताना है तो simple आपको एक carbon element का weight बताना है जिसका atomic number कितना होता है 6 और उसका mass number कितना होता है 12 तो correct answer कितना होगा 12 grams यानि option A तो आपको यहां से क्या याद रखना है आपको इसी जगह आपको अगर nitrogen दिया होता तो आप क्या कह रहेते 14 ठीक है अगला सवाल है कि in the sewage of fully oxidized मान लीजे कि आपके पास जो sewage है जिसको आप हम treatment करते हैं उससे शुद पानी बनाने के लिए तो वो जो nitrogen है वहाँ पर किस फॉर्म में होगा फुली oxidized मतलब कि क्या है nitrogen अपनी maximum oxidation state में present है जो कितनी थी plus 5 minimum कितनी थी minus 3 और plus 5 में वो कौन से form में present था मोथा nitrates के form में सो correct answer कौन सा होगा option D जो कि क्या है nitrate अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं suspension particles have size between suspension particles की जो size होती है वो किस-किस के बीच में होते है सो suspension particles की size होती है 10 raise to the power minus 2 से लेकर के 10 raise to the power minus 4 centimeters में सो correct answer will be option A now moving on to what's the next question iodine value के लिए पूछा है कि iodine value से हम क्या पता लगाते हैं तो iodine value से जितना unsaturation होता है oil के अंदर यानि जितने multiple bonds है double, triple है जितने hydrogenation के जरुरत है इस तरह से भी हम बोल सकते हैं उसको उसका पता लगाते हैं iodine value से अगले question के तरफ बढ़ते हैं अगला question है element 106 was discovered by तो हमने last बार भी ये बात करी थी कि जिन elements का atomic number 92 से जादा है या uranium के जो बात में आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं Transuranic elements और उनके discovery किस ने करी थी? Seaboard में तो correct answer कौन सा होगा? सही answer होगा option भी अगला सवाल है the value of gas constant आपको gas constant की value बतानी है तो यहाँ पे simple थोड़ा सा change किया हुआ है बस 8 से तो सबको शुरू किया आगे 314 में variations करे हुए So the correct answer is 8.314 into 10 raised to the power 70 क्या है? 8.314 into 10 raised to the power 7 और इसकी जो है आपको unit पे बूची जा सकती है Ergs, Kelvin Inverse, Mole Inverse यानि कि यह क्या होगा Ergs में है, कॉन में आपके पास Kelvin है और आपके पास क्या है? Moles, okay इसके साथ अगला question देखते है Which of the following metals is used in spacecrafts to withstand high temperature? High temperature को जेलने के लिए spacecraft में कॉन सा metal उसका यूस का यूस किया जाएगा तो spacecraft में क्या होता है? जो हम उसको भीचते है Earth से आपने देखा होगा rocket के जब भी photo दिखाई जाती है नीचे बहुत सरी दूर में उसमें fire दिखाई जाती है यानी temperature obviously वहाँ जादा है तो उस temperature को अगर हम जाते है उस temperature से ऐसा भी सो हो सकता है हमारी spacecraft है उसमें कोई loss होगा है वह हम नहीं चाहेंगे तो उसके यह specifically हम किसे यूस करते है? Ti को यूस करते है Ti कौन है आपका? Iron को हम नहीं यूस करते है निकल को नहीं यूस करते है लेट को भी नहीं यूस करते है We use Ti Okay Now the next question is Brass gets colored in air due to constant exposure in presence of a brass Brass भी एक alloy है Zinc present है उसमें Copper present है उसमें अब आपको बताना है कि अब उसमें क्या होगा? अब air के अंदर उसको exposure मिलेगा तो क्या होगा? उसके अंदर उसका color वो discolored हो जाता है क्यों? क्योंकि वहाँ पे है उसमें क्या होगा? उसके अंदर उसका corrosion होना शुरू हो जाता है तो वो किस बज़र से होता है? जब H2S यू है वो अगर इट्रून स्फिय में present होती है तो उस बज़र से brass यू है जो है the fat of a common muscle secret sticky glue that can be used to make heart implants अभी मुजल की बात हो रही है यह मॉलस्का का मेंबर है अब इसके जो यानि कि इसमें fat present है उसे एक glue यानि कि एक चिपकने जैसा कुछ सबस्टैंस रिलीज होता है उसे हम use करते हैं जो heart implants हम बनाता है यानि कि heart में कोई problem है उसके लिए हमने जो बनाया है प्रत्याल open के लिए आपको बताना है उस chemical compound में क्या होता है तो आप सीधा इसका नाम याद रखेंगे जो क्या होता है उसमें dihydroxy phenyl alanine यानि कि option D अगला सवाल है nitrogen is an essential constituent of nitrogen किसका एक essential constituent है बहुत सारी शीज़े बताई थी मैंने nitrogen वाले question में उसमें भी बताया था कि proteins जो है उसमें भी nitrogen present होता है वैसे यहां पर options में दिया हुआ नहीं आपारा जो genetic material है DNA हो या फिर RNA अपने में genetic material नहीं है पर एक type तो है इनके अंदर भी nitrogen present होता है अगर आप options देखोगी तो उनमें से आपको कौन सही जवाब मिलेगा proteins यानि की options भी अगला है कि Rutherford का जो scattering experiment था उसे हम क्या कहते है Rutherford's alpha particle scattering experiment उसमें उन्होंने क्या क्या था उन्होंने gold की पतली-पतली ली थी उसके अपर उन्होंने उसको बहुत तेजी से उसके उपर bombarding करवाई थी उस पर गिराया गया था तो वो जो alpha particles थे उनकी movement पर पड़े गए थे कुछ तेड़े मेड़े चले गए थे कुछ में कुछ नहीं हुआ सीधे चले गए थे तो उससे किस चीज की discovery हुई थी उससे discovery हुई थी nucleus की उससे discovery हुई थी केंद्रक की यानि कि वहां पर केंद्रक जो है वो present है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा optionality अगला है gargling जब आप जो नमक का पानी मिला करके जब आप गरारे करते हैं जैसे आपका गली में problem होती है तब उसमें आप नमक ज़रूर मिलाते हैं अब पूचा है कि वह नमक मिलाने से ऐसा क्या होता है कि आपका जो गला है उसको आपको आराम मिल जाता है तो देखिए होता क्या है कि कई बार infection हो जाता है bacteria वगेरा का तो table source हो है नमक के पानी से नमक मिलेगए तो देखिए और फिसकaton क्का नमक मिलेगए अब के अज़ाक के झाश्चा मिलेगी में तो इसका बाएब काँ गपपरटी देख peach पानी हीश लेगा और पानी हीश लेगा हम क्या कहते हैं dehydration जो भड़का हो उतक है उनसे पानी को निकाल लेगा उनको निर्जलित कर देगा अगला है which of the following represents a physical change physical change होता है यानि कि जिसके भी हम बात कर रहे हैं उसके chemical structure पे कोई फरक नहीं पढ़ना चड़िये पर उसमें कुछ इस तरह की changes होंगे या तो उसकी shape में कोई change होगा या फिर solid से gas में conversion या इस तरह से कुछ तो आप देखोगे कि oxidation में क्या होगा माल लेजे हमारे पास x को ही compound है उसमें अगर oxygen add होगया तो कुछ माल लेजे उसका oxide बना x हो तो पूरा compound ही change हो गया तो this is not a physical change इसी तरह reduction में माल लेजे इसके साथ hydrogen जुड़ गया decomposition में तो इसका breakdown ही हो जाएगा इस तो टूट करके कुछ और ही बना देगा और जैसे कि हमाल लेजे इसने m और n बना दिया तो x जो था वो तो बच्चा ही नहीं उसके जो कुछ और बच्च गया लेकिन sublimation में क्या होगा x पहले solid form में था अब वो gas form में है लेकिन है तो अब भी क्या x ही okay so correct answer here will be sublimation next is which among the following were not discovered by the time Mindaliff published his periodic table तो शुरू में हमारी जो modern periodic table ये उससे पहले कही तरह की periodic tables आई थे आपने उनके नाम पढ़े होगे और वैसे जो Mindaliff की periodic table थी उन्होंने जिस वक्त अपनी periodic table बनाई थी तो उन्होंने noble gases जैसे किसी भी चीज की discovery जो है वो नहीं करी थी आपसे यही पूचा है कि कौंसी तब discover नहीं हुए थी तो वो कौंसी थी हमारी noble gases अगला सवाल है विच अमंग the following is known as white vitriol तो में blue vitriol की बात करे थी white vitriol की भी बात करे थी so white vitriol is zinc sulfate and blue vitriol is what copper sulfate और वो भी कैसा equis वाला so correct answer here will be zinc sulfate that is option A next is what happens to the weight of iron when it rusts जब iron पे zinc लगता है लोहे पर तो उसके वजन पे क्या फरक परता है तो दीखिए पहले तो क्या हुआ है आपके पास क्या था iron था उसकी rusting हुई तो iron का कुछ oxide बने लिया ठीक है iron के oxide बनने से उसमें क्या हुआ iron के अंदर oxygen का weight भी जो है वो add हो गया तो obviously पहले क्या होगा weight जो है वो बढ़ेगा लेकिन उसके बाद में धीरे धीरे जैसे जैसे और जो है वो corrosion होदा रहेगा तो इसके कुछ और reasons होते हैं जिनके बज़से जो weight है iron का वो क्या हो जाता है है decrease हो जाता है तो आपको क्या बूलना है कि रस्टिंग के टाइम पे जो लोहा है उसका बज़न पहले बढ़ेगा और फिर घटेगा increases and then decreases that is option c which of the following is a property of diffusion आपको बताना है कि diffusion जो है viseran उसकी इनमे से कौन सी property है viseran जो है यहां पे पूला है कि it is slowest in liquids fastest in gases and it is based on motion of particles तो यह हमने जैसे बात करे थी कि जैसे kitchen में ममे खाना बना रही होती है उसके खुश्बू हर तरफ कैसे फैल जाती diffusion से क्योंकि वो जो particles है उनका movement होता है और less concentration वाले areas में आ जाते हैं तो उन particles के motion की वज़े से क्या होगा diffusion अब पूछा है कि क्या यह gases में fast होता है तो हमारा air जो है उसके अंदर हो particles जल्दी से आ चाते हैं तो fast होता है gases के अंदर पर इसी तरह अगर आप इनको liquids में या solids में देखोगे तो इन में क्या होता है यह slow होता है तो सारी options सही है तो correct answer क्या होगा option t next is which compound of mercury is used as an antiseptic mercury का पॉंसर compound है जैसे antiseptic के तरह use करेंगे mercury chloride जो है mercury chloride is mg sorry not mg mercury chloride HgCl2 HgCl2 को हम use करते हैं as an antiseptic अगला है speed जो sound की speed है वो maximum कहा होते है तो sound की speed जो solid होता है हमारा solid liquid gas को compare करते हैं तो उनमें से solid के अंदर maximum होती है तो correct answer क्या है option A जैसे सवाल आपको इस तरह से पूछा जा सकता है कि जैसे कि लोगे की जो पत्रियां है उनके उपर मालो train चलती हुए आ रही है तो आपको वह नहीं प्चछे है तो आपको गोरी कानों के पास प्ट्रियों तो इस तरह से पूछा कर जासब आए तो पहले किसे सुनाई जो वह ब्रॉंस के लिए या वहां काल लगा के सुन रहा हो, तो वह इसी reason पे based है, अगला सवाल है, which of the falling gas is utilized to fill up the balloon, especially when weather-related prediction and reporting is to be done, तो हम कौन सी gas को use करते हैं, सब जानते हैं, हम use करते हैं, helium को, और correct answer इन वे से कौन सा हुआ, option D, अगला सवाल है, other than mercury, which other metal is liquid at room temperature, तो mercury तो liquid है ही है, mercury के साथ साथ, gallium जो है, room temperature से अगर थोड़ा बहुत भी temperature shift हो जाता है, तो gallium जो है, वो liquid में convert हो जाता है, तो correct answer कौन होगा, इसका, option C, अगला सवाल है, the spreading out and mixing of substances with another substances due to motion of its particle, यह आपको पूछा गया है, कि एक पदार्थ है, उसके कणों की गती है, उसके वो फैल जाता है, उसे आप क्या कहोगी, उसे आप कहोगी diffusion, यानि उसके अंदर जो particles present थे, वो दूर-दूर चले गए, उसका नाम है, प्रसरन, so correct answer is option A, आगे आपको पूछा है, antacid tablets के बारे में, antacid tablets वो होती है, जैसे आपको कभी-कभी acidity हो जाती है, या फिर आपके acid secretion में कुछ problem है, stomach के अंदर, तो उस वक्त आपको antacid tablets दे जाती है, तो शुरू में पहले जो है, magnesium और जो aluminium है, उनके hydroxides जो है, उनको बहुत यूज किया जाता था, अभी भी यूज किया जाता है, तो correct answer, अगर आप देखोगे, magnesium and aluminium, so the correct answer is option B, ये यूज करते हैं, antacids की तरहा, अपने CRT में antacids, analogistics, वो सब पढ़े होंगे, वहां पे भी आपको इमिला होगा, अगला है, the element absorbed, both in catein and anine form, कौन है, जो catein और anine दोनों की form में exist करते हैं, तो हमने nitrogen में ही देखा था, minus 3 to plus 5, क्योंकि यह option में nitrogen है, इसलिए मैं आपको सबसे पहले nitrogen बता रहे हुआ हम सबको select करते हैं, और absorption की बात हो रही है, तो जैसे हमारी plants है, उनमें भी nitrogen ज़रूरी होता है, animals हैं, हम हैं, हम में भी nitrogen ज़रूरी है, तो यह nitrogen जो है, minus 3 में भी absorb हो सकता है, minus 5 में भी हो सकता है, तो सही जवाब कौन होगा, इसका option B, next is, nucleons are regarded as composite substances of, इनको ऐसा कहा जाता है, कि जो quarks होते हैं, उनके composites होते हैं, तो correct answer इसका क्या होगा, option B, quark, next is, intervenal necrotic spots, यानि कि अगर आपने leaves देखे होगी, तो leaves के अंदर जो आपको यह green color से बना देती हूँ, आपके लिए, जो veins हैं, हो ताकि आपको असानी से समझ में आजाएं, तो इस तरह कि आपको linings देखती हैं, leaves के अंदर, तो इनको हम कहते हैं, leaves की veins, अगर यह जो veins हैं, इनके बीच में, अगर आपको किसी तरह की necrotic spots मिलेगे, necrosis होता है, वहाँ पे मतलग उस tissue की death हो जाती है, अगर इस तरह के आपको spots इन veins की बीच में मिल रहे हैं, तो वो किस बज़े से होते हैं, वो होते हैं, हमारे sulphur dioxide की injury के बज़े से, तो correct answer कौन सा है, इसका, option B, अगला सवाल है, the process by which solid substances changes into liquid, solid को आपको liquid में convert करना है, तो आप इसको क्या कहोगे, liquification कह सकते हो, diffusion तो देखे नहीं कहेंगे, melting कहेंगे, melting कहेंगे, melting कह सकते हैं, आराम से, तो सही answer क्या होगा, option C, पूछा गया है, liquid to gas, liquid से, gas में convert हो रहा है, vapors की formation हो रही है, तो हम असे क्या खाएंगे, vaporization, so correct answer is, option A, next is, what is the process called, in which gas is changed into liquid by cooling, अब opposite पूछा है, आपको solid to gas है, liquid है, sorry, liquid से, गया, लेकिन question में चापको पूछा है, that is, gas to liquid, यहाँ पे क्या हो रहा है, condensation हो रहा है, so answer will be, option D, that is condensation, अब अपन एक साथ discuss करने थे, इनको solid से, liquid में convert हो, liquid से, gas हमने पढ़ लिया, vaporization, gas से, liquid हमने पढ़ लिया, condensation, इसी तरह, solid से, liquid हमने पढ़ लिया था, melting, और इसी तरह, जो liquid से, solid में conversion होगा, उसे हम क्या कहेंगे, freezing, और solid से, gas या, gas से, solid में, जो direct conversion है, उसे हम क्या कहते है, sublimation, तो यह question इनमें से, आपको कोई भी पूछा जा सकता है, काफी आसान है, आपको इनमें confused नहीं होना है, अगला जो सवाल है, आज के लिए आखरी सवाल है, और वो है, which of the following metal can be cut down with the help of a knife, अब मैंने आपको बताया था, अगर आपको आपको बोलोगे आपकी, आपने इसमें हमें sodium पढ़ाया है, तो हम answer इसमें sodium देंगे, पर मैंने आपको बताया था, कि sodium के जो elements, उस group वाले जो elements हैं, वो सब बहुत soft होते हैं, तो सबको हम चाको से काट सकते हैं, पर मैंने से sodium को है, सबसे असानी से काट सकते हैं, इस तरह से कुछ बताया है, क्योंकि सबको हम काट सकते हैं, तो all of the able is a better option है, तो correct answer यहाँ पे concept होगा, source of electric energy in an artificial satellite, उचा गया है, कि एक artificial satellite अगर है, एक कृ साटलाइट जो है, किस काम की होती है, देखिए वैसे जब आप साटलाइट के अगर भी study करते हैं, आपको पता चलेगा कि दो तरह की साटलाइट होती है, वो डिसाइड कैसे होती है, उनके और्बिट के बीसिस पे, पाकि कोई भी अगर साटलाइट हो, उसका काम होता है, एर्थ की सर्फेस है, उसके बाहर रिवाल्व करना, जैसे कि आपके वेदर की जो आपको डीडेल्स बता होती है, उसके लिए आपके पास साटलाइट होते हैं, जो हमने एर्थ से भीजी होती है, तो वो साटलाइट क्योंकि वो रिगिलर्ली एर्थ के बाहर रिवाल्व कर तो हम उनके अंदर ऐसी कोई source of energy बहाँ डालेगे ताकि वो अपने आप renew हो सकी मतलब ऐसा ना हो कि हमें यहां से earth supply करने का तो हमारे पास कोई source बचेगा नहीं इसलिए हम उनमें use करते है solar cells को ताकि वो जो sun की light है क्योंकि sun की light earth के अंदर जो है earth planet जो उसके अंदर भी आ रही तो वहां पर क्या करेंगे वो satellite जो है वो sun की energy को use करेंगे और उसको किस में convert करेंगे उसको convert करेंगे electrical energy तो correct answer कौन सा होगा इसका option D दूसरा सवाल जो है वो देखे आपकी screen पर आ गया है which of the following is not a radioactive element तो radioactive element के वारे में हम दो तीन चीज़े पढ़ चुके हैं कि एक तो इनकी discovery sea ball ने करी थी उसके अलाबा हमने पढ़ा था कि sea ball ने जिर elements की discovery करी थे उनका atomic number जो था 92 से जादा था और 92 जो हमारा कौन है uranium है तो अगर आप ये सारे elements जो है वो देखते हो तो zirconium जो है उसका atomic number जो है वो 40 है इसलिए इन elements में से जो zirconium है वो एक radioactive element नहीं है तो सही answer इसका क्या होगा option D अगला सवाल देखिए what are the different physical forms in which an element can exist मान लीज़े आपके पास एक element है जैसे मैंने example लिया आपको मान लीज़े आपके पास carbon है अब आपको बताना है कि कितनी physical form में exist कर सकता है तो आप कहेंगे कि carbon जो है वो diamond की form में भी हमें मिलेगा यहाँ पे देखिए किवल physical form जो है वो क्या कहेंगे आगे और आप अगर बताएंगे तो आप कहेंगे कि graphite हो सकता है उसके अलावा आपके bucky balls हो सकती है या फिर C6 टेक बार कहा देते हैं उनको तो यह सारे जो है फिजिकली different different forms है carbon की और इन्हें हम किस नाम से जानते हैं इन्हें हम कहते है allotrops allotrops की definition ही यही है क एक ही element अलग-अलग forms में exist करें तो सही answer यहां कौन सा हो जाएगा option D अगला सवाल देखिए name the property of metal in which it can be drawn into wires मान लीजे आपके पास कोई metal है उसकी कौन से असी property होगी जिसकी वज़े से आप उसकी wires बना सको अब क्या होता है आपके पास मान लीजे कोई metal का एक टुकडा है अगर आप उसको stretch करते हो pressure लगा करके तो इस stretching की वज़े से या फो जो आप pressure लगा रहे उस वज़े से अगर वो wires की form में बन जाते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे उसे हम कहते है ductility इसी तरह malleability क्या कहेंगे जब आप थोड़े से peat-peat करके उसको sheets की form में convert कर से तो उसे आप होगी malleability तो इन दोनों के आपको confused नहीं होना है और जो conductivity है वो हम सब जानते है वो हम electric current जो हो रहा है या heat किसकी conductivity की बात कर रहे है उसके basis पर depend करता है लेकिन जो सवाल में पूछा गया है कि जो भी धातू है उसको पतले तारू में खीचे जाने के लिए जो हमारे पास property है उसे आप क्या कहेंगे तो उसे हम कहेंगे नमनियता or ductility याने की option B जो है वो यहां पर correct answer है अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल है कि why aluminum is used for making cooking utensils आपके जो खाने के बरतन है उनको बनाने के लिए aluminum का इस्तमाल क्यों किया जाता है तो देखिए खाने के बरतन जो है इसे यूज़ करने का वो है क्योंकि वो एक अच्छा conductor होता है सुचालक होता है उश्मा का इससे क्या help मिलेगी मान लीजे सीधी आग जो है या फिर जो आँच है वो नीचे वाली जो सतर है उसके संपर्क में आ रही है लेकिन इसके अंदर जो खाना है वो तो पूरे मान ल गरम करना जरूरी है तो अगर यह सुचालक होगा तो यही जो heat है यही जो heat energy है यही जो heat energy है यह उपर की तरफ आराम से conduct हो जाएगी और ऐसा होने से क्या होगा पूरा पतीला जो है पूरा पतीला समान रूट से गरम होता रहेगा क्योंकि heat नीचे से उपर ट्रावल करती इसलिए aluminum के बरतनों का यूज किया जाता है aluminum को यूज किया जाता है बरतन बनाने के लिए तो correct answer क्या है कि यह heat जो है उश्मा जो है उसका सुचालक होता है अगला सवाल है कि ringing bells जो होती है temple की मंदरों में जो बड़ी बड़ी खंटिया लगाई होई होती है वो किसकी बनी ह चलते हैं में जुचाल के लिए मेटल की होती है ओझाल की काफी तरह के यूज के जाते हैं मतलब एक ही metal ना-उस करके यूजए बहूत सारे मेंस के जाते हैं तो ये जो घंटिया होती है वो धातुों की बनी हुए होती है अगले सवाल की तरफ चलते हैं एनीलिंग के बारे में पूछा गया है कि एनीलिंग जो है ग्लास की वो किसमे करी जाते है कार्ज को किसमे गर्म करके ठंडा गया जाता अब एनीलिंग क्या होती है पहले जो है ग्लास को high temperature पे heat किया जाता है फिर heat करने के बाद में उसकी cooling जो है वो ज़रूरी होती है और cooling के time पे हमें काफी सारे चीज़ें ध्यान में रखने होती है ऐसा क्यों होता है क्योंकि अगर ऐसा ना हुआ तो उसके अंदर cracks जो है cracks आने के chances हो सकते हैं और glass में crack आने का मतलब है कि वो glass जो है वो usually कोई भी नहीं खरीदना चाहता है तो इसलिए जो annealing करी जाती है वो एक open furnace एक खुली भटी में करी जाती है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं the laughing gas utilized in the form of anesthesia by the doctors यानि कि पहले के time पे anesthesia यानि कि बेखोश करने वाली दवाईयों के form में laughing gas को यूज किया जाता था यह nitrogen का एक oxide है सबको मालूम है कौन सा oxide है N2O nitrous oxide जो है उसको laughing gas कहते है और उसको पहले यूज किया जाता था as anesthesia तो correct answer कौन सा होगा option C अगले सवाल के तरफ बढ़ते है which is not an anesthetic agent in surgical operation surgical operation के time पे कौन सा है जिसको आप anesthetic agent की तरह use नहीं कर सकते तो chloroform, ether और acetone इनको तो use किया जाता है operation surgical operation के time पे भी anesthetic के form में लेकिन जो nitrous oxide है उसे हम use नहीं करते हैं तो सही answer कौन सा होगा इसका option C क्योंकि आपको पूछा गया है कि इनमें से कौन सा जो है वो समवेदना हारी agent के रूप में नहीं use के आ रहा था और वो भी कब जब operation का time है अगला सवाल है कि nylon जो है nylon किससे बना हुआ होता है तो nylon एक polyamide है तो आप याद रखें कि जो amide functional group है वो यहां पर repeat होगा तो correct answer कौन सा है इसका option A अगला सवाल पूछा है कि sweat जो है पसीना जो है उसमें पानी के अलावा क्या होता है तो पसीने में देखिए water जो है वो maximum होता है maximum concentration water की होगी उसके अलावा उसके अंदर जैसे जो sweat है पसीना है वो भी एक form होता है हमारी body के लिए cooling का पसीना आने के पाद जब भी आपको हवा या फिर कोई भी cooling cool air आपको feel होती है तो आपको cooling feel होती है body में तो water के साथ साथ वहां पर ammonia भी present होती है small amounts में मतलब urea भी होती है और salts present होते हैं तो आपको अगर सवाल लेखोगी तो आपको option में salt मिलेगा तो sweat में water के साथ में salts present होती है so correct answer is option C अगला है changing of one element into another element is called एक element से दूसरे element में convert होना इसे हम कहते हैं transmutation प्रसारण यह जो definition है definition से आपको question सीधा मुचा गया है fission और fusion में क्या होता है इनके अदर या तो दो nucleus है उनका fusion होके दो या दो से जादा nucleus का formation होता है fusion के अदर और fission यानि की breakdown एक nucleus या उसका breakdown होकर के बहुत सारे अलग-अलग nucleus बनते हैं अलग-अलग atomic mass वाली radio activity क्या है alpha, beta और gamma degradation होता है क्योंकि वो एक unstable element है ठीके तो आप radio activity और transmutation में confused ना हो तो correct answer कौन सा है इसका option भी अग्रा सवाल है radiations which are not emitted during radio activity ऐसी कौनसी radiations जो radio activity के टाइप पर emit नहीं होती है तो alpha rays जो है वो emit होती है alpha rays को हम helium particle मानते हैं beta rays यानि इसका atomic number और mass beta rays भी emit होती है और gamma radiations जो है यह भी emit होती है अब यहाँ options में जो extra दिया हुआ है वो ही गलत होगा वो ही नहीं emit होता होगा और वो कौन है cathode rays यानि की option D अग्ला सवाल है कि citric acid जो है वो नीचे चो options दे हैं उनमें किन में से free form में present होता है यानि मुक्त रूप में किसमें present is citric acid तो हम यह तो जानते हैं कि जुतने भी खटे fruits होते हैं उनमें citric acid present है और अगर आप free form में पूछोगी तो free form में lemon नीमभू के अंदर citric acid जो है वो free form में आपको मिलेगा अगला सवाल है कि अमनोफोर को आप किस तरह से यूज कर सकते हैं कि अमनोफोर इस potassium per magnet इसको हम यूज कर सकते हैं एक disinfectant की तरह की टानू नाश्रक की तरह हम इसको यूज कर सकते हैं तो correct answer क्या होगा option B अगला सवाल है usually the coolant which is used as domestic coolant यानि कि आपको एक शीतलक बताना है जो घरेलू शीतलक की रूप में उपयोग में लिया जाता है तो ammonia जो है उसको कभी-कभी अलग-अलग concentrations में water के साथ में mix करके ammonia इसमें बहुत जादा purified form होता है अर्मोस 99% pure ammonia उसके साथ में 33 parts per milling water के और कुछ और चीज़े मिक्स करके हम इसको coolant की तरह रेफ्रिजरेटर में भी यूज कर सकते हैं तो correct answer कौन सा होगा इन में से? Option B that is ammonia The principle of equivalence of mass and energy was established by यानि कि energy और mass के अंदर के आपने कोई रूल पढ़ा है कौन-कौन सा उर्जा और द्रव्यमान इनकी तुल्यता का सधान किस ने दिया था तो आपने सबने सुना होगा यह E is equal to mc2 यह जो formula था और इसके पीछे जो law है जो mass and energy को equivalent बताता है कुछ यह constant को add करके यह दिया गया था Einstein के द्वारा तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option C it is E is equal to mc2 which was given by Einstein अगला सवाल है कि जो vulcanized rubber है उसमें sulfur के कितनी percentage होती है तो sulfur को हम add करते हैं उसकी strength को बढ़ाने के लिए उसको और मस्बूत बनाने के लिए तो इसमें sulfur के कितनी concentration होती है तो यहाँ sulfur जो होता है वो होता है 3-5% यानि की option B अगला सवाल लेखिए अगला सवाल है which of the following is a metallic ore जो आपको options दिये हुए उनमें से पूछा है कि कौन सा जो है एक metallic ore है कौन सा धातु सक है तो इनमें से चेक quards है वो एक example है metallic ore का गलाना जो है वो लेड का ओर है PBS मिका और फेल्स पार ये भी डिफरेंट है metallic ore is quards that is option B next is vegetable of the fallen mineral does not contain oxygen आपको बताना है कि इनमें से कौन सा mineral है इसमें oxygen नहीं होगा hematite iron का एक oxide है अगर आपको formula भी नहीं आदे तो iron oxide तो याद होगा oxide है का मतलब इसमें oxygen जो है वो present होगा boxide is again aluminum का oxide तो यहाँ पर भी oxygen जो है present है calcite और crinoline, crinoline के अगर आप बात करोगी तो crinoline fibers होगे जिसमें 100% होगे वो cotton present होता है तो यहाँ पर बिल्कुल भी oxygen नहीं present है क्योंकि अगर 100% cotton ही बोल दिया है तो oxygen कहां से आएगा so correct answer here will be option C that is crinoline next question है which of the following will replace hydrogen from acids to form salts यानि की मान लीजे आपके पास कोई acid है उसके अंदर hydrogen है तो H2SO4 आपने इसके reaction करवाई किसी के साथ में तो जो है वो hydrogen को replace कर देगा यहाँ से और salt का formation कर देगा तो ऐसा usually आपको देखने को मिलेगा sodium के साथ में मान लीजे sodium के साथ H2SO4 की reaction करवाई है तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा Na2SO4 मिलेगा मान लीजे आपने NaCl लिया है और दूसरा जो आपको मिलेगा हो मिलेगा HCl तो यह आपके पास यहाँ पर acid था sulfuric acid उससे आपको Na2SO4 है वो salt का formation हो गया so correct answer कौन से होगा option B that is sodium अगले सवाल की तरफ चलते हैं which of the following metals has lowest melting point आपको बताना है कि gold, silver, mercury और copper इन में से सबसे कम melting point किसका है यानि कि किसको पिगलाने के लिए आपको बहुत जादा नीचे temperature में जाना पड़ेगा तो silver जो है silver AG उसका इन में से सबसे कम melting point होता है so correct answer here is option B अगला सवाल देखिए अगला सवाल है the gas produced in marshy places due to decomposition of vegetation is यानि कि जो मार्शी places ने जो दलदली स्थान है वहाँ पर क्या होता है जो भी वनस्पती है उसका अपगटन होता रहता है decomposition होता रहता है तो वहाँ पर कुछ gases है वो regularly release होती है अब आपको बताना है कि वहाँ पर कौन सी gas release होती है तो वहाँ पर release होने वाली जो gas है उसका नाम है methane gas यानि की CH4 carbon monoxide, carbon dioxide, sulfur dioxide की बजाए वहाँ पर जो gas निकलेगी वो कौन सी होगी? methane होगी so correct answer will be option D that is methane next is the heat value of combustion gasoline के combustion के उपर कितनी heat जो है वो release होगी तो इसका सही answer होता है 44 to 47 kilojoule per kg sorry kilojoule नहीं है यह megajoule होता है 10 raise to the power 6 per kg तो इसमें आपको मिलेगा यहाँ पर क्योंकि units different है और यह kilojoule में दिया हुआ है तो 3 additional mega अगर आप बात करें तो 10 raise to the power 6 होना था तो 3 हमने किलो में दे दिये ठीक है 3 zeros and 3 zeros यहाँ पर है तो correct answer इसका क्या होगा 47,000 kilojoule पर कीजी यानि कि अगर आपने 1 kg gasoline जो है उसका combustion अगर किया है तो आपको कितनी energy मिलेगी 47,000 kilojoule तो correct answer क्या है इसका option D अगला सवाल है कि ozone और oxygen जो है वो क्या है तो ozone O2 और oxygen O3 जो है इनको allotrops माना जाता है उसके अलावा oxygen की और allotrops है वो singlet oxygen भी होता है ठीक है तो जो सही answer है यहाँ पर वो कौन सा होगा Allotrops यानि कि यह physically different forms या सिफ और ozon वैसे भी हमने देखा है कि oxygen से ही फॉर्म होता है वापस breakdown होकर कि oxygen ही बना देता है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं Which of the following when passes through the alkaline solution of the pyrogalol when ground nut colored solution is formed यानि कि ऐसी यह reaction से देखिए अब आज जो questions आपको maximum मिलेंगे और हमें explanatory part जो है थोड़ा कम है तो जैसे किसी में कुछ values पूछी हुई है किसी में melting point के बार में पूछा है तो अगर आपको questions जो मिलते हैं वो usually random melting point नहीं मिलेंगे जैसे कि gold, silver, वो सारे noble metals थे आपकी इसी तरह से यह important reaction है जिनके अंदर आपको reaction याद करने की ज़रत नहीं है पर अगर आपको पूछा जाए कि pyrogalol के उपर आपने ऐसी कौन सा alkaline solution पास किया और उसके वज़र से जो color है वो change हो करके ground nut color का हो गया तो oxygen जो है oxygen के alkaline solution को पास किया जाता है तो यह reaction होती है और उसके थोड़ी अलग सी smell होती है कुछ लोगों को दुरगंद लगती है कुछ लोगों को अच्छी भी लगती है लेकिन हम बात कर रहे हैं कि वो foul order जो हो क्यों होती है हम chemistry पढ़ रहे हैं तो हमें जानना है कौन सा ऐसा chemical उसमें है कौन सी गया से क्या है जिस वज़र से उसमें वो दुरगंद होती है hydrogen sulfide के कुछ content वहां पे होता है जिस वज़र से क्या होगा जो जो smell है order वो दुरगंद यासी होती है तो correct answer असका क्या होगा option B hydrogen sulfide next is the heat produced in a conductor due to passage of a current through it is proportional to यानि कि मान लीजिए a conductor है उसके अंदर से electric current वो पास हो रही है अब यहां पे हमने देखा है जैसे कि बल्ब में भी पर गरम हो जाता है वहां पे heat produced होती है इसलिए जितने भी electric devices आप देखो कि उन सब में थोड़ी बहुत heating तो होती है अब पूछा गया है कि वो heat produced हो रही है वो किस किस के proportional inversely proportional यह सब पूछ है आपको formula पता होना शाहिए heat का formula होता है i square r into t जहां पे i जो है वो क्या है i है electric current the h is equal to i square r into t जहां पे i क्या है i current है r resistance है और t time है कि कितने time के लिए वहां पे वो electric current पास हुआ है तो यही पूछा गया है आपसे अब देखे एक में directly proportional और inversely proportional आपको पहचामते है अनुपार्थी या फिर reverse अनुपार्थी या फिर रिवर्ज अनुपार्थी ठीक है तो अगर वो नॉमिनेटर में है उपर की तरफ है तो h और a जो है वो directly proportional हों हमेशे और अगर inverse में आपको मिलेगा तो वो inversely proportional है तो आप अगर इस formula में देखो कि तो सब directly proportional है कि स्टील जो है उसमें हम iron के साथ में क्यार्मियम निकल वगेरे को मिक्स करके हम स्टील बनाते हैं अब mild steel के बार में पूछा है तो iron तो इसमें होगा ही होगा आगे mild लगा दिया है तो मतलब उसका क्या है कि इसमें जो impurities थी carbon की वो हम reduce कर देंगे तो बहाँ पे iron होगा और carbon की concentration ही उसकी percentage क्या होगी बहुत कम होगी तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा option A आगे है which of the following is the heaviest metal osmium mercury iron और nickel में से सबसे भारी metal जो है वो कौन सा है तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा mercury जोगी क्या है option B अगला सवाल है consider the following statements आपको दो options यहाँ पहला है पहला है कि green chemistry जो है it focuses on the effects of chemical pollutants on nature यानि कि green रसायन जो हो प्रकृती पर रसायनी प्रदूश्टों के प्रभाव पर केंड़ित है और जो पर्यावर्नी रसायन प्रदूश्टों को रोकने के रिए तक में की दृष्टिकों पर केंड़ित है तो green chemistry में क्या होता है जितने भी तरह के dangerous chemicals हम release कर रहे हैं उनके release को रोकना उनके production को रोकना और उनको environment में आने देने से रोकना यह जो है एम होता है green chemistry का और environmental chemistry के अंदा क्या होता है वो pollution जो हमारे air को कितना effect कर रहा है soil में उसके क्या effects आ रहे हैं इन सब को study करना और उसको remove करना यह है तो अगर आप देखोगे green chemistry में chemical pollutants के effect के उपर focus नहीं करता है यह focus करता है जो हमारे hazardous substances हैं जो भी ऐसे resign है जिनकी वज़े से environment को loss हो रहा है उनके generation को कम करना और minimum करना यह होता है यह कि environmental chemistry के बारे पे जो बात कई यानि दोनों में थोड़ी थोड़ी गलते हैं तो हम कहेंगे कि ना तो पहला सही है और ना ही दूसरा सही है तो correct answer कॉन सा होगे है इसका option D अगला देखिए which one of the following received the greener reaction conditions award in 1996 1996 में एक award दिया गया था कॉन सा? Greener reaction condition award वो जो options दिये गये हैं इसे किसे ही मिला था तो जो DAO chemicals थे उनको मिला गया था 1996 में यह जो एवार्ड था तो आप सीथा याद रटना है हमें यह जानना नहीं है इतना सबकुछ की यह award क्या है या फिर क्यों मिला ऐसा question आपको सीथा awards पर पूछा जा सकता है तो आप याद रटने इस DAO chemical Next है green solvents are derived from जो green solvents होते हैं वो renewable sources से आते हैं carbon sources से, non renewable से या फिर इन सब से तो हमारे renewable sources हैं उनको green solvents हम कहते हैं क्योंकि एक तो क्या है जो हमारे atmosphere में जो भी sorry जो हमारी earth के पर जो भी natural है जैसे wind है sun की energy है फिर water है इन सब को हम use कर रहे हैं तो इनकी वजह से जो pollution है वो निल होता है इसलिए हम इने कहेंगे green solvents बाकि अगर आप non renewable sources gasoline है natural gas वगर carbon की resources old बागरा इन सब से pollution होता है तो इनको हम green solvents तो बिलकुल नहीं कह सकते तो correct answer नहीं पर क्या होगा option E that is renewable या फिर नभी करने ये संसाथ है अगला सवाल है eating tobacco and throwing on road can produce यान कि कि किसी ने tobacco खाया है और उसके बाद में तबाको को सड़क पे डाले है तो सड़क पे डालने से हमारा ground का pollution होगा सबसे जादा याने की soil pollution तो correct answer उसका क्या होगा option B compare to the atomic bomb atomic bomb के comparison में destructive power होती है hydrogen bomb की वो कम होती है या जाता होती है तो इसके देखिए आपको पता होना चाहिए कि दोनों में कौन सी process involved है तो जो हमारी atomic bomb है उसके अंदर हमारे पास fusion fusion reaction sorry not fusion fusion reaction nuclear fission reaction और वो भी कैसी uncontrollable और जो hydrogen bomb है उसके अंदर होती है हमारी nuclear fusion reaction ठीक है तो दोनों के अंदर अगर आपने कभी energy पढ़ी होगी तो fission reaction के अंदर बहुत सादा amount में energy release होती है तो correct answer क्या होगा कि atomic bomb के energy hydrogen bomb से जादा है तो correct answer is option B अगले सवाल के तरफ चलते हैं the phenomenon of spontaneous disintegration of certain heavy nuclei अब जैसे आपको एक definition थी element से element का formation बहाँ मैंने बताया था कि बहाँ आप radio activity को क्यों नहीं बोलोगी क्योंकि radio activity जो process है वो nucleus ते related होती है element का conversion हो रहा है वो अलग बात है but it is because of the nucleus which is unstable जो कि unstable है वही यहाँ पे दिया हुआ है कि वहाँ पे disintegration होते रहेंगे heavy nucleus के उस phenomenon को आप क्या कहोगे उसे हम कहेंगे radio activity radio dharmikta अगला सवाल लेखिए oxygen which is vital for life is produced by photosynthesis photosynthesis की chemical reaction देख लेते हैं chemical reaction में क्या होता है carbon dioxide of water की reaction होती है कौन कौन सी चीज़े यहाँ पे present होनी चाहिए chlorophyll के presence होनी चाहिए और chlorophyll के अलावा होना चाहिए sunlight और जो formation होगा वो किसका होगा glucose का होगा और oxygen का होगा यहाँ पे पूछा कहा है कि oxygen का formation हुआ है कर यह CO2 से हुआ है या water से हुआ है oxygen का formation जो होता है water से यहाँ पे कुछ अंदर पूरी reactions जो हम आप प्लांट्स में study करते हैं तब यह पता चलता है आपको सीधी याद रखने है oxygen जो बनेगा वो किससे बनेगा water से अगला question देखे matching pairs का है सबसे पहला है fatty acid fatty acids अगर आपको बताने है oil and fats जो है fatty acids के example है A match होता है 4 से देखे 4 का option option ही 4 जो है 3 में दिया हुआ तो हम देख लेते हैं कि बाकी जो ठीक से match रहा या नहीं है बाकी options तो आपको C ही tick करना है जाए बाकी सही हो या गलत हो अब देखते है potassium potassium के बारे में आपके बास options क्या के बशते है detergent, soap के बारे में potassium क्या हम alkali से match करेंगे क्योंकि alkaline होता है nature में alkaline earth metals में आता है so potassium is a better alkali so B के साथ में हम match करेंगे 1st को B के साथ भी 1st A की options में यानि कि हमारा option जो सही हो गया वो है option C इसी तरह non-ionic जो surfactants है surfactants का इस्तेमाल हम किस में करते हैं detergent में तो C के साथ हम match करेंगे 2 को finally जो neutralization reaction and neutralization reaction involved surf formation तो यह हमने pairs match कर लिए option जो match कर लिए इसी तरह से आप time save कर सकते हैं सबसे पहले आप जो भी pair जो भी milan आप करते हैं उसको इसा ना हो कि option वाला एक ही है question में तो आपका time बजाएगा और आपको बाकी options जो हैं उसको match करने की ज़रत नहीं होगी अगला सवाल है biocides के बारे biocides क्या होता है इसी तरह कुछ ऐसे words आते हैं static आता है site का मतलब होता है static का मतलब होता है growth को stop कर देंग इसी तरह जैसे biocides bio मतलब की अगला सवाल है इसी तरह की microorganisms होता है और यहां पर कौनसे होता है यह होता है हमारे पास bacteria तो bacteria अगर है उसे हम यूज करते हैं तो अगर आप options देखोगी तो insects related नहीं है insects को मारना correct answer कौनसे होगा control the bacteria correct answer is option D अग्रा सवाल है in addition to nitric acid another acid which may render iron passive यानि nitric acid के अलाबा आपको ऐसा कोई acid बताना है जो लोहें को नश्क्रिय बना सकता है तो chromic acid इसका example है इसको कैसे बनाया जाता है जो chromate है उसके साथ में sulfuric acid की जब reaction करवाई जाती है और यह reaction से हमें मिलता है chromic acid और यह कैसा acid है जो लोहें को नश्क्रिय बना सकता है तो correct answer कौन से होगा option C अग्ला सवाल लेखे a substance which cannot be split up into two or more simpler substances यानि कि एक substance है उसको आप दो से जादा simple substances में उसको breakdown नहीं कर सकते तो ऐसा कब होगा जब वो खुद ही simple substance है ठीक है यानि कि आपने उसके उपर heat apply किया light apply किया electric energy apply करी पर फिर भी आप उसको simple substances में convert नहीं कर पाए यानि वो खुद ही सबसे simplest form है और कौन होती है सबसे simplest form सब जानते है वो होती है एक element तो correct answers का कौन सा हो गया option A अगला सवाल देखिए what is an element that is malleable ductile and conducts electricity तो मुझे ये metal लग जाए क्यों metal कुछ है वो malleable भी होता है उसके हम wires बना सकते है sorry malleable होता है उसके hammering से हम उनकी sheets बना सकते है electricity के भी good conductors होते हैं तो correct answer कौन सा हो गया metals यान की option B properties पे बेसे primary part of the liquefied petroleum gas LPG का primary part अगर आप मुझे पूछोगे that is propane so correct answer is option C next is which among the following is true about solubility of lipids lipids के solubility के वारे में आपको बताना है तो lipids जो है वो water में solubile नहीं होते है water में या फे polar solubents के अदर और non-polar जो solubents है उनके अंदर ये solubile होते है यानि non-polar में ये solubile है अब non-polar हम option देख लेते हैं they are soluble in water water में तो नहीं है solubile to option A और C तो गलत हो गया they are insoluble in water but soluble in organic solubents जो organic solubents है हमारे यह answer कौन सा होगा इसका option B अगला सवाल है calcium magnesium silicate उसका common नाम क्या है तो हमने यही सवाल पहले दूसरे तरीके से किया था कि asbestos में आपको कौन-कौन से elements मिल सकते हैं calcium magnesium silicate जो है वो नाम है asbestos का तो correct answer इसका कौन सा हो जाएगा option A phenophtherin के बारे हम पूछा है कि phenophtherin को chemistry में हम किस तरह use करते है phenophtherin को हम use करते as an indicator की तरह indicator की तरह use करते यानि कि यह color के changes को show करेगा और dye जो होता है वो related होती है हमारे colors से color changes से correct answer इसमें कौन होगा option B इसको हम catalyst detergent की तरह नहीं use करते से हम dye की तरह use करते हैं और यह कोई भी chemical reaction में कुछ specific होने पे color change indicate करेगा next आपको कुछ है recipe के बारे में कि यह किस तरह की drug है तो यह एक tranquilizer BP को control करने के लिए काम में ली जाती है उच्छ रखतचाप को control करने के लिए आपको कोई element बताना है जब valuable भी नहीं है ductile भी नहीं है electricity भी conduct नहीं कर सकता है तो आप एक तो mixture होता है उसमें सारी properties होती है so correct answer is option C that is a mixture अगला है कि जब कोई when a substance loses electrons यानि कि कोई substance है जिसमें से electrons वो चले गए बाहर निकल गए उसके साथ में क्या होगा उसका oxidation होगा या reduction होगा तो मैंने chemical reaction लिग लिए जहां मैंने जो x element है उसमें से 2 electrons निकाल लिये हैं तो अगर आप oxidation state में change लेखोगी तो oxidation state 0 से plus 2 हो गई है जो कि क्या है oxidation state का बढ़ना यानि कि oxidation so correct answer क्या होगा इसका option C चलते हैं आज कि आखरी question की करफ the substance made up of 2 or more elements chemistry यानि कि या तो 2 elements से बना हुआ है 2 से बना हुआ है और दोनों को fixed proportion में यूज किया गया और यहां यह बता है fixed proportion by mass by mass को by volume को अगए fixed proportion पे हमें focus करना है fixed proportion में mixed है तो हम उसे क्या कहेंग compound और इसी जगह पे अगर दिया होता कि fixed proportion में mixed है तो उसे हम alloy या mixture इन में से कुछ में हम concentrate करते कि यह क्या है ठीक है तो यह है name a gas used in high speed photography high speed photography यानि कि ऐसी कोई चीजे हैं जो मतलब चलती जा रही है यानि कि इनके कुछ frames fixed होते हैं एक second के अंदर उसे भी कम frame जो होते हैं उनके अंदर भी इससे हम photography और वो भी अच्छी तरह की photography लिख कर सकते हैं उसमें कोई एक तरह की gas जो है उसका इस्तेमाल क्या जाता है आपको बताना है वो gas कौन सी है तो krypton जो gas है उसका इस्तेमाल हम करते हैं high speed photography के अंदर तो सही option यहां पर कौन सा होगा option B अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं the solution of one of the foreign compounds will conduct electricity and the compound is आपको बताना है कि नीचे आपको जो options दिये हुए हैं उनमें से कोई एक solution ऐसा होगा जो electricity conduct करेगा यानि बिजली का संचालन करेगा आपको चांटना है कि वो कौन सा होगा तो अगर हम नीचे देखते हैं तो हमारे पास है calcium tetra chloride, hydrochloric acid calcium chloride और last में हमारे पास है CH3CA यानि कि methane के अंदर hydrogen को substitute करके chlorine add कर दिया गया है तो अगर हम बात करें ionic compounds की और covalent compounds की ionic compounds जो होते हैं क्या करते हैं, बिचली का संचालन करते हैं ionic भी अगर आप देखोगी तो आपको 2 देखेंगे, HCl और calcium chloride भी, तो अगर ऐसा कभी आपके पास सवाल आए या फिर माल लीजिए, options में आपके पास ionic compounds ही देदी जाए तो आप क्या करेंगी, आप number of ions देख लीजिएगा, जिसके अंदर जो ions है उनका number जादा होगा, वो उतना ही जादा संचारण करेगा पिछली का तो HCl के अंदर हमारे पास एक hydrogen होगा और एक chloride होगा और calcium chloride के अंदर अगर आप देखोगी तो आपको क्या मिलेगा आपको एक calcium मिलेगा और दो chloride, यान कि तीन ions है, तो इसलिए यहाँ पे सही जवाब कौन सा होगा, option C that is calcium chloride अगला सवाल है arrange the following metals in decreasing chemical reactivity series activity series या reactivity series यो है, रसाइनिक गतिवी थी श्रंखला, उसके according आपको इन्हें arrange करना है तो देखे, कोई भी इस तरह कि जितनी भी चीज़े हैं chemistry में उनमें किसी भी एक चीज़ को reference बाना जाता है यासे atomic weight की अगर आप बात करोगे तो उसमें हम carbon को reference मानते हैं और उसका atomic weight हम कितना मानते हैं इंपारा, उसी तरह reactivity series जो है, उसमें हमने जो reference लिया है hydrogen को, अब जब भी आप reactivity series की बात करते हैं हम इस तरह से बात करते हैं hydrogen से जादा reactive है hydrogen से कम reactive है तो यह जो metals है, gold है, silver है platinum वगेरा, यह सारे hydrogen reactivity series में नीचे आते हैं, gold, silver वगेरा तो यह मैंने नीचे mention कर दी यानि इनके reactivity कम है और उपर अगर आप बात करो तो hydrogen से जस्ट जादा reactivity होती है, iron की zinc की, aluminium वगेरा की उससे थोड़ा ऊपर और चलने पे आपको calcium, magnesium वगेरा मिलते हैं, और सब की reactivity series है, उसमें top पे जो element है, वो है potassium तो potassium को तो आप वैसे भी नहीं भूलोगी gold और silver मैंने बता गिया hydrogen के नीचे होता है, तो आपको देखना क्या है, कि potassium की सबसे जादा होगी और iron, gold की जो है, वो minimum होगी आपको arrange कौन से order में करना है decreasing order में, यानि सबसे पहले सबसे जादा reactivity वाला आएगा तो मुझे इतना पता चला कि सबसे पहले first आएगा सबसे last में आएगा option number 3 तो देखते हैं, first ते सारे शुरू होरे पर last में third कि इसमें, दो options में, यानि कि अब आपको magnesium और iron का देखना पड़ेगा तो potassium के next, किसकी reactivity है, magnesium की, यानि आपके options, जो sequence होगा, वो होगा first, second, fourth and then third, यानि कि option C तो reactivity series की मोटा मोटा जो है, वो आप याद रखें, अगर पूरी नहीं याद है, तो next है, name a metal which is used in making airplanes, airplanes को बनाने के लिए कौन से metal का इस्तमाल किया जाता है, तो aluminum का इस्तमाल हम करते है, airplanes बनाने के लिए इसी तरह, जो steel है, उसका इस्तमाल कभी-कभी aircrafts बनाने के लिए किया जाता है पर फिर problem यही है कि steel जो है, वो heavy होता है, और जितने भी हम चाहेंगे कि जो भी हम बनाएं वो heavy material से ना बनाएं बल्कि वो strength और बाकी characters में जादा देखें, तो यहाँ पर correct answer होगा option D that is aluminum अगला सवाल है, aromatic hydrocarbons को और क्या कह सकते हैं aromatic, आपके परस दो चीज़े होती है aliphatic होता है, एक aromatic होता है aromatic कौन से होते हैं जिन में rings होते हैं, जैसे यह six-membered ring है, इसी तरह आपके पास five-membered rings भी होती है तो इस तरह की rings जिन के अबे प्रिजेंट होती है, उनको हम aromatic कहते हैं, और aromatic hydrocarbons का ही दूसरा नाम जो है, वो arines भी है, तो सही answer कौन सा होगा इसका option C अगला सवाल देखिए, इन water, alkanes are, water के अंदर जो alkanes होते हैं, वो soluble होते हैं या insoluble होते हैं तो alkanes जो हैं, या यानि कि हमारे जो saturated hydrocarbons हैं, single bond वो alkane, वो water के अंदर soluble नहीं होते हैं तो सही जवाब क्या होगा, insoluble चीक है, और alkanes को ही हम paraffins के नाम से भी जान सकते है, paraffins यानि कि wax जैसा कोई material, तो उससे भी आपको अंदाजा लग सकता है कि क्या wax जो है, यानि कि मुमबत्ती जो है, मतलब एक बार अगर आप मानिये तो, क्या उसको हम पानी के अंतर भोल सकते हैं, नहीं मिलेगा ना तो उससे आप भी जवाब दे सकते हैं अगला सवाल है, which of the following is assumed to be the most fundamental chemical in the chemical industry यानि कि जो racynic उद्योग है, उसमें mollic racyn किसे माना जाता है तो सबसे जादा इस्तिमाल किया जाने वाला chemical है, hydrochloric acid और इतना इस्तिमाल इसका क्यों किया जाता है, इससे हम किसका formation करते हैं, यानि बहुत सारी चीजों का formation होता है, H2SO4 से लेकिन इससे भी अगर आपको सबसे जादा पूछा जाए तो phosphoric acid है उसका बहुत जादा development होता है H2SO4 से और H2SO4 इसलिए जो है हमारी जो racyn को ध्योग है, उसका mollic racyn है, यानि सही जवाब कौन सा होगा option C अगरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं, the electrolyte employed in car battery car battery के अंदर कौन सा electrolyte होता है तो पहले बात करें हमारे car के अंदर कौन सी ऐसी battery होती है तो lead और acid की battery होती है cars के अंदर उसके अंदर अगर आप देखोंगी तो उसमें जो electrolyte used होता है, वो होता है sulfuric acid कौन सा? H2SO4 होता है, H2SO4 भी कितना होता है 40% concentration में 40 parts जो है acid के होंगी और बाकी सब water के होंगी तो यह अगर आप correct answer देखोगी तो उसका answer क्या मिलेगा option B that is sulfuric acid अगला सवाल है through the reaction of sugar and sulfuric acid which of the following is obtained in its pure form sugar जो है जो सुक्रोज है हमारा common name है सुक्रोज का formula क्या है C12H22O11 उसके साथ में sulfuric acid की reaction करवाई गई है H2SO4 तो इस reaction में क्या होता है H2SO4 जो है dehydrating agent होता है यानि यह water को absorb कर लेगा तो यह dehydration reaction होती है और यहाँ पे carbon जो है उसका formation होता है साथ में water जो है वो release हो जाएगा को पूछा है कि यहाँ पे pure form में कौन obtain होता है यहाँ पे obtain होता है carbon सही जवाब क्या है carbon यानि कि इसका substrate है product जो है water भी है पर हम pure form में पूछा गया है तो हम उसका answer देंगे carbon अगले सवाल के तरफ चलते है what does the airbag used for safety of car driver contain car driver जो है उसकी safety के लिए airbags का use किया जाता है तो airbag जो है वो किस तरह से safety provide करते हैं तो airbags में क्या होता है कि कुछ अंदर compound filled होता है जिसकी वजह से उसमें suddenly जो है वो balloon की तरफ फूल जाएगा जिस वजह से क्या है जो driver है वो staring के भिढ़ने के वजह से जो भी usually death होती है तो उसमें lungs और heart वागरा पे चोट लग जाती है तो इस वजह से हम airbags है वो provide करवाते है car drivers को और उसमें कौन सा chemical होता है उसमें chemical होता है sodium azide यानि सही जवाब आपका कौन सा है option b अगले सवाल की तरफ चलते है which of the following is correctly matched यानि आपको बताना है कौन सा सही सही match है तो बताएगे aluminum का ore क्या hematite है नहीं hematite किसका ore है iron का lead और galena के सही matching है एकदम सही matching है iron और bauxite ना जहीं गलत है bauxite किसका ore है bauxite aluminum का ore है magnesium और malachite यह भी correct नहीं है क्योंकि malachite copper का compound है तो correct answer यहां पे कौन सा होगा option b that is lead and galena अगरे सवाल की तरफ चलते है what is the electronic configuration of calcium ion इस तरह के सवाल जब भी आपको पूछे जाते हैं electronic configuration में भी कौन से वाले ions तो आपको सबसे पहले क्या करना है जो original element है उसका आप electronic configuration लिख ले तो calcium जो है जो atomic number है 20 अगर आप इसका electronic configuration लिखेंगे तो हम लिखेंगे 1s2 2s2 फिर हमारे पास 2p के अंदर 6 electrons फिल कर देंगे हम उसके बाद में हम फिल करेंगे 3s2 3p6 और अब हम फिल करेंगे 4s2 तो चेक कर लेते हैं कि यह 20 से जादा दो नहीं हो गए है तो 1st हमारे पास orbit में 2 है 2nd में हमारे पास कितने है 6 and 2 8 है 3rd के अंदर भी 8 है और last में हमारे पास 2 है 8, 8, 16, 17, 18, 19, 20 यानि यह हमने 20 electrons की complete filling कर दी यह जो electronic configuration आपको देख रहा है यह calcium का पर हमसे पूछा गया है calcium plus 2 का यानि हमने calcium से 2 electron निका लिए तो हमें क्या करना है आउटर मुस्ट शेल से निका लिए हम electrons तो फूरस वाले 2 electrons को हमने remove कर दिये अब जो configuration आपको देख रहा है यह configuration है calcium plus 2 का क्योंगी यहां orbits के according बात करी गई है तो first orbit के electrons हम कितने बताएंगे second, second orbit में हमने calculate करे थे 8 और third orbit में कितने होंगे again 8 तो सही answer यहां पर कौन सा हो जाएगा option जो D है अगला सवाल देखिए नीम गयास विच इस यूस्ट in making chloroform chloroform का formula क्या होता है chloroform is CHCl3 तो कौन सी ऐसी gas है जिसको हम chloroform मनाने के लिए use कर सकते हैं तो देखिए methane की reaction है जब हम chlorine से करवाते हैं तो थीरे धीरे एक एक hydrogen का substitution शिरू हो जाएगा पहले formation होता है CH3 CL का यानि एक hydrogen का substitution हुआ उसके यह reaction जो है उसको high temperature की जरुरत होती है 400 to 500 degree Celsius temperature अपने काम की चीज नहीं है फिलहाल तो इसी तर next step में क्या होगा एक और chlorine जो है वो replace हो जाएगा और अगर आप देखोगे तो एक और step जो होगा उसके अंदर आपको मिलेगा एक hydrogen बचेगा और chlorine होगे which is chloroform gas तो इस तरह से repeated reaction से हम methane से बना सकते है chloroform को तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा correct answer is option A अकला सवाल है name a gas which is used in the fermentation of sugar आपको यह gas बतानी है जो sugar की fermentation में काम आती है अब देखिए fermentation जो नाम है वो ही anaerobic term से लिया गया है anaerobic term से तो नहीं लिया गया है पर यह दोनों चीज़े almost same ही होती है यहाँ पे क्या होता है sugar का breakdown होगा oxygen की absence में और oxygen की absence का क्या मतलब है कि reaction होगी carbon dioxide की बजह से तो carbon dioxide जो है वो responsible उसको use किया जाता है fermentation के लिए ठीक है तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा option D अगला है कि आपको एक ऐसी tear gas का नाम बताना है जिसको जैसे कोई दंगे हो जाता है उन सब में इस्तिमाल किया जाता है जैसे कई भीड हो गई है कोई दंगे चल रहे हैं तो tear gas जो है उसको use किया जाता है ताकि वो सारी चीज़े वहाँ से clear हो सके तो उसके लिए हम use करते है CS gas को CS different name है इसका chemical formula अलग है वो आप देख ले क्या है लेकिन आपको पूछा जाएगा CS gas जो है वो आपको याद रखना है यह हमारे काम की चीज़ है आगे चलते हैं अगला सवाल है for dryness why crystallization is a better technique than evaporation यानि कि अगर आपको सूखापन चाहिए है तो wash pee करन के तुल्दामी crystally करन एक बहतर technique क्यों है अब देखिए अगर आप difference देखोगे crystallization और evaporation में तो कोई भी आपके पास substance है उसका एक तो मान लीजिए उसको हमने crystals में convert किया है और दूसरा मान लीजिए हमने उसको भाप बना दिया तो crystallization में क्या होगा अगर किसी तरह की impurities वहाँ पे present है तो वह भी crystal form में आ जाती है और usually क्या होता है कि जो impurities है उनके crystals और जो हमारा actual element है उनके crystals different होते हैं तो हम उनको अलग-अलग technique से separate कर सकते हैं पर evaporation में क्या हो सकता है कि वह जो impurities है वह साथ में evaporate भी हो सकते हैं उनके साथ में ठीक है तो इसलिए यहाँ पे reason जो main होगा कि crystallization में impurities हम हटा सकते हैं तो सही जब आप क्या होगा इसका option B अगला सवाल लेखिए particles of matter have fallen characteristics जो matter के particle है उनके आपको मुछ characteristics दिये हुए आपको बताने तो जो matter के particle है आप solid ले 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 तो matter के particles होते बहुत छोटे-छोटे होते हैं उनके बीच में space भी होता है वो एक दूसरे को attract भी करते हैं वाइल moving वो एक दूसरे से collide भी करते रहते हैं continuously क्योंकि move करते रहेंगे तो वो छोटे होते हैं तो very small तो option C सही है एक दूसरे को attract भी करते हैं सही है constantly move करते रहते हैं जिनके वज़े से इनमें collision होती रहती है जिनके वज़े से और जादा movement मठ जाती है तो तीनों ही चीज़ें जो कही गई है वो सही है particles of matter के बारे में पदार्थ के कड़ों के बारे में हम जवाब कौन सा देंगी हमनारा जवाब होगा option D आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के तरफ why alkanes are known as saturated hydrocarbon तो हम तो इतना जानते हैं कि saturated hydrocarbon जो है कि single bond जिन hydrocarbons के अंदर होता है उन्हें हम saturated hydrocarbons कहते हैं यानि कि single bond का मतलब है यह minus नहीं है sorry this is single bond single bond का मतलब है saturated hydrocarbon अब ऐसा क्यों है हम जा लेते हैं saturated का मतलब क्या है sun tript मतलब वो tript है मतलब उसने अपने जितने भी valence electrons थे उसको इस तरह से bond बनाने में इस्तमाल किया है कि अब उसके अंदर हम और कोई नई bond का formation नहीं कर सकते हैं तो इसी को हम saturated and single bonder वो उसको proof करता है क्यों मान लेजे इस तरह से आपके carbon की पास तीन जो है वो आपके single bond है तीन carbon का एक alkane हमें बनाया है इनके hydrogen की valences भी हम complete कर देते हैं तो अगर आप देखेंगे तो आप यहां पे hydrogen को remove करके कोई और element तो लगा सकते हैं पर फिर भी bond आपका single ही रहेगा आप नया bond कोई भी form नहीं कर सकते हैं तो इसलिए हम उन्हें क्या कहेंगे saturated और उनमें bond कैसा होगा हमेशा single यान की option C जो है वो सही जवाब है अगला है कि जो alkenes है उनका पुराना नाम क्या है तो मैंने alkenes का आपको पुराना क्या बताया था उनको हम paraffin कहते थे और alkenes को हम olefin कहते हैं तो सही जवाब क्या है option A यानि पहले कहल जाता था अगला सवाल देखिए which compound is used for making perfumes and dyes तो perfumes का और dyes को बनाने के लिए कौनसे compound का इस्तिमाल क्या जाता है तो हम उनका इस्तिमाल करेंगे जो volatile हो perfumes के अंदर तो यानि कि आपको cooling effect जल्दी से provide हो आप देखेंगे तो सही जवाब है ethyl acetate ethyl acetate को हम इस्तिमाल करते है perfumes में और dyes के अंदर in all bio compounds the most necessary fundamental element is यानि जतने भी हमारे bio compounds है यानि कि biological हमारे अंदर जतने भी compounds present है उनमें सबसे necessary fundamental element कौन है तो हमारी body के अगर आप compounds देखते हैं तो उनके अंदर sulfur compound है वो बहुत necessary है क्योंकि पहले चीज़ तो sulfur कहां जरूरी होता है amino acids के formation के अंदर ठीक है तो amino acids के formation में जरूरी है यानि पहला तो इसका role किसमें हो गया कि proteins में आपको मिलेगा ठीक है इसे के साथ में अगर आप देखते हो तो sulfur जो है वो आपको और बी अलग अलग जग़ पे body में मिल जाएगा पर amino acid का जो है important या फिर majority है तो सही जवाब हम देख रहे थे इनमें से कौन सा होगा option D अगला gas है कि धान के छो खेत है paddy fields है उसे निकलने वाली gas का आपको नाम बताना है तो कल भी हमने बात करी थी कि जो marshy areas होते थोड़ी दलदली इलाकी होते है उसमें कौन सी gas release होती है तो देखिए जो धान की खेती होती है उसमें regular आपने देखा होगा पानी में भरी होई रखते हैं तो ऐसे जगह पे methane gas जो है वो सबसे जादा produce होती है तो correct answer कौन सा होगा इसका option B अगला सवाल लेखिए name an open chain hydrocarbon which is orderless open chain बताना है यानि जो आपकी rings है या आपकी जो closed chains है वो नहीं है तो closed chains वालों को हम क्या कहते है aromatic और open chain वालों को हम क्या कहते हैं तो सही जवाब इसका क्या होगा option C यानि कि जो general terminology है उन पर questions है which of the following metal is used as an accumulator cell accumulator cell या फिर rechargeable batteries भी हम इनको कहते है accumulator यानि हमने उसमें energy store कर ली है जब भी हमें जरुत होगी हम उसका इस्तेमाल करेंगी तो lead जो है उसका इस्तेमाल किया जाता है इसमेर उसका एक example मैंने आज के ही lecture में बताया था किसमें उसके आज़ाता है cars के अंदर automobiles के अंदर जो batteries होती है वह उनमें lead होता है उसके अलावा भी जो batteries reversible उनको lead storage batteries आपने पढ़िंग होगी तो इसलिए यहां सही जबाब कौनसा होगा option B अगले सवाल की तरफ चलते है the chemical formula of plaster of paris plaster of paris the chemical formula क्या था? CASO4.half h2 हमें इसे hemi hydrate बोला था अब मैंने options देखी तो ऐसा कोई formula नहीं है तो हम क्या करते हैं इसको 2 से multiply करते हैं 2 से multiply करने पर क्या होगा यह formula आपको देखेगा 2 CASO4.h2 ठीक है? दोनों एक ही चीज है ठीक है? अब देखते है options में यह options आपको मिलता है तो second option जो है 2 CASO4.h2 जो की plaster of paris का chemical formula है अगर आपको CASO4.h2 दिया जाता है तो वह भी सही है यह दिया जाता है तो यह भी सही है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं वह जो sheets होती है उनको fix करना जरूरी होता है और उसको fix करने के लिए हम कांसा chemical यूज करते हैं हम यूज करेंगी sodium thiosulfate So correct answer is option B अगला सवाल देखे Who propounded the modern periodic law? अब यह दो चीज़े है एक है periodic law और एक है periodic table तो दोनों की अगर हम बात करें तो periodic law में क्या होता है periodic law में ऐसा माना चाहता है कि जतनी भी physical और chemical properties है वह जो atomic mass है उसके proportion होती है यानि वह decide करेगा कि उसके physical properties और chemical properties कैसी होना ऐसा जो है वह पहले माना चाहता था लेकिन हमारी जो modern periodic table है उसमें आप देखोगे atomic number जो है atomic number जो है सबसे पहले इसलिए modern periodic law भी किसने दिया था? Mendeleff तो correct answer कौन सा होगा? Option C अगला सवाल देखिए the gaseous mixture of carbon monoxide and nitrogen gas carbon monoxide and nitrogen और इसा ही same example आया था थोड़ा सा अला carbon monoxide and hydrogen तो ये हम बात कर चुके है ये हमारे पास कौन सी थी sin gas जो थी या water gas इसका नाम था और इसी तरह carbon monoxide and nitrogen है उसका नाम क्या होगा? इसका नाम है producer gas तो दोनों आप एक साथ याद रखेंगे तो कोई confusion नहीं होगा आपको correct answer इसका कौन सा है? Option C that is producer gas अगला देखिए अगला है the process of electrolysis reduction occurs जो anod है उस पर हमेशा जो oxidation होता है और जो cathode है उस पर reduction होता है तो आपको पूछा गया है कि reduction किस पर होता है तो आप क्या कहेंगे cathode अगर ऐसे भी आपको नहीं याद रहता है तो पूरी जो process explain करी है मैंने किस तरह से deposition जा करके finally cathode पर होता है reactions आप one by one देखेंगे तो भी आपको क्या पता चलेगा कि reduction होता है वो कहा होता है cathode पर होता है अगला सवाल देखें oxidation state of oxygen in OF2 अब मैंने आपको एक बार एक चीज़ बताई थी कि fluorine जो है वो सबसे जादा electronegative element है periodic table का अब ऐसा होने पर क्या होगा कि अगर कभी भी आपको fluorine का कोई compound पूछा जाता है तो वहां पर आप fluorine की oxidation state जो से पहले consider करेंगे और दूसरे की oxidation state उसके respect में निकालेंगे जैसे fluorine अगर यहां पर है तो मैं मान लेती हूँ कि oxygen की oxidation state मुझे नहीं मालम है वो X है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अब अगला सवाल देखिए अगला सवाल है in which of the following silver is not to be present अब देखिया आप एक्साम अगर options देखोगे तो horn silver, german silver, ruby silver तो ऐसे case में students usually वो options tick कर देते हैं जुनके अदर silver नाम में ही नहीं पर first of all तो german silver जो है वो हम पहले discuss कर चुके है कि german silver कौन सा silver है जिसके अदर silver जो है वो present ही नहीं है और अगर आब बाकी पूछते हो कि ruby silver, horn silver इन सब में कौन है तो horn silver silver का एक हलाइड है और ruby silver जो है उसमें भी silver present होता है तो इसका जो correct answer होगा जो होगा option B German silver यानि इसमें silver present नहीं है अगला देखे मोहर salt के बारे में आपको पूछा गया है कि मोहर salt कैसा salt है तो आपको इसके लिए सबसे पहले तो आपको twice मिलेगा और साथ में आपको कुछ hydrogen की molecules जो है वो attached मिलेगे तो देखे एक इसको explain करने से पहले एक बात कर लेते हैं जैसे कि calcium chloride है तो यहाँ पे जो cation है और जो anine है एक cation है आपके पास और एक ही anine है और जो भी सारी balances है वो उनहीं से complete हो रही है तो इसे हम कहेंगे एक simple salt ठीक है इसी तरह माननी जोई जैसे chlorine की हाँ दो balances ही तो इसको complete करने के लिए मैंने sodium यूज कर लिया एक potassium यूज कर लिया और chloride यूज कर लिया यहां पे इस तरह से तो नहीं होगा okay sorry, sulphate ले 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 था इक बार के लिए चाहिए तो sulphate को balance करने के लिए हमने sodium ले लिया और potassium ले लिया तो यह कैसा होगा यहां पे हमने क्या किया है एक anine लिया है लेकिन उस anine की balance को complete करने के लिए हमने दो cation use कर लिया यानि कि अगर आप मानों इस salt का formation अगर आप process देखोगे तो आपको पैता चलेगा कि यहां दो से जादा salts का इस्तिमाल किया गया है तो वही same जीज यहां पे है जो sulphate है उसकी balance को complete करने के लिए हमने एक से जादा के cation को use किया है तो हम उसे क्या कहेंगे उसे कहेंगे double sort और जो complex sort होते है जो coordination compounds वाले sort होते है जो हमेशे हम square brackets में represent करते हैं उन्हें हम mention कर सकते हैं अगरा देखिए what is the shape of ethylene molecule ethylene क्या है हमारे double bond का पहला molecule है अब देखिए usually क्या होता है कि एक carbon के जो तीन उसके bonds है वो एक plane में रह सकते हैं तो आप इस पूरी देखोगे ethylene को यह planar molecule है यानि एक ही plane के अंदर यह सारे atoms वो सचुई जगे लेकिन हमें बतानी है इसकी shape तो आप देखेंगे तो मैं आपको इस तरह से दूसरे color से कर लेती हूं तो यह दोनों एक plane में है आपने इनको जोड़ा इनके साथ में जो next carbon है वो है आगे वाला तो हमने इसको इस तरह से connect कर दिया तो यह triangle बना इसी तरह से दूसरे carbon के respect में अगर आप इनको connect करोगे तो आपको इस तरह से एक और triangle मिलेगा यानि आपको दो triangles एक ही plane में मिल रहे हैं तो आप उसे क्या कहेंगे co-planar triangular यानि एक plane में है और उनकी individual shape कैसी है triangular तो सही जबाब यहां पे कौन सा होगा option C अगला सवाल देखिए by the emission of which isomers are produced isomers बनाने हैं तो आपको सर्स क्या चाहिए यहां पे atomic number है उसको change करना है और atomic number को change अगर करना है तो आप किसको यूज करोगे बीटारेज बीटारेज का emission जब होगा तो isomers का formation होगा अगली सवाल की तरफ चलते हैं isotones isotones क्या होता है तो iso यानि तो equal होगे अब आप tones देखिए tone आपको किसमे equivalent मिल रहे है neutron तो जिनके अंदर neutron का number same हो और हम क्या कहेंगे isotones okay correct answer इसका क्या होगा option आगे चलिए the number of neutrons and protons पूछें आपको पास कोई element है atomic number 88 है mass number 226 है अगर आपको protons पूछाए तो protons आप सीधा कितना बता दोगे 88 और इसी तरह अगर आपको neutrons पूछा है तो आपको कैसे बताओगे neutrons आपको बताने है atomic mass है आपका 226 है वो कितना equivalent होता है neutron और proton 88 यहां से आप neutron calculate करेंगे तो आपको पैदा चलेगा कि 138 यहाँ neutrons है और 88 जो है वो protons है तो correct answer कौन सा है option A अगली सवाल की तरफ चलते है atomic properties जो हो किस पर depend करती है तो atomic properties सिर्फ और सिर्फ depend करती है electrons the revolving electrons around the nucleus तो क्या वो nucleons पर depend करती है तो nucleons पर proton आगया neutron आगया नहीं protons पर भी नहीं depend करती है neutrons पर भी नहीं करती है जवाब क्या होगा none of these तो correct answer क्या है option D और अगर options में होता कि वो electrons पर depend करती है उनके number भी depend करती है तो हमारा answer होता रही अगला देखिए the inventor of atomic theory atomic theory का inventor कौन है जैसे आपके chemistry पढ़ना शुरू करते हो सबसे पहले माडम क्यूरी के नाम पर radio activity के क्यूरी unit है Albert Einstein जो है उन्होंने e is equal to mc square की थी इनके सबकी अलग-अलग discoveries जो सबकी नेम के उपर बहुत important है तो इनमें तो confused होने का कोई chance है नहीं है आगे देखिए as a vegetable preservative poly और कुछ आपको forms fill करने है foam is used तो poly क्या वो urethanes होते हैं या urethanes होते हैं तो polyurethanes जो होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है तो directly आप याद रखे polyurethanes foam अगला देखिए the element in a group 17 of the periodic table group 17 भी कौन को होता है fluorine होता है, chlorine होता है, bromine, iodine और इन सबको हम क्या कहते हैं यह हम कहते हैं halides क्यों कहते है, halide का मतलब ही होता है salt forming और यह सब salt formation करते हैं तो correct answer क्या होगा इसका option A that is halogens next देखिए neemal gas uses rocket propellant and welding also आपको एक ऐसी gas का नाम बताना है जो rocket propellant में भी use की जाती और welding यानि जो metal के टुकडो को जोडने में भी use की जाती तो इसको आप दोमों तरह से इस्तिमाल कर सकती हो तो सही answer यहां पे कौन सा होगा option अगरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं Name an inert diatomic gas that is neither combustible nor helps in combustion आपको एक ऐसी diatomic gas बतानी है ठीक है जो diatomic form में exist करती है ना तो वो combustible है ना ही वो combustion में help करती है यान ना तो वो खुद दहन शेल है और ना ही दहन की जो प्रक्रिया है उसमें मदद करती है तो देखे जो nitrogen gas है वो ऐसी gas है ऐसा क्यों है इसका एक important reason है क्योंकि जो nitrogen के दोनों atom zone के बीच में एक triple bond present है nitrogen और nitrogen के बीच में और triple bond है उसकी strength बहुत जादा होती है तो उसको और combustion के अंतर हमें क्या करना है ब्रेकडाउन करना है उसका combustion है उसका जलना तो उसके जलने के लिए nitrogen और जो bond है उनका तूपना बहुत ज़रूरी और वो नहीं हो पाता है इसलिए यह दहनशील gas नहीं है तो सही जवाप कौन सा होगा option C आगे देखिए लिए आपको जानना है लेकिन की कैसी है और आपको process बता दिया है कि आपको neutralization करना है तो acid की neutralization के लिए हम किसे use करेंगे बेस को तो हम क्या करते हैं हम एक known base ले ले लेते हैं जिसकी concentration भी हमें पता है तो वह हम regular जो है इसमें add करते रहते हैं और इसके साथ में हम एक indicator का use करते हैं तो हमने पढ़े थे methylene red, methylene orange, phenophthalein वगेरा उसे add कर देते हैं तो जैसे ही neutralization complete हो जाता है वहाँ पे आपको color change दिखाई देता है और क्योंकि आपने जो base डाला है उसकी concentration आपको पता है, indicator की concentration हमें पता है तो कुछ chemical formula यूज़ करके हम जो acid है उसकी concentration भी पता लगा देते हैं और यह पूरी जो process है यह होती है titration, अनुमापत तो सही जवाब कौनसा होगा इसका option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है a substance that slows down a chemical reaction ऐसा कौनसा substance है जो chemical reaction को धीमा कर देगा तो inhibitor एक ऐसा substance होता है जो या तो enzyme के कहीं जाके attach हो जाएगा या कोई substance को बनने नहीं देगा तो उसे हम वो क्या करेगा chemical reaction की speed को कम कर देगा तो सही जवाब क्या होगा इसका option A inhibitor अगला देखिए when two substances don't dissolve दो substances है वो एक दूसरे में dissolve नहीं हो रहे, oil है और पानी है वो दोने एक दूसरे में dissolve जो है नहीं हो रहे होने क्या कहेंगे ermishrania या arghulanshial, immiscible तो सही जवाब क्या होगा इसका option C आगे देखिए a reaction that has both oxidation and reduction कोई reaction है आपके पास उसमें oxidation भी है और reduction भी उससे आप क्या कहोगी उससे हम कहेंगे redox reaction तो सही answer क्या है option A decomposition में क्या होता है कोई एक substance उसका breakdown हो रहा है synthesis में किसी एक चीज़ का formation हो रहा है double displacement के अंदर एक ही चीज़ है उसके अंदर दो बार displacement हो जाए या इस तरह से कुछ हो दो displacement एक साथ हो रहे है हमारा जबाब होगा यहाँ पे option A अगला सवाल है अब positively and negatively charged atom और groups of atom are caught यानि positive है या negative है यह हमें नहीं पता पर हमारे पास charge atom है इतना आपको बता दिया गया है तो अगर positive negative आपको अलग से आपको confirm कर दिया हो था तो हम ketine या इनाइन बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे charge पर ज्यादा focus है तो हम क्या कहेंगे हम उन्हें कहेंगे ions या positive हो या negative हो दोनों को हम एक group में डालेंगे that is ions next is the gas utilized to fill up the tires of an aircraft यानि कोई aircraft है उसके tires है उसके अदर आपको अगर कोई gas fill करनी होगी तो आप कौन सी gas का इसके इस्तेमाल करेंगे हम यूज करते हैं इसके लिए helium gas का correct answer is option B which of the following noble gas doesn't exist in here argon gas noble gas exist नहीं करती है यह के अंदर तो correct answer काउन सा होगा इसका option C last question है आशका when a gas moves through and opening into a chamber that contains no pressure यानि इस तरह का एक आपने कभी पढ़ा होगा यानि कि यह आपके पास एक chamber है इसके अंदर एक opening है यहां आपकी gas filled है और यहां आपने एक opening मना दिया अगर यह gas यहां इस opening से इस दूसरे chamber में चली जाती है जिसमें मान लीजिए कि pressure जो है वो zero है यहां कोई भी pressure नहीं है तो इस process को आप क्या कहोगे इस process को हम कहते है effusion प्रयास तो सही जवाब क्या होगा इसका option A synthetic rubber is having dash weight यानि synthetic rubber के weight के बारे में बात करी नहीं है कि उसका जो weight होगा वो कैसा होगा high resistance weight या low density weight ऐसे कुछ तो नहीं पर अगर आप देखेंगे तो जो synthetic rubber होता है वो butadiene जो है उसका polymer होता है butadiene का manchry butadiene या butadiene का और उसका molecular weight होता है वो बहुत जादा होता है तो उसके लिए हम क्या कहेंगे कि इसका high molecular weight होता है अगले सवाल के तरफ चलते हैं हम second question देखें second है which of the following treatment is used for removal of biological impurities अगर आप sea waste treatment plant की बात करो और किसी भी तरह की बात करो अगर आप किसी भी तरह का waste है उसका treatment कर रहे है और biological impurities आपको remove करने है तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि आप जैविक अशदियों से क्या समझते हैं यानि कि जैसे कोई bacteria हुआ या फर कोई fungi हुआ या फर कोई भी सूक्ष में जीनी है कोई भी सूक्ष में जीनी है उससे अगर आपको हटाना हो biological है वो leaving है और वो भी तो एक impurity है तो उसके लिए क्या आप sedimentation यूज करोगी sedimentation को हम यूज नहीं करेगी क्यूकि sedimentation process में क्या होता है जो धूल बगेरा है वो सारी जाकर के आपका जो container है उसके base में इकटी हो जाती है अगर आप ये आपका tank बनाते है तो sedimentation में नीचे impurities इकटी हो जाते हैं मिट्टे वगर उसमें biological impurities के कोई बात नहीं है boiling से में bacteria और fungi को कुछ जादा पफरब नहीं पड़ेगा और waste water कितना सार है कितने को boil करेंगे हम इसके लिए जो process होती है उसे हम कहते है sterilization sterilization चाहे biological impurities में यहां remove करना हो sterilization जो common term है उसका भी यही मतलब होता है कि जो उसे हम microbes free बना दे जिस भी चीज के लिए sterilization के बात कर रहे हो अगला सवाल देखे the radioisotope used to control the disease like blood cancer. Blood cancer को control करने के लिए किसी एक radioisotope को use किया जाता है blood cancer का दूसरा नाम leukemia है ruckth cancer तो अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा isotope को use किया जाता है तो Cobalt की 60 isotope को यहां पे use किया जाता है तो correct answer कौन से हो जाएगा यहां पे option B अगले सवाल की तरफ बढ़ते है in which of the following chlorine has plus 1 oxidation number आपको बताना है हम यूजवली क्या देखा है chlorine की oxidation state या तो minus 1 देखिए या Cl2 के अंदर 0 देखिए आपको बताना है कि chlorine की oxidation state इनमे से किस में है plus 1 होगी तो हम यहां पे one by one करके सारे options देख लेते हैं तो किसमें कौनसी oxidation state है उसका भी पता चल जाएगा पहला option हम जब देखते हैं तो आपको मिलेगा hypochloris acid hypochloris acid का formula क्या होता है इसका formula होता है HClO तो चलिए यहां पे oxidation state chlorine की calculate कर लेते हैं hydrogen की oxidation state कितनी होती है chlorine की हमें पता नहीं है हमने एक बार के लिए X assume कर ली है chlorine और oxygen में से oxygen ही जादा electronegative है और oxygen की oxidation state कितनी होती है minus 2 तो अगर आप इसको calculate करोगे तो आपको मिलेगा 2 minus 1 that is plus 1 तो पहली option में आपको plus 1 oxidation state मिल गई है बागी options में भी एक बार check कर लेते हैं hydrochloric acid HCl में chlorine की oxidation state क्या होती है minus 1 इसी तरह zinc chloride ZnCl2 ZnCl2 में भी zinc chlorine की chlorine की होती है minus 1 उसकी oxidation state 0 होती है तो अमने 4 options की oxidation state की calculate कर ली है तो answer जब आप tick करोगे तो वो कांसा होगा hypochlorous acid अगला सवाल देखिए hydrogen is the most abundant component of all the acids यानि ऐसा कहा जा रहा है कि जितने भी acids है hydrogen वो सबसे fundamental component है यह सबसे पहले किस ने कहा था Arrhenius ने कहा था Bronsted ने देवी ने या Lory ने तो यह सबसे पहले Arrhenius ने कहा था कि acid हम किसे कहेंगे जो H plus ions है उनको जो देते हैं उन compounds को हम H plus कहते हैं यानि कि जो acids है fundamental compound है hydrogen या फिर H plus ion तो सही आंसर यहां पे कौन सा होगा option A अगले सवाल को देखिए The gaseous law of diffusion was propounded by यानि कि जो gases के diffusion से related जो law है वो किस ने दिया था तो देखिए कल हमने effusion की बात करे थी effusion क्या था कि मान लीजिए आपने किसी chamber में जो आपके पास gas है और वहां पे आपने एक pore बना दिया है वहां से जितनी भी gases निकल की अगर दूसरी तरफ चाहती है और एक बार के लिए हम अगर मान लेकिए यहां पे pressure zero है तो इस process का हम कहते है effusion और graham जो थे तो correct answer कौन सा होगा option D, वैसे boils law, charles law यह दू-तीन laws होते हैं यह temperature, pressure और इन सब में आपस में relations होते हैं यहीं diffusion का जो law है वह किसने दिया था? graham अगली सवाल की तरफ चलते हैं the acid is a substance which acid कौन सा substance है? थोड़ी एर पहली हमने बात करी थी जो एक H प्लस आइन जो प्रवाइड करवाता है वह होता है acid और इसी तरह जो OH- आइन प्रवाइड करवाता है प्रवाइड कहां करेगा? एक्विस solution के अंगल यानि कि जब आप उस substance को मान लेजे आप उसको water में डाल रहें किसे एक उस solution में डाल रहें तो अगर वह H प्लस आइन प्रवाइड करवाता है तो वह क्या होगा acid और इसी तरह अगर वह OH- आइन या हाइड्रॉक्साइड आइन प्रवाइड करवाएगा तो वह क्या होगा base हमसे पूछा है acid के बारे में तो सबसे पहला है accepts electron अभी हमने electron के respect में कोई बास नहीं करिए हम आगे देख लेते हैं कि हमारे हिसाब का कोई option है क्या अगला है donates electron तो H plus electron तो नहीं है तो इसलिए option भी तो नहीं होगा फर C option है provides proton तो H plus H अगर आप देखोगे atomic number one है तो H के अंदर से अगर आपने एक electron को हटा दिया है तो H को हम एक proton कह सकते है H plus ion को के option C है वो एगनम सही होगा कि यह जो proton है उसको donate करता है और proton जहें वो provide करवाता है ठीक है अगले सवाल के तरफ करते हैं the first time pH value measurement is done by pH value का measurement सबसे पहले किन होने दिया था तो Sorenson जो थे उन्होंने सबसे पहले pH का measurement किया था और formula जो दिया था वो क्या दिया था formula was minus log of H ion concentration चेक है तो correct answer काउन सह हो गया इसका option D that is Sorenson अगला सवाल लेखिए on what basis Mendeleff's periodic table is classified तो जो modern periodic table है उसके आने से पहले हमारे पास बहुत सारी models आये थे periodic table के लेकिन उन मेंसे Mendeleff का periodic table था वो कुछ जादा famous था उन सम्में से क्योंकि उन्होंने बहुत सारी चीज़ी थी वो सही भी बताई थी कुछ ऐसे elements के discovery उन्होंने पहले ही कर दी थी किया था atomic mass के basis ठीक है तो अगर आपको सीधा नहीं याद रहता है तो एक बारा पहले periodic table का यार्द करी modern periodic table modern periodic table में arrangement किसके according है atomic number के according और इसका reverse किसमे है Mendeleff's periodic table तो correct answer क्यों सा होगा atomic mass यानि की option पे अगला सवाल लेखिए the process employed to remove the magnetic impurities from the ores is called यानि कि आपके पास कोई ores कोई आपके पास isk है जिसके अंते अशुधियां है अशुधियां भी कैसी है चुंबकी है यानि आप उनको magnet से remove कर सकते हो तो obviously आप कोई ऐसी technique यूज करोगे जिसके अनर आप magnet का यूज करोगे तो ऐसे तो आप options देखो कि तो यह आपको पाईदा चल जाएगा magnetic separation process हम यूज करेंगे इसमें क्या होता है हमारे पास दो wheels जैसे कि structures है और इनके उपर हमारा conveyor belt होता है और इनके उपर हमारा conveyor belt होता है जो regular move करने वाला इसके उपर हम क्या करेंगे अगा मान लेजिए कि यह वाला इसके अंदर magnet है यहां आने के बाद में जो उसके impurities है जो magnetic है चुमबकी है जो है वह attract होंगी और यहां पर अलग-अलग दो धेर बन जाएंगे जो और है उसका अलग धेर बनेगा और पास की तरफ कौन आएंगे जो impurity है जो चुमबकी है तो यह इसकी पूरी process होती है और जो correct answer है वह option B जो gravity separation process है वह atomic weight से related है road flotation process है वह lead के लिए किया जाता है और physical process तो normally different है अगला सवाल देखिए the element radium was extracted from radium कैसे extract किया गया था pitch blend जो है उससे radium का extraction होना था correct answer किया है option B अगला सवाल देखिए monozoid के बारे में पूछा है monozoid जो है एक rarely मिलने वाला एक ore है और उसके अंदर thorium आपको मिलेगा option B that is thorium जैसे thorium के अलावा इसमें एक बेलेमेंट और भी होते हैं तो अगर आप पूछा जाता है monozoid के बारे में तो आप उसे thorium का और बतने है अगला सवाल देखिए to provide stern hardness which of the following is mixed up यानि कि hardness अगर आपको provide करनी है तो आप कौनसे ऐसे element को mix करोगे तो जब आपको बहुत जादा कुछीज बनानी होती है तो आप उसमें chromium add करते हैं ठीके correct answer कौनसे होगा option D that is chromium इसके लिए कठूरता प्रदान करने के लिए अगला सवाल देखिए the coating of thin layer of zinc on the steel or iron utensils is called देखिए आपने zinc की layering की एक और बात पहले करी थी जिसमें हमने layering किस पे करी थी iron के उपर करी थी उसको हम क्या कहते थे उसे हम galvanization कहते थे लेकिन steel और iron बगेरा के उपर जो हम coating करते हैं उसे galvanization नहीं करेंगे उसे हम कहते हैं lamination इस तरह से आप आपके important documents के उपर वह elastic का lamination करवाते हैं उसी तरह इसे भी हम क्या कहते है lamination correct answer इसका क्या होगा option C next question देखिए the colors of the firecrackers are extracted from the elements of the salts of यानि कि ऐसे कौन से elements हैं जिनकी salts से firecrackers है हमारे उनको color मिलता है strontium और barium उनकी वज़े से firecrackers का color होता है strontium और barium के भी salts की वज़े हमने पढ़ा था पहले इनके salts किस-किस तरह के color कर देते हैं तो उन्ही उसी property को हम use करके इनके salts का color है firecrackers को भी जो है अगला सवाल है heavy water heavy water से आप क्या समझते हैं तो D2O deuterium का oxide अगर H2O में H2O से replace कर दो तो उसे हम heavy water के नाम से जानते हैं heavy water जो है बहुत अच्छा moderator की तरह add करता है nuclear reactors के अंदर moderator का क्या काम होता है जो बहुत high energy neutrons होते हैं उनकी speed को कम करना तो heavy water जो है moderator की तरह add करेगा और अगर आप water और D2O दोनों को compare करते हो तो heavy water जो है it is a better moderator than normal water ठीक है चलते है अगले question की तरफ the ordinary and general type of coke is यानि कि जो general type का coke है वो कान सा होता है आपको जो bituminous है bituminous वाले को आप general type कहते है क्योंकि उसके अंदर जो carbon की percentage है वो और जो impurities या फिर आप मानिए other substances की concentration अगर आप देखते हो तो bituminous के अंदर थोड़ा से balance मिलेगा जैसे lignite, peat वागेरा के अंदर आपको organic substances जो है वो जादा मिलेंगे ठीक है तो correct answer इसका है option C, bituminous है अगला question है the measurement of how much molecules on a liquid tend to stick to each other is called अब देखे liquid के properties होते हैं कोई भी आप compound की study गरोगी तो उसमें आपको दो तरह की forces दिखाई देते हैं एक तो उनके जो molecules हैं उनमें आपस में और दूसरा मान लीजिए आपने उस liquid को किसी container में रखा हुआ है तो liquid का जो particle है वो और आपका जो बरतन है उसका particle इन दोनों के अंदर forces इनको cohesive or adhesive forces कहते हैं आगे अगे आप बात करोगे कि इनमें जो आपस के forces होते हैं इन आपस के forces की वज़र से जो liquid की सबसे उपर की layer होती हो बहुत tensed होती है वो एक stretched balloon की तरह अपय करती है और उससे हम कहते है surface tension surface tension की बज़े से क्या होता है external कोई भी force उसको neglect करने के लिए उसको avoid करने के लिए वो जो liquid की layer है वो tensed हो जाती that is surface tension और जो question में आपको पूछा है surface tension ही है जो आपको adhesive or cohesive forces से explain किया है next question देखी आपको alkenes का general formula पूछा है हम alkane से शुलो गर देते है alkane का है cnH2n plus 2 इसके बाद alkane का question में पूछा गया है cnH2n और इसी तरह अगर आप alkane sorry not in अगर आप इसी तरह alkane का देखोगे तो आपको मिलेगा cnH2n-2 इसके अंदर n क्या है number of carbon atoms माल लीजे आपको 4 अगर 4 carbons का अगर alkane बनाना है तो आप 4 देलोगे इसी तरह alkane में जितने carbon आपको general formula पूछा है alkane है cnH2n formula मैच करते हैं तो option a correct option next is which of the following is the property of solid solid की कौन-कौन properties होते हैं तो आपको table share और जो कुछ भी आपको देख ह गर चाहे है। तो आप उनको एक बार ध्यान में रखät की बाते हिर्में इसमें जहाएं कि क्या आप एक solid को compress कर सकते हो आप उनको प्रेस करने से आप उनको compress कर पा हैं नहीं नहीं हम solidाब्रु नहीं कर पाते हैं about the definite shape होती है टेशेट Children shape उसी शेप का रहता है ऐसा नहीं है कि वो time to time shape बदल रहा है ऐसा कुछ तो definite shape वाला बात जो है निश्चित आकार एकदम सही बात है उनका घनत्व कम होता है अब density क्या होता है mass per unit volume तो mass per unit volume से हम density calculate करते हैं और जो solid zone की density कम तो बिल्कुल नहीं होती है फिर आगे बात करी है intermolecular forces की और फिर्ट भी density के अगर आप बात करें तो अगर हम solid, liquid और gases को compare करते हैं तो gases के density कम होती है, solids की नहीं होती है intermolecular force की बात करें तो solids अतने strong जो है इसी वज़ा से है कि उनके दो molecules की बीच का जो force है वो बहुत ही सादा है इसलिए वो आसाने से टूप नहीं पाता है हमसे पूछा है कि कौन सी solid की property है और आपको कौन सी दिख रही है वो है option B कि इनका shape जो है वो definite होता है आगे सवाल लेखे, the process in which heat is required to convert a liquid into vapor status known as नॉर्मली तो अगर हम state conversion की बात कर रहे होते हैं सिर्फ liquid safe vapor उसे हम क्या कहते हैं evaporation लेकिन यहां बात हो रही है कि आपको वहां पे कुछ heat required है तो उसको आप क्या कहोगे उसे हम कहेंगे latent heat of vaporization अगर कहीं भी आपसे energy की terms में बात की जा रही हो, heat की terms में बात की जा रही हो तो normal जो state change का जो नाम है उसे छोड़ करके आप उसकी शुरू में latent heat यूज़ करेंगे और normal जो एक liquid से vapor में conversion या ग्यास में conversion को vaporization हम कहते ही है तो आगे वो यूज़ करेंगे माल लीज़े इसी जगह आपको यहीं पूछा हो, heat required और वो solid से liquid की पूछी हो तो solid से liquid क्या होता है, melting to latent heat of melting या इस तरह का कुछ जोगी related name होगा हो यहां पर आ जाएगा तो सही answer यहां पर होगा कौन सा? Option B अगला सवाल देखिए, name the salt whose aqueous solution will have no effect on either red litmus और blue litmus यानि कि litmus पेपर के ऊपर उस salt का कोई effect नहीं होगा aqueous solution में डालने पर ऐसा cup होगा जो उसके अंदर जितने H ions release होए और जितने OH ions release होए है वो दोनों अगर equal है तो हम देखते हैं कि कौन से salt में ऐसा हो रहा है तो potassium sulfate अगर आप देखोगे potassium sulfate is K2SO4 K2SO4 में जो आप देखते हैं तो इसको acid में sorry इसको water में डालते ही अपने acid और base में convert हो जाएगा जो कि हो जाएगा H2SO4 और KOH और potassium हमारे पास 2 है तो एक hydrogen sulfate बनने पर आपके पास 2 potassium hydroxide बनेगी तो यानि कि आपको अगर 2H plus मिल रहे हैं तो दो भी OH minus मिल रहे हैं तो पूरा solution जो है पर balanced है तो यहां पे जो litmus paper है उसमें कोई भी change नहीं होगा इसी तरह से same आप बाकी soldier है उनके अंदर भी उनकी आप बना सकते हैं कि उनमें acid कौन होगा जैसे sodium chloride है NaCl 20Cl की बारे में आप बताएए मुझे की acid कौन सा होगा इसमे hCl होगा base कौन सा होगा NaOH होगा आगे चलते हैं sodium carbonate Na2CO3 इसे तरह आप सारे acid और basis calculate कर लोगा correct answer इसमें कौन सा होगा potassium sulphate option A आगे देखिए name the salt when on dissolving in water gives an acidic solution आपको एक ऐसे salt बताना है नीचे से इसको water में dissolve करने पर आपको acid solution मिलेगा यानि कि यहाँ पर क्या होना चाहिए h plus ions से जादा होना चाहिए OH minus ions से potassium chloride है आपके पास ammonium chloride है देखते हैं NH4Cl तो इसको जैसे ही आप water में dissolve करोगे तो यहाँ पर NH4 plus same रहेगा और Cl जो अपने acid में converter रहेगा which is HCl NH4 plus key as such कोई basic property नहीं है तो HCl से आपको H ions तो में जाएंगे तो इस वज़ए से इसकी आपको वह overall solution मिलेगा वह कैसा मिलेगा अससे लिए तो correct answer यहाँ पर है option B which is ammonium chloride अगला देखिए कि atomic number आपको दिया हुआ है चार elements का आपके पास है P Q R और S इनका mass number है 8 sorry इनका mass number है 6 है 8 है 10 है और 12 हम इनका electronic configuration लिख लेते हैं एक बार तो electronic configuration अगर आप लिखेंगे तो six atomic number वाले का आपको क्या मलेगा पहली shell में आपके पास दो electrons होगी next shell में आपके पास बचेवे चार electrons होगी क्योंकि second shell की capacity maximum कितनी है eight आपके पास अभी आठ है तो two and six जिद्र हमें पता है कि दूसरी shell की capacity eight है तो अब 10 atomic number में दो shell पूरी हो चुकी है तो ऐसा नहीं है कि 12 वाले में आप two और nine या फिर two और ten लिख करके उसको पूरा करें उसमें आठ ही electron आ सकते हैं तो आठ के बाल में आठ भर दी है अब हमें अगली shell में जाना पड़ेगा यानि कि अब हम देखते हैं कि कोई भी bonding जो होती है कहीं पर भी वो होती है inert gas के configuration को achieve करने के लिए यानि उसका जबसे बाहर वाला shell है वो पूरा होना चाहिए तो हम यहां बात करते हैं कि कि किसके shell को पूरा करने के लिए कितने electrons की ज़रूरत है तो यहां देखिए इस shell की maximum capacity eight है तो इसको चार electrons की ज़रूरत है चाह बाले को कितने की ज़रूरत है दो की आठवाला complete है यह participate नहीं करेगा इस reaction में और इसके पास दो electrons है तो यह दो electrons दे सकता है और ionic bond में क्या होता है ionic bond में ऐसी bonds formation होता है तो यह अपनी दो electrons जो है उसकी sharing कर लेगा Q के साथ इसलिए यहां पे Q और जो S है यह दोनों एक ionic bond बना सकते हैं और यहां पे पूछा गया ionic bond के ही बारे में ionic compound के बारे में है तो correct answer इसका कौन सा होगा option D that is Q and S अगला सवाल लेखे अगला सवाल है वेजर फॉलिए फॉलिंग सेट में इस तू इस्ट इस तू आप इनिक कंपाउंस के बारे में कौन सा स्टेटमेंट है वो ट्रू है ionic compound electricity conduct करते हैं जब पानी में घुले हुए होते हैं जब एकदम सही बात है या तो पानी में घुले हुए होते हैं जब या फिर मॉल्टन स्टेट के अंदर भी यानि पिघली हुई स्टेट में ionic compounds are not soluble in water ये तो गलत है ionic compounds को dissolve करवा करवा कर गई तो हम salts इनके acids बेसल अलग बना रहे थे इतनी देर सी ये crystalline solids होते हैं यानि कि ये crystalline solids होते हैं ये बात जो है एकदम सही है तो आप से सही जो statement देखो पूछे दिया और सही है पहला और तीसरा तो correct options अगर हम छाटते हैं तो वह कौन सा होगा option देखा पहला भी है और तीसरा भी दो statements सही है अगला आपको बताना है कि आपके पास ions बताने आपको sodium oxides में sodium oxide na2 इसका formula है तो आपको क्या दिखेगा इसमें katein है na plus और anion कौन सा है o minus 2 तो यहाँ पर आपको sodium ions भी मिलेंगे oxide ions मिलेंगे तो सही जवाब कौन सा होगा a b है और b b है which of the following are electrovalent compounds, electrovalent compounds क्या होते है अब आपको याद रखना है विद्ध्यूतिय यॉगिक कौन से होते हैं जो आइनिक compounds होते हैं उन्हीं को ही हम electrovalent विद्ध्यूतिय यॉगिक कहते हैं तो copper sulphate में क्या है copper plus 2 है SO4-2 तो क्या यह आइनिक compound है जी है अगला देखिये calcium nitrate फिर magnesium oxide magnesium mg plus 2 oxide O-2 तो यह भी एक क्या है ionic compound है calcium nitrate भी एक हो क्या है ionic compound है तो सारे options यहाँ पे सही हैं तो सही जवाब कौन सा देंगे हम option D that is all of the above अगला देखिये name a gas which is used in the manufacturing of वनस्पती घी वनस्पती घी हो या इसी के जगा आपको कभी कभी डालडा घी के नाम से भी पूछा जाता है तो इन सब में क्या होता है हम जब भी unsaturated unsaturated वाले कौन से होते हैं unsaturated वाले होते हैं double bond या फिर triple bond वाले इनका जब हम hydrogenation करवा देते हैं इन पर H2 gas का addition करवा देते हैं तो यह convert हो जाते हैं हमारे किसके अंदर H2 gas का addition करवाने पर unsaturated converter हो जाते हैं saturated के अंदर saturated मतला जिनमें single bond होते हैं और वनस्पती की उसी का example है तो कौन सी gas हमने यहाँ पर इस्तेमाल करी hydrogen gas तो सही जवाब कौन सा है option A अगला देखिए name the particles which make up matter कौन से ऐसे particles हैं जिलसे matter का formation होता है तो dalton के matter वाले वो पढ़े होंगे सारे उसमें atom atom मिल करके matter का formation करता है तो सही answer क्या है option D atom तो metal non metal metal यह सिब matter के types हैं यह सब मिलके किससे बने हैं atom से अगला देखिए अगला पूछा है कि एक neutral particle है यानि उसके उपर कोई charge नहीं है और वो nucleus में मिलता है तो nucleus के अंदर हमें कौन कौन मिलते हैं proton मिलते हैं और neutron मिलते हैं तो proton के उपर कैसा charge होता है positive होता है neutral बोला है तो proton तो होगा नी और neutron होता है neutral उस पर कोई भी charge नहीं होता है तो सही जब अब इसका क्या होगा option D जो कि क्या है neutron अगला सवाल देखते हैं sorry 81 हाँ a small positively charged part at the center of an atom is called यानि की atom है atom का center है center में कौन है nucleus ठीक है nucleus के अंदर इन्होंने पूछा है कि इसके अंदर को positively charged particle है वो आपको बताना है तो positively charged particle जो nucleus के अंदर है वो कौन है proton तो सही जवाब कौन सा हो गया option D फिर पूछा है composition of soap किस से मिल करके बनता है तो soaps क्या होता है sodium या potassium salts होते है fatty acids के fatty acids के साथ जब आप उनकी salts बना लेते हों उनको हम soap कहते है sodium salts of fatty acids या potassium salts of fatty acids जो इन्हीं बात एंक्दम खीड है जवाब कौन सा हो जाएगा option C is both A and B चलिए अगरे सवाल की तरफ कि atom जो है वो electrically कैसा होता याने कि क्या atom positively charged है या negatively or neutral तो हम देख लेते हैं देखिए atom के अंदर हम क्या करते हैं कि जैसे हमने nucleus बनाया nucleus के जैसे कोई भी element है element atom से मिल करके बना है atom है तो वो कैसा होता है neutral होता है इस पर कोई भी charge नहीं होता है ठीक है आगे है कि आपको पूछा है कि negatively charge कौन से होते हैं जो raise आपको दी हुई alpha, beta, gamma तो gamma जो है उनके उपर कोई भी charge नहीं होता है ठीक है alpha raise जो होते हैं उनको हम helium ionized helium particles के equivalent मानते हैं तो alpha raise कैसी हो गई यह है positively charged तो beta raise जो है वो दो तरगी होती है यह positive भी होती है और negative भी होती है आगे आपको बताना है कि isotopes कितने हैं hydrogen के तो hydrogen के तीन isotopes है hydrogen है deuterium है और tritium है तो रख्टान से कौन सा है तीन और इन में से tritium वो है वो क्या है radio active next है which isotope is used through the radioactive age estimation technique to obtain the age of the rocks अब rocks की age determine करनी हो या naturally किसी की भी age determine करनी हो usually तो हम यूज करते हैं uranium isotope sorry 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 radioactive age estimation को करना होता है हमें drops का उसके लिए आप कौन सा isotope को यूज करेंगे हम यूज करते हैं carbon isotope को क्योंकि हम इसको carbon rating भी कहते हैं radio carbon rating भी कहते हैं इस वह वाली method की बात और uranium नहीं है sorry इसका answer है carbon अगला है the element which has the same mass number but different atomic number नानी माल लेज़े आपके पास कोई 2 elements है इनका आपको mass number same बता गया है mass number same है चलिए same है लेकिन atomic number different atomic number माल लेता है यह different है तो हमेने क्या कहेंगे शकल सही दिख रहा होगा हमेने isobars कहेंगे definition है देखें सीली तो करक्तांसर कौन है इसका option है अगला है through the fused sodium chloride electric current can pass out due to the presence of यानि आपके पास sodium chloride fused state में है या diffused state में माल लेज़े तो वहाँ से पूछे है electric current क्यों पास हो रहे है sodium chloride क्या है ionic compound है fused state में अपने ions दे देगा ions free present है तो electric conductivity जो है वह किसके वज़ा से होगी free ions की वज़ा से यानि की option B next है देखें the higher boiling point of water occurs due to water का high boiling point क्यों होता है तो देखें एक चीज होती है hydrogen bonding नाम की जिनके अंदर hydrogen present होते है उनकी tendency होती है जैसे आपको ये question HF, ammonia वगएरा के लिए पूछा जा सकता है कि इनके अंदर जो boiling point है वो थोड़ा जादा क्यों होता है वो जादा होता है hydrogen bonding की वज़े से इसी तरह water जो है उसके भी molecules जो होते हैं उनमें आपस में hydrogen bonding जो हो present होती है इस तरह से होगा तो ये next जो hydrogen होता है oxygen sorry next water molecule के साथ में आपस में hydrogen bonding होती है और जितने जादा bond होगे उतने जादा हमें energy देनी पड़ेगी उन bonds को तोगने के लिए और जब तक bonds ब्रेक नहीं होगे तब तक state conversion जो हो नहीं नहीं होगा accept करना electron है उसको क्या होगा reduction जैसे मान लीजिए ये x है कोई element है इसने 2 electrons accept कर लिए तो x-2 में convert हो गया oxidation state देखी oxidation state चलेगी 0-2 यानि कि कम हो गई है उसे हम क्या कहेंगे reduction और अंसर क्या है option अगला question देखिए smoke के बारे हम पूछा है smoke किसका example है तो smoke के अंदर solid के particles dispersed होते हैं air के अंदर या फिर gas के अंदर solution of solid in liquid तो सही आंसर क्या है option c अगला देखिए which of the following statement are true regarding aluminum Aluminium के बारे में सही बात कौन सी है तो aluminum का जो oxide और hydroxide दोनों amphoteric nature के होते हैं यानि कि acidic और basic दोनों properties वो शो करते हैं ये बात एकदम सही Aluminium free nature में exist नहीं करता है Gold, silver वगर exist करते हैं Nitric acid does not react with aluminum देखिए concentrated nitric acid उसके लिए हम बोल सकते हैं Aluminium से react नहीं करता क्यों क्योंकि वहाँ पर aluminum की oxide की एक layer बन जाती है उस layer की बनने की वज़े से मैंने आपको explain कर चुकि है Corrosion में की इस वज़े से आगे aluminum react नहीं करपाता है पर dilute nitric acid वो aluminum से react करता है यहाँ पर आपको सही statement कौन सा मिला है M4 तर एक hydroxide के बारे में अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं From which of the fallen old iron is extracted iron या hematite, magnetite इसे कोई मिलेगा आपको hematite options में है तो आपके से बोलेंगे hematite को चुना पत्थर यहाँ पर iron का वो scope भी नहीं है pitch blend uranium का है इसके अलावा radium बगेरा यहाँ से extract किये गए थे अगला सेवाल देखिए The sharp smell of substance which is found in the coloration or painting यह हमारे paints होते हैं यह फिर painting के लिए जो colors इस्तेमाल करते हैं हमें अलग तरह की smell होते है वो होते है zinc phosphate के वज़से आपको यह पूचा गया है तो सही answer इसका कौन सा होगा option D एक painting के लिए हमने पहले बात करे थी कि जो वहां पे discoloration होता है उसके लिए हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं question आपको यहां याद आना चाहिए वहां मैंने बात करे थी कि हम उसको zinc paintings के लिए specifically use करते हैं याने जिन paints में zinc होता है चीक है अगला देखिए the polluted gas emitted from heavy vehicles is mainly gas की बात आती है तो carbon monoxide की बात करते हैं तो सही answer इसका कौन सा है option B marsh yes हो है जो marshy areas जो दल्दली areas में निकलते है उसका हमारे vehicles में कोई उसका role नहीं है अगला देखिए the contribution of the invention of inert gas goes to inert gas उसका invention का जो आविशकार का contribution ने वो जाता है Ramse को क्यों जाता है उन्होंने gas के जो known components ने उनको separate कर लिये थे उन्होंने remove कर लिये थे और जो बचा हुआ था उसको study किया था कि कुछ mono atomic gases है जो की inert है जो की reactive है नहीं है तो सही answer कौन है Ramse option B अगला सवाल देखिए into vapor on heating solid का direct gas में convert हो जाना इस process को क्या कहते है sublimation option D by which apparatus a mixture of immisible liquids is separated यानि दो अगलनशी liquids आपके पास है तो उनको आप किससे separate कर सकते हो तो separating funnel होता है आपके पास separating funnel एक इस तरह की device होती है देखिए आपके आपके पास एक आपको ओपन और close करने का मिलता है तो आप इसके अंदर जो immisible liquids को डाल देंगे आपने oil and water डाला है तो इस तरह से separate हो जाएगा कि उपर उपर तो आपका इतने parts में oil present है और नीचे ये water present है यानि कि आपको जैसे देखना शुरू हो जाए कि जो water, gas water के लिए खतम हो रही है oil के लिए शुरू हो रही है उस टाइम पर आपको बंद कर लोगे और दूसरे peaker में आपके से स्टोर कर लोगे oil को सही जवाब कौन सा होगा option D that is separating funnel अगला कोशन देखे which of the following salts will give an aqueous solution having pH of almost 7 यानि वही neutral वाले बात है जो पहले बात करे थे हममें कि litmus paper के color कुछ चेंज नहीं करेगा same example आपको यहां पे भी देवे question में थोड़ा सा twist कर दिया गया है तो यहां में भी जो answer है वो 5 सा होगा sodium carbonate ammonium nitride potassium chloride यानि की option C next bleaching powder is formed by treating chlorine chlorine को आप किससे treat करोगे chlorine को आप calcium की hydroxide से treat करोगे calcium का अगर bleaching powder का formula याद हो तो calcium की भी जरुरत है chlorine आपने chlorine का treatment करवा ही रहे हो सही जवाब कौन से होगा calcium hydroxide the old paint coating cannot be removed by यानि की पुराने paint उनकी अगर कोई coating है उनकी कोई परत है उनमें से किन के द्वारा नहीं हटाया जा सकता तो अगर नहीं हटाया जाने की बात है तो किन के द्वारा हटाया जा सकता अगर आपको यह मालूम है तो आप option सही कर दोगे answer तो जो alkalis है यानि की वो जो basic nature के हैं उनको हम इस्तिमाल कर सकते हैं paint की coating को remove करने के लिए तो आप देखिए alkali कौन कौन है sabun जो है क्या वो alkali है sabun का इस्तिमाल हम कर सकते हैं caustic soda एक base है उसको भी हम use कर सकते हैं trisodium phosphate को भी use कर सकते हैं sulfuric acid जो है acid nature का है तो वो हमारे किसी भी काम का नहीं होगा coatings को remove करने के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा इसका option D चलते हैं दूसरे सवाल की तरफ दूसरा सवाल है the corrosion is the reverse process of corrosion अब सब जानते हैं जंग लगना जंग लगना क्या होता है जंग लगने से जो भी आपका metal है जो भी आपकी धातू है वो सारी क्या होते है गल ने लग जाती है और उसका मतलब कोई फिर use नहीं रह जाता है बाद में और इसी तरह जो धातू को हम जमीन से नकालते हैं अगर उस process को माने तो उसमें हम धातू को फाइनली प्यॉर फॉर्म में बना रहे हैं तो हम मान सकते हैं कि वो जो हमारी जंग लगने की प्रक्रिया है उसके विपरीत है तो सही जवाब इसमें से कौन सा होगा धातू निश्कर्शन यानि कि metal extraction है तो सही जवाब क्या है option A metal extraction होता है जो भी हमारा ओर है जो भी खनीज है उसमें से आप सारी impurities को remove करोगे और उसमें से जितना useful metal निकलता है जितना possible pure metal हम निकाल सकते हैं वो हम extract करेंगे तो चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है graphite has layered structure layer में भी किस तरह की layer होती है क्या वो layer 3D में 3D dimensional है या फिर ऐसा है कि वो planer है pyramidal है by pyramidal है किस तरह की है तो देखे आपने graphite की अगर layers पढ़ी होगी तो इस तरह से हम उनको represent करते हैं अलग-अलग layers को और जो अलग-अलग layers होती हैं इनके बीच में weak, wonderful forces जो होती है तो यह जो layers होती है यह एक ही plane में situated होती है और जो individual layer है उसे हम किस नाम से जानते हैं उन्हें हम graphene के नाम से जानते हैं यह आपको याद होगा graphite तो हमारा पूरा जो molecule है वो होता है उसके जो individual layers है उन्हें हम कहते हैं graphene और यह जितनी भी layers है वो एक ही plane में situated है और एक ही plane में situated होगा तो हम उनसे क्या कहेंगे planar यानि कि option C जो है वो सही जवाब होगा हमारे दिये हुए question के लिए अगला question देखी अगला question है यह हमने पहले भी बात करी थी molality और molarity के बारे में तो molarity होगी number of moles 1 liters आपका solvent है विलायक के मातर अगर 1 liter है तो उसके अंदर moles की मातर अगर आपको पूछे जाए तो वो molarity होगी R वाली molarity और molality L वाला वो आपका कौन सा होगा 1 kg के अंदर अगर आपको विलायक 1 kg दिया गया है फिर उसके बाद अगर आपको पूछा है कि उसमें अगर आपको moles पूछे गए हैं तो तो आपको यहाँ kg पूछा है तो सही जवाब कौन सा होगा molality अगला सवाल देखिए when the coal is completely burnt in air वहाँ लीजे आपके पास koila है उसको आपने पूरी तरह से जला दिया है और air है यानि कि oxygen की presence है आगे जो सवाल है वो है the maximum temperature ratio तो जो सबसे उच्चतम तापमान जहां तक हम पहुंच सकते हैं उससे हम क्या कहेंगी तो हम सारे options देख लेते हैं one by one बागी भी आपके doubt जो होगी वो clear हो जाएंगे ठीक है तो पहला option देखिए कि पहला है calorific value of coal calorific value of coal से क्या सुमझते हैं जब भी आप coal को burn करेंगे तो combustion करने पर जो भी heat release होगी उसको normally हम कहेंगे calorific value of coal इन में थोड़ा थोड़ा ही difference है तो आप सारे ध्यान से सुमगे फिर जो है gross calorific value उसमें भी क्या होगा combustion के ताइम पर release heat को ही हम कहेंगे gross calorific value पर ऐसा कब कहेंगे जब आपके जो भी बाद में आपके जितने भी products हैं जो बच गए हैं उनकी cooling हो जानी चाहिए जैसे कि अलग-अलग तरह के आपकी products निकलेगी तो products की cooling तक हमें यह process करनी होगी और net calorific value के अंदर भी total amount है, released heat का net हमेशा हम तभी use करते हैं जब total होता है और यहां पर जो हमारे products होगे उनको हम क्या करेंगे जैसे कोई gases वगेर है तो उनको हम escape हो जाने देंगे free हो जाने देंगे मैंने जहां एक्स्प्लेइन नहीं किया वो कौन सा है, वो है option C और वो ही आपका जो question दिया गया है कि जब कोईले को आप कोई तरह हवा में जला दोगी तो सबसे जादा तापमान जहां तक हम पहुंचा जा सकता है उसे हम क्या कहेंगे कोईले की calorie टीवरता यानि calorific intensity of coal मैंने आपको चारो options explain कर दी है, अगर आपको वो change करके फिर पूछा जाता है तो आप फिर भी बाकी options भी दिहान रखें चेक है, चलिए अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल है tinning क्या होता है, सबसे पहरे तो tinning जैसे आपके पास steel है उसके बाद में हमने wrought iron के भी बात करी थी जो purest form होता है iron का, इनके उपर अगर आपको tin के layering करनी होती है sorry हम बात कर रहे थे tinning की, तो tinning क्या होता है tinning के अंदर जो wrought iron है वो और जो steel है उसके उपर अगर आपको tin के coating करनी होती है wrought iron sorry, और steel इनके उपर अगर आपको tin के coating करनी होती है उसे हम कहते हैं tinning और tinning जो example है, वो है cathodic coatings का और galvanization की जो हम बात करते हैं galvanization example होता है anodic coatings का, तो यह याद रखें आप अगले question के तरफ चलते हैं अगला question है in pickling and itching यानि नमकीन बनाने में और नकाशी के अंगर कौन से acid को use किया जाता है तोheresumric acid, hyporkloris acid phosphoric acid और phosphorus acid इन से कौन से acids को use करते हैं, तो pittling के लिए और making itching के लिए जिन acids का use किया जाता मैं 2, 3 हैं उनको सब को mention कर देती हूं hydrochloric acid को use किया जाता है sulfuric acid को use किया जाता है और nitric acid को भी उसकिया जाता है तो हमें जो options में दिये हुए है वो आपको कौन सा acid देख रहा है वो है sulfuric acid तो सही जब आप कौन सा होगा option A जो क्या है sulfuric acid अगला देखिए आपको पूछा गया है कि naphtanes की एक और नाम बताने हैं आपको तो cycloalkanes जो है उनको हम naphtanes कहते है और aromatics जो है उनमें benzene ring वाली जो structures होती है उने हम aromatics कहते है तो आपको पूछा गया है naphtanes के बारे में naphtanes क्या होंगे cycloalkanes यानि alkane तो है बस उनमें cycles are present है आगे चलिए आगे है कि thermoplastic के बारे में पूछा है कि ये इसको गरम करने पर क्या ये rigid हो जाएगा कठोर होगा शीतल हो जाएगा या फिर ब्रिटल हो जाएगा तो देखे थर्मो प्लास्टिक के अंदर क्या होता इसको heat करने के उपर और cooling के उपर जो effects है वो हम देखेंगे heating के साथ में क्या होगा thermoplastic जो हो soft हो जाता है और cool करने के साथ में जो है ये rigid हो जाता है अब आपको पूशा गया है कि यहाँ पर heating की बात कर रही है तो heating में ये क्या ऐसा हो जाएगा soft हो जाएगा इसको heat करने के बात में गरम करने के बात में आगे चलते हैं कि dried sludge होता है सूखा कीचर जो है उसको उपयोग हम कैसे कर सकते है जो sludge है वो हमारा या तो seaweed treatment plan जो है जहां पर हम पूरे कचरे का treatment करते है जिसमें water भी हमारा mix होता है वहाँ पर आपको मिलेगा या फिर sludge आपको जो bio gas formation किया जाता है वहाँ पर बिलता है तो इसको खेतों में हम वापस इस्तिमाल कर सकते हैं तो सही answer इसका क्या होगा fertilizer उर्वरत की तरह अगला सवाल लेखे moles defined as mass of an element divided by moles की definition पूछे moles calculate करने के लिए हम एक simple formula बढ़ते है वो कैसे होता है वो होता है जिस भी element के आपको moles निकालने है उसका mass लेना होगा आपको mass of element और उसको हम divide किस से करते हैं उसको हम divide करते हैं molar mass से formula आप सभी ने पढ़ा होगा वही formula की बात यहां करी गई है जिसमें आपको moles बता दिये है mass of element बता दिया है आपको पूछा है कि इसको हम किस से divide करें इसे हम divide करेंगे molar mass से यहां जोसे formula पूछा है इसे में आपको values दे करके फिर question पूछा चाह सकता है आगे देखिए कि metals जो है usually क्या बनाते है metals अगर आपको normally अगर ध्यान ना हो तो आप किसी भी 2-4 metals के example देख लीचे जैसे calcium हुआ magnesium हुआ, sodium हुआ periodic table के जो left तरफ present है वो सारे metals होते है right में non metals है और उनके बीच में आपके metalloid की series present है ठीक है यह एक overview है metals और non metals की periodic table में position से तो आप देखिएंगे कि calcium जो है वो आपको plus 2 form में मिलता है magnesium plus 2 में sodium plus 1 में यानि यह सारे किस form में present है यह सारे present है cations की form इंधनायन यानि इनके कैसा charge है positive जही जवाब हम कौन सा देंगे option b यहाँ confused होने की कोई ज़रत नहीं है ठीक है आगे चलिए आगे है which of the following is not a chemical change यानि कि कौन सा है जो एक रसाइन परिवर्तन नहीं है तो पहला देखिए curdling of milk का क्या मतलब है दूद का दही में परिवर्तन तो दूद से जब दही ही बन गया है तो यह तो completely chemical change हो गया अब दूद तो आपके पास बच्चा ही नहीं आपके पास क्या दही है तो यह chemical change का example है burning of coal आपने कोईले को जलाया कोईले को जलाने के बाद आपके पास क्या ची से मचें कुछ gases release होगी उसके लाव कुछ by-products मिल जाएंगे coal तो नहीं है आपके पास ठीक है digestion of food digestion of food में हमारा क्या होता है जो भी आप खाना खाते उसका breakdown होता है और वो small pieces में divide हो जाता है finalist energy release होती है लेकिन melting of ice के अगर आप बात करोगी तो ये एक state conversion है याने कि ice जो है water solid से liquid form में convert होगी और ये एक physical conversion है तो सही जवाब कौन सा होगा? Option T अगला सवाल देखे the mineral containing both magnesium and calcium magnesium और calcium दोनों किसमें present है तो dolomide जो है उसके अंदर दोनों present है और इसका formula Mg magnesium भी है calcium भी है यहाँ और यह आप अगर बात करोगी आगे formula में आपको complete करने के लिए जो और जरूरत होगी उसमें आप देखोगी कि यहाँ पे आपको CO3 मिलेगा और twice ठीक है magnesium के पास plus 2 charge है calcium के पास plus 2 था तो उसे balance करने के लिए हमने minus 2 का twice कर दिया तो यह होगी हम minus 4 तो दिस इस formula of dolomite और इसमें आपको दिखेगा कि magnesium और calcium दोनो है तो सही जब आप बिना कुछ सोचे आप कौन सा देंगे dolomite अगले सवाल के तरफ चलिए how many types of absorbed impurities and water are there mainly water के अंदर कितने तरह की absorbed impurities होती है तो अगर हम बात करें absorbed में भी कुछ हैसी होगी जो कि उसमें dissolved होगी यान उसमें घुली होई होगी तो घुली होई जो है dissolved जो है उनमें आपको gases मिल सकती है dissolved के अंदर और उसके अलावा आपको salts मिल सकते है dissolved यानि कि जो पानी के अंदर घुले होई उनका हम dissolved है उनको अलग तरह से separate करना होगा दो तरह की तो यह होगी जो उसमें घुले होए suspended particles जो यानि कि उसके अंदर है यानि वो ऐसे उसके अंदर तैर रहे हैं या इस तरह कुछ मूटे कि अकलब plastic waste वगएरा कागस वगएरा कि सब चीज़े उसके अलावा अगर आप बात करो तो जो bacteria वगएरा bacterial impurities भी उसमें present होई यानि कि microorganisms वगएरा होई तो mainly जो है 4 तरह की impurities होती है जो कि water के अंदर absorbed होती है तो यह चार है आपको type पूछे हैं कौन-कौन सी वह भी नहीं पूछे गई है तो आप answer क्या देंगे 4 अगला देखिए the common element present in all acids सारे acids के अंदर कौन सा acids H plus ion देते हैं तो मतलब उनके अंदर कौन present होगा hydrogen सही जवाब क्या है option A अगले सवाल देखिए anemia के बारे में पूछा है आपको anemia क्या होता है anemia होता है आप में खून की कमी खून की कमी कहिए या फिर हीमोग्लोबिन की कमी और हमने बहुत पहले discuss किया था इनही 1000 MCQs की series के अंदर की हीमोग्लोबिन के अंदर आपके पास कौन सा element present होता है iron और इसी तरह chlorophyll के भी बात करी थी हमने chlorophyll में मैंने कौन सा आपको element बताया था magnesium इसी दिन के लिए बताया था मैंने वो कि आपको ऐसा question भी मिल सकता है तो अकर iron की deficiency होगी आपके तो क्या होगा हीमोग्लोबिन की भी आप में कमी हो जाएगी और हीमोग्लोबिन की कमी होने से आपको क्या होगा अनीमिया तो सही जवाब इसका क्या है option a iron अगला सवाल देखिए डाश can be used for the turbid water माल लीचे आपके पास turbid water turbid यानि देखिए कि उसमें आपको कुछ चीज ऐसी होगी जो खुली होगी वह आपको clear water नहीं होगा तो हम एक बार के लिए अगर यह माने कि turbidity जो हो hardness की वजह से है कठूरता हम पढ़ने तो आटते है hardness of water उसकी वजह से है तो उसको remove करने के लिए process बहुत पहले हो थी lime soda process अब lime soda process क्या है तोसे नाम में आपको दू चीज़े मिल रहे है एक lime है और एक soda lime क्या होता है? Lime का formula बताईगी जल्दी lime है calcium oxide and soda क्या है? soda है Na2CO3 इन दोनों को हम use करते थे water में add किया जाता है calcium and magnesium की impurities थी calcium carbonate की form में अलग हो जाता था and magnesium hydroxide की form में clear water मिल जाता था साफ पाने और जिसमें hardness भी नहीं होती थी तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा? option D that is lime soda process अगला सवाल देखी catalytic converters की बारे में catalytic converters अगर आपने कभी ध्यान दिया होगा pollution के chapter ध्यान से पढ़े होगे तो automobiles के अंदर catalytic converters जो है वो present होते है catalytic converters में question क्या है वो देखे कि वो किसके बने हुए होते है क्या वो carbon के बने हुए है alkali metals transition यह सब पूछा है तो automobiles आपने पढ़ा होगा तो यहाँ जो catalyst है catalytic converter बोला गया है और यहाँ जो catalyst है वो आपको तीन main तरह के मिलते है कौन-कौन से platinum rubidium and rhodium platinum rubidium and rhodium sorry rubidium यह पैलेडियम है कौन-कौन से 3 है platinum है palladium है और rhodium है और यह तीनों ही अगर आप देखोगे यह सबसे सादा इस्तेमाल के जाते हैं ऐसा नहीं कि आप थोड़ी दे में बताने लग जाने के और भी उसके जाते हैं सब जानते हैं उनको यह तीन आपको याद रखने कौन-कौन platinum, palladium and rhodium और यह तीनों ही क्या है यह तीनों है transition metals यानि catalytic converters को बनाने के लिए हम transition metals का इस्तेमाल करते हैं अगला सवाल देखिए lime water के अंदर क्या present होता है तो यह दूसे अब जानते है lime water के अंदर calcium hydroxide जो है वो present होता है तो सही जवाब इसका क्या होगा option C ठीक है बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगला सवाल है number of subatomic particles in an atom देखिए common जो subatomic particles है तो हमारे तीन ही होते है proton, neutron और electron लेकिन इनके अलावा इनके भी आपको और particles जो है वो मिलेंगे तो अगर हम बताएं तो एक atom के अंदर सबसे पहरे तो proton, neutron और electron का number यह काफी होता है इसलिए यह overall जो number है वो almost hundred से जादा होती है सकते हैं कि सब atomic particles की संख्या जो है वो 100 से सादा होती आगे आपको पूछा है per-acetyl nitrate pan के बारे में कि pan क्या है कि secondary pollutant है, dye है, plant hormone है, vitamin है तो यह vitamin भी नहीं है, plant hormone भी नहीं और dye भी नहीं है, यह secondary pollutant है माधह में प्रदूशक है माधह में प्रदूशक का क्या मतलम होता है जो primary pollutants जो primary pollutants atmosphere में present है अगर वो आपस में react कर जाए और उनकी reactions से जो products बनते हैं अगर वो भी pollutant है यानि उनकी वजह से भी अगर production हो रहा है तो हम उन्हें क्या कहेंगी जो बनने वाला product है उसे हम कहेंगी secondary pollutant यानि कि वो था तो नहीं atmosphere में पर दो प्रदूशकों ने आपस में reaction करके उसे बनाया है तो इसका answer आप कौन सा ले दोगी इसका answer हो जाएगा option A अगला सवाल देखिए to calculate the net calorific value the products are net calorific value अगर आपको calculate करने है तो आप products को क्या करोगी यह discuss हमने आज ही किया है तो हम इसमें क्या करेंगी हमारी जितने भी products है उनको escape करने देंगे क्योंकि usually यहाँ पे net calorific value में हमारी जो reaction है आपकी reaction कौन सी है reaction है combustion reaction combustion reaction के बाद में maximum drop के products होते हैं gases तो अगर हम उनको escape करने देंगे तो जो complete process होगी वो क्या होगी net calorific value को calculate कर पाएंगे आगे है फोटो वाल्टेक जो term है वो कहां से आई फोटो वाल्टेक है ग्रीक टर्म है जिसमें दो अलग-अलग words है फोटो का मतलब तो light से होता है और voltage आपने देखा होगा voltage unit होती है voltage की unit होती है आपकी अलग-अलग तो यह Greek word है आपको इतना है पोचा गया था सही जवाब इसका क्या होगा option B अगला सवाल देखिए the metallurgical process in which a metal is obtained in fused state fused state में अगर आपको कोई metal मिल रही है संगलित रूप के अंदर तो उस process को आप क्या कहोगी आपको अगर definitions जयाद है तो आप answer सही दोगे वह process होती है smelting roasting and calcination के अंदर हम क्या करते हैं वह जो और है हमारे पास उसकी heating करते हैं heating कैसे करेंगे या तो oxygen की presence में या तो air की presence में या air की accents के अदर वह होते हैं ये दोनों frozen rotation में हम उसको rotate करते हैं फिर उसमें बहुत सारे ज्छाग का formation होता है ज्छाग के साथ में ओर को हम अलग कर लेते हैं question में जो पूछा है वह क्या है smelting यानि की option A अगला पूछा है आपको कि सबसे जादा electronegative element कौन है अधिक सबसे अधिक विद्यूति ये तत्व कौन सा है तो पूरी periodic table में भी अगर हम बात करें सबसे जादा electronegative है fluorine उसके बाद आता है oxygen और उसके बाद आता है nitrogen तो अगर आप options देखोगी तो fluorine अगर आपको option में दिया हुआ तो आप कौन टिक करोगे? fluorine को ठीक है आगे चलिए graphite के बारे में पूछा है कि क्या वो paramagnetic है, diamagnetic है तो graphite जो है वो diamagnetic है diamagnetic का मतलब यहाँ पे जो unpaired electrons electrons भी कैसे? unpaired वाले, unpaired electrons यहाँ पे present नहीं है सही जवाब इसका क्या होगा? option D that is diamagnetic अगला सवाल देखिए dash is the purest form of water obtained by सबसे pure form water का कौन सा है जो बारिश से अपने पास पानी आ रहा है वो सबसे pure form है तो सही जवाब कौन सा हो जाएगा? rainwater अगला है dash are surface active additives सतह सक्रिय योज़ कौन से होते है तो देखिए जो rust inhibitors होते है आपके surface से शुरू होती है utmost way में कुछ चीज़े present है इसलिए अब मान लीजिया आपने जो लोहे का टुकड़ा है उसके बाहर कुछ आपने active additives लगा दिये हैं कुछ सक्रिय योज़क लगा दिये हैं तो यह क्या करेंगे? यह आगे तो यह सही example होगा कि इसके rust active additives के तो सही जवाब इसमें क्या होगा? Option B अगला देखिए instrument used to measure the exact atomic mass अगर आपको atomic mass प्रमाणू द्रवेमान मापना है तो आप कौन से device को use करेगी? तो mass spectrometer का हम use करते हैं इस काम के लिए और जो spectrometer है उसका हम इस्तेमाल करते है wavelength को measure करने के लिए ठीक है? यह हम से पूछा atomic mass के बारे में तो जवाब क्या होगा? mass spectrometer आगे देखिए आगे है laundry soap के बारे में laundry soap हो या soap हो soaps होते है sodium salts of higher fatty acids sodium or potassium salts अब चाहे वो laundry soap हो चाहे आपको bathing soap हो नहाने का साबन कोई भी साबन पूचा गया हो तो natural origin के fatty acids होते हैं आपकरतिक मूल रूप में present है हमारे nature के अंदर उनका जो mixture है sodium salts के साथ या potassium salts के साथ उन्हें हम क्या कहते हैं? soups यानि option B जो हो यहाँ पे सही option होगा synthetic sylophonic acids वाला जो है वो हम use करते हैं detergents के लिए soups के लिए नहीं nylon के अगर हम बात करें तो nylon 6-6 जो है nylon usually हम nylon 6-6 भी कहते है nylon 6-6 है वो किसका polymer है adipic acid and hexamethylene diamine के देखिए आपको याद रखना है इसमें हम 6-6 का मतलब होता है जो दोस्त दोनों इसमें monomers involved हैं दोनों में 6-6 units हैं hexamethylene diamine and adipic acid is the correct answer option A जो है वो सही है अगला है which of the following fuel gas will have highest calorific value highest calorific value किसकी होती यह बात हमने पहले भी डिसकस करे थी जिसमें जतनी जादा heat produce होगी same mass में उसे हम कहते हैं calorific value और natural gas जो है उसके calorific value बाकी सबके comparison में काफी जादा होती है जेली जो है आप काँसा काँसा होगा option D आगे चलते हैं the metal used to recover copper from a solution of copper sulfate यानि आपके पास copper sulfate का एक solution है इससे आपको copper extract करना है reactions पर ध्यान देते हैं हम reaction क्या है आपको copper plus 2 से copper zero में चाहिए यानि की आपको reduction करवाना है copper का मतलब अगर आप reactivity series देखते हैं तो आप को उसमें किसी ऐसे element की जरूरत होगी किसी ऐसे metal की जो की reactivity series में copper से जादा reactive हो चाहिए वो कोई भी हो अब आप reactivity series को एक बाद जब ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि हम iron जो है उसका इस्तिमाल कर सकते हैं इस process के लिए काफी अच्छे तरीके से ठीक है तो iron का हम इस्तिमाल करेंगे copper को निकालने के लिए copper sulfate के solution से अगला सवाल लेखिए which of the following is the suspended impurity suspended impurity कौन से है तो iron का hydroxide जैसे है उसके अलावा जो silica है ये सब आपके सबसे common suspended impurities होती है निलंबित अर्शुधता होती है तो correct answer कौन से होगा option A होगा which is iron hydroxide vegetable oil are added to the lubricants to improve their lubricants के अंदर आप vegetable oil क्यों add करोगे तो lubricants का हम इस्तिमाल क्यों करते है तो देखे जैसे आपकी गाडियां है machines है उनके अंदर क्या होता है regular उनमें जैसे अलग-अलग substances है उनका movement होता रहता है तो उनके बीच में आप चाहेंगे कि वो smoothly movement होता है जैसे cycle के अंदर भी तो आप grease add करते हैं वो क्यों add करते हैं क्योंकि उनके regular movement की वज़े से friction जो है वो ना बढ़ जाए कहीं पी ठीक है तो lubricants का role तो यह है अब कई बार क्या होता है क्योंकि हम usually कुछ fatty substances को use करते हैं lubricants के तरह तो उनमें थोड़ी चिकनाई चिकनापन भी होता है तो अगर आपको वो कम करना है तो उसके लिए आप vegetable oil जो है वनस्पती तेलों का इस्तमाल करते हैं तो यही आप से पूछा गया है कि हम वनस्पती तेलों को क्यों आड़ करते हैं कौन सी property में सुधार करने के लिए तो जो चिकनापन है oiliness है उसके लिए ठीक है आगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं radio carbon dating है उसको किसके लिए इस्तमाल करते हैं या तो rocks की age determine करने के लिए या फिर fossils की अब आपको यहां पे option rocks or fossils radio carbon dating के लिए पूछा है तो हम उसको use करेंगे fossils की age determine करने के लिए तो correct answer इसका क्या होगा option C अगला देखिए the term PVC used in the plastic industry stands PVC क्या होता है polyvinyl chloride ठीक है तो सही answer इसका क्या होगा PVC polyvinyl chloride carbonate वगेरा में आपको confused नहीं होना है आगे है the percentage of nitrogen present in ammonium sulfate सबसे पहले ammonium sulfate का formula लिख लेते हैं NH4 plus होता है और sulfate is SO4 minus 2 तो इसको अगर आपको balance करना है तो आप NH4 को price कर लोगे अब आपको जब भी percentage पूछा जाए तो आपको क्या करना है उपर आपको nitrogen का mass लेखना है nitrogen का mass कितना होता है nitrogen का mass है 7 और यहाँ पर total nitrogen कितने है nitrogen आपको यहाँ पर मिलेंगा nitrogen का atomic number 7 nitrogen का mass है 14 nitrogen आपको यहाँ पर कितने मिलेंगी 2 nitrogen है आपके पास तो उपर आ गया जिसका आपको percentage calculate करना था उसका mass ठीक है नीचे रवापको total mass लिखना है तो nitrogen का हमने लिख दिया था 14 nitrogen कितने है 2 उसके बाद hydrogen का mass कितना है ये nitrogen का लिखाया है अगला hydrogen का 1 है और hydrogen total number देखे कितने हैं आपके पास 4 है और 4 multiplied by 2 4 into 2 8 तो इसी तरह आप sulphate का atomic weight calculate करोगे तो sulphate का आपको मिलेगा 96 के आसपास तो जब आप इन सब को add करोगे तो आपको क्या मिलेगा 14 into 2 28 और ये जो total नीचे atomic weight होगा ये होगा आपका 132 के आसपास इसे आपको 100 से multiply करना है क्योंकि आपको answer जो पूछा है वो percentage में पूछा गया अब आपको इसको पूरा calculate करोगे तो 21.something आपको इसका answer मिलेगा जो इसका percentage होगा यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि आप calculate किस तरह से करोगे तो जिसके आपको percentage calculate करने उसका mass आपको उपर डिखना है और नीचे आपको total mass लिखना है माल लीजे इसे में अगर आपको sulfur का mass पूछा हो तो उपर आप क्या करते मास लिखेंगे केवल और केवल sulfur का और कितने sulfur की molecules उसको आप multiply कर देंगे और नीचे आप क्या करेंगे इसके अंदर water का amount नहीं है तो यह क्या करेगा इसके आप जिस भी substance के साथ reaction करवाओगे calcium chloride की मान लेजिए तो यह substance से water को extract करेगा ठीक है तो पानी को यह अपनी तरफ खींच लेगा अब मान लीजिए अपने calcium chloride की reaction करवाई है किसी substance X के साथ में तो यह क्या करेगा इस से ज निर्जली करण कर देगा ठीक है तो यह एक निर्जली करण agent है तो सही आंसर इसका क्या होगा option D जो क्या है dehydrating agent अगला सवाल देखिए अब बैलंस्ड फर्टिलाइजर फर प्लांट इस प्लांट के लिए सबसे बैलंस्ड फर्टिलाइजर होता है जो नाच्रल क्योंकि हर जगा यह available नहीं हो पाती है इसलिए best option अगर आपके पास खाथ present है तो खेतों में आपको सबसे पहले बोही देनी चाहिए बाकी सब आपका secondary option होना चाहिए क्योंकि best कौन है खाथ है आगे चलिए आगे है gasol यानि आपको कुछ नाम से idea लगया होगा कुछ तो compound इसमें gas का है और कुछ alcohol यानि alcohol से मिलके बना होगा अब आपको gasoline तो बता दिया है अब आपको यानि पता करना है कि यहां पे alcohol जो है वो कौन सा use किया जाता है gasol को बनाने के लिए तो वो alcohol कौन सा होगा वो होता है ethyl alcohol तो correct answer देखे कौन सा होगा option A अगले सवाल के तरफ ब है chloride salt है और वो green color का है आपको बताना है वो metal कौन सा है वो metal होगा barium ठीक है कल भी हमने बात करी थी कि जो firework जो crackers है हमारे पठाके है पठाकों के रंग के लिए आप कौन सा strontium and barium इसी तरह जो fireworks में अगर आपको particularly green color पूछ तो वो किसकी वज़ा से होगा barium की वज़ो से तो correct answer कौन सा होगा बीठी अगला सवाल देखिए the law which states that the amount of gas dissolved in a liquid is proportional to its partial pressure यानि partial pressure जो है किसी भी gas का वो directly proportional होगा कि वो gas जो है वो कितनी dissolved है किसी भी liquid के अंदर ठीक है तो यह जो law है यह दिया था Henry ने Henry का law इसे कहते हैं तो correct answer आपको यही पूछा गया था कि किसका law है तो यह law है option C है correct answer Henry's law आगे देखिए refrigerant है आपके पास एक freon freon का आपको पूरा नाम बताना है freon होता है आपका difluoro-dichloro-methane जो methane है इसके चारो hydrogen हमने substitute कर दिये हैं और यहां पर दो chloro हमने use कर ली है और दो chloro यूज कर ली है तो इसका नाम क्या हो जाएगा डाइ-floro-dichloro-methane यानि option B जो है वो सही answer है अगला question देखिए cholesterol आपको पूछा गया है cholesterol आपने day-to-day life में अगर कभी देखा होगा तो ऐसे आपको कहा जाता है कि जो थोड़ी जिनमें obesity होते हैं जो obese low होते हैं जिनमें मोटापा जाद होता हमको कहा जाता है कि वो तेल तलीव भी चीज़ें गीव अगरा कम खाएं क्य cholesterol क्या है cholesterol एक fatty alcohol है जो की आनिमल के fats में मिलती है तो अगर आप बाकी options नहीं होगे तो chloroform से डराइव नहीं होता है chlorophyll का कोई भी टाइब नहीं यह एक fatty substance है ठीक है अगला सवाल देखिए आपको boric acid पूछा है boric acid का formula देखिए boric acid का formula होता है H3BO3 boron का acid है अब यह किस तरह से आड़ करता है अगर आपने पढ़ा है chemistry के NCRT जो हैं वो ध्यान से पढ़िए तो यह एक mild antiseptic है mild antiseptic के तरह हम इसे use कर सकते हैं नेक्स्ट आपके पास है CAC2 on treatment with water मालेज़े आपने CAC2 को water के साथ में treatment किया है तो क्या होगा calcium जो है उसको replace करके hydrogen आ जाएंगे तो अब आपको इनके बीच में bond बनाने है एक जो bond है वो hydrogen ने complete कर दिया है तो इनके अंदर triple bond present होगा तो यह methane नहीं है दो carbon का है तो methane तो वैस से भी नहीं होगा ethane नहीं कि single bond नहीं है ethylene भी नहीं है क्या होगा यह होगा acetylene तो correct answer है इसका option D जिसे हम use करते हैं fruit ripening के लिए अगला सवाल देखिए DDT DDT का आपको खुद का भी full form पूछा जा सकता है तो DDT क्या होता है DDT होता है dry chloro diphenyl tetra chloro ethane यहां पे मैं लिख देती second D हो गया अब आगे आपके पास क्या होगा tetra chloro और जो compound है वो क्या है ethane यानि ethane के उपर आपके पास इतने सारे substituents प्रेजंट हैं इसे हम कहते है DDT DDT आपने पहले सुना होगा तो गाओं वागेरा में free mist spray करने आया करते थे लोग government की तरफ से तो इसमें DDT होता था जो म अच्छर और मख्यां आणने के लिए यूज किया चाता था तो DDT को हम insecticide की इतना शक की तरह यूज कर सकते हैं ठीक है एट प्रिजंट इसको बंद कर दिया गया है इसको यूज करना लास्ट क्रिस्टन देखिए petroleum के बारे में पूछा है कि petroleum किस तरह की rocks में मिलता है petroleum आप तो कोई भी option होगो सही होगा और rock की तीन ही types होती है तीन हो आपको यहाँ दी हुए है sedimentary rock, metamorphic and iglius चेक है fossils का अगर आपको पूछा जाए कि fossils आपको कहा मिलेंगे सबसे जादा तो fossils हमें जो मतलब पहले के जमानियों जो मरे हुए जीव जन्तों है उनकी हड़िया या फिर उनकी remnants वगेर वो आपको मिलते है sedimentary rock तो इस question के according जो correct answer होगा वो कौन सा होगा? वोगा option D the hottest part of the gas flame is known as जो gas flame है उसमें कई तरह के parts करते हैं यानि कि gas flame मान जोजे या फिर हमारा जो moombatti है उसका अगर आपने कभी flame देखा होगा तो आपने उसमें देखा होगा उसमें अलग-अलग color के according भी आपको zone में लेगी और कुछ अलग-अलग color है जैसे आपको blue भी दिखाई देता है yellow भी दिखाई देगा कुछ orange और red color का और black color के यह सारे zones आपको दिखाई देते हैं अब हमारा जो सवाल है वो पूछा गया है कि gas flame का सबसे गरम भाग कौन सा होता है तो आप flame को अगर कभी ध्यान से देखेंगे तो सबसे बाहर की तरफ जो area होता है वो होता है blue color का blue color के एक बहुत पतली सी line होती है वो होता है सबसे जादा temperature वाला है सबसे गरम भाग अब उसका नाम क्या है आपको यह बताना है तो उसका नाम होता है non luminous zone अब यहाँ पर क्या है यह complete combustion का area होता है यानि कि यहाँ पर combustion जो है जो burning है वो complete हो चुकी है ठीक है तो सही जवाब यहाँ कौन सा हो जाएगा सही जवाब होगा non luminous zone अब आप पूछाएं कि blue zone क्यों नहीं होगा blue तो देखें उसका color है zone का नाम blue zone नहीं है इसलिए correct answer यहाँ पर कौन सा हो जाएगा correct होगा option D अगले सवाल की तरफ चलते हैं the high reactivity of fluorine is due to fluorine की इतनी high reactivity क्यों होती है fluorine की high reactivity होने का एक reason है कि fluorine जो है पूरी periodic table का सबसे जादा electronegative element है maximum electronegativity अगर आपको किसी की पूछे जाती है तो मैंने आपको पहले भी बताया है आपको कौन सा element बताना है आपको बताना है fluorine और maximum electronegative होने की वज़े से ही उच्छी विद्युत नकारात्मक्ता होने की बज़े से ही इसकी जो reactivity है प्रतिक्रिया श्रीलता है को सबसे अधिक होती है इसलिए सही आंतरस का कौन सा होगा option a अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं आपसे पूछा गया है कि polythene जो है उसका monomer क्या होता है polyethene मैंने देखिया आपको पहले भी बताया था इसमें दो word है एक है poly और दूसरा इथीन और यह जो इथीन वर्ड है यहां पर आया है इथाइलीन से ठीक है और इससे आपको पता चलता है कि यह किसका पॉलिमर है इथाइलीन पॉली यानि यह चीज बहुत बार रिपीट हुई है तो इथाइलीन उनके काफी बार जुड़ने से हमें क्या मिलेगा polyethene तो स के अंदर कौन सा तेल यूज किया जाता है तो आईल की वहाँ पर अलग इंपॉर्टेंट होते है इस प्रॉस्स के अदर हम अलग-अलग चीज यूज करते हैं सारी अपने आपने इंपॉर्टेंट है ओल अगर आपको पूछा गया है तो हम वहाँ पर जो ऑईल यूज करत है कि Catalyst के बार में कौन सा स्टेटमेंट सही है तो Catalyst के बारे में पहला option दिया हुआ है that they always decrease the rate of reaction यानि यह प्रतीक्रिया कि जो दर है उसे हमेशा घटाते हैं ऐसा सही नहीं है क्योंकि देखे Catalyst जो है वो positive catalyst भी होते हैं और negative catalyst भी होते हैं positive catalyst क्या करेंगे वो reaction की rate को बढ़ा देंगे और उससे क्या होगा product का formation जल्दी हो जाएगा तो reaction जल्दी हो जाएगी इसी तरह हमारे पास negative catalyst भी होते हैं तो यह कहना गलत होगा कि हमेशा एक catalyst जो है वो rate को increase ही करता है या फिर rate को decrease ही करता है इसी तरह आप जैसे second option देखेंगे increases the activation energy तो always की वज़े से यह option भी गलत होगा अब आप third option देखें it actually participates in the reaction तो यह बात एकदम ठीक है जो catalyst होते है वो हमारी जो chemical reaction है उसमें participate करेंगे लेकिन एक चीज़ जो सबसे important है वो यह है कि catalyst जो है वो unchanged रहते है यानि कि जैसा आप catalyst को use करोगे आपको reaction के end में भी catalyst जो है वो पैसा का वैसा ही मिलेगा तो correct answer इसका कौन सा होगा correct answer है option c next question देखें upon heating sodium nitrate it gets converted into माल लीजे आपने sodium nitrate जो है उसको heat किया है तो क्या होगा sodium nitrate को heat करने पर जो यह convert हो जाता है sodium nitrite के अंदर और इसके साथ में हमारे पास oxygen gas को release होती है तो यह reaction क्या हुई यहां पे nitrate था आपके पास nitrate का conversion किसमे हो गया nitrite में अब देखें इसके अलावा अगर आपको nitrate दिये जाते है metals के sodium nitrate के अलावा तो उन में usually क्या होता है वहां पे जो है आपको मिलेगा NO2 gas वगेरा मिलती है आपको oxygen मिलता है और जो भी metal था जिसका nitrate था उस metal का आपको oxide मिलता है यह एक regular reaction होती है लेकिन जो sodium nitrate है उसके साथ में reaction थोड़ी different होती है तो आपको याद रखना है यह जो reaction है वो यहां पे होगी sodium oxide है उसका formation यहां नहीं होगा nitric acid का नहीं होगा sodium nitrite का होगा फिर c option आपको पूछा गया है कि sodium hydrogen oxide तो हमने जो options देखे हैं उसके हमारी reaction को कोई भी match नहीं कर रहा है तो सही answer इसका कौन सा होगा none of the above अगला सवाल रेखिए the main chemical constituent of clay clay का main chemical constituent कौन होता है यानि कि सबसे जादा मतलब maximum proportion में कौन सा element या फिर कौन सा chemical मिलता है मिट्टी के अंदर तो aluminum silicate जो है वो clay के अंदर या मिट्टी के अंदर का मुख्य रसायन होते हैं तो सही answer इसका कौन सा होगा option d aluminum silicate अगला सवाल देखिए the compound not soluble in acetic acid acetic acid क्या है एक acid है हमारे पास एक carboxylic acid है ठीक है आपको नीचे और acids आप और compounds दिये हैं आपको calcium carbonate है calcium oxide है oxalic acid का एक salt है और last one calcium hydroxide है तो oxalic acid का ये जो salt दिया हुआ है आपको इसकी और acetic acid की अगर हम acidity को measure करते हैं तो carboxylic acid का ये जो salt है इसकी oxalic acid का ये जो salt है इसकी acidity जो है वो acetic acid से जादा होती है इसलिए ये जो है वो soluble नहीं होगा acetic acid के अंदर है और जो सही जवाब होगा वो कौन सा होगा option c अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है the conversion of acetophenol to acetanolide is best accompanied by which of the following reaction तो सबसे पहले तो आप देखिए acetanolide compounds क्या है तो acetophenon जो है वो मैं आपको यहां represent करते हूँ एक benzene ring है आपके पास benzene ring के ऊपर आपके पास functional group जो है वो है COCH3 ये compound है जो acetophenon इसको आपको acetanolide में convert करना है यानि कि एक तरह का imid है इस तरह का कोई functional group होगा तो इस reaction में जो involved rearrangement होता है या फिर कौन से अभी and rearrangement ये एक named reaction है और इसमें क्या होगा जब ये reaction further proceed करती है हाँ पर reaction करवाई जाती है NH2OH के साथ में तो पहले यहाँ एक intermediate बनता है intermediate वो होते हैं जो stable नहीं होते है यानि कि वो final product में है वो सिर्फ बीच में बने है किसी और product को बनाने के लिए तो oxym जो है oxym के बाद में इसक acid in a light में convert हो जाता है और ये जो complete reaction है इस तरह की जहाँ पर oxym का conversion जो हो जाता है amide के अंदर और presence होती है किसी acid की इस reaction में जो rearrangement involved होता है वो कौन सा होता है वो होता है backman rearrangement तो correct answer होगा option A और मैंने आपको बता दिया है कि intermediate यहाँ oxym है acid in a light एक तरह का amide है और यहाँ पे बी reaction थी आपको समझ आ गई होगी अगला question देखिए अगला question है which of the following gives benzoic acid on oxidation अब देखिए एक important reaction होती है जिसमें क्या होता है benzeen ring के ऊपर आपके पास ruby compound present है जो भी functional group है उनका अंदर अगर alpha hydrogen present है तो उसकी oxidation से आपको benzoic acid मिलेगा माल लीजे आपके पास CH2OH है ठीके तो benzeen ring से attached जो carbon होता है वो alpha carbon होता है alpha carbon के उबर आपको दिखेंगे alpha hydrogen present है तो इसका अगर आप oxidation करवाओगे तो यह पूरा functional group हो किसमें convert हो जाएगा वो convert हो जाएगा benzoic acid के अदर यहीं आपको use करना है question के अदर और आपको सारे options में देखना है कि किसके पास alpha hydrogen present है पहला है पहले आपको phenol बनाना है और फिर chloro का क्योंकि possession नहीं दिया हुआ है तो आप पैरा मालीजे पैरा chloro phenol है तो क्या आपको इसमें कहीं पर भी alpha hydrogen दिख रहा है आपको एक जगह तो benzene ring के chlorine attached है एक जगह OH group attached है तो इसके oxidation से आपको benzoic acid जो है वो नहीं मिलेगा इसी तरह आ chlorine और पैरा position पे chlorine attached कर देजए तो यहां आपको क्या दिखेगा एक तरफ तो आपको alpha hydrogen है वो दिख गए है तो अगर आप oxidation करेंगे तो इसका तो COH में conversion हो जाएगा लेकिन नीचे chloride function group भी तो बचेगा तो यहां पे भी benzoic acid का formation नहीं होगा इसी तरह अगला आपके पास C जो है तो बंजाइल फ्लॉराइड जो है उसका जब आप oxidation करोगे उसके oxidation से आपको मिलेगा क्या benzoic acid क्योंकि इसके पास alpha hydrogen present है तो सही जवाब कौन से होगा इसका option D benzyl fluoride जिटने भी organic chemistry की reactions है तो आपको थोरी समझनी होगे इस तरह के question solve करने के लिए शायद आपको यह explanation है अगर आप इस जो भी आहां पर basics है उनको अगर आप याद रखेंगे तो अगर इन options की वजाए आपको कोई और options दिये जाएंगे तो भी आपका जो question है वो negative marking में नहीं जाएगा अगला question देखिए अगला question है which is the only alcohol that can be prepared by indirect hydration of ilkin अब indirect hydration से आपका क्या मतलब है मान लीजे आपने एक ilkin लिया indirect hydration में पहले हम ilkin की reaction acid से करवाते हैं acid for example मान लीजे sulfuric acid उसके बाद आपको जो product मिलता है उसकी reaction उसको हम hydration करवाएंगे तो इससे हम कहते हैं indirect hydration यानि हमने पहले कुछ और reaction करवाई है और उसके बाद में indirect hydration या जली करण करवाया है तो ethyl alcohol जो है वो एक मात्र ऐसी alcohol है जिसको हम इस method से बना सकते हैं और इसलिए इसका answer कौन सा हो जाएगा इसका answer होगा option A अगला सवाल देखिए on which factor the rate constant of a reaction does not depend जो rate constant है rate constant देखिए depend करता है temperature पर depend करता है activation energy पर भी depend करता है जो catalyst आपने use किया इस पर भी depend करता है जो reactant और product है उनकी nature पर depend करता है किस पे वो किस तरह के हैं इस पर depend करेगा लेकिन उनकी concentration क्या है उनकी सांधरता क्या है इस पर rate constant कभी भी depend नहीं करता है और आपको यही पूछा है कि does not depend किन पर depend नहीं करता तो answer क्या होगा यह जो सांधरता है reactant और products की इनकी अगला देखिए अगला आपको पूछा है scrubbers किसमें काम में ले जाते हैं तो जहां हमने electrostatic precipitator पढ़ा था उसी तरह से हमारे पास scrubbers भी होते है इस तरह के कुछ हमारे devices हैं जिसमें नीचे से हम क्या करते हैं जो भी हमारी polluted air है उसे हम यहां से पास करते हैं ऊपर हम यहां पे lime जो है वह उसमें filled होता है ठीक है हम calcium hydroxide भी use कर सकते हैं उसमें calcium carbonate भी use कर सकते हैं फिर यहां से जो poisonous gases या जो भी impurities हैं वह बाहर निकल जात हैं तो हम किस-किस को यहां पे use कर सकते हैं सही answer होगा option c both a and b calcium hydroxide और carbonate दो आगे देखिए आपको odd one बताना है तो हम सारे options देखने पड़ेंगे हम इसमें तभी पता चल लेगा odd कौन है पहला है neutral salt na cl common salt है को एक neutral salt है एकदम ठीक बात है आगे देखिए acidic salt क्या cu is a 4.5H2 एक acidic salt है 5H2 यानि इस तरह के जो आपको बड़े बड़े जो formula मिलेंगे जिसमें आपको पानी जोड़ा हुआ दिखाएगा वो होते है hydrated salts तो यह hydrated salt है यह acidic salt नहीं है फिर आपको देखिए option c basic salt अब यह जो भी है जब भी आप इस salt को पानी में dissolve करवा होगे तो यह अपनी components में आपको साफ साफ दिख रहा है कि इसमें copper का hydroxide है hydroxides कैसे होते है basic होते है nature के अंदर तो इसको आप जब भी पानी में डालोगे तो आपको solution कैसा मिलेगा solution आपको मिलेगा basic तो एकदम ठीक बात है कि एक basic salt है कि अनो 3 में आपको water की molecules आगे attached नहीं दिख रहे तो यह कैसा है यह एक non-hydrated salt है यह बात भी एकदम ठीक है तो आपको odd one chart ना था अलग जो है वो चुनना है तो तो तेन सही है और एक तल है तो आप कोई सा चुनेंगे option option B ठीक है अगले question की तरफ चलिए अगला question है कि जो चांदी की चमच है आपके पास एक becomes tarnished when exposed to air उसका जो रंग है य ऐसे ही वो air के contact में आती है ऐसा क्यों होता है देखिए corrosion reaction में हमने तीन ही सबसे important corrosion पड़े है रस्टिंग पड़ा है जिसमें से copper का पड़ा है और silver का आपको बार बार पूछा जाता है atmosphere के अंदर hydrogen sulfide की presence की वजह से silver के sulfide का formation हो जाता है जो की black color का होगा अब आपको यहां आप पर tarnishing दी हुई है tarnishing अगर आपको ना देकर कि यह पूछ ले कि उसका रंग काला के उपड़ जाता है तो भी answer सेम ही होगा तो reaction किसके साथ होगी सिर्वर की या तो hydrogen sulfide आपको answer में लेगा या फिफ सल्फर तो सही जवाब कौन सा होगा इसका option D जो आपको options में दिख पर रहा है जो कि क्या है sulfur अगला सवाल लेखे अगला सवाल है कि आपको wrong choose करना है कि इनमें से गलत मिलान कौन सा है calcium carbonate और washing soda washing soda baking soda बार-बार मैं आपको बता चुकिए हुँ शायद अब आपको इसमें confusion नहीं होगा sodium carbonate क्या है washing soda एकदम ठीक है NACL को हम common salt या table salt के नाम से ज होता है नहीं slave line होता है calcium hydroxide और caustic soda sodium hydroxide एकदम ठीक है गलत इसमें से कौन सा होगा wrong आपको पूछा है wrong कौन है option c next question है the gas inside an electric bulb electric bulb का ऐसा एक पहला सवाल हमने किया था कि उसका जो wire है वो किसका बना हुआ होता है तो उसका wire किसका बना हुआ होता है wire होता है tungsten का और अगर आपको इसी तरह उसमें gas पूछी जाए तो उसमें gas होगी nitrogen gas यानि कि हमें इस तरह की gas लेनी होते है वहाँ पे जो high temperature पे कोई reaction ना करें और nitrogen का हमें पता है triple bond की presence की वज़े से वो जो है इस तरह की reactions में participate नहीं करेगी तो correct answer इसका कौन सा होगा option C अगला सवाल देखिए when vapors are allowed to cool यानि कि आपको gas जो है उसको liquid में convert करना है this process is called क्या कहेंगे आप इसे condensation कहेंगे simple सही जवाब इसका कौन सा होगा option C that is condensation अगला देखिए fuel cells are characterized by fuel cells के बारे में सबसे पहला जैसे आपको options पर देख रहा होगा इंधन कोशिकाएं उनकी दक्षता जो होती है बहुत जाता होती है अब जैसे आप batteries की बात करो chargeable batteries rechargeable batteries या फिर आपके जो electrolytic cells हैं galvanized cells हैं इन सब में से अगर आप efficiency की बात करोगे तो fuel cells की efficiency जो है वो maximum होती है यह almost 50% efficient होते हैं ठीक है और बाके जो भी galvanized या electrolytic cells बगएर होते हैं उनकी efficiency 30% के आसपास होती है वो सबसे सटी कांसरेस में कौन सा होगा वो होगा option है कि इनकी दक्षता जो हो बहुत जादा होती है उच्छी होती है अगला सवाल देखिए which among the following is formed when an alcohol is dehydrated अब देखिए मैं आपको सीधा बता दू है शाइब आपको याद रहे ना रहे मैं आपको एग्जाम्पल लेके समझाते हूँ मान लीजिए आपके पास एक इल्कीन है और यह इस तरह से एक इल्कीन बनाई है मैंने सारी नहीं एक आल्कोहॉद है आपके पास एक सेके और यहां पास एक इल्कोहॉज़ है यह मान लीजिए है अब हम इसकी अमसारा hydrogen यूस करके इंके बैलंसी को कमपलीट कर देते हैं стрdव यहां पर दो hydrogen आपको प्लेंगे हम windowsill मिलेंगे का मतलब मैंने पहले ही बताया है निरजली करन यानि पानी को आपको निकाला है तो एलकोहॉल है पानी क्या होता है H2 यानि उसके अंदर आपके पास एक H molecule है और एक OH molecule है ठीक है तो मैंने आपको इस तरह से रिप्रेजन किया है इसको ताकि आपको देख जाए हम H और OH को किस तरह से रिमूव कर रहे हैं तो हमने एलकोहॉल से OH ग्रुप ले लिया और उसके साइड वाले कार्बन से हाइड्रोजन ले लिए अब देखिए ऐसा नहीं है कि आप इस वाले कार्बन से ले ले लिए और ब डबल बॉंड बन जाएगा और बाकी सब आजटेज है जिब डबल बॉंड बनने को हम क्या कहेंगे यानि एलकोहॉल से जब आप वाटर निकाल दोगे निरजली करण उसका कर दोगे तो वहां पे आपको एलकीन का फॉर्मेशन होगा यानि की ऑप्शन सी अगले सवाल की तरफ चलते हैं आपको भूशा गया है कि नेचे आपको जो स्टेटमेंट्स दिये हैं इन कथन में से कौन सा कथन जो है वो सकते नहीं है अम एके करके सारे कथन पढ़ लेते हैं पहला है कि जो लिक्वेट्स होते हैं जो तरल हैं उनके अंदर जो कण होते हैं उनके अंदर जो कण होते हैं उन नियमित रूप से व्यवस्तत यानि की व्यवस्तत जो कण है वो कम होते हैं और वो एक से दूसरे जगा भूमते रहत आराम से free तो यह एकदम सही बात है चीक है अगला option देखिए boiling involves breaking up of groups of molecules in liquid अब boiling के अंदर हमें क्या करना है आप पानी को उबालते हैं तो पानी किसमें convert हो जाता है या तो gas में convert हो जाता है या फिर temperature के बाद में अगर gas में convert होता है पर obviously आप उसके heat provide कर रहे हैं तो हमें liquid को अगर gas में convert करना है तो उसके जो molecules है उनके अंदर जो force है उसको आपको break करना पड़ेगा वही बात इसमें बोल रहे हैं कि हमें उन molecules को तोड़ना पड़ेगा आगे है कि boiling में क्या होता है boiling के अंदर जो oppositely charged ions होते ह आवेशित जो ions है यानी positive और negative ions को साथ में लाना है तो आप एक बात बताइए कि positive और negative ions को साथ में लाने का क्या मतलब है अलग-अलग जो charges होते हैं उसमें attraction बहुत जादा होता है तो इस तरह से तो हम force को बढ़ा रहे है लेकिन हमें क्या करना है force को तोड़ना है तो हमें जो opposite ions है उनको पास नहीं लाना है हमें उने दूर दूर लेकर के जाना है ठीक है इसलिए C option जो है वो गलत है और last option जो है thermal energy of particles overcomes cohesive that force होता है दो particles के बीच का force तो हम सारे तरह की force को तोड़ रहे हैं तो heating से क्या ओगा thermal energy है फिर जो हम तापी उठ जा दे रहे हैं उसके तिहां पर जो है वो के है गेवल option C जो आपको पूछा गया था आगे देखिए which among the following does not match with the term solubility solubility से कौन सा और जो है कथन है वो match नहीं करता है पहला structural units get separated from each other मान लीजे आपने एक ionic compound है उसको पानी में डाला है तो जितने भी structural उसके units है याने की जो के time है anine है सारे अलगा बोला गया है कि जो आयन और डाइपूल बॉंड है मान लेजे हमने एनने सेल को dissolve किया तो sodium जो है वो इस तरह से attach हो जाएगा water से OH- से attach हो जाएगा और hydrogen तो यह डाइपूल है इसके अंदर जो दो पार्टिकल्स है उसके अंदर दो तरह की charges है और साथ में एक ion और strong bond है यह गलत होगा ठीक है क्योंकि हम क्या कहते है कि ionic bond जो हो strong होता है तो गलत जो है वो यही है option B आगे देखिए अगला question जो है the gas artificial ripering में हम कौन सी gas को use करते हैं तो ethylene को use करते हैं या फिर acetylene यहां दोनों options देए हो है तो ethylene जो है वो natural hormone होता है जो plants में मिलता है plant growth regulator है तो हम किसको answer करेंगे option A जो कि क्या है ethylene आगे है कि जब sodium hydroxide जो है NaOH को है उसको आपको reaction करवाना है hydrochloric acid से तो आपको क्या करना यहां पर भी water remove करना होता है तो आपने एक जगस से OH ले लिया दूसरी जगस से H ले लिया बचेवे compounds को एक साथ लिख लीजिए NaCl जो आपका salt है वो बन गया है और यहां पर water निकल है और एक जो acid और base की जो reaction होती उस reaction को हम क्या कहते है उसे हम कहते है neutralization reaction ठीक है यहां किसका formation हुआ NaCl का sodium chloride का यही आप से सवाल में पूछा गया था कि किसका formation होगा ठीक है अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं आप से पूछा गया है कि zone refining जो है वो किसके purification के लिए यूज किया जाता है तो zone refining आपको जब भी मिले तो आपको semi conductors जो है usually उनके लिए use किया जाता है zone refining को और यहां पर क्या होता है molten state के अंदर हम थोड़ी देर के लिए maintain रगते हैं वासे हम impurities को remove करते रहते हैं तो आप बताए options में से कौन सा semiconductor है Germania में से semiconductor तो correct answer कौन सा होगा इसक अगला question देखिए अगला question आपको पूछा है कि एक mole molecule sulfuric acid का कितना mass होगा तो formula पता होना चाहिए आपको कभी भी इस तरह से mass calculate करना है तो H2SO4 आपके पास जो है वो molecule है hydrogen का mass बताएए कितना है one hydrogen के आपके कितने molecules हैं उसको आपको multiply करना पड़ेगा इससे आपके पास 2 hydrogen है hydrogen hydrogen का है यहां पर पूरा हो लिया फिर आपके पास आता है sulfur sulfur का atomic weight कितना होता है 32 sulfur आपके पास एक ही है तो 32 ठीक है इसी तरह oxygen का कितना होता है oxygen का होता है 16 16 into 4 आपके पास चार oxygen है तो आप इसको calculate करिए आपको मिलेगा 64 32 और 234 98 तो 98 जो है वो H2S4 का atomic weight है यानि इस तरह से आपको किसी का भी अगर दिया हो नाम दिया हो फॉर्मिला दिया हो तो आप उनका atomic master calculate कर सकते है तो correct answer इसका क्या होगा option A ठीक है अगर सवाल के तरफ बढ़ी है अगला सवाल है कि law of definite proportion जो है वो कहां पे लागू होता है या फि सबसे पहले तो यह कानून क्या है यह यह कहता है कि मान लीजे आपके पास water है अब यह पानी चाहिए आपने आपके घर में मटके से पानी लिया हो या फिर आपने किसी ट्यूब विल से पानी लिया हो या फिर कहीं भी आपने बरफ से या फिर हमाले में कहीं से भी अगर आ तो अगर आप इसका अनुपात बताएंगे तो क्या बताएंगे एक अनुपात आट तो इनका ये कहना है law of definite proportion का कि आप जो है पानी कहीं से भी लिया ये पानी मैंने के यानि इसी तरह से आप कोई भी chemical जो है उसको कहीं से भी extract करें किसी भी आपको reaction में मिल रहा हो उसमें जो दोनों आपके पास दो या तीन जितने भी compounds है उनका अनुपात जो हमेशा constant रहेगा हमेशा अनिश्चित रहेगा और इसका इस्तेमाल हम करते है stoichiometry में अब stoichiometry में क्य होता है यहां पे जो reactions है उनमें जो reactant है product है इन सब के हम study करते हैं तो question के according जो answer है वो कौन सा है वो है option A अगला सवाल देखिए कौन सा mass spectrometer ऐसा है जिसको आप जो isotopes है उनका जो solid state है उसको determine करने के लिए आप use करते है determine isotopes in solid state तो dampsters जो mass spectrometer है उसका इस्तेमाल किया जाता है इस कार्रे के लिए तो सही जवाब कौन सा होगा option C dampsters mass spectrometer अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि atomic mass जो है atomic mass unit है वो किसके equal होता है तो atomic mass unit equal होता है 1.661 into 10 raised to the power minus 27 तो आपको simple value पूछी गई है कि प्रमारू दरव्यमान इकाई जो है उसको किसके equivalent है किसके equal है तो correct answer कौन सा हो जाएगा option A अगले सवाल के तरफ बढ़िए ascorbic acid vitamin C के बारे में पूछा है कि किन में present होता है तो जितने भी खटे fruits हैं चाहे वो नींगू हो चाहे नारंगी हो इन सब में present होता है ascorbic acid तो correct answer इसका कौन सा होगा option D अगे चलिए atomic mass पूछा है आपको phosphorus का तो यह आपको सीधा पता होना शड़िए phosphorus का atomic mass कितना होता है 31 सही जवाब कौन सा होगा इसका option C अगला सवाल है कि रक्त में पाया जाने वाला एक macromolecule आपको बताना है तो macromolecule जो रक्त में मिलता है वो है hemoglobin hemoglobin जो है वो रक्त में पाया जाता है सही जवाब कौन सा होगा option C किराटन जो है किराटन अगर मान लिजा किसी सवाल में आपका काम पर जाए तो आपके जो बाल है जो नाखुन है उनमें किराटन प्रिजेंट होता है ठीक है अगला सवाल देखिए अगला है कि proteins जो है वो bodybuilders होते हैं हमारे शरीप ले यानि हमारे जो body है उसमें जो bodybuilding का क amino acid फिर दूसरा amino acid तीसरा इस तरह से जब भी repeat होते रहते होते रहते होते होते रहते तो उनकी वर्ज़र से बनता है protein यानि protein किसका बहूलक है amino acids का तो correct answer यहां क्या होगा कि protein के अंदर कौन होता है amino acids अगला पूशा है कि कौन सा thermoplastic है जो नेचे आपको options दिया हुआ है उनमें से तो thermoplastic के example हमने एक PVC पड़ा था poly बनाए chlorideic polyethylene पड़ा था और एक और पड़ा था जिससे coms वगएरा का formation होता है तो polyethylene जो है उससे किसका formation होता है जितने भी आप polythene की थेलिया देख रहे है है आसपास उन सबका formation polyethylene से होता है तो हम प्लास्टिक का सबसे अच्छा example कौन हो जाएगा polythene bags तो गरेक्ट आंसर क्या है option डी अगले question की तरफ चलिए which of the following is a natural fiber आपको पूशा है natural fiber का example तो सिल्क जो है वो एक natural fiber पॉलिस्टर, nylon, rayon यह सब synthetic है natural कौन है natural है सिल्क जो रेशम है वो एक प्राक्रतिक fiber का उदाहरण है अगला सवाल है आपको पूचा है कि animal charcoal कैसे बनाया जाता है तो पश्चू charcoal के बारे में पूचा है तो पश्चू charcoal जो हड़ियां है पश्चू जैसे जो मृत पश्चू ह जो मर चुके हैं उनकी हड़ियां जो है उनको हम जलाते हैं लेकिन उसको हम air की absence में जलाते हैं जो air है हमारे आसपास हवा जो है वो नहीं होने चाहिए ठीक है तो उस टाइम पे जो आपको charcoal मिलेगा जो burnt चीज आपको मिलेगी उससे हम क्या कहेंगे animal charcoal तो burning of bones in contact with air नहीं हम absence में करना है तो correct answer कौन सा होगा burning of bones in of animals out of contact with air यानि कि जो हवा के संपर्क में ना हूँ अगला सवाल देखिए complex grease fibers are formed by reacting to dissimilar complex to grease fibers उसका आप कैसा बनाते हैं हम क्या करते हैं दो अलग-अलग तरह के acids लेते हैं यानि मान लेजिए आपने एक acid लिया दूसरा acid लिया और उसके बाद में हम एक लेते हैं alkali एक base लेते हैं हम जो कैसा भी हो सकता है तो इन किया जब आ पान है acid है और single कौन है base है ठीक है तो correct answer इसमें कौन सा हो जाएगा दो acid है और एक alkali है correct answer is option B अगला आपको पूछा है कि gober gas जो है उसमें mainly आपको कौन मिलेगा गोबर गास में सबसे important constituent जो होता है वो होता है methane यानि की CH4 दो options देखिए सही option कौन सा होगा option C अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं अगला सवाल है कि जो base यूज कियाता है antacid के preparation में antacid tablets जो होती है आपको acidity वगरा को treat करने के लिए दी जाती है उसके अंदर जो base है जो alkali है जो क्षार है वो कौन सा use किया जाता है 12 is of an aqueous solution of 12 pH value से आप क्या समझते हैं 7 पे हम क्या कहते हैं neutral है 12 पे आप क्या कहोगे कि basic है यानि आपको यहां पे basic बताना है कि नीचर बिसे कौन सा है पहला है ammonium sulfate sodium chloride sodium hydroxide sodium hydroxide क्या है naoh तो क्या यह एक base है हाँ यह एक base है तो इसके pH कितने होगी obviously साथ से जादा होगी तो सही जवाब कौन सा होगा C अगर आप बाकी options देखते भी है sodium chloride जो है वो आपको मिलेगा sodium chloride neutral salt है hydrogen chloride acid चीक है अगले सवाल देखिए the gas used in fire extinguisher जो अग्मी शामक यंत्र है उनमें कौन सी gas use करी जाते हैं उनमें यूज करी जाने वाली gas होती है calcium dioxide यानी option A अगला है the element silicon is present in silicon किसमें present होता है silicon सबसे जादा मात्रा में present होता है हमारी sand के अंदर हमारी rate में और यह किस form में present होता है silicate की form में present होता है ठीक है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option B अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल है the compound dissolved in water to give a solution of pH lower than 7 यानी आपके पास कोई substance है उसको आपने पानी में घोला है पानी में घोलने के बाद में आपको कुछ ऐसा substance मिलेगा जिसका pH जो है वो साथ से कम होगा यानी कि यह क्या होगा यह acid होगा तो अब देखिए आपको examples क्या क्या दिये आपको ethanol दिया है sugar दिया है vinegar दिया है common salt नमक तो यह neutral होगा तो यह गलत है sugar चीनी है चीनी को भोलने से भी pH में कोई जाधा change नहीं होगा लेकिन vinegar जो है सरका सरका के अंदर क्या होता है सबसे जाधा मात्रा में होता है acetic acid यानि कि अगर आप इसे पाने में घोलोगे आपको जो pH मिलेगा वो साथ से कम मिलेगा साथ से कम यानि acid सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब इसका होगा option c अगला सवाल देखिए अगला है which of the following is more acidic than alcohols जो alcohol है alcohol में हमारा functional group क्या होता है OH यह functional group की बात है और घ्यानी chemistry की तो अगर आप बताओगे कि alcohol से जादा acid एक कौन है तो जो carboxylic acid का functional group क्या होता है COOH यह जो COOH functional group है यह हमारे alcohol functional group से जादा acid एक होता है जादा अमली होता है तो सही जवाब क्या है इसका option अगला सवाल है कि नीचे आप कुछ elements देए हुमें से कौन है जिसका fertilizers में यूज न chlorine को जो है वो हम यूज नहीं करेगी चलते हैं अगरे सवाल की तरफ तो gas that causes atmospheric pollution atmospheric pollution करने वाली gas आपको बताने है nitrogen pollution नहीं करती है neon inert gas है normally present atmosphere में sulfur dioxide जो है atmospheric pollution करेगी और आपके जो pollutants है प्रदूशकों के साथ react करेगी उसके लावा acid drain का भी एक important cause होता है सही जवाब कौन होगा इ एक form में तो तो वैसे ही pollutant नहीं होती है अगला आपको पूछा है कि chloromycetin जो है यह क्या है क्या है क्या एक anti-septic, anti-depressant, anti-bacterial है यानि कि जो bacteria है उनकी growth को यह नहीं होने देगी उनको मार देगी चिक है तो सही answer इसका कौन सा होगा option D, anti-bacterial अगला देखिए gun powder में आपको है कि gun powder किस-kis का mixture होता है तो gun powder जो है भी mixture होता है potassium nitrate का, sulfur का और charcoal का यह direct पूछी जाने वाले सवाल है काफी बार exams में repeat हो चुके हैं और बहुत बार mention कर दिया है कि जो named results, named compounds, named reactions इस सब आपको याद होने ही चाहिए क्योंकि देखिए इतने explain करने का ज्यादा पार्ट नहीं होता है तो gun powder किस-kis का example है potassium nitrate का, sulfur का और charcoal का तो सही जवाब इसका जाएगा option D, अगला सवाल देखते हैं तो substance mostly used as and food preservative, food preservative के form में यानि जो खाद या संरक्षक है उसके तरह use किया जाने वाला compound आपको बताना है तो benzoic acid जो है उसको हम इस्तिमाल करते हैं इस काम के रिए, सही जवाब होगा option C, और आज का आखरी सवाल देखिए, आखरी सवाल है आपको sulfur का charge पूछा है, तो sulfur का जो सबसे common charge होता है, वो होता है S minus 2, उसे ही जवाब आप कौन सा देंगे, option B, तो पहला question है, the smallest possible unit of a chemical compound is, यानि एक रसायन एक योगिक जो है, उसको आप उसकी सबसे छोटी संभव एकाई आपको बतानी है, तो देखिए, यही सवाल आपको थोड़े से difference के साथ में दो तरह से पूछा जाता है, पहला तो जो आपको यहाँ पे देया हुआ है, यानि अगर आपको smallest possible unit पूछे जा आपको बस यही ध्यान रखना है, कि आपको compound पूछा है, या element पूछा है, क्योंकि हम से compound पूछा गया है, तो answer हम क्या देंगे, molecule यानि की option C, चलिए दूसरे प्रश्न की तरफ, दूसरा प्रश्न है, amount of oxygen in combustion analysis is determined by the method of, अब देखिए यह जो combustion analysis की बात करी जारी है, यह अब हम कब करते हैं, मालीजे आपके पास एक कोई chemical है, कोई organic compound है, ठीक है, हमने माल लिया वो एक से है, आपको पदा नहीं है कि उसका chemical formula क्या है, उसका empirical formula क्या है, तो हम usually कौन सी process यूज़ करते हैं, हम उसका combustion करवा देते है यानि oxygen की presence में उसको burn करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर जो भी प्रिज़ेक्स का formation होता है, उनकी मदद से हम जो है, हमारा compound है, उसका empirical formula पता लगाते हैं, और अगर उसके अंदर oxygen में प्रिजेंट है, तो हम वो भी पता लगा सकते, वही आपसे पूछा गया है कि oxygen जो है उसको पता लगाने के लिए आप कौन से method का use करोगे, तो हम अंतर जो method है, difference उसे use करेंगे, यानि आपके right side में जो भी products है, उनके अंदर oxygen जो है, वो कितना है, उसको आप subtract करेंगे left वाले से, तो सही answer उसका क्या होगा, option जो कि क्या है, difference, अगला सवाल रेखी, the main active constituent of tea and coffee, जो चाई और coffee है, उसका प्रमुख घटक आपको बताना है, प्रमुख सक्रिय घटक, तो caffeine जो है, वो इनका प्रमुख सक्रिय घटक होता है, और जैसा कि कहा जाता है कि चाई और coffee आपको जब को भी नीन दाती है, तो कहा जाता है कि चाई काफी पीए, आप जब भी पढ़ होते हैं अगर आपको नेंद आ रही है तो आपको कहा जाता है कि आप चाय या कॉफी का सेवन करें ऐसा क्यों क्योंकि उन में कैफीन होता है जो आपको जगाई रखेगा उच समय जादा देर तक ठीक है अगला सवाल देखिए example of atom having single isotope आपको ऐसा example बताना है जो options दिये हुए है उन में से जिसका एक ही isotope है देखिए carbon, calcium, cadmium इनका जब हम देखते हैं अगर total number of isotopes हम देखते हैं तो इनके isotopes जो है वो काफी जादा होते हैं जैसे carbon की बात करे जाए तो carbon के 15 isotopes बताया जाते हैं, calcium के 27 बताया जाते हैं लेकिन जो gold है, gold का एक ही stable isotope होता है तो जो हमारा question है, question के according to सही option कौन सा है? option C, यानि कि इसका केवल एक ही isotope है अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है the main chemical constituent of the oil of cardamom which is responsible for flavor of this oil जो इलाइची का तेल होता है, उसमें एक ऐसा कौन सा रसाइनिक खटक है, जिसकी वज़े से उसका जो स्वाध है वो इस तरह का होता है तो सिनेल जो एक compound होता है, उसके अंदर आपको नाम याद रखना है, सिर्फ पहरा option जो आपको दिया हो है, सिनेल उसके वज़े से जो आपके इलाइची के तेल का जो अलग स्वाध होता है, उसकी वज़े होती है, ये रसा है तो आदे से आपको याद होगा वो कौन है, सिनेल अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, the acid that can be used as a hypnotic, hypnotic या फिर हम उन्हें कहते हैं, ऐसा कोई भी substance जो आपको नींद जो है, वो induce करवाएं, sleep induce करवाएं, तो barbituric acid जो है, barbituric acid को हम hypnotics की तरह use कर सकते हैं, ठीक है, ये जितने भी आपको questions मिल रहे हैं, antacids के hypnotics tranquilizer, सारे NCRT के examples ले हुए हैं, तो अगर आपको ये सब questions अब solve नहीं कर पा रहे हो, तो मेरा suggestion है कि आप 12th class के NCRT को जाकर जरूर पढ़ें, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, the reaction in which two compounds exchange their ions in form of, to form two new compounds, यानि आपको कहा गया है कि एक आपके पास chemical reaction है, एक प्रतीक्रिया है, जि इन्होंने अपको पुछ exchange किया है, और बाद में फिर से दो compounds बना दिया, तो देखिए, मैं आपको एक reaction का example देती हूँ, आप बताईए गए कौन सी reaction है, माल लीजे आपके पास एक ionic compound है A, B, और एक ionic compound है C and D, इन्होंने क्या किया, माल लेते हैं कि A katein है B and I, and again this is katein and I अब इन्होंने क्या क्या, इन्होंने अपने ions को exchange कर लिया, तो माल लीजे जो नए compounds बने हैं, वो है A and D का, और second जो बन गया है, वो है C और B का, ठीक है, तो यहां पे आप मुझे reaction दे करके बताईए क्या हूँ, ions का exchange हुआ है, और दोनों तरफ से equal exchange हुआ है, तो इस reaction को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते है, double displacement reaction, केवल displacement नहीं कहेंगे, double displacement कहेंगे, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option C, और यही आपको सवाल में पूछा गया था, अगला सवाल देखे, renicidity जो है, can be prevented by, renicidity आप कैसे prevent कर सकते हैं, renicidity क्या होता है, definition अगर आपको मालूम है, तो आप पाराम से question solve कर लेंगे, renicidity होता है, आपके पास कोई भी compound, जो है, उसका complete या incomplete oxidation, या तो उसका oxidation हो जाए, या फर उसका hydrolysis हो जाए, ठीक है, और ऐसा कब होगा, और usually जो माल लीज़े, आपके पास जो, एक कोई भी oil का example लेज़े, आपके पास कोई oil है, जिसका oxidation हो गया, तो यह hydrolysis हो लिया, और ऐसा होने से क्या होता है, उसका स्वार जो है, वो change हो जाएगा, ठीक है, और यह क्यों होता है oxidation या hydrolysis, या तो यह होता है light की वज़े से, ठीक है, या फिर यह होता है air की वज़े से, या फिर जो भी आपके bacterias present है environment में, उसके वज़े से, अब हम द option इंदम ठीक है, light की वज़े से, क्योंकि यह हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा fatty compound है, उसे light से दूर रखेंगे, उसे ऐसी जगा दूर रखेंगे, store करेंगे, जहां पर light ना पहुंच पाए, तो second option भी ठीक है, और तीसरा किसी भी खाने की चीज है, उसको हमें कि CB तरह के खराब होने से बचाने हैं, तो हम उसको क्या करते हैं, हम उसको refrigerator में add करते हैं, तो C जो है, वो भी सही है, तो तीनों options ठीक हैं, तो answer क्या होगा, answer होगा, option D. Next question देखते हैं, अगला question है, अगला question है, which among the following is an organic mineral, आपको बताना है कि जो options देए हुए है, उनमें से कौन सा जो है, एक organic mineral है, amber, hornblend, ignite, and alkin में से, इनमें से, एमबर जो है, वो एक organic mineral है, यानि कि वो carbon और hydrogen से मिलके बना है, तो option A, जो है, वो यहां पे सही answer, होगा, अगला सवाल है, chemically rust, ऐसा, आपको rust का chemical formula पूछा है, तो rust में क्या होता है, rust का chemical formula is Fe2O3.XH2, यह एक hydrated oxide है, iron का, और क्योंकि यहां पे आपको ferrous और ferric का भी difference पूछा गया है, तो आपको पता होना चाहिए, what is ferrous and what is ferric, तो Fe2O3, iron की तीन common oxidation states है, इनमें से, जो Fe3 है उसे हम कहते हैं, ferrous, और Fe2O3, यानि plus 2 oxidation state वाले को हम कहते हैं, ferric, इक छोड़ी सी error है, sorry कि, जो Fe3 है, that is ferric and Fe2, जो है, वो है ferrous, अब आप जब यह जो formula है, इस formula को जब आप देखोगी, तो आपको पता चलेगा, कि यहां iron की oxidation state plus 3 है, तो हम क्या कहेंगे, एकसेश्टियो मतलब कुछ molecules यहां water के भी attached होंगे, यानि एक hydrated oxide है, तो यह जो chemical formula है, वो represent करता है, एक hydrated ferric oxide को, यानि plus 3 oxidation state iron, next आपको एक formula दिया हुआ है, C3, H4, O3, और ही पूछा गया है, कि यह कौन से vitamin का empirical formula है, तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए, कि empirical formula क्या होता है, empirical formula जो है, माल लीजे, आपका, जैसे हम सुक्रो से discuss करते हैं, C12, H22, O11, ठीक है, अब यहां पे, क्योंकि यहां पे oxygen जो है, वो 11 है, तो हम इसको और simplify नहीं कर सकते हैं, for example, आप माल लीजे, आपके पास कोई chemical है, जिसका chemical formula है, C12, H22, O5, तो आप अगर इसको simplify करना शाह होगे, तो आप इसे कैसे कर सकते हैं, जैसे आपको सब में 2 दिख रहा है, तो आप इनको 2 से डिवाइड कर दीजे, तो हम इसे C6, H11, O6 कह सकते हैं, इसके आगे हम इसको simplify है, वो नहीं कर सकते हैं, तो C6, H11, O6 है, वो यह जो compound है, जो C12, H22, O11, जो एक molecular formula है, उसका empirical formula, यानि कि आपको simplified form में convert करना है, तो अगर आपको vitamin C, ascorbic acid का chemical formula present है, तो वो होता है C6, H8, O6, तो यानि कि अगर आपने इस empirical formula को 2 से multiply किया है, तो आपको मिलेगा molecular formula, vitamin C का, तो correct answer यहाँ पे कौन सा होगा, option A, अगला सवाल देखिए, substance which neutralizes a base, आपके पास एक base है, आपके पास एक base है, उसको आपको neutralize करना है, तो आपको दूसरा पदा चुई, तो वो कौन सा होगा, acid और base एक दूसरे को neutralize करते हैं, formation किसका होता है, salt का होता है, और इस reaction को हम क्या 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 कैसे हम कहता है, neutralization reaction, तो base के लिए हमें जरूरत होगी acid की, तो सही answer क्या है, option A, अगला देखिए, what is the number of synthetic elements in the periodic table, आपको periodic table के synthetic elements बताने हैं कि कितने हैं, तो देखिए, जो atomic number, अगर हम बात करें, कहां से कहां तक synthetic elements हैं, और उनके अलावा 2 और हैं, तो 95 से 118 की synthetic elements ह और हैं, जो सारे हमारे synthetic elements में आते हैं, अब synthetic तत्व कौन से हैं, यानि कि ये वो तत्व हैं, जो उस तरह से हमारे जो atmosphere में naturally present नहीं हैं, हमने उन्हें पहले वाले elements जो हैं, उनसे बनाया है, तो अगर आप इनका total करते हैं, तो आपको पता शुलेगा कि हमारे पास synthetic elements के संख बनाने हैं, तो उसके लिए सबसे suitable substance कौन सा होगा, तो polycarbonates जो है, वो सबसे suitable components होते हैं, इसलिए यहां सही जवाब कौन सा हो जाएगा, सही जवाब होगा, option D, अगरा सवाल देखी, acid reacts with metal carbonates to form, आपके पास कोई metal carbonate है, माल लेजे, हमने Na2CO3 ले लिया है, उसकी आपको reaction पानी है, acid के साथ, HCl के साथ, तो यहां पे कौन-कौन से substance बनेगे, सबसे पहले यहां पे salt बनेगा, जो कि क्या होगा, NaCl, यहां carbon dioxide gas जो है, वो release होगी, और उसके अलावा अगर आप यहां पे देखोगे, तो sodium हम utilize कर चुके है, carbon dioxide, chlorine भी हमने use कर लिया है, क्या और कुछ ब के साथ, react होता है, वहां पे एक salt का formation होता है, ठेक है, पहला NaCl हो गया, salt का formation, water का formation, और carbon dioxide, तो हम क्या कहे सकते हैं, कि सारे options जो है, all of these, सब का formation, जो है, इस reaction में होता है, अगले सवाल के तरफ पढ़ते हैं, अगला सवाल है, which among the following basic atoms are must in an alkaloid, यानि कि यहां पे आपको आटम जो है, वो एक alkaloid में जरूर present होगा, अब इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि alkaloid क्या होते हैं, उपक्षार क्या होते हैं, तो alkaloids होते हैं, ये nitrogenous organic substances होते हैं, nitrogenous माने कि ऐसे organic substances जिनमें nitrogen present हो, तो यहां पे nitrogen पका present होगी, तो यही आपसे पुछा है कि कौन-कौन सा इनमें से होगा, तो सही answer आपको क्या हो जाएगा, option नहीं, जो कि क्या है nitrogen, अगला सवाल देखिए, which of the following alloys is used in making of magnets, magnets को बनाने के लिए कौन सा आप alloy यूज करते हैं, हम यूज करते हैं, L-NICO, L-NICO के अंदर आपको खुद ही पता चल जाता है, एक आप aluminum यूज करते हैं आप यह alloy मतलब कि इस किसका है, aluminum का, nickel का और cobalt का, तो सही जवाब क्या होगा, इसका options, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, when a magnesium ribbon is burnt in air, माल लेजे आपके पास कोई ribbon है, magnesium का, यह magnesium का बना हुआ है, इसको आपने क्या किया है, burn किया है, air के अंदर, ठीक है, यह आप heat प्रव formation होगा, राख का formation होगा, अब यहाँ पर क्या होता है, क्योंकि आप इसको air provide करवा रहे हो, air के अंदर oxygen भी है, बाकी तरह की gases भी है, तो यहाँ पर आपको एक oxide मिलेगा, magnesium का, और magnesium का जो oxide है, उसी की आपको राख मिलती है, और वो किस color की होती है, वो सफेद color की होती है, व chloroquine, तो सही जवाब है, हाँ पर कौन सा होगा, option B, जो कि इसका सही आंसर भी है, chloroquine, आगे पूछा है, आपको saliva का nature क्या होता है, saliva का nature, large क्यों प्रकती आपको पूछे के लिए कि क्या वो acidic है, basic है या neutral है, तो saliva की अगर हम बात करें, तो saliva जो है, वो slightly acidic होता है, यानि strong acid नह 5.75 से लेकर के 7.05 तक होती है, यानि जो neutral है, उसके आसपास तक पहुन सकती है, उससे थोड़ी कम तक रहेगी, average अगर हम देखें तो कैसी होगी है, ऐसे देखोगी, तो यहाँ पर जवाब जो होगा, वो कौन सा होगा, option 2, अगला सवाल देखें, अगला सवाल है, oil of mirbane, oil of mirbane किसका common name, तो जो nitrobenzene है, उसके अगर आप users देखोगे, तो उसको पहले perfumes में भी use किया जाता था, उसको shoe polishes में भी use किया जाता था, paints में भी और उस तरह के बहुत सारे users थे nitrobenzene के, इसलिए nitrobenzene को हम oil of mirbane भी कहते हैं, तो सही जवाब है nitrobenzene, nitrobenzene की structure अगर drink के उपर, NO2 जो है, वो functional root होगा, नाइट्रो functional root, अगला सवाल लेकिए, अगला सवाल है कि gypsum जो है, उसको हम cement में क्यों add करते हैं, gypsum को हम cement में add करते हैं, ताकि उसका जो settling time है, settling time कौन सा होता है, वो time जितनी देर में cement हो है, वो अपना strong जो nature है, या फिर अपना जो कथ four nature है, वो occupy कर लेती है, तो settling of cement अगर हम देरी से होने देना चाहते हैं, तो हम use करेंगे gypsum को, settling of cement को slow करने के लिए, तो सही जब आप कौन से होगा, इसका option होगी, आगे है, which of the following is not a chemical change, यानि कि कौन सा जो आपको नेशे दिया हुआ, वो रसायनिक परिवर्तन नहीं है, त oxidation एक रसायनिक परिवर्तन है, oxidation state यहाँ change जाती है, reduction में भी change जाता है, sublimation अगर आप देखोगी, तो sublimation के अंदर क्या होता है, सिर्फ state conversion होता है, तो sublimation जो है, वो physical change का एक example है, यानि कि एक chemical change नहीं है, तो answer में क्या होगा, option C, decomposition up-gutton क्या होता है, आपने कोई एक substance लिय अगले सवाल की तरफ चलते है, an acceptor of a pair of electron is termless, तो हमने दो चीजे जो है, दो definitions बहुत commonly पड़ी भी होती है, जो कि है, एक electrophile और neutrophile की, तो एक electrophile और neutrophile की अगर आप बात करें, तो दोनों में क्या difference है, तो electrophile जो है, वो electrons को attract करता है, यानि उससे electron के pair की जरूरत होती है वो acceptor होता है, और जो nucleophile है, वो donor होता है, electron के pair का, तो सही जवाब यहाँ पे कौन सा होगा, electrophile आगे है कि refrigerators जो है, उनमें liquid कौन सा use कर सकते हैं हम refrigerant के लिए, usually जो domestically भी हम use करते हैं as a refrigerant, वो हम use करते हैं liquid ammonia को, क्योंकि उसके अलग-अलग properties हैं उनके बहाफ पे, तो सही जवाब कि कौन सा होगा है, यहाँ पे, option B आगे देखिए, which of the following is a halogen, आपको बताना है कि कौन सा halogen है, तो halogen आपने कौन-कौन से होते हैं, fluorine, chlorine, bromine, iodine, अब यहाँ तक तो हमें बता होता है, लेकिन यहाँ पे आपको इंपसे कोई भी option नहीं दिया हुआ है, तो astatine जो है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, इनके आगे की जो elements है, उन इसी से लिए आगया है, आगे आपको पूछा है कि amalgam जो है, is term used for an alloy of, किसका ऐसा alloy हम बनाते हैं, जिसके लिए हम amalgam term use करते हैं, तो mercury का अगर alloy बनाया जाता है, तो उसके लिए हम use करते हैं term amalgam, अगला सवाल देखिए, the group reagent for the test of alcohols is, मान लेजे जो alcohol functional group है, कोई आपके आपको चेक करना है, यानि कि इस तरह के test होते हैं, क्योंकि आपको अनून compounds दे दिये जाते हैं, फिर आपको चेक करना है कि इनमें से कौन alcohol, अलिहाइट, ketone, तो सब के group reagents होते हैं, और alcohol का group reagent है, सरिक ammonium nitrate, सरिक ammonium nitrate को हम use करेंगे, और सही जवाब क्या होगा, option A, आपक lukas reagent, जो है, उसको भी हम alcohol, जो है, उसके लिए use करते है, alcohol functional group के लिए, और lukas reagent क्या होता है, concentrated HCl, ये आपको अलगते question पूछा जा सकता है, that what is lukas reagent, and ZNCl2, ये होता है lukas reagent, जिसे भी हम use करते है, alcohol के लिए, अगला देखे, which of the following is generally present in tonic, tonics क्या होते हैं, मतलब ये ऐ ऐसा feeling आती है, कि आप एकदम से ठीक है, आपका body का energy level भी सही, या फिर आपको किसी भी तरह की कोई problem नहीं है, और जो tonics होते हैं, उनके अंदर generally, ethanol की थोड़ी बहुत amounts जो है, वो present होती है, अगला सवाल पूछ, अगला सवाल देखे, कि आपको यहां पे H2O और D2O, इनका boiling point और melting point है, उनको compare करवाया हुआ है, तो देखे boiling point और melting point दोनों ही heavy water उसके जादा है, अब आप पूछने के क्यों जादा है, अब पहले बात करते हैं boiling point की, boiling point D2O का जादा है, क्योंकि hydrogen point तो देखे, दोनों के अंदर ही present है, अब बात है कि किसके अंदर strong hydrogen bonding है, तो D2O जो क्यों जादा है, क्योंकि एक तरह के force होते हैं हमारे पार जब हम study करते हैं, जो कि होते हैं London forces, या फिर iron dipole forces, वो जादा होते हैं D2O के अंदर, इसलिए melting point भी जादा किसका है, heavy water का, अब आप options को match करिए, both melting point and boiling point of heavy water are lower, lower नहीं है, heavy water के दोनों चीज़ें higher है, तो पहला option ज आपको पूछा है कि trans-uranic elements का atomic number क्या होगा, तो 92 से जादा, जो भी elements है, वो सारे trans-uranic है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, सही जवाब होगा, option भी, सीधे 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 सवाल है, आपको periodic table जो है, उस पर हुरी पकड़ होनी चाहिए, अगर आपको chemistry आनी चाहिए, और इसके Who among the fallen is known as the manufacturer first cyclotron, cyclotron में हम क्या करते है, जो charged particles है, उनका acceleration करवाते हैं, तो सबसे पहले किसने discover किया था cyclotron को, तो जो Lawrence है, Ernst Lawrence, इन्होंने सबसे पहले cyclotron की discovery करी थी, तो सही जवाब इसका कौन सा होगा, सही जवाब होगा, option K, अगला सवाल देखिए, आपको पूछा गय जो है, उसमें exist करता, यानि कि चार फॉस्फरस जो है, वो एक साथ added होते हैं, अगर आपको भी बाइट फॉस्फरस, रेड फॉस्फरस, इन सब की structures पढ़ोगे, तो आप इस तरह से मिलेगा, आपको उनकी structures जो है, इस तरह से इन में bonding होती है, और ये इस तरह से आपस में इस तरह से स्ट्रक्चर ऑफ पीफो मॉलेक्यूल, तो करेक्ट टांसर इसका क्या होगा, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, कि कौन से जो options है, वो करेक्ली मैश्ट नहीं है, पहला है, ब्रास, ब्रास कॉपर और जिंक का ऐलोई है, ठीक बात है, काफी बार डिसकस कर चुके हैं, नया जो यहाँ पर आपको मिलेगा, वो है, B, C, D, Duralumin, Duralumin, जो है, Alumin आपको दिख रहा है, तो Aluminium उसमें प्रेजंट है, और उसके साथ साथ कॉपर प्रेजंट है, ये भी एकदम ठीक है, कॉंस्टन में आपको कॉपर और निकल मिलेगा, ये भी एकदम ठीक इसमें अगर आप बात करोगे, गोल्ड, सिल्वर आपको ऑप्शन दिया हुआ है, तो आपको पता होना शाहिए कि वाइट गोल्ड में आपके पास कॉन-कॉन से किम्पाउंट प्रेजंट होते हैं, तो वाइट गोल्ड में हमारे पास होता है, निकल होता है, मैंगनीज हो Atomic number है इसका 1 और इसका mass है 2 तो protons का number इसमें कितना हो जाएगा 1 और neutrons का number हम calculate करेंगे 2-1 is equal to 1 यानि इसमें एक ही proton है और एक ही neutron है तो सही जवाब इसका कौन होगा? Option A Next आपको मुझा है कि pearl जो है उसको बनाने के लिए किसको इस्तिमाल किया जाथा है? पर्ल जो है calcium carbonate ही होता है तो सही जवाब इसका क्या है? Option B Calcium carbonate के इस्तिमाल से हम pearl का formation करेंगे आगे पूछा है कि आपको नीचे जो दीवें में से कौन सा option correct है तो correct आपको anode और cathode पे होने वाली reactions पूछी है तो देखिए anode के उपर reduction reaction होगी और cathode पे oxidation reaction होगी तो electrochemical cell में आपको क्या मिलेगा? anode के उपर होता है oxidation और cathode के उपर होता है reduction जो हमने पहले भी किसी question में इसकी बात करी है लेकिन अगर आपको simply पूछा जाए कि यहाँ पे क्या होगा तो anode पे आपको reduction reactions देखने को मिलेगी और oxidation कहा होगा? cathode पी जानी option A जो है वो आपका फीड अगरा सवाल लेखिये which among the following was the first artificially produced element पहला artificially produced element या फिर synthetic element जो है वो है technetium मैंने आपको 95 to 118 बताये थे उनके लावा दो और synthetic elements बताये थे उनमें एक technetium भी है और दूसरा जो element था वो था promethium और उनमें से technetium जो है से पहले discover किया गया था अगला देखिए LSD आपने नाम सुना होगा एक drug है जिसका बहुत जादा misuse भी किया जाता है lysergic acid, diethyl amide इसका आप किस तरह से use कर सकते हैं उसे आप hallucinogen की तरह use कर सकते हैं और hallucinogen क्यों होता है है हमारी LSD अगला सवाल देखिए कुबाल का oxide है is used to impart which color to the glass जो glass है उसको किस तरह के color impart करने के लिए आप कुबाल्ट oxide यूज़ करोगी तो अगर आप शाहते हूँ कि जो आपके पास कांश है वो नीले रंग का हूँ तो हम उसके लिए कौन यूज़ करेंगे कुबाल्ट oxide यानि की blue तो सही जवाब इसका कौन होगा option B अगला सवाल देखिए which among the following does not come under the carbon group of the periodic table तो carbon group आपके elements पता होना चाहिए तो carbon के लिए हमारे time पे इन सब के लिए mnemonics हुआ करते थे हमने mnemonics से याद करी थे periodic table क्योंकि group wise आपको इस तरह के elements पूछ लिए जाते हैं तो हमारा mnemonics था कहे शिव जी यानि की copper silicon germanium और sunay parvati which is thin and lead तो यह सारे elements हो गए आपके carbon जो series है उसके अब आप देख लीजिए यहाँ पे कौन सा element है जो carbon का है does not come कौन सा नहीं है तो silicon silicon second element है ठीक है germanium तीसरा element है यह भी ठीक है tin है हमारा sn और last में हमारा आता है lead और यहाँ पे हमें कौन सा बता है selenium selenium यहाँ का element जो है वो नहीं है किसे ही जवाब इसका कौन से हो जाएगा option D ठीक है अगला सवाल लेखे silver containing lead as an impurities remove यानि कि जतने भी noble metals है हमारे silver gold इन सबके impurities जो हमें remove करनी होती है तो हम एक process use करते हमें कहते हैं cupulation cupulation के अंदर क्या होता है high temperature का इस्तेमाल किया जाता है और correct answer यहाँ पे क्या होगा option D cupulation अगला सवाल है process of very slow regulated cooling is known as यानि आपको बहुत ही ध्यान से और एकदम regulated तरीके से cooling करनी है यानि कोई चीज है जो high temperature पर उसको आपको low temperature पर लाना है तो ऐसी process मैंने आपको glass में बताई थी कि glass के अंदर पहले उसकी heating करी जाती है उसके बाद में उसमें कुछ properties add होती है पर उससे पहले आपको annealing करनी होती है उसको slow maintained cooling which is known as annealing तो इसका सही जवाब क्या होगा option A धातू पर पानी चड़ाना कहते है इसे अगला है poly metallic nodules poly metallic nodules जो आपने अगर कभी सुना हो तो उसका दूसरा नाम ही है manganese granules ठीक है तो यह manganese granules होते हैं और यह usually आपको कहां मिलेंगे जो बड़े-बड़े समुद्र है समुद्र के जो तट नीचे जो तल है आपको जो सी बेस हैं वहाँ पर मिलेंगे आपको और इसका सही आंसर क्या होगा manganese which is MN और magnesium नहीं है आपको यह याद रखना है कौन है इस cancer manganese अग्रे सवाल की तरफ चलिए आपको पूछा है कि liquor poisoning जो है वो किसकी वज़े से होती है liquor शराब का दूसरा नाम है तो यह होती है अब आपको पूछा है कि crown ethers क्या होते हैं देखिए crown ethers होते हैं cyclic ethers होते हैं यानि कि आपको बड़ी-बड़ी cycles मिलेंगे और उनके अदर आपको बीच-बीच में आपको ether function मिलेगा तो cyclic ethers को हम crown ethers कहते हैं correct answer is option A next question is which among the following can be used as a preservative in tomato juice tomato juice हो कोई भी आपको किशन के पास किसी भी तरह का source of benzoic acid को हम use कर दें या तो आपको ऐसा एक form में use कर सकते हैं उसका salt use कर सकते हैं यहां आपको salt दिया हुआ है तो sodium benzoid जो है उसको हम इस्तेमाल करेंगे किसके लिए tomato juice में preservative के लिए अगला सवाल देखिए at room temperature formaldehyde is formaldehyde क्या है carboxylic acid का पहला member sorry formaldehyde is aldehyde which is HCHO aldehyde जो group है उसका पहला member है formaldehyde और room temperature पे formaldehyde जो होती है वो एक gas होती है ठीक है अगला आपको पूछाए tolerance reagent tolerance reagent हम use करते हैं जो aldehyde or ketone function group है इन्हें differentiate करने के लिए इसका लग-अलग reactions होती है tolerance reagent के साथ में और ammonical silver nitrate solution है यानि कि silver nitrate के solution में ammoniated अगर वो हो तो उसे हम कहते हैं क्या tolerance reagent option c जो है वो इसका सही जवाब होगा आखरी सवाल की तरफ चलते है आखरी सवाल है which among the following minerals is known as horn silver horn silver के जो mineral sorry silver के जो minerals है उनमें से एक का नाम है horn silver आपको पूछा है कि किसे हम horn silver के नाम से जानते हैं तो silver chloride जो है agcl उसका दूसरा नाम क्या होता है horn silver तो यह होड़ी process के बारे में kimberley process is related to which among the following आपको पूछा गया है कि आपको जो options देए हुए हैं उनमें से kimberley process किस से related है तो kimberley process मैं आपको बता दू it is related with diamonds तो diamond है आपके हीरे जो है उनसे related होता है यह process चलिए अपने दूसरे सवाल के तरफ दूसरा सवाल है the colors in the fine cut diamond are because of which among the following आपको पूछा गया है कि जो diamond है हीरा है वो जो है अलग-अलग तरह के color जो है वो देता है आपको अब आपको पूछा गया है कि उसकी वजह क्या होती है अब देखिए diamond जो है उसके अंदर कुछ impurities present होती है कुछ अशुधता present होती है उसके अलावा कुछ lettuce defects होते हैं उसके अंदर क्या कहते हैं उनको हम lettuce defects यह दो चीज़ें जो है वो main reasons होते हैं और इनके अलावा अगर आप बात करो तो जो भी light diamond के उपर गिर रहे है हीरे के उपर गिर रहे है उसका total internal reflection जो है वो बार बार होता रहता है उसकी वजह से आती है उसमें चमक लेकिन color पूछा गया है यहां तो color में आपको total internal reflection जो है वो answer में नहीं देना है color के लिए आप क option c जाशियम को केलियम कहा जाता है और mercury को हाइड्रा अध्राजियम भी कहा जाता है लेकिन last job को दिया गया है arsenic arsenic और stebium जो है वो एक correct match नहीं है क्योंकि anti-vani को हम stebium के नाम से जानते हैं और अगर आप ऐसे नहीं देखो इनको तो हम sodium को s की फॉर्म में रिप्रेजन नहीं करते हैं na की फॉर्म में रिप्रेजन करते हैं तो वो na नाम जो है वो हमने कहां से लिया है उसका actual origin जो है वो natrium से हुआ ऐसे तिरह potassium का k mercury का hg ठीक है तो यह सारे आप समझ जाएंगे कि अगरे जो names है वो कहां से आए है तो यहां पर जो wrong matching है वो कौन से है वो है option D जो की है arsenic के बारे में ठीक है यहां करक्त क्या होना चाहिए था यहां होना चाहिए था antimony अगला सवाल देखिए which among the following is the most important characteristics of noble metals जो उत्कृष्ट धातू है आपकी उसकी सबसे महत्वपून विशेष्टा क्या है तो देखिए आपको जब ऐसा पूछा जाता है तो usually क्या होता है यह जो named चीजे होती है इनका नाम जो है वो इनके कोई specific feature पर आता है अब noble gases के बारे में आप सबसे important चीज जो है वो क्या बताएंगे कि noble metals जो है या noble gases जो है क्योंकि reactions जो है वो बहुत कम करवाती है reactions जितनी भी है chemical reactions उनमें participate नहीं करती यानि हम क्या कहेंगे कि यह जो noble compounds है यह reactive नहीं होते है noble metals के यहाँ बात करी जा रही है तो noble metals कौन कौन से आप मुझे जल्दी से बता दे वो है gold, silver, platinum वगेरा ठीक है तो यह कैसे होते है they are non-reactive गैर प्रतिक्रियषnder प्रकृतिकर होते हैं अगला सवाल देखिए अगला सवाल है ऐसे टराइट किसका ओर है तो अगर आपको कैसे टराइट का formula पता है तो आप answer खीक से देटे़ें कैसे टराइट होता है smo2 यह होता है tin का oxide तो यह किसका ओर होगा यह auraitin का तो सही जबाप इसमें क्या है option B, ठीक है, अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं, which among the following is not a use of graphite, graphite जो है उसका जो आपको दिया हुआ है, वो कौन सा use नहीं है, या कौन से चीज उसके बारे में गलत बताई गई है, तो पहला देखिए कि graphite जो है, उसको हम electrodes बनाने के काम में लेते हैं, तो ये लिब्रिकेंट की यूज करते हैं, लिब्रिकेंट की तरह क्यों यूज करते हैं, क्योंकि वो smooth होता है, उसके जो layers होती है, वो slippery होती है, इसलिए वो आसानी से इक लिब्रिकेंट का काम तो है, वो पूरा करेगा, अगला देखिए कि इसको crubicles के manufacturing में यूज किया जाता है, तो ये बात भी एकदम ठीक है, लेकिन glass cutting जो है, उसके लिए हम graphite को use नहीं करते हैं, क्योंकि वो इतना smooth है, उससे glass की cutting नहीं हो सकती, वो slippy हो जाएगा, ठीक है, तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा, सही जवाब होगा, option D, चलते हैं अब अगले सवाल की तरफ, अगला स जवाब होगा, option D, कि ये क्या है, allotrops है, अगला सवाल देखिए, bucky balls के बारे में पूछा है, that bucky balls are basically the allotrops, bucky balls किसके allotrops है, तो आपने जो अभी अभी बताया था, graphite बताया था, carbon बताया, sorry, graphite diamond बताया था, जिनको carbon के allotrops होता है, उसमें तीसरा allotrop कौन होता है, third allotrop is bucky balls, इनको हम, जिनमें बहुत सारे carbon के atoms होते है, जिनकी structure जो होते है, वो एक football के जैसे होते है, इसलिए हम इनको balls कहते है, balls इनके end में लगाया गया है, तो सही जवाब इसमें क्या होगा, कि ये जो carbon है, उसके allotrops है, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, जो galena है, और lethar है, ये किसके ores है, तो अगर आपको लिथार नहीं भी मालूम है एक बार के लिए, तो galena जो हम सब को मालूम होता है, galena किसका ores है, galena lead का ores है, बीबी ए, sulfide ores है, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option D, अगला सवाल देखिए, which of the following radiations carry maximum energy, यानि कि आपको जो हमारा light का spectrum ह है, उसकी अलग-अलग जो radiations है मुदी हुई है, आपको क्या करना है, आपको बताना है कि इन में से उच्चितम या अधिकतम उर्जा वाली जो radiation है, वो कौन सी है, तो देखिए, एक specific sequence है, ultraviolet, sorry, जो radiations है उनका, किसके according, उनकी wavelength के according, तो वो आप ध्यान रखिए, वो मैं य infrared radiation आती है, उसके बाद visible आती है, उसके बाद में ultraviolet आती है, उसके बाद में x-rays आती है, और finally आती है हमारी gamma rays, तो यह जो मैंने sequence लिखा है, इसमें आप उपर से नीचे की तरफ जब जाएंगे, तो आपको क्या दिखेगा, कि energy जो है वो बढ़ रही है उपर से नीचे जा तो सही जवाब कौन सा होगा, सही जवाब हो जाएगा, option C, that is gamma rays, अगला सवाल देखी, अगला सवाल है 861, adsorption जो process है, absorption जो है, is commonly used in which of the following process, आपको नीचे जो process दी हुई है, उनमें से कौन सी ऐसी process है, जिनके अंदर आप adsorption का use करोगे, adsorption क्या होता है, जैसे कोई surface है, molecules की attach होने की जो process है, उसे हम कहते है, adsorption, यानि ये एक सतर ही प्रक्रिया है, अंदर की तरफ उसमें कोई भी process नहीं होता है, अब chromatography क्या है, chromatography एक ऐसा process है, जिसमें आप अलग-अलग substances को separate करते हो, जिसमें substances उनके color के according कभी कभी separate हो जाते हैं, यैसे chromatographic paper है उसके उपर तो chromatography के अंदर हम adsorption जो है, उसको इस्तेमाल करते हैं, तो सही जवाब क्या होगा, इसका option D, अगला सवाल देखे, which among the following sentences is true, आपको नीचे जो sentences दिये हुए हैं, वो पढ़ने हैं और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा sentence true है, तो देखे नीचे आपको जो भी options दिये कान कान सी दो चीज़े हैं वो, पहली है Amorphous और दूसरी है Urea, तो देखे सबसे पहले हम इनके formula की बात कर लेते हैं, Amorphous के क्या है, दोनों ही क्या है, fertilizers है, उर्वरक है, तो अब आप बताईए कि Amorphous क्या है, Amorphous का formula अगर आपको नहीं पता है, तो high nitrogen और potassium phosphorus content होता है इसके जो formula है वो है NH4, H2, PO4, यह आपका formula है किसका Amorphous का और Urea का formula है, हम आपको पहले पढ़ा चुके हैं, क्या है वो, NH2, CO, NH2, तो आप देखें, अब इन दोनों compounds के बारे में आपको कुछ options दिये हुएं, तो हम एके करके options पढ़ लेते हैं, पहला option है, Amorphous is an organic fertilizer, while Urea is an organic, यान carbon और oxygen जो है, वो कौन से compound में present है, तो यूरिया जो है, उसके अंदर मुझे carbon और hydrogen दोनों दिख रहे हैं, तो यूरिया को हम क्या कहेंगे, यूरिया को हम कहेंगे, organic fertilizer, organic उरवरत कहेंगे, carbonic, और जो दूसरा है, Amorphous, उसको हम क्या कहेंगे, inorganic, तो बताएगे क्या option ठीक है Amorphous जो है, वो organic fertilizer नहीं है, तो पहला option जो है, वो गलत है, second देखिए, Amorphous inorganic है और यूरिया organic, तो second जो statement है, वो एकदम ठीक है, तो अगर आपको formula पता है, तो आप आराम से question जो है, वो solve कर सकते हैं, चलिए अगले question की तरफ, अगला question है, फ्रोत और foams के बारे में, कि फ्र तो बाहर आपको bubbles जो है, बाहर आपको एक layer दिखती है water की, और उसके अंदर आपको gas मिल दी है, यह आपको कैसे पता चला, क्योंकि छाग जो है, वो हम सबने फोडे होंगे कभी न कभी, तो जैसे ही आप air blow करते हो, किसी भी छाग के particle के उपर, तो वो बिखर जाते हैं, मत मतलब जितने भी उसमें bubbles है, वो तोट जाते हैं, इसका मतलब क्या है, कि वहाँ पर gas जो है, वो suspended है, और gas किसके अंदर suspended है, solid में suspended है या liquid में, that is the question, तो यहाँ पर gas suspended किसमें है, आपकी liquid में suspended है, तो सही जवाब आप कौन सा बताएंगे, option C, जो है, वो सही जवाब होगा, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, as per evogadros hypothesis, evogadros जो है, उन्होंने एक hypothesis दी थे, एक परिकल बना दी थी, आपको उसके कुछ statements दिये हुएं, और वो incomplete है, आपको उसे पूरा करना है, अब उन्होंने क्या कहा है, कि अगर आप equal volume की अलग-अलग gases लेते हैं, मान लीज ये दोनों भी same है, तो आपको बताने है कि इनके अंदर equal number किस चीज़ के होगे, तो जो हमारे evogadros है, evogadros जो ये कहते हैं, कि अगर आपके पास अलग-अलग gases जो है, उनका volume अगर आपके पास equal है, और temperature और pressure भी same है, तो उनके जो molecules होगे, वो भी क्या होगे, equal होगे, तो आप भी question जो है, वाराम से सही करेंगे, तो सही जबाप कौन सा होगा, इसका option B, that is molecules, number of molecules will be same, अगला question देखिए, आपको rayon के बारे में पूछा है, कि rayon किस चीज़ का example है, तो rayon जो है, एक semi-synthetic fiber का example है, ये बनाया जाता है, जो natural fiber है, उनमें कुछ modification करके, यानि ये से modified नहीं है, नाचरल का भी कुछ पाट है, इसलिए हम इसको बीच में रखेंगे, और उसे हम क्या कहेंगे, semi-synthetic, that is option C is the correct answer, Alloys के बारे में आपको पूछा है, कि Alloys किस-किस का solution होते हैं, क्या उसमें दोनों solid होते हैं, solid, liquid, gas, तो देखिए, Alloys के नाम पे सबसे common example आपको मैं बता देती हूं, जैसे El Niko है, El Niko के अंदर आपने क्या देखा, हमारे पास mixture है, aluminum का है, nickel हमारे पास है, और cobalt हमारे पास ह तो हमने 3 elements जो है, उनको mix किया है, और यह क्या हुआ, solid का solid में mixture, यानि 3 भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं आपकी पास, उनका number fix नहीं है, बर जो चीज है उनकी state के बारे में, तो solid और solid का जो mixture होगा हमारे पास, उस solution को हम क्या कहेंगे, उसे हम कहेंगे alloy, जो सही जवाब यहाँ पर क्या है, option A, अगला सवाल देखिए, the container employed in the process of electrolysis is called, यानि कि जिस container के अंदर आप electrolysis perform करवा रहे हैं, उसे आप क्या कहेंगे, उसे हम कहते हैं, voltameter, यानि कि उसका हम use voltmeter की तरह, voltage नापने के लिए भी कर सकते हैं, और emeter, यानि कि current नापने के लिए भी कि जा सकता है, तो सही जवाब इसका क्या हो गया, सही जवाब है, option C, अगला सवाल देखिए, in the process of electrolysis, oxidation occurs, electrolysis या फिर electrochemical जो cell है, जिनकी बात हमने कल भी करी थी, उसमें पूछा है आपको की oxidation कहां पे होता है, तो यहां पे oxidation होगा, anod की उपर, तो same, कल जो explanation दिया है, वही question है कल आपको जो मैंने electrochemical silk से अलग से जो बताया था, वहीं यहां पूछा गया है, तो correct answer आप बताईए, कौन सा होगा, option B, next question देखिए, a molecule is a smallest part of matter, ठीक है, यानि कि एक matter है, matter का सबसे छोटा पार्ट क्या होता है, molecule होता है, which possesses all properties of original matter, यानि आपके पास जो original matter, जैसे आपके इसमाली जै चीनी हैं बहुत सारी, तो चीनी का जो सबसे छोटा दाना होगा, उसके अंदर जो property होगी, वो ही सारी चीनी के particles में होगी, वहीं आपको कहा गया है, कि जो molecule है, उसमें सारा जो matter है, अनू जो है, उसके अंदर मूल पडाट के सारे गुन होगे, तो आपको बता कि जो अनू है, उसके उपर कोई चार्ज होता है, क्या यह अगर नहीं होता है, तो अनू जो है, वो neutral होता है, उसके उपर कोई भी चार्ज है, वो नहीं होता है, और सही जवाब इसका क्या होगा, option D, अगला सवाल है, the iron container or vessel is galvanized by, तो galvanization process, अगर आप iron के respect में बात कर रह होगा, option B, next question देखिए, which among the following, is an ionic solid, आपको बताना है कि कौन सा ionic है, diamond के ionic है, नहीं, diamond carbon का एक lot drop है, three dimensional solid है, इसके अंदर ionic bond नहीं होता है, यहां पर होता है, coval bonding hybridization SP3, okay, dry ice क्या होता है, dry ice is carbon dioxide, carbon dioxide ionic नहीं है, table salt, table salt, या फिर साधा नमक जो है, आपका NACL होता है, NACL ionic salt है, एक, और एक solid भी है, सही जवाब इसका क्या होगा, option C, अगला सवाल देखिए, which of the following, has the maximum calorific value, calorific value क्या होती है, आपको पास जिस भी substance की बात हो रही है, अगर मान लीचे, आप उसको जलाते हैं, उसको जलाने पे कितनी amount, energy की, या heat की कितनी amount, वो liberate होगी, जो उसके अ calorific value, और यहां जो options दिये हैं, वैसे हम कहते है, naturally की natural gas की calorific value high होती है, लेकिन जो hydrogen gas है, उसके calorific value nitrogen gas से भी जादा होती है, सही जवाब इसका कौन सा होगा, सही जवाब होगा, option A, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अदर anti-knocking properties of any fuel exhibit, जो anti-knocking properties है, किसी भी आपकी पास जो fuel है कोई भी इंधन आपकी पास जो है, उसमें क्या मिलेगा, आपको octane number जो है, वो भी importance रखता है, यह दोनों चीज़े हमेशे जो है साथ साथ ही आती है, और आप क्या कहेंगे, सही जवाब होगा, आपका octane number, अगला सवाल देखिए, which among the following acids is abundant in grapes, bananas and tamarind, जो imli है, केला और अ acid जो है, उसकी amount जादा होती है, और पहीं दोनों के अंदर है, तो सही जवाब कौन सा होगा हमारा, option B, tartaric acid, next question देखिए, the dash is used as an agriculture fertilizer, agriculture fertilizer की तरह किसे यूज़ करते हैं, तो bioethanol, ethane, methanol, alcohol के कोई भी जरूरत नहीं होती है, अगर आपने देखा होगा, या ilkane की भी कोई जर phosphorus और potassium इनकी concentration और वो आपको मिलेगी digestrate के अंदर, so correct answer is option D, इगनाव और आपको आट सीखने को मिला है, आप इसे याद रखें, क्या digestrate जो है, उसे हम use करते हैं, next question देखिए, next question है, fuel cell in an electrochemical device that converts chemical energy, तो fuel cell के अंदर क्या होता है, chemical energy किसमें convert हो रहेगी, electrical energy के अंदर, तो सही जवाब इसका क्या होगा, option A, next question है, bring out the statement which is wrong, यानि आपको जो statements है, उनमें से जो गलत statement है, उसे चाटना है, पहला option देखिए, कि acetone जो है, उसका आप solvent के तरह use कर सकते हैं, अब देखिए, कुछ substances ऐसे हैं, जो water जैसे substances में solubile होते हैं, यानि कि कुछ रहे हैं, वो polar में solub में solubile होते हैं, तो बहुत चारे ऐसे examples भी हैं, हमारे बाद जो एसे टोन में solubile हैं, तो उसे हम एक solvent की तरह, विलायक के तरह हम use कर सकते हैं, अगला देखिए, adrenaline के बारे में कहा है, कि adrenaline को heart failure अगर किसी का हो जाता है, या फिर वो जो process है, उसमें हम use कर सकते हैं, तो adrenaline एक ह graphite is an example of allotropy, बिल्कुल ठीक बात है, carbon के allotrops में से एक graphite भी है, graphite है आपका diamond है आपके पास, और तीसरा कौन सा है, bucky bolster है, तीनो एकदम ठीक बात है, तो सारी options correct है, तो हम answer कौन से बताएंगे, option T, next question देखिए, which of the following is the lightest metal, आपको बताने है, सबसे हलका metal कौन सा है, तो आ आप देखिए, hydrogen, helium, lithium, lithium कौन सा number है, lithium वो element है, जसका atomic number 3 है, periodic table में शुरू में आ रहा है, यानि की बाकी सारे बहुत दूर-दूर हैं से, तो इन में से सबसे हलका कौन होगा, lithium होगा, तो सही जबाब है option T, यानि यहाँ पे सिर्फ आपका periodic table का knowledge है, वो चेक किया जा रहा है अगला सवाल है, lightest element आपको फिर से same questions है, लेकिन आपको options में कुछ change कर दिया गया है, यहाँ पे आपको lightest metal नहीं पूछा गया है, last question में आपको lightest metal पूछा गया है, अगर metal पूछा गया होता है, तो hydrogen और helium को निकाल देते हैं, because they are gases, टेकिन यहाँ element पूछा है, तो periodic table का प सा होगा, option A, जो क्या है, hydrogen, next देखे, next which of the following is the most fundamental property of the element, element की सबसे fundamental मौलिक गुण कौन सा है, उसका जो atomic number है, उसकी प्रमानुस संख्या जो है, वो उसका मौलिक गुण है, उसकी सारी properties जो है, atomic number के बहाफ भी decide होती है, तो सही जवाब होगा, atomic number, अगला देखे, DDT का full form, होता है, dichloro, diphenyl, trichloro, ethane, अब यहाँ पर D, D और T तक सेम दिया, आगे आपको जो पूरे changes मिलेंगे, वो मिलेंगे ethane, methane, methane के अंदर, तो देखे, DDT हमेशा याद रखे, एक दो carbon का compound है, जिसके उपर आपको, जो additional groups मिलेंगे, उसमें दो phenyl groups मिलेंगे, और दो chloro मिलेंग कि the concentration process of sulphide ores is, sulphide ores के लिए concentration process कौन सा है, तो sulphide ores के लिए हम use करते है, fruit flotation process, ज्हाग, परवरतन, प्रक्रिया, सही जवाब क्या होगा इसका, option C, next, लेखिये, when we buy a jewelry of 22 karat gold, this means that we are getting the purity of gold, अब देखिये, gold जो है, वो काफी purity, अलग-अलग standards आते है, 22 karat, 24 karat, तो ऐसा माना जाता है कि 24 karat जो gold है, that is the purest form of gold, यानि कि यह 100% gold होता है, और इसी तरह जो 22 karat gold होता है, उसमें gold की अगर आप percentage पूछते हैं मुझसे, तो वो होगी 91.67 percentage, and the correct option is option B, ठीक है, यानि कि 90 से जादा, 91.something, okay, नेक्स देखे, आपको isotope के बारे में question पूछा है, the isotope of any atomic nucleus is in which, अब यहाँ पर क्योंकि बाद neutrons और protons पर आ गई है, लेकिन हम हमारे basic से ही चलेगे, हमें क्या मालूम है isotopes के बारे में, जैसे hydrogen के isotopes हैं, ठीक है, यह hydrogen के मैंने 3 isotopes यहाँ पर बना गी, हमें क्या पता है, कि इनका atomic number जो है, वो सेम है, प्रमानु संख्या इनकी सेम है, लेकिन इनका atomic भार, प्रमानु भार है इनका, वो different है, ठीक है, तो हम क्या जानते हैं, कि जो इनकी atomic संख्या है, जो इनका प्रमानु संख्या है, उसके बराबर इसमें कौन होते हैं, protons होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि इनके अंदर protons जो है वो तो बराबर होंगे लेकिन neutrons जो है वो बराबर नहीं होती वो इनमें उनका difference होता मेंगी तो अब options देख लेते हैं number of protons भी same but the number of neutrons भी different तो सही जवाब क्या होगा? option B आप अगर ऐसा नहीं समझ में आ रहा है next आपको पूछा है which among the following about ozone is incorrect आपको जो ozone है उसके बारे में incorrect statement पूछा गया है तो देखे पहला जो statement it is found in the upper atmosphere filters potentially damaging ultraviolet right from reaching the earth surface तो कहा गया है कि आपका जो atmosphere है उसकी उपर ही जो सतर है उपर की जो layers है बहाँ पे मिलती है एकदम ठीक बात है और वहाँ पे क्या करती है कि ultraviolet जो radiations है पेरा बैंगनी की रने जो है उनको धर्ती या फर प्रत्वी की सतह तक आने नहीं देती है एकदम ठीक बात है कोई भी इसमें error नहीं है तो पहला option जो है वो ठीक है तो हम अगले option की तरफ बढ़ेंगे second देखे it is lighter than oxygen that is why it is found in the upper atmosphere अब ये बात तो ठीक है कि upper atmosphere में मिलती है पर क्या ये lighter है ये बात हम चेक कर लेते हैं हम क्यों माने जोंगे कह रहे हैं उसकी ozone है O3, oxygen है O2 तो आप ही बताइए oxygen का molecule जब ozone में एक जादा atom है तो वो lighter कैसे हो सकती है वो तो obviously heavier होगी तो second question जो है उसमें lighter जो इन्होंने वर्ड बोल दिया है इसके वज़र से statement जो गलत हो गया है और C जो है it is an allotrop of oxygen एकदम ठीक बात है oxygen का allotrop होता है ozone ठीक है सारे सही है ये बोलना तो सही नहीं होगा answer जो होगा हमारा option B अब तक तो सबको याद हो गया होगा limestone quick lime in सबका formula limestone is calcium carbonate and quick lime is calcium hydroxide सही जवाब है option C heaviest metal आपको पताना है silver copper gold और lead में से तो silver copper gold और lead में से अगर आप atomic number atomic mass अनका compare करते हैं तो gold जो है वो heaviest metal होगा सही जवाब कौन है इसका option C next आपको पूछा गया है next question देख लेते हैं next question क्या है the freezing point of water on mixing edible salt wood यानि आपने खाने का नमक जो है NACL जो हो पानी में मिला दिया तो उसके freezing point पे क्या फरक पड़ेगा तो देखिए freezing point जो है उसमें depression होता है freezing point में depression होता है यानि freezing point decrease होता है इसी तरह यही सवाल आपको boiling point के लिए पूछा जा सकता है तो boiling point जो है उसमें elevation होता है यानि boiling point जो है वो बढ़ता है यह कब होता है जब आपने जो साधा पानी है उसके अंदर कुछ solute add कर दिये है तो यह process होती है तो आपने साधा नमक उसमें add किया तो freezing point क्या होगा decrease हो जाएगा तो सही जवाब क्या है इसका option C अगला देखे which of the following is weak base electrolyte आपको वो जाए weak base कौन से है तो जितने भी जो हमारे alkyl compounds है या फिर जो हम पढ़ते हैं हमारी organic chemistry के अंदर वो जो amides होते हैं वो जो है weak bases होते हैं as compared to sodium hydroxide potassium hydroxide and calcium hydroxide तो इन में से सबसे भी कौन सा होगा alkyl amides यानि correct answer है option D अगला सवाल लेखे अगला सवाल है in electrolyte ionization मतलब आपके पास कोई electrolyte है उसको आपने dilute कर दिया है उसमें आपने और जो है पानी add कर दिया है तो ionic current जो process है उसके उपर क्या फरक पड़ेगा हमेशा याद रखिए जैसे जैसे आप dilution को बढ़ाएंगे वैसे वैसे ionization जो है वो बढ़ेगा तो सही जवाब क्या होगा इसमें option A increases जीट या अगला सवाल अगला सवाल विज्ञान mainly based है जितने भी आपके पास harmful chemicals हैं उनको हटाने के लिए तो इसके लिए जितने भी हमारे पास महेंगे महेंगे treatments हैं महेंगे उपचार हैं उनको सबसे कम करना इसका main मकसद है क्यों? क्योंकि जितने महेंगे उपचार होते हैं उसमें उतने जादा harmful chemicals उनका release होता है तो अगर हमने इनको रोक दिया तो वो जो नुकसान दाय chemicals थे उनको भी हम कम कर देंगे और जो cost है उसको भी कम कर देंगे सही जवाब यहां कौन सा होगा? Option A Next question देखे आपको Group 4 में lowest melting point उचा है Group 4 के आपको examples देखे सबसे पहले आपको पता होना शहीए कि Group 4 में हैं भी या नहीं तो आपको tin, lead, silicon और germanium दिया हुआ है तो इनमें से अगर आप melting point देखते हैं वही आपको मैंने जो कल एक pneumonic बताया था याद करने का तरीका वही आपके पास आज भी आगे इनमें से melting point की बात हो रही है तो है श्रीव जी सुने पारवती जो मैंने आपको कल भी बताया था ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि सबसे कम melting point कौन सा होता है तो अगर आप बताएंगे 10 और lead में से तो tin का melting point जो है वह सबसे कम होता है सही जवाब है, इसका option A और अगला आपको zwetarine पूछा गया, अब zwetarine क्या होता है ध्यान से देखे, अब zwetarine होता है एक ही molecule के अंदर आपके पास positive charge भी है और negative charge भी है मैं आपको इसका एक example देतीग example में आप सबने amino acids देखे होंगे तो amino acids में क्या होता है एक NH2 group होता है तो NH2 को हम ionized form में represent कर सकते है ammonium की form इसके उपर एक carboxylic group भी होता है carboxylic group को हम COO- की तरह represent कर सकते हैं एक hydrogen group होता है और मैं जे चौथा group है, वो methyl है अब यह एक ही compound है मैंने आपको बता एक ही molecule के अंदर दोनों charge का होना तो एक molecule के अंदर आपको plus charge भी दिख रहा है और आपको minus charge भी दिख रहा है इससे हम कहते हैं zwitter iron अब आपको बताना है कि यहाँ पर जो options दिए वो कौन-कौन से सही है तो zwitter iron crystal iron compounds होते हैं यह water में soluble होते हैं क्योंकि water के पास H plus भी है क्योंकि यह COO- आपको क्या दिखेगा यह acidic दिखेगा आपको और ammonium आपको क्या दिखेगा basic तो emphoteric होते हैं यह बात भी ठीक है तो चारो statements जो हैं तीनो statement जो कहे गए वो एकदम ठीक हैं zwitter iron के बारे में तो answer हम क्या देंगे all of them याने की option A next देखिए position of equilibrium explains amounts of अब equilibrium क्या होता है कोई भी reaction हो रही है उसके अंदर equilibrium का मतलब होता है जितनी reaction forward में जारी उतनी reaction backward में जारी उस state को हम कहते है equilibrium यानि की products or reactants की concentration जो है वहाँ पे same होग यानि उनमें कोई भी कम जादा नहीं होगा तो आपको यही पूछा है कि वह किसको explain करते है product की amount को product और reactant उतपादो और अभिकार को दोनों की मात्रा को हम explain कर सकते है equilibrium से तो सही जवाब इसमें क्या होगा both A and B next question पूछा है आपको गलत statement बताना है fizzy sweets के बारे में fizzy sweets होते है जिनको जब आप सेवन जबाब करते हो तो आपको वही ठंड का एसास होता है या फिर जैसे आपने मान लेजे खाया तो आपको अपनी जीब जो है उसके उपर ठंड महसूस होगी तो B option यही बता रहा है B option एकदम ठीक है अब मान लीजे आपको सवाल यह है आप उचेंगे कि चलो मैंने खाली ऐसी मिठाई और ऐसा खाने के बाद में वह मुझे जो ठंड का एसास हुआ है ठंड महसूस क्यों हुई है क्योंकि उस reaction में क्या हुआ है उन्होंने heat आपके टंग से वह absorb कर ली है और जिस भी reaction में heat का absorption होता है वह कौन से reaction होती है तो यह कहना गलत नहीं होगा कि यह एक endothermic reaction है और यह आपको powdered form में भी मिल सकती है यह sweets आपको चबाने के लिए मिल सकती है किसी भी तरह मिल सकती है तो तीन statements यहां पे ठीक है तो गलत obviously कौन सा होगा कि इनमे sodium hydrogen hydrogen acetate present होता है क्यों गलतांस मतलब सही option है इसका A और जो incorrect statement है वो भी है अगला सवाल यह rate of a chemical reaction is increased by a substance rate of chemical reaction अगर आपको increase करनी है तो हम positive catalyst को use करेंगे कि यहां positive negative जैसा क्लासिफिकेशन नहीं है तो हम क्या बोलेंगे कि हम catalyst को use करेंगे तो सही जबाब इसका कौन सा होगा option B अब आपको बूचा है कि side chain amino acid में वो कैसी हो सकती है side chain amino acid में थोड़े देर पहले ही मैं आपको structure बता रही थी amino acid की वो इस तरह की structure होती है जिसमें एक तरफ R functional group होता है यह होता है side chain अब यह side chain है यह acidic भी हो सकती है basic भी हो सकती है तो सही जबाब हम क्या देंगे both of these यानि की acidic और basic both अगले सवाल लेखे आपको amphoteric oxides के बारे में पूछा amphoteric oxides के बारे में हम बात पहले कर चुके aluminum oxides एक important example है इसका A2O3 और amphoteric oxides होते हैं वो acidic भी होते है और basic के तरह भी तो सही जबाब कौन सा होगा सही जबाब होगा option c अगला सवाल है energy which is reduced when one mole of ionic crystal is formed is known as a mole ionic crystal बनने पे जो energy बनी यानि कि आपके पास वहां पे कोई lettuce का formation हुआ है तो हम उसे क्या कहेंगे हम उसे कहेंगे lettuce energy सही जबाब क्या है option आयन एक एनायन से जुड़ा हुआ है उनके बीच का space कितना है इस तरह से arrangement क्या है उसे हम lettuce कहते हैं तो इसी जो आयन का formation है आयन क्रिस्टल का यानि lettuce का तो energy जो निकलेगी वो होगी lettuce energy आखरी सवाल देखिया कि hard water जो है उसके अंदर क्या होते हैं calcium और magnesium की वज़े से होती है hardness सारी दुनिया जानती है और अब गर आप option देखोगे तो आप कौन सा जवाब दोगे option c rate of reaction is increased with increase in rate of reaction को increase करने की बात हो रही है प्रतिक्रिया के दर की बात किके जा रही है तो आप बताईए कि अगर हम उसे increase करना चाहते है तो मान लिएजे आपके पास कोई reaction है a plus b और इसका कुछ conversion हो रहा है c और d के अंदर मान लिएजे इसके 2 mol है और c के 3 mol ऐसे कुछ आपके पास reaction है hypothetical तो देखिए अगर आपको इसमें reaction की rate कहने को कोई कहे तो reaction की rate हम लिखेंगे minus 1 by 2 concentration of a plus हम लिखेंगे again ये minus में आएगा concentration of b आएगा और इसी तरह से हम c और d के respect में भी लिखेंगे पर वहाँ पे negative sign नहीं आएगा तो आप जब इस rate of reaction को देखेंगे की concentration जो है यहाँ पे जो square brackets में इस तरह से हम represent करते हैं इसके अंदर जो भी हम लिखा जाते हैं उसकी concentration होती है उसकी एकागरता होती है तो concentration पर depend करेगा इसी तरह जो reaction की rate है वो temperature पर भी depend करती है लेकिन pressure जो है pressure का reactant पर अलग effect होता है और जो product है हमारे उन पर अलग effect होता है इसलिए pressure का कहपाना ठीक नहीं होगा लेकिन concentration और temperature ये दुनों ऐसे factors है जो reaction की rate को बढ़ाएंगे तो सही जवाब क्या होगा इसका both A and B अगला सवाल देखिए अगला सवाल आपको पूछा है polarization के बारे तो वैसे तो polarization अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह से आपको पढ़ने को मिलेगा लेकिन क्योंकि यहां पे electrolytic cell के comparison में पूछा है तो यहां पे क्या होता है polarization का हम कब बोलते हैं hydrogen gas hydrogen gas यहां पे cathode पे evolve होती है cathode यहां पे copper का electrode है तो ऐसा होने पे क्या होगा कि हमारा copper का electrode है hydrogen gas यहां रिलीज हो रही है इसके वजह से आपे bubbles का formation हो गया है इसी process को हम polarization कहते हैं इसके कुछ further effects होते हैं लेकिन हमें definition तक ही रहना है अभी तो हम options देख लेते हैं क्या क्या बात हो रही है rapid dissolving of magnesium दोनों options में magnesium की बात करी गई है लेकिन हम यहां पे बात कर रहे है copper के respect में क्योंकि magnesium को हमने किसी भी electrolytic cell में यूज यूज नहीं किया था आगे देखिए copper electrode it gets converted with bubbles of hydrogen gas it gets covered with copper electrode है हमारी hydrogen gas के बुलबुलों से इंठप जाती है polarization सही जवाब इसका कौन सा होगा option C अगला सवाल देखिए अगला सवाल है reduction of nitro benzene will produce nitro benzene का formula हम पहले भी देख चुके है nitro benzene का formula होता है benzene ring और benzene ring के उपर and O2 group होता है जिसे हम इस तरह से represent करते हैं इसका reduction अगर आप करोगे तो आपको phenyl amine भी मिलेगा और उसके साथ-साथ आपको benzene drink के उपर आपको NH2 मिलेगा और उसके साथ में क्या release हो जाएगा water ठीक है तो यह हमारे हो गए first और second दोनों ठीक है तो correct answer होगा इसका option D that is vote A and B अगला सवाल देखिए vinegar and baking soda together produce vinegar क्या है vinegar हम पहले भी सिरका की बात कर चुके vinegar है हमारे पास acetic acid और इसी तरह अगर आप baking soda की बात करो baking soda हमारे पास base है इन दोनों की जब reaction होती है इन दोनों की reaction होने पे carbon dioxide जो है उसका production होता है ठीक है baking soda is NaHCO3 तो एक acid है एक base है और दोनों की reaction होने पे carbon dioxide जो होगा and the correct answer is option B अगले सवाल की तरफ चलिए stronger than acid आपके पास है उसके साथ आपको hydrogen की H plus ion कितने देगा उसको compare करना है तो जतना strong acid होगा उतने ही hydrogen ion जो है वो produce करेगा तो पहला option देखिए lesser the hydrogen ion नहीं less नहीं होंगे जादा होंगे the more the hydrogen ions will be covalence or hydroxyl ions से हम कुछ नहीं बता सकते लेकिन acid अगर strong है तो H plus ion जो है वो जादा होंगे याने सही जवाब है इसका option B अगला सवाल देखिए अगले सवाल में आपसे क्या पूछा है state of matter with fixed volume पहले चीज़ जो आपको बताईए fixed volume और दूसरी चीज़ जो बताईए वो उन्होंने कहा है कि इसको हम थोड़ा सा compress कर सकते हैं थोड़ा संकूचित कर सकते हैं और जो इसकी मात्रा होती है वो निश्चित होती है तो सबसे पहले तो fixed volume की बात कर लेते हैं fixed volume में या तो आपके पास solid आएगा या फिर liquid आएगा अब second statement जो है आप उसको लेखिए इससे हम final लेखेंगे कि क्या ये एक solid है या फिर ये एक liquid है इससे हम थोड़ा संकूचित कर सकते हैं तो आप बताईए क्या हम solid जो थोड़ा संकूचित कर सकते हैं नहीं solid पदार्थ को संकूचित करना संभव नहीं है यानि हमारा answer क्या है liquid option B जो है यहाँ पर सही जवाब होगा अगले सवाल के तरफ चलिए अगला सवाल है difficulty of discharge is lowest in यानि कि अगर आपके पास कोई iron है आपको उसे discharge करना है तो आपको सबसे कम कठिनाई जो है वो chlorine, bromine, sulphate और hydroxide में से किस iron में आएगी तो देखिए chloride और bromide हमारे halogen है hydroxide iron और sulphate iron में से अगर आप compare करोगे तो OH- यह hydroxide iron है उसको discharge करने में हमें सबसे कम कठिनाई का सामना करना पड़ेगा सही जवाब यहाँ कौन सा हो जाएगा सही जवाब होगा option C अगला सवाल है anodic oxidation refers to यानि इसमें दो चीज़ें आपको बता दी है एक anod और दूसरा oxidation यानि जो oxy current प्रक्रिया है वो कहां हो रही है anod पे हो रही है तो चलिए देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले oxidation में बहुत बार हमने बात करी oxidation में क्या होता है oxidation state जो है वो increase हो जाती है तो देखिए यहाँ पे अगर हम बोल रहे हैं कि anod पे oxidation हुआ है तो हम क्या कहेंगे कि anod के ऊपर हमारे पास electrons है उनकी हानी हुई है तो पहला option देखते है loss of electrons जर्दे anod एकदम ठीक बात है anodic oxidation का मितलब भी क्या है पहला option जो हो एकदम ठीक है यानी कि option A जो है वो correct option है अगला देखिए most commonly used polyester is known है सबसे commonly used किया जाने वाला polyester कौन सा इन में से teraline, nylon, fat और protein में से तो fat और protein जो है कि polyester की category में नहीं आएंगे बचते हैं आपके पास teraline और nylon और teraline जो है उसे सबसे commonly used किया जाता है सबसे commonly used polyester है वो तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option A अगे सवाल की तरफ बढ़ते हैं हम in the following reaction fill in the blanks आपको blanks जो है वो fill करना है एक acid और base के अगर आप reaction करवाते हो तो आपके पास किसका formation होगा और उसके साथ water का formation होगा acid और base की reaction करवाने पे salt का formation होता है और जो reaction है उसको हम क्या कहते है उसे हम कहते है neutralization reaction ठीक है तो इस दो चीज़े याद रखे अगर reaction का नाम आपको कोई पूछे तो आप क्या कहेंगे neutralization और क्या produce होगा तो produce होगा आपके पास salt उसे ही जवाब है इसका option D अगला सवाल है size on atom can be described with the help of यानि आपके पास कोई एक atom है उसके अगर आपको size बताने है तो आप कौनसी radius का इस्तेमाल करोगे atomic, metallic, covalent या wonder wall, atomic radius जो है हम उसका इस्तेमाल करेंगे अगर आपको उस atom की size बताने है तो तो सही जवाब और इसका क्या होगा option A अगला सवाल है कि lichens जो है, lichens क्या होते है lichens एक symbiotic association होते है algae और fungi जो कवक है और algae है यह दोनों मिलकर के एक साथ जब जीवन यापन करते हैं जब एक जो है यह अपनी food requirements है जो भी इनकी जरूरते हैं वो एक दूसरे की जरूरते को जब भी पूरा करते हैं और एक साथ रहते हैं तब हम इनको lichen के नाम से जानते हैं और आपको पूछा गया है कि यह जो lichen है यह किसका important source है तो lichen से हम litmus को है वो निकालते है, litmus paper बनाने के लिए जो हम litmus यूज करते है वो lichen से मिलता है तो सही जवाब इसका कौन सा होगा option A अगला सवाल है classes of amines include amines जो है NH2 functional group include होता है amines के अंदर अब आपको पूछा है primary, secondary, tertiary तीनो तरह की amines जो है प्राथमिक वतिय और त्रतिय तीनो जो है वो हम amines में include करेंगे तो सही जवाब इसका कौन सा होगा all of them यानि की option D caustic soda के बारे में आपको पूछा है caustic soda का formula क्या वो sodium hydroxide है potassium, calcium या ammonium तो caustic soda होता है sodium hydroxide and correct answer is option A अगे आपको पूछा है which of the following bonds are weakest कौन सा bond जो है आपको options में जो दिये हुया हमें से सबसे कमजोर bond कौन सा आपको ये बताना है कि single bond double, triple या hydrogen तो देखिए single हो bond double हो या triple हो तीनों के अंदर ही covalent bond जो है वो present है तो covalent bond सबसे जादा strong होता है जितने भी bonds हैं उनके अंदर hydrogen bond के comparison में single, triple और double तीनों ही जादा strong होता है क्योंकि hydrogen bond के अंदर पूरी भी electrons की जो है वो sharing नहीं होती है यानि electrons को मिल बाढ़के इस्तमाल नहीं करते हैं जो की हमारे covalent bond में होती है सही जवाब इसका क्या होगा इनमें से सबसे कमजोर प्रकृती का bond कौन सा है, बंद कौन सा है hydrogen bond अगला सरवाल लेखी by which method crystals of pure substances are obtained यानि आपको crystals मिलेंगे किसी ऐसे आपके पास कोई ऐसी विथी है उसका आपको नाम बताना है जिससे आपको शुद्ध पदार्थ जो है उनके crystals मिलेंगे तो crystallization है कैसी process है, Crystally current जिससे आपको pure substances मिलते है और कौन से form मिलते है crystal form मिलते है सही जवाब इसका कौन से हो जाएगा option C due to presence of double bonds double bond की वजह से alkenes जो है वो क्या होती है unsaturated या saturated alkenes होती है unsaturated अगर यही सवाल आपको पूछा जाए due to presence of triple bond सही जवाब इसका हो जाएगा option A अगला सवाल लेके आपको glycine के बारे में पूछा है glycine जो है वो simplest amino acid होता है यह सबसे saralta amino acid है और आपको इसका formula पूछा गया है तो देखिए saralta amino acid के बारे में हम क्या कहेंगे हमारा amino acids के general formula होते है एक carbon group जिसके उपर NH2 group होता है COOH group होता है एक hydrogen होता है और एक R यानि कि कुछ unknown function group होता है और आपको याद क्या रखना है कि glycine के अंदर यह जो R function group है यह hydrogen ही होता है यानि कि आपका जो glycine है उसका formula क्या हो गया COOH CH2 और NH2 तो यह आपके पास 2 carbon की एक chain है जिसमें आपके पास carboxylic acid भी है amino functional group है तो हम इसको क्या कहेंगे हम इसको numbering दे देंगे numbering देने पे भी 2 carbon का molecule है acid है तो ethanoic acid है जिसके उपर amino functional group है तो हम इसे बोलेंगे amino ethanoic acid तो option B जो है इसका सही answer है अगला सवाल देखे the insoluble hydroxide पूशा है आपको कौन सा है calcium sodium potassium ferrous hydroxide तो calcium sodium और potassium यह सारे जो है वो alkali और alkaline रूप जो है उनके elements है और उनके hydroxides है तो यह सारे जो है यह water में soluble होते है लेकिन जो ferrous hydroxide है जो D block element है एक यह जो है आपका soluble नहीं होता है water के अंदर इसलिए हम answer कौन सा देंगे हम देंगे answer option D ferrous hydroxide ferrous Fe plus to charge नेक्स question देखिए fresh sea water जो है is referred to as impure यानि कि समुद्री जल है वो ताजा समुद्री जल को भी हम अशुद कहते हैं क्यों कहते हैं क्योंकि उनके अंदर अलग-अलग तरह के salts अलग-अलग तरह के नमक की concentration जादा होते हैं और उन्हें हम directly पीने के योगे नहीं है वो हम उनको पीने के लिए इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो इसे क्यों है वो impure अशुद्ध क्यों है क्योंकि उनके अंदर लवन प्रेजंट है और लवन भी किस तरह से घुले हुए तो answer D जो है वो इसका सही answer इस तरह को पाट आपको इंकरेट बताना है हमिटाइट आरेन का और एकदम ठीक है पिछ मिलें कॉपर का और नहीं है युरानियम का और है और मोनेजाइट जो है वो थोरियम एक्स्ट्रैट कर सकते हैं मोनेजाइट से तो थर्ट आपशन भी ठीक है तो गलत कौन सा है यहाँ पे गलत है second तो आप answer कौन सा बताएंगे इसमें कि incorrect है only be अगला सवाल देखिए अगला सवाल आपको पूछा है कि crude oil जो है कच्छा तेल जो है उसके वो किस-किस शीजों का mixture है को हम कहते हैं कि hydrocarbons का mixture है hydrocarbons का mixture है मतलब इसमें alkane भी हो सकता है alkane hydrocarbonate cycloalkanes भी हो सकता यानि कि ऐसे alkanes जिन में cyclic structures present हो और aromatic compounds के अगर हम बात करें तो वो भी इनके अंदर present हो सकते हैं तो तीनों हो सकते हैं इसलिए जो जवाब यहां पर होगा वो क्या होगा वो होगा option d that is all of them अगला सवाल है due to increase in temperature the particles vibrate with greater अब देखे जैसे जैसे आप temperature increase करते हो कोई भी particle है कोई भी matter है उसके जो particles है वो क्या करते हैं जल्दी जल्दी vibrate करने लग जाते हैं उनकी जो speed है उनकी जो गती है वो बढ़ जाती है क्यों बढ़ जाती है temperature बढ़ा दिया गया है इसलिए तो वो ज़्यादा energy से और ज़्यादा speed से movement करते हैं उनमें collisions भी ज़्यादा होते हैं तो आपको पूचा है कि क्या उनमें कौनसी ऐसा चीज है जो जादा होगा तो speed जो है वो जादा होगा तो सही जवाब इसका कौन सा है सही जवाब है option A अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि photo oxidation process जो है उसको शुरू कहां से किया जाता है photo oxidation process का initiation हमेशा किया जाता है light से आप photo oxidation वरी देखे ध्यान से photo means light और यानि की प्रकाश जो है वो ज़रूरी है photo oxidation प्रक्रिया को शुरू करने के लिए उससे ही जवाब क्या है option इस तरह अगर आपको photosynthesis पूचा जाता है उसमें भी light के हमें ज़रूरत होती है उसे शुरू करने के लिए अगरा देखिए ilkenes mostly follow reaction ilkenes की characteristic reactions आपको पूचिए ilkenes जो हमारे double bond compounds होते हैं ilkenes की characteristic reaction होती है addition reaction यानि addition reaction के बाद में यहाँ पे और जो molecules है वो add हो जाते हैं तो सही जवाब होगा इसका option अगला है the drug against infectious diseases जो संक्रामत ब के लाफ आपको कोई दवा बतानी है तो सलफा थायाजॉल जो है वो एक ऐसी drug है वो एक ऐसी दवा है जिसका हम इस्तिमाल करते हैं infectious diseases को खीख करने के लिए तो सही जवाब इसका हो जाएगा कौन option A अगला सवाल देखिए आपको पूछा है कि ammonia और जो amides है यह salt का formation करते हैं किससे react करने पर तो देखिए अगर आप देखोगे ammonia तो ammonia को भी water में dissolve करते हैं वो convert हो जाता है ammonium NH4OH और amides जो हैं वो है हमारे NH2 functional group बाले ठीक है तो यह दोनों ही अगर आप देखोगे तो यह basic nature के compounds है अब आपको बताना है कि basic nature की compounds की reaction आप किसके साथ करवाओगे तो salt का formation होगा तो मेरे हिसाब से यहाँ पर neutralization reaction की बात हो रही है तो आपको किसकी जरूरत होगी आपको जरूरत होगी acids की तो आप देखिए water diluted से रिथाइलमीन इनमें से acid कौन है it's CLE acid अचा है वो dilute हो रेकंसेंट्रेटड़ फॉर्म में हो उसे ही जवाब इसका क्या होगा option नहीं होगा सवाल देखिए अगला सवाल है कि जो anemic patients है जिनमें anemia है उनके अंजर किस चीज की deficiency होती है तो anemia वालों में deficiency होती है hemoglobin की और hemoglobin में किस चीज की deficiency होती है उनमें होती है iron की deficiency उसे ही पाल देखिए which among the following is an example of solid soul solid soul का आपको example बताना है तो milk of manganesia, foam, colored gemstones और rubber इन सब में से अगर आप देखोगे तो colored gemstones जो है जो रंगीन पत्थर है वो आपको solid soul का example मिलेगा तो यहां सही जवाब कौन सा होगा option C, foam अगर आप foam की बात करोगे तो वो क्या होता है solid के अंदर foam जिसको हम compress करते है वो एक sponge जैसा जो आता है that is foam and that is क्या है वहाँ पे, gas present होती वहाँ पे solid particles के बीच में और इसी तरह चे उस color gemstone है it is a solid soul next question देखे, lower molar mass of hydrocarbons have increased यानि आपके पास hydrocarbons है बहुत सारे उनमें से आपको बताना है कि उनमें से कम molar mass वाले, कम द्रव्यमान वाले जो hydrocarbons हैं उनके अंदर कौन सी property जादा होती है तो volatility जो है, volatility होती है और सिरता, यानि कि या तो वो gashes form में convert हो जाएंगे, वो convert हो तो जितने भी, lower molecular weight वाले, molar mass वाले, जो hydrocarbons है वो कैसे होते हैं, वो होते हैं, volatility, सही जवाब यहाँ पे होगा, option B, अगला देखे कि the ratio of different gases in the air, अलग अलग gases का जो ratio है air के अंदर, यह different होता है place to place के पर, क्योंकि देखे, जैसे water vapor की concentration है, वो भी vapor form में present है हमारे atmosphere में, और उ होती है, उसके साथ साथ अगर आप देखो कि जैसे dust particles हैं, और भी बहुत सारे air में, जो dissolved particles है, उनकी concentration भी place to place जो है, वो different होती है, तो different from place to place, okay, ratio पूछा गया आपसे तो ठीक है, अगला है, electron in its ground state disorder, यानि आपके पास कोई electron है, जो अपने निमनतम अवस्था में है, अब द अगर आप उसे energy provide करते हो, अगर आप उसे उर्जा provide करते हो, तो वो क्या करेगा, वो उस उर्जा को absorb कर लीता है और वो higher state में चला जाता है, यानि अदे को अरजा वाली state में चला जाएगा, और वहाँ जाकर के वो energy देगा, जो energy उसने absorb करी है, वो उसको वापस देगा, ल क्योंकि कोई भी एलेक्ट्रॉन का एक्जिस्टेंस आटम के बाहर अकेला पॉसिबल नहीं वहीं पर उस सिस्टम के अंदर ही रहता है उसके बाद में देखिए रिजाइड जो उसकी और्बिट है उसके अंदर रेगिलर उसी और्बिट के अंदर वो रिवाल्व करता रहेग यहां सही जवाब कौन सा होगा सही जवाब होगा option D अगले सवाल के तरफ बढ़ते हैं अब अगला सवाल देखिए अगला सवाल है राइबो फ्लेविन के बारे में राइबो फ्लेविन पूछा है आपको क्या यह कोई पौधे का नाम है कोई विटेमिन है कोई आंटी बाइटिक है या कोई कलरिंग मटीरियल है तो राइबो फ्लेविन विटेमिन का नाम है जो भी कौन सा है विटेमिन B2 और आपने पढ़ा होगा विटामिन B2 की डेफिशेंसी से कौन से डिजीज होती है बेरी-बेरी तो सही जवाब में आ क्या होगा कि राइबो फ्लेविन एक विटामिन है आगे देखिए स्मॉल चेंजर इन वॉल्यूम इस मेशर बाइ एन इंस्ट्रुमेंट कॉल यानि कि अगर आपको छोटे बदलाओं के बारे में डेखना है आयतन में छोटे बदलाओ जो होगा उसके लिए अगर आपको यंद्र बताएंगे तो उस यंद्र का नाम क्या होगा जिससे हम माप सकते हैं तो डाइलेटो मीटर जो है उसे हम यूज करते हैं जो वॉल्यूम में चेंजिस हैं उसके लिए अगला देखिए The gases used in the manufacture of ammonia Ammonia की manufacture को हम Heberge process कहते हैं NH2 और H2 को use करके हम ammonia का formation करते हैं और इसी तरह अगर आप इसको balance करोगे तो यह reaction इस तरह से balance हुजाएगी ठेक है यह हुगी habits process की reaction और देखिए कौनकान से gases यहां पे जरूरी है Nitrogen gas and Hydrogen gas तो सही जबाब इसका हो जाएगा option B Nitrogen and Hydrogen अगला देखिए saliva के बारे में पूछा है Saliva के अंदर Salivary Amylase Enzyme आपको पूछा है कि यह किस starch को hydrolyze करेगा किसमें hydrolyze करेगा ऐसे इसी तरह आपको यहां पे enzyme भी पूछा जा सकता है Salivary Amylase जो enzyme है वो starch को convert कर देगा किसके अंदर glucose के अंदर ठेक है तो यह reaction होती है हमारे mouth के अंदर जैसे आप कोई भी food substance का intake करते हो तो यहां सही जवाब क्या होगा option A और enzyme जो है वो यहां कौन सा है Salivary Amylase अगला question देखे reaction of condensation produced polymers अब आपके पास दो तरह की polymers होते है co-polymers होते है condensation polymers होते है condensation polymers हम मनाते है दो अलग-अलग तरह की units है उनको आपस में जोड करके तो proteins जो है condensation polymers के examples होते है तो सही जवाब कौन सा होगा? सही जवाब होगा option B अगला question देखे अगला question आपको पूचा है nail polish removers जो है कौन सा substance प्रिजन होते है आपको पूचा है लड़कियों को अगर immediately remove करना होता है तो आप सब जानते है nail polish remover का use किया जाता है अब आपको पूचा है कि उसमें कौन सा substance होता है तो आपको याद रखना है कि उसके अंदर acetone जो है वो present होता है सही जवाब क्या होगा? option C अगला देखे trimethyl amine आपको पूचा है कि किसका example है trimethyl amine अब आप देखे कि आपने amine मना लिया functional group आपको बता चल गया कि amine है याप उसके पर आपको 3 methyl ज्रहें आड करने है चुक्क है आपने 3 methyl ज्रहें आड कर दिये है अब अब आपको बताना है कि यह किस तरह का amine है क्या यह primary यह secondary है अब nitrogen के उपर अगर एक alkyl group होता है यानि कि CH3 जो carbon की chain है अगर एक है तो हम उससे primary amine कहेंगे यानि अगर आपके पास सिर्फ एक CH3 यह attached होता और बाकी दोनों नहीं होते तो हम इसे कहते primary amine अगर दो CH3 attached होते और एक नहीं होता तो हम इसे कहते secondary amine अब क्यूंकि एक nitrogen की उपर आपके पास तीन carbon की chains attached है तो हम इसे कहेंगे tertiary amine तो सही जवाब क्या होगा इसका option C अगला सवाल देखिए अगला सवाल है कि जो double bond है आपका ethene के अंदर वो किस तरह से बनता है तो double bond के बारे में हमने हमेशा बात करिए कि double bond जब भी आपके पास होगा उसमें आपके पास एक sigma bond और एक pi bond होगा तो इसमें एक sigma bond भी है एक pi bond भी है तो सही जवाब क्या होगा अगला सवाल देखिए आपको chlorination पूछा है कि chlorination कि होता है तो हम water का chlorination करتे है तो water के chlorination में हम क्या कहते हैं हमारे जो water के tanks हैं उनके अंदर हम chlorine आड़ करते हैं तो impure water जो है उनके अंदर जब हम chlorine आड़ करते हैं थोड़ी बहुत amount में small amounts में उन्हें हम क्या कहते हैं उस process को chlorination है तो सही जवाब होगा इसका option C आगे है कि जो water drops होते हैं जो पानी की बूंदे हैं उनकी spherical shape जो है इस तरह से अगर आप water droplet को एक droplet को आप में पर डालते हैं तो आप देखते हैं कि वो गोलाकार हो जाती है तो गोलाकार का reason पूछा है आपको तो surface tension जो है वो reason है इस चीज़ का तो आप याद रखें यहां पर correct answer कौन होगा surface tension की वज़े से जो उसकी shape है वो spherical है अगला question है the metal that is used as the catalyst in the hydrogenation of oils जो oils है आपके उनके आपने hydrogenation किया है यानि hydrogen आपने add करी है तो आपको बताना है कि कौन सी वो धातू है जिसको आप उत्प्रेरग के form में use करते हैं तो oils के उपर hydrogen add करना मतलब double bond या triple bond जो है unsaturated को saturated में convert कर रहे हैं और संत्रप्त को संत्रप्त में तो hydrogenation के time पे आप जिस metal को use करते हो as a catalyst उत्प्रेरग वो होता है nickel तो आपको क्या बताना है सही जवाब कौन सा है option B अगला देखिए the absolute zero of temperature is आपको बताना है कि absolute zero temperature क्या समझते हैं आप तो theoretically जो सबसे कम possible temperature है वो कौन है that is absolute zero temperature है और उसे हम zero kelvin कहते हैं okay the lowest temperature that is theoretically possible सैधानतिक रूप से संभब न्योंतम तापमान तो सही जवाब इसका है option A अगला सवाल देखिए अगला सवाल है the material which can be deformed permanently by heat and pressure अब देखिए ये बहूलक जो है उसके अलग-अलग तरह के types हो देखिए जैसे thermosetting polymer है thermoplastic polymer है यह आपको दो ही नाम दिये हुए हैं तो इनमें से आपको बताना है उस बहूलक का नाम जो कि permanently स्थाई रूप से विक्रत हो जाएगा गर्मी की वज़े से यानि heat की वज़े से और दबाव की वज़े से तो यह definition ही है एक thermosetting polymer की तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा option A thermosetting polymer आगे आपको पूछा है कि metallurgy से आप क्या समझते हैं कि metallurgy क्या है अब metallurgy होती है कोई भी metal है कोई भी आपके पास धातु है उसको आपको extract करना है किसमें से उसको आपको extract करना है उसके और में से या फिर उसके अयस्क में से अब क्या होता है की और जो है वो हमेश़ा फिर में नहीं होती है, उसके साथ बहुत सारी impurities added होती है तो metallurgy में हम क्या करेंगे, हो हर तरह की impurities है उनको remove करेंगे और जो pure metal है वो हमारे पास last में बच जाएगा सहही जवाब इसकां होगा हम नहीं बनाते हैं इसके गिंदर समय बढ़ाते हैं हम क्या करते हैं अधर को एक्स्ट्राइट करते हैं वा एक्सट्राइट करते हैं निकालने का कार्य करते हैं शुद्रしड्य फॉर्म ऎ 않 Л, आगे बिल्क carbon monoxide gas colorless भी होती है orderless भी होती है और taste-less भी होती है तो सही जवाब क्या होगा option नी और यही colorless orderless यह कौन होती है जो हमारी noble gases है वो भी colorless और orderless होती है आगे देखिए which of the following are highly compressible आपको पुछा है कि highly compressible कौन है तो solid, liquid और gas में से बताएं सबसे जादा compressible कौन है gases जो है उनको सबसे जादा हम जो compress कर सकते हैं उनको सबसे जादा हम volume उसका कम कर सकते हैं तो सही जवाब इसका क्या होगा option c gas आगे आपको पूछा है कि जो alkenes है alkenes को हम क्या कहते है saturated unsaturated तो सिफ वही बात हो रही है बार बार अगर आपको ये मालूम है कि double bond और triple bond को हम unsaturated ही category में लेंगे तो आप बिलकुल इन questions को कभी गलत नहीं करोगे तो ये क्या होगा unsaturated hydrocarbons की category में आती है alkenes आज का आखरी सवाल देखिए process in which catalyst has a different phase to a reaction mixture यानि आपको उस process का नाम बताना उस प्रक्रिया का नाम बताना जिसमें जो उप्रे रख है वो और जो reaction में participate करने वाले जो substances है वो वो अलग-अलग phases में होते यानि अगर कोई solid है तो दूसरा liquid होगा इस तरह से तो इस process को हम कहते है heterogeneous catalysis विशम उत्प्रे रख ऐसा क्यों hetero का मतलब होता है अलग-अलग यानि कि reactants जो है वो अलग phase में है हमारा जो उत्प्रे रख catalyst है वो अलग phase में है तो हम इसे क्या कहेंगे विशम और अगर वो सब एक ही phase में होते है तो हमने क्या कहते ह जवाब है वो यहां पर कौन सा होगा सही जवाब होगा option B और nitrogen को air nitrogen के जो air में concentration है हवा में जो इसकी मौजूदगी है उसके बारे में बात करी जा रही है कि nitrogen के होने से हमें क्या नुकसान है या फिर कौन सा जो भी options में से सही है तो पहलो option देखे कि nitrogen क्या करता है यह oxygen को ज जाते हैं कि 70% से जादा nitrogen प्रेजन होने के वज़े से जो oxygen है वो dilute हो गई है वरना हम सब जाते है कि oxygen के presence में बर्न हो जाते है तो इस तरह से हमारी जो surroundings है को सीधे oxygen जादा होती तो जल जाती ना nitrogen यह important role play करती है इतनी जादा concentration में होकर तो पहला option जो है वो ठीक है बाकी options भी देख लेते है इस essential for our body nitrogen essential नहीं हमें oxygen essential है हमारे लिए makes oxygen soluble in blood ऐसा कुछ नहीं हमें oxygen को soluble बनाने कि nitrogen की ज़रुरत बिलकुई भी नहीं पड़ती है decreases the density of air density को decrease नहीं करती है बलकि nitrogen जो है oxygen से जादा भारी होती है sorry जादा भारी तो नहीं होती है पर फिर भी अगर आप देखें तो यह density को decrease नहीं करती है इतका जो correct answer यहां पर हो होगा option A अगला सवाल देखें अगला सवाल है state of freezing involves यानि freezing जो freezing ठंड की स्थिती है यानि कि जो solids लिक्विद से जो solid का conversion है freezing हम ice का example ले रहते हैं जो water से ice का conversion है वो freezing होती है वो process अब आपको बताना है कि इस process में क्या क्या होता है पहला है देखें loss of kinetic energy loss of kinetic energy को आप इस तरह से समझ सकते हैं कि water के अंदर जो water की molecules है उनमें space थोड़ा जादा है तो वो regularly move करते रहते और कोई भी substance जो move कर रहा है उसमें kinetic energy जो है वो stored होती है लेकिन ice जो है ice क्या एक solid है और solid के अंदर particles का movement नहीं होता है वोई जगर पे fixed होते हैं इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि यहां पे kinetic energy का loss होगा एकदम ठीक बात है अगला option देखते हैं अगला है increased force of attraction तो आप ही बताइए कि solid liquid और gases में force का force of attraction का जो sequence है वो क्या है solid में सबसे जादा force of attraction होता है उसके बाद liquid में होता है और finally किस में होता है gases में तो liquid से अगर solid के तरफ हम जा रहे हैं तो force of attraction बढ़ रहा है इसमें कोई गलत बात नहीं है तो second statement जो है वो एकदम ठीक है और third है कि liquid का solidification हो गया यह बात बी एकदम ठीक है तो तीनो options क्यूंकि freezing के respect में एकदम सही है तो हम answer किसे बताएंगे answer होगा all of the above second अगला question देखें अगला question आपके पास crystally current के बारे में crystallization किसका example है तो crystallization एक physical change का example है जिसमें जो भी substance है जसका आपने crystally current किया है वो आपको crystals form में मिल जाएगा तो सही जवाब इसमें क्या होगा option A chemical change chemical reaction ही हम सब जानते हैं galvanization भी हम जानते हैं zinc की coating iron की उपर करना यह सब इसका answer नहीं है इसका answer है physical change अगली सवाल की तरफ बढ़ते हैं what is an endothermic reaction endothermic reaction या उश्मा सोशी पती क्रिया क्या होती है endothermic reaction हम पहले भी बता चुकी हमें endo और exo endo जो है उसके अंदर energy absorb करी जाती है और exo का मतल होता है energy release करना याली energy को बाहर देना विमूचत करना exo में energy जो है वो release होगी तो आप ही बताइए endothermic के लिए कौन सा option ठीक होगा energy is released नहीं energy is absorbed अवशोशित होती है energy एकदम सही बात है तो सही option कौन सा हो जाएगा इसका option भी अगले सवाल की तरफ चलिए which of the following is an ore of aluminium अब normally तो हम क्या पढ़ते है aluminium की और अब तक हमने पड़ी है bauxite पर आप options देखिए आपको जो है bauxite जो options में नहीं मिलेगा आपको गैलेना है cryolite cinnabar ipsum salt तो गैलेना के बारे में हम सब जानते है कि गैलेना obviously aluminium का ore नहीं है गैलेना sulphide ores होता है और जो भी कौन सा होता है lead का sulphide अगला बात करते हैं cryolite की क्या cryolite एक aluminium का ore है aluminium का isk है तो आप बताईए मुझे cryolite का formula क्या है मैं लिख रही हूँ आप मुझे बताईए का क्या ही formula सही है NA3ALF6 यह एक formula है और यह cryolite को represent करता है और अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें aluminium present है और पहले आपके बाक्साइट के आने से पहले हम cryolite को aluminium की तरह इस्तिमाल किया करते थे आगे के दो option और है आपके पास है cryolite और ipsum salt cryolite है जो आपके पास इसका chemical formula है HGS यानि मर्करी का एक sulphide और ipsum salt जो है यह magnesium का हमारे पास sulphate है जिसके बारे में हमने काफी सारे uses भी पढ़े थे तो आप सब options देखने के बाद में मुझे बताइए correct answer कौन सा होगा option B cryolite ठीक है तो बाफ साइट के साथ में एक और चीज जो आप से आप याद रखेंगे aluminium के ore में वो कौन होगी cryolite अगला आपको पूछा है sulfurous acid का formula तो देखे दो चीज़े आप इनको गलत नहीं पढ़े sulfuric acid अगर आपको पूछा जाता है एक alphabet के change होने से आपका formula है जो है वो पूरा change हो जाएगा और इसे के साथ अगर आपको sulfurous पूछा जाता है sulfuric acid जो है वो है H2SO4 और sulfurous acid है H2SO3 जैसे ferric और ferrous हम पढ़ते हैं ferric होता है जादा oxidation state वाइला Rn Fe plus 3 और ferrous होता है कम oxidation state वाइला Fe plus 2 उसी तरह इन दोनों के अंदर जो difference है वो है sulfur की oxidation state के अंदर है तो correct answer यहां कौन सा होगा H2SO3 अगला सवाल देखिए अगला सवाल है catalytic converters के बारे में catalytic converters जो हैं उनको हम cars में किस काम के लिए use करते हैं अब देखिए हमने पहले बात करी थी कि जो cars है इतने हमारी automobiles है कि वह बहुत ज्यादा carbon monoxide gas release कर रही है ठीक है उसके साथ में हमने कहा कि वह कुछ nitrogen के oxides भी release कर रही है जो कि बाद में बाकी gases के साथ या फिर बाकी pollutants के साथ मिलकर के secondary pollutants बना रहे हैं या फिर उनकी वज़े से acid rains हो रही है तो हमने क्या किया इसके लिए हमने कोई solution निकालने की सूची तो हमने वहां use कि है catalytic converters तो catalytic converters के सबसे पहरे तो आप मुझे catalyst बता देजिए कौन से होता है यहां पर rhodium होता है platinum भी हम use कर सकते हैं ठीक है तो catalytic converters में जो हमारे transition elements हैं उनको हम use करते हैं और catalytic converters के आप बात करें तो यहां पर कौन-कौन सी reactions होंगी यहां हम carbon monoxide को oxidize करके CO2 में convert कर देंगे इसी तरह nitrogen के जो भी oxide जैसे NO2 है N2O है इन सब को oxidize करके हम convert कर देंगे nitrogen gas के अंदर और जैसे कि hydrocarbons है हमारा petrol और diesel जो वहां burn हो रहे हैं जैसे आप car को use कर रहे हो तो petrol required होता है तो कभी कभी क्या होता है कि पूर्म रूप से उनका oxy current नहीं हो पाता है तो उनका oxy current भी catalytic converters के अंदर हो जाएगा उत्प्रेरख converters तो यह तीनों reactions जो है वो यहां पर होती हैं इसी दिए सही जबाब यहां पर कौन सा होगा सही जबाब होगा option D यानि कि all of these आगे आपको एक formula दिया है C-A-O-C-L-2 क्या आपने ऐसा chemical formula पहले कभी देखा है देखा है तो जल्दी से मुझे इसका नाम बता दीजे कि हम इसे किस नाम से जानते हैं हम इसे जानते हैं bleach and powder के नाम से किस नाम से bleach and powder तो option कौन से सही होगा इसका option C आगे देखिए which among the following is used to treat indigestion वगर मान लीजिए आपने जो खाना खाया वह आपको ठीक से पचा नहीं है उसके इलाज के लिए आप कौनसी दवाई का यूज करोगे हम कहते है antacid और antacid जब भी पूछा जाए आपको दू important चीज़े हमेशा याद रखने है वह कौन-कौन सी है कि magnesium के hydroxide को और aluminium का जो hydroxide है इनको हम सबसे जादा इस्सिमाल करते है antacids की तरह तो सही जवाब यहां कौन सा होगा option A अगला सवाल देखिए version of the following cannot be beaten into sheets अब आप पहले मुझे यह बताइए कि कौन सी property है क्या यह malleability की बात कर रहे है या ductility की बात कर रहे है तो मेरे according आप बात हो रहे है milleability की और उसके अंदर क्या होता है कि हमारे जो भी metal है उसको हम regular उसको हम convert करते है metal की sheets के यानि उसका चादर की form में हम convert करते है तो देखिए gold, silver, potassium और aluminium इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऐसा element है जिनको आप sheets में convert नहीं कर सकते हैं चादर के आकार में परिवर्दित नहीं कर सकते हैं तो यहां पर जो answer होगा आपका वो कौन सा होगा वो होगा option c अगला सवाल लेखिए during the burning of fuels carbon and hydrogen present in fuels are आपने fumes जो है उनको burn किया है ठीक है आपके पास जो भी इंधन है उसको आप जलाएंगे उस वक्त क्या होता है इंधन के अंदर जो भी carbon present है जो भी hydrogen present है उसका क्या होता है कि क्या वो प्रिजेंट में convert हो जाता है तो combustion reaction की बात हो रही है यहां पे combustion reaction के byproducts हमारे होते है carbon dioxide और water vapors तो सही जवाब क्या होगा इसमें कि जो भी उसमें carbon present था वो carbon dioxide में convert हो गया और जो भी hydrogen present था वो water में convert हो गया या water vapors में convert हो गया तो answer होगा इसका option c आगे सवाल है कि आपको ब gas present है milk of magnesia के अंदर तो milk of magnesia के अंदर magnesium hydroxide जो है वो present होता है तो सही जवाब है इसका option अगला देखिए metals react with sodium hydroxide to produce यानि आपके पास कोई metal है उसके अगर आपने reaction sodium hydroxide के साथ करवाईए तो कौन सी gas produce होने के chances है तो यहां पे grass produce होती है वो है hydrogen gas तो आप इसके reaction किसी भी metal से आपके देख सकते है calcium से magnesium से यहां पे gas produce होगी कौन सी hydrogen सही जवाब है इसका option D that is hydrogen gas अगला है कि oil or water किस चीज का example है oil or water दो अग घुलंशील या फिर आप emulsion colloid बोल सकते हैं को immisible option में दिया हुआ है हम क्या बताएंगे कि यह एक immisible liquids का example है क्योंकि दोनों इक दूश्य में खुलते नहीं separate layers में present रहते हैं जब भी आप इनको mix करोगे अगला आपको पूचा है कि calorific value की unit क्या है तो calorific value देखिए हमने बात करी थी calorific value होती है energy और energy को हम represent करते हैं joule के अंदर और calorific value में हम regularly substance को burn कर रहे हैं तो हम उसको बोलेंगे kilo joule पर कीजी यानि कि 1 kg अगर आप आपके पास कोई substance आपके पास कोई इंधन है जो एक केजी है उसको जलाने पर कितनी उश्मा जो है वो निकलेगी उससे हम क्या कहेंगे calorific value और इसकी unit क्या होगी kilo joule पर केजी उसके अलावा अगर देखोगी यह newton है यह watt है यह calorie है यह सारी unit है वो हम इसके लिए use नहीं कर बता है fire extinguisio से emit होने वाली gas कौन सी होगी carbon dioxide क्योंकि हमें इनको किस चीज के लिए use करना है जो भी आग लगी वी है उसको बुझाने का काम करना है तो अगर आप उसको oxygen और supply कर दोगी तो रियाक्शन जहें वो बंद नहीं होगी तो हम कौन सी gas supply करेंगे carbon dioxide नानी की option c आपको पूछा है melting point पूछा गया है ice का तो देखिए यहां पे कुछ options दिये वह हैं जो तो शायद आपको पता नहीं होगे ice का melting point हमें याद है 0 degree Celsius अब देखिए जो temperature उसके हमारे पास अलग-अलग scales है जैसे Celsius है fan height है आपके पास Kelvin भी है तो आपको पूछा है कितने Kelvin होगा तो आपको पता होना शड़िए कि 0 degree Celsius कितने Kelvin के equal है तो 0 degree Celsius equal होगा है 273.16 Kelvin के तो सही जवाब यहां कौछ सा होगा सही जवाब होगा option C next question देखिए which one of the following is a bad thermal conductor यानि जो उश्मा है उसका बूरा परिचालक कौन सा है इन में से तो glass जो aluminum, copper, glass और silver में से glass शीशा जो है वो एक बूरा परिचालक है उश्मा का तो सही जवाब इन में से होगा option C अगला सवाल देखते है तो passage of electric current through a conducting liquid causes यानि आपके पास एक liquid है माल लेजिए ठीक है और यह जो liquid है वो conducting है यानि इसके अंदर से electricity pass जो हो सकती है तो अगर आप उसमें से electricity pass करोगे तो क्या होगा तो आपको इस example के साथ में electrolysis याद आ गया होगा electrolysis में हम जो electrolyte यूज करते है वो एक conducting liquid का example होता है वहाँ पर क्या होते है वहाँ पर chemical reaction होगी सही जवाब क्या होता है यहाँ पर option ली क्योंकि हम देखते है ना इन और पर oxidation होता है क्या थो हम क्या कह सकते है कि वहाँ एक chemical reaction होगी अगला सवाल देखे दर rubbing surface of a match box have powdered glass and a little तो बात कर रहे हैं जो हमारा माचिस का डबबा है माचिस के डबबे में जो side में आपके पास इस तरह से आपको brown color का जो मिलता है जिसके उपर आप माचिस की तिल्ली को जलाते है आपको बताना है कि उसके उपर एक substance नो ने बता दिय पास और उसके साथ में आपको बताना है कि कौन और present होता है तो हमने पहले बात करी थी कि red phosphorus जो है यहां पे present होता है तो आपको anti-money, arsenic, silicon और phosphorus में से बताना है तो कौन सा होगा red phosphorus is present अगला है कि कोई thread है जो कि आपको बताना है जो steel wire है उससे जञा ताकटवर हो उससे जञाधा मजबूद हो तो जो nylon का wire है वो steel के wire से ज़्यादा strong होगा ऐसा क्यों क्योंकि elasticity की अगर हम बात करें तो elasticity किस में ज़्यादा होती है नाइलोन में, क्योंकि जो steel का wire है वो एक टाइम के बाद में टूट जाएगा वो और फैलेगा ने, लेकिन elasticity होने के वज़ए से नाइलोन का wire इतने असाने से नहीं तूटेगा, तो सही जवाब इसमें होगा, option D. अगला सवाल लेकिए, the substances which have a very low ignition temperature and can easily catch fire with the flame alcohol, यानि कि आपको ऐसे पदार्थ है जिनका ज्वलन तापमान बहुत कम है यानि कि थोड़ा सा टेंप्रेचर अगर आप उनको दोगे तो उनको जो हमें आग लग जाएगी और बताया गया है कि ज्वाला के साथ सरलता पूर्वा को आग पकड़ लेते हैं तो ऐसे सब्स्टैंस सच को हम क्या कहते हैं उनको हम कहते हैं ज्वलनशील या इन फ्लममेबल हो के सही जवाब यहां पर होगा औप्शन डी ज्वलनशील अगने सवाल की तरफ बढ़्ये इसाल्यूवल प्रफौर्वेमिप소स Kailick ऑनको के कहते हैं बारे में पीछेया के पहते हैं बहुत को आप और वेस दोनों की reaction से बनते हैं और इसलिए सही जवाब कौन होगा इसका alkaline ठीक है इसलिए जो हमारे 1st और 2nd period के elements और उनका alkaline metals भी कहते हैं alkaline earth metals भी कहते हैं वो सारे के सारे क्या हैं? bases है आगे देखिए the process of depositing a layer of any desired metal on another material by means of electricity यानि आपने यहाँ पर क्या किया है यहाँ पर आपने विद्युत का इस्तमाल किया है और आपके पास क्या है आपके पास यहाँ पर कोई एक metal है जिसके उपर आपने क्या किया है जिसके उपर आपने दूसरे metal का deposition करा दिया है विद्युत को जो है electricity pass कर गए इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं electroplating तो जितना भी हमने पढ़ा था कि copper का हमने deposition किस तरह से cathode पे करवाया था सारी reaction किसकी example थी electroplating की उस process को क्या कहते हैं विद्यूत लेपन यानी विद्यूत की help से हम उसके उपर दूसरा element जो चड़ा रहे हैं जो जुगनू होते हैं जुगनू के अंदर लाइट होती है हम सबने देखी है वह रात को आपको शमकता हुआ देखता है तो आपको बताना है कि उसके अंदर जो लाइट होती है किस वज़र से होती है क्या उसके अंदर कोई radioactive पदार्थ है क्या उसमें chemiluminescence की कोई property कोई ऐस chemical है जो मतलब खुद से उसमें light produce होती हो या फिर उसमें phosphorus की burning होती है तो आप याद रखें कि उसके अंदर phosphorus की burning होती है जिस वज़र से उसके अंदर light emit होती है इसकी वज़र से वो प्रकाश जो है आपको दिखता है सही जवाब इसमें क्या होगा सही जवाब होगा option B आगे देखिए आपको पूछा है which among the following is the chief compound used in pepper sprays pepper spray आप सबने सुना होगा काफी सारे advertisements वगरा इनके आते रहते हैं आपको पूछा है कि इसके अंदर chief compound कौन होता है जैसे मान लीजे usually girls के लिए होता है कोई जैसे परिशान कर रहा हो तो इसमें कुछ ऐसा substance होती है जिसके जैसे आपकी आँखों में जलन होगी अगर आँखों में डाल दिया जाता है तो इसके अंदर आप यह confuse ना हो pepper जो जो है यानि काली मिर्च इसमें खुद काली मिर्च को इसतमाल नहीं कैया जाता है क्योंकि काली मिर्च आपने देखा हो गा उससे आपको अगर गलती से कभ होगा इसका सही जवाब क्या है option a अगला सवाल देखिए question number 977 okay the polymeric fiber used as a substitute for wool यानि आपके पास जो own है उसके उसकी जगह आपको किसी और fiber का इस्तेमाल करना है चदर बनाने के लिए जो आपको सरदियों वाले कंबल बनाने के लिए sweaters बनाने के लिए तो आप किसी यूज करोगे nylon को teflon को orlon को या how हम यूज करते है ओर लान को इक nylon तो वैसे सिंथेक फाइबर है टेफलों के अगर हम बात करें teflon को हम इस्तेमाल करते हैं जितने भी हम करेंगे और लोन को अगला सवाल देखे which of the following is not a component of smoke आपको पूछा है कि smog जो है जो बनता है fog या फिर smoke अगर है जो दोनों का addition हो जाता है उनसे तो इनमें कौन सा substance आपको नहीं मिलेगा volatile organic compounds nitrogen oxide sulfur dioxide chlorine oxide में से आपको बताना है तो यहां जितने भी options दिये वे हैं उनमें से chlorine oxide जो है उसके अलावा जितने भी आपको options दिये हैं यह सारे जो है वो smoke में present होते हैं volatile organic compounds भी होते है nitrogen की oxide भी और sulfur की oxide भी तो इसलिए कौन सा नहीं है वो है chlorine oxide अगला सवाल आपको पूछा गया है कि जो pungent smell है garlic का लहसुन की जो एक अलग सी smell होती है तीखी सी वो किस वज़े से होती है वो होती है उसमें एक sulfur का compound present होता है उस वज़े से आपको इसका formula या उसका नाम यह सब नहीं पूछा जाएगा अगर पूछा जाएगा तो इतना का compound present होता है जिसकी वज़े से उसकी जो अलग से खुश्बू होती है या गंध होती है अगला सवाल है कि homo nuclear molecules जो है यानि कि जिनके nucleus एक जरसे हों उनके अंदर कौन सा bond आपको मिलेगा तो homo nuclear molecules जो है उनमें covalent bond मिलेगा उनमें electrons की sharing जो है वो आपको मिलेगी ठीक है और बनने वाले bond को हम क्या कहेंगे covalent bond यानि यहां पर सही answer जाओ कौन सा होगा 980 का option B अगला सवाल देखिए the names of scientists, new lands, mandaliv, mayor यह किस से associated है क्या यह atomic structure से related है metallurgy से periodic table से या किस से तो देखिए आपको mayor और mandaliv तो वैसे भी याद होगा क्योंकि mandaliv ने भी अपने time पे periodic table दी थी उसके बाद mayor ने periodic table जो अभी modern वाली है उसमें उनका योगदान था तो आप आराम से बता सकते हैं कि यह सारे जो नाम है scientists के किस से related है periodic table से ठीक है तो option C जो है वो 981 का correct answer होग अगला देखिए आपको पूछा है कि जो contact lenses हैं वो किस से बने हुए होते हैं अब कुछ लोग होते हैं जिनकी आखे eyesight जिनकी कमजोर होती हैं वो specs यूज करने की बचाए lenses यूज करना prefer करते हैं तो वो जो lenses होते हैं उन्हें हम कहते हैं contact lenses उनको simply जो है वो आपको अपने क्लोराइड क्या है विनाइल क्लोराइड का जो polymer है उसके help से यानि PVC जो है उससे बने हुए होते हैं हमारे contact lenses तो सही answer इसका क्या होगा सही answer है option A आगे देखिए what is used to avoid melting of ice यानि आपके पास ice है बर्फ है बर्फ के पिखलने से बचने के लिए आप किसका प्रेयोग करते हैं तो ऐसा ही सवाल हमने उसमें पढ़ा था कि ice creams जो है ice creams के अंदर हम और कौन-कौन से इसे substances को add करते हैं जिनकी वजह से crystallization नहीं होता है बहां जो water है उसका या फिर जो water वहां पे present है थोड़ा बहुत वह freeze हो करके ice में convert नहीं हो रहता है ठीक है तो हम वहां पे use करते हैं gelatin का gelatin जो है वो क्या करेगा वो बर्फ को पिखलने नहीं देगा और उसका crystallization भी नहीं हो नहीं देगा तो सही जवाब इसका कौन होगा सही जवाब है option a butane, methane और हर कोई acid हम उसमें use नहीं करते हैं gelatin is the only answer अगला देखिए अगला है potassium per magnet, potassium per magnet का chemical formula है Kmno4, manganese का compound है आपको पूछा है कि इसको हम drinking water को purify करने के लिए use करते हैं, ऐसा क्यों तो देखिए Kmno4 जो है अगर आप oxidation state निकालोगे तो आपको कितने मिलेगी यहाँ पर 7 तो यहाँ पर manganese जो है वो plus 7 oxidation state में present है और दूसरी जो most common manganese की oxidation state होती है वो होती है plus 2 तो manganese की tendency होती है, manganese आएं चाहता है कि वो plus 7 oxidation state से plus 2 oxidation state में चला जाए तो ऐसा होने पर manganese का खुद का क्या हुआ, manganese का खुद का हुआ reduction अब देखिए आपको कभी भी oxidizing agent या reducing agent के बारे में पूछा जाता है, तो आपको क्या करना है कि वो जो substance है, उसके अलावा जो substance है उसको देखना है मान लेजे manganese की reaction जिस भी element के साथ हो रही है, यानि कोई A element है, अगर A का oxidation हो रहा है तो आप क्या कहोगे? कि KMN4 एक oxalizing agent है, एक oxy current करने वाला agent है और इसी तरह अगर A का reduction हो रहा है, तो हम क्या कहोगे? कि वहाँ पे KMN4 present था, KMN4 की वज़े से A का reduction हो गया, तो KMN4 एक reducing agent हुआ, तो आपको with respect to other देखना है तो manganese का खुद का reduction हुआ है, तो दूसरा इसके साथ जो present होगा, उसका oxidation होगा, तभी तो एक chemical reaction पूरी होगी, और इससे हमें पता चलता है कि potassium पर manganate KMN4 जो है वो एक oxalizing agent है, तो इससे अगर आप drinking water शुद्ध पानी में इस्तिमाल अगर करोगे, तो वहाँ ऐसा कोई अ इसका oxidation हो जाएगा, जिस वज़े से आपको last में pure water जो है, वो मिलेगा, तो सही जवाब इसमें कौन सा होगा, कि ये एक oxidizing agent है, अगला सवाल देखिए, which of the following is an element, आपको बताना है, कौन सा एक element है, ruby, shafaya, emerald और diamond, तो diamond carbon का allotrop है, और carbon क्या है, carbonic element ही है, ठीक है, तो सही ज जवाबों का option D, ये ruby, shafaya, emerald, ये सब जो हमारे stones होते हैं, जो कीमती stones है, वो है, अगला आपको पूछा है, faraday law के बारे में, कि faraday law कि से associated है, तो देखिए, electrolysis जितना भी हमने पढ़ा है, उसको एक बार फिर से revise कर लेते हैं, electrolysis में हमारे पास दो हम rods का इस्तेमाल करते एक container है, जिसके अंदर ये पूरी reaction हो रही है, एक हमारे पास है anode, और दूसरा हमारे पास कौन होता है, दूसरा हमारे पास होता है cathode, और यहाँ पे इन दोनों को हमने कोई solution होता है, जिसके अंदर हम इनको रखते हैं, और उस solution को हम क्या कहते हैं, उस solution को हम कहते हैं electrolyte, ठ बाट्टरी से कनेट करते हैं यानि हमने यहाँ पर एक circuit गप्लीट कर दिया है अब आप सब जानते हैं कि यहाँ पर reactions होती है कुछ anode किसी एक पर oxidation होगा एक पर reduction होगा और धीरे-धीरे जो है यहाँ पर cathode उसके ऊपर अगर शुरू हो जाता है तो वो भी एक Electrolysis का ही टाइप है और उसको हम अलग से जो नाम देते हैं वो क्या है Electroplating अब आपको यहाँ पर अगर calculate करना हो कि कितने time में कितना electric current पास करने के उपर आपके पास कितना substance यहाँ पर deposit होगा तो वो कौन बताते हैं वो उसके लिए law दिया है एक फेराडे ने तो फेराडे के law से हम Electrolysis के अंदर होने वाली जो reactions है उसमें कितना electric current flow करने पे और कितने time तक flow करने पे कितना substance जो है वो जाके cathode पर deposit होगा यह हम पता लगा सकते हैं तो यह किस से related है यह related है Electrolysis से तो सही जवाब इसमें क्या होगा option C अगला सवाल देखे which of the following is an ore of iron iron का ore आपको बताना है dolomite ipsum salt siderite galena तो dolomite जो है यह नहीं है ipsum salt के अगर आप बात करो तो ipsum salt siderite ipsum salt अलग है magnesium का salt siderite जो है siderite is feco3 तो siderite जिससे fools gold भी कहते हैं तो यह क्या है यह iron का एक ore है तो सही exam answer कौन सा होगया इसका option C अगला देखे which is the common characteristics of the elements of same group of the periodic table यानि आपके पास एक ही ग्रुप के जो elements है periodic table में उसमें same property क्या होगी हम पहले ग्रुप के elements ले ले लेते हैं हमारे पास है hydrogen है lithium है sodium है ठीक है potassium, remedium यह सारे हैं तो आप देखे hydrogen के पास एक electron है lithium के पास में 3 electron है तो इसका configuration होगया दो और 1 sodium के पास 11 electrons है अगर आप इनको भी orbits में fix करोगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें भी एक electron है तो जब आप इन सारे elements का electronic configuration लिखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो outermost shell है उसके अंदर number of electrons जो है वो सब में same है इसी तरह अगर आप fluorine, chlorine, bromine, iodine इन सब को देखोगे तो इन सब में भी आपको क्या पता चलेगा कि सबसे बाहर वाली जो shell है उसमें जितने electrons present है वो सब में क्या होगे? सेम होगे तो पहला question क्या है, electrons in the outermost shell बिल्कुल सेम होगे, total number of electrons सेम नहीं होगे, कैसे हो सकते total number of electrons सेम, सब का atomic number अलग-अलग है, total number of protons भी सेम नहीं होगे, atomic weight भी सेम नहीं होगा, तो यहाँ जो सही answer है, वो कौन है, वो है option A, यानि बहतम कक्ष के जो electrons है, वो सेम होगे अगला देखिए, LU-gel tablets है, LU-gel tablets आपको बता दिया, acidity कम करने काम में आते है, acidity कम करने के लिए हम किसे यूज़ करते हैं, antacids को, antacids में दो important examples आने आपको बताया है, magnesium hydroxide और aluminium hydroxide, तो LU-gel के तो नाम से ही पता चल गया है, कि obviously aluminium का compound होगा, तो कौन होगा उसमें, aluminium hydroxide, यानि क option C, last question, अगला question देखिए, कि sodium metal, sodium metal is kept under, sodium metal को आप kerosene के अंदर रखते हैं, क्योंकि sodium metal जो है, वो क्या करता है, वो light और oxygen है, उसकी presence में reaction कर जाएगा, और बहुत जादा heat जो है, वो release होती है, इसलिए हम उसको kerosene के नीचे रखते हैं, अगला आपको पूचा है, कि सबसे अगले सवाल की तरफ चलते हैं, कि आपको बताया गया है, अलग-अलग allotrops, जो है, कार्बन के बार में कुछ स्टेटमेंट्स आपको बताना है, कि कौन सा स्टेटमेंट्स ही है, सबसे पहरे तो carbon के allotrops, कौन है, क्रिफाइट है, और लास्ट कौन है, अपने पास बक्की सही है, यहां बीच विच विच कोप की बात करीवे, वह हम छोड़ देते हैं, एक बार हम बागी देख लिए थे diamond और graphite के बार में कौन सा सही है, diamond सबसे hard है, और graphite सबसे soft है, कोई confusion नहीं है, इसमें diamond tetrahydral है, उसके पास free electrons नहीं present है, और क्योंकि सारे electrons उन्होंने bonding में दे दिये हैं, तो diamond के structure बहुत ही hard है, एक 3-dimensional solid होता है, तो C option एकदम ठीक है, तो correct answer होगा option C, अगला सवाल देखे कि जो iron, cobalt और nickel, यह सारे metals है, यह जहां के हैं, उनको हम सबसे बढ़िया नाम उनका क्या हो सकता है, तो alkali metals तो देखे,